नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rational World में। और आज हम लोग बहुत ही एक ख़ास मुद्दे पर चर्चा करने वाले हैं। ये एक ऐसा मुद्दा है जिस मुद्दे को लेकर बहुत सारे लोग अभी भी विरोधाभास में हैं। बहुत सारे लोगों को इसकी सच्चाई अभी भी नहीं पता है। और इवन वो लोग जो लोग की सोचते हैं खुद को कि मैं एथिस्ट बन गया हूँ, मैं रियलिस्ट बन गया हूँ, मैं एग्नोस्टिक बन गया हूँ, मैं एग्नोस्टिक एथिस्ट बन गया हूँ, इस तरह की बहुत सारी बातें करते हैं। बहरहाल उनमें भी कन्फ्यूजन है, क्योंकि जब बात आती है कि भाई एक्चुअल में एथिस्ट है कौन, तो फिर हमें खोजना पड़ता है। सब लोग अपनी अपनी डेफिनेशन लेकर पहुंच जाते हैं। कोई बोलता है कि भाई हम जो हैं 21वीं सदी के एथिस्ट हैं, तो चलो ठीक है, आप 21वीं सदी के एथिस्ट हैं, लेकिन उनका क्या किया जाए जो पहले एथिस्ट थे, आपसे पहले एथिस्ट हुए हैं, वो अपने कालखंड में एथिस्ट हुए, उनका क्या किया जाए फिर। तो ऐसे बहुत सारे लोग हुए हैं जो अपने अपने समय में जितनी तरक्की थी उस समय की, जितना उस समय समाज डेवलप था, उससे कहीं आगे वो लोग सोचते थे। और इतनी आगे की सोच होने पर भी एथिस्ट बने या फिर जो एक रेशनैलिटी होती है वो लोगों में प्रचार और प्रसार किए। तो इसीलिए आज हम लोग देखेंगे ऐसा ही एक भारत में भी एक ऐसे महापुरुष थे जिनको, जिनका नाम आप सभी जानते हैं, buddh. और इनके बारे में ये कहा गया है कि buddh जो है वो ईश्वर को नहीं मानते थे। ये एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने पहली बार पूरी दुनिया में एक ऐसे रेशनैलिटी की, एक ऐसे एथिज्म की या फिर एक ऐसे रियलिस्टिक एनवायरनमेंट क्रिएट किया, लोगों को जीने का ढंग दिया जिसमें ईश्वर की ज़रूरत नहीं थी। पूरी दुनिया में पहली बार ऐसा हो रहा था आज से करीब 2600 साल पहले, जब किसी व्यक्ति को जीने के लिए उसे किसी से अब डरने की ज़रूरत नहीं थी। अब उसे पहाड़ों को देखकर डरने की ज़रूरत नहीं थी कि पहाड़ को किसी, अ, किसी काल्पनिक शक्ति ने बना दिया होगा। अब उसे नदियों को देखकर डरने की ज़रूरत नहीं थी कि किसी शक्ति ने नदियों को बना दिया होगा, पेड़ पौधे बना दिया होगा, हमें बना दिया होगा, आकाश तारे बना दिए होंगे, पानी बरसा दिया होगा। अब उसे बिल्कुल भी उसके अंदर से डर को गायब कर दिया इनने। उन्होंने कहा कि ये हम जब यहाँ पे आ गए हैं, अब हमें जीना है। उन्होंने जीने का रास्ता दिखा दिया, बिना किसी डर के, भय के, बिना किसी ईश्वर के। क्योंकि ईश्वर हमेशा आपको डरपोक बनाता है। ईश्वर की कल्पना ही आपको अंदर से डरपोक बनाती है। और ये जो डर होता है, इस डर को आप कायम रखने के लिए, इस डर को मेंटेन रखने के लिए आप गलत संगतियों में पड़ जाते हो।
दूसरे आपको बताते हैं कि ये आपका डर इसलिए दूर होगा कि अब आप ये काम करो, वो काम करो। तो तीसरे बंदे जो हैं, ईश्वर के नाम पे जो वो डर आपके अंदर बैठा गया है या बैठाया गया है, उसके नाम पर वो अब आपको नई-नई चीज़ें बता रहे होते हैं कि अब आपको ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा और वो आपको और डरा देते हैं। अगर आप नहीं डरने वाले हैं तो फिर आपको लाभ उम, लोभ और लालच दिया जाता है। कभी आपको ख्वाब दिखाया जाएगा कि अच्छा मरने के बाद आपको कुछ लालच दिया जाएगा, ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा। जैसे अ, दलाल होते हैं, गद्दार होते हैं, जो कुछ पैसों के लिए बिक जाते हैं, तो उस तरह के आपको एक दलाल बना दिया जाता है कि भाई तुम तुम जो है ना इस सच्चाई को, ये जो प्रैक्टिकल सच्चाई है इसको भूल जाओ। अब तुम दलाली करो हमारे लिए, इसलिए दलाली कि मरने के बाद से तुमको ना कुछ ना कुछ ईश्वर फ़ायदा देगा। तो इस तरह से जो है आपको फिर से एक ऐसे चरम में घुसेड़ दिया जाता है जहाँ से आपका एक्चुअल जो आपकी वास्तविकता है, आपकी जो पर्सनालिटी है, वो ज़मीन-दोज़ कर दी जाती है। और वहाँ पे वो जो तीसरा बंदा अपनी जो बातें घुसेड़ना चाहता था, समाज को जिस तरह से गुलाम बनाना चाहता था, जिसे वो कभी धर्म कह देता है, कभी मजहब कहता है, कभी रिलीजन कहता है, वो स्थापित कर ले जाता है। और इसका कारण सिर्फ और सिर्फ आपके अंदर जो उसने डर बैठाया है वो होता है। देखिए, एक सीधी सी बात है कि एक कहावत है कि जो भी आपको टॉर्च बेचने के लिए अंधेरे का डर दिखाए, तो समझिए कि कहीं ना कहीं घालमेल है। वो फिर आपको टॉर्च बेचना चाहता है, वो अंधेरे का आपको डर दिखा रहा है, इसका मतलब वो अपनी कंपनी का टॉर्च आपको बेचना चाहता है। तो ये जो डर है ना कि आपको ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, या ये चीज़ें बन जाती है, वो बन जाती है, इसका इस्तेमाल किया है लोगों ने अपने-अपने धर्म का टॉर्च बेचने के लिए। लेकिन ये एक ऐसे व्यक्ति थे बुद्ध, जिन्होंने पूरी दुनिया को बिना किसी डर के, बिना किसी ईश्वर के लोगों को जीना सिखाया है। लेकिन आज की डेट में बहुत सारे लोग अब ऐसे भी पहुंच रहे हैं जो ये दावा कर रहे हैं, नहीं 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 जी, बुद्ध जो है ईश्वर को मानते थे, आत्मा को मानते थे, परमात्मा को मानते थे। ऐसे ऐसे भी लोग पहुंच जाते हैं। कुछ तो अपना अवतार बना के बैठ गए हैं। ऐसे ऐसे लोग हैं कि इन्होंने अपना अवतार बना लिया। जिस बुद्ध ने बिना ईश्वर के लोगों को जीने को सिखाया, जिसको पूरी दुनिया ने एक्सेप्ट किया, इतने बड़ी बड़ी जो देश हैं, जापान है, चीन है, ये ये सब देश, कोरियन हैं जो अभी एडवांस है इतने आगे, ये सबने एक्सेप्ट किया। उसको जो है ये लोग ये बताते हैं, ये कह के लोग सेटिस्फेक्शन देने की कोशिश करते हैं कि नहीं नहीं वो आत्मा परमात्मा को मानते थे। फिर कुछ जो हैं वो क्या करेंगे, व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में कुछ फर्जी फेक मैसेज लिखेंगे, उसमें एक नाम दे देंगे तिपिटक का, क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि जो बुद्ध के वचन थे उसको उनके भिक्षुओं ने तिपिटक के माध्यम से, तीन पिटकों के माध्यम से संकलित कर लिया था।
और उसको ज- लोगों की जनमानस की भाषा में कि लोग उसको समझ सकें, तो विभिन्न प्रसंग के आधार पर उसको लिख लिया था। लिखने में उन्होंने कुछ काल्पनिकता या कुछ इस तरह की चीज़ें भी इस्तेमाल की जिससे लोग उसको आसानी से समझ सकें। बहरहाल उनका मकसद ये नहीं था कि बुद्ध के जो विचार है एज़ it is compile की जाए, बल्कि उनका मकसद उस समय ये रहा होगा कि पब्लिक को बुद्ध के विचार कैसे बताए जाएँ। तो बताने के लिए उन्होंने कई सारे प्रसंग लिए हैं, उस प्रसंग में कुछ लोगों ने बाद में अपनी-अपनी कहानी बना के कोई उसको जन्म समझ लिया, पुनर्जन्म समझ लिया, कोई कुछ समझ लेता है, कोई कुछ समझ लेता है। जैस- जैसी जिसकी बुद्धि होती है वैसा उसको समझ लेता है। तो ऐसा नहीं है कि ये स- हमेशा रहा है। ये 9th-10th सेले- सेंचुरी, 11th-12th century तक सब चीज़ ठीक-ठाक था। लेकिन उसके बाद से जब पूरी दुनिया में वैसे तो देखा जाए तो 5th-6th century के बाद से ही पूरी दुनिया में ईश्वरवादियों का एक ढाँचा उभरा। उधर अ, जीसस जो हैं उनके नाम पे ईसाइयत उभरी थी आज से 2000 साल पहले। वो भी शुरू में अ, जीसस को ये प्रचार करती रही कि वो काफ़ी अ, दयालु थे, उन्होंने अपने मरते हुए जो इन लोगों ने उनको मारा उनके लिए भी दयालुता दिखाई, वो बहुत महान व्यक्ति थे, इस तरह की बातें प्रचारित की। लेकिन धीरे-धीरे ही अगले 400-500 सालों में उनके जो अनुयायी थे, उनके नाम पे जो अ, पोप बने, जो प्रीस्ट बने, इन लोगों ने बहुत ही खूनी रवैया अख्तियार कर लिया। इनके राजे-महाराजे खून खून की होलियाँ फैलाने लगे। इन्होंने साम्राज्यवाद किया और हम सबको पता है कि 15वीं सेंचुरी में किस तरह इन लोगों ने अ, डिफरेंट जो साइंटिस्ट थे, जो जिनकी सोच जो ईश्वर को चुनौती दे रहे थे, जो बाइबल को चुनौ- चुनौती दे रहे थे, जो काम बुद्ध ने 2600 साल पहले जिस ईश्वर को बिना ईश्वर के रहना सिखाया था, उस तरह की जो सोच डेवलप हो रही थी, तो उनको ये लोग ज़िंदा जलाने लगे, प्रताड़ित करने लगे। अच्छा, ये जो 5th-6th century से ही ये सारा काम शुरू हो गया था। लेकिन उसके बाद से क्या हुआ कि उसी 6th-7 century में अरब में भी एक मुहम्मद उभरे। तो मुहम्मद ने भी क्या किया कि उन्होंने भी अपने उनको पता चल गया कि हम अ, मूर्ति पूजा का तो उन्होंने विरोध किया और बड़ी अच्छ- बड़ी अच्छी बात है कि भई मूर्तियों में कोई ये नहीं होती, वो नहीं होती। लेकिन वो भी वही लकीर के फ़कीर बन गए। आसमान से गिरे, खजूर पे लटके। उनको ये लग गया कि यार मैं अपनी बात पब्लिक को नहीं समझा पाऊँगा। तो फिर उन्होंने भी उसी ढोंग का सहारा लिया। ढोंग क्या था कि कोई परम शक्ति होती है और वो आके उनको ज्ञान दे रही है जिब्राइल के माध्यम से, उनसे क- कनेक्शन बना रही है। हालाँकि वो उनके जो अच्छे विचार थे कि भई मूर्ति पूजा में कोई शक्ति नहीं होती, मूर्तियाँ नहीं बनानी चाहिए या बना भी लो तो इसमें कुछ हमारा कुछ फ़ायदा नहीं कर सकती, ये अच्छे विचार थे। तो ये अगर अच्छे विचार थे तो इ- इनके पास ऐसा कोई सॉल्यूशन नहीं था कि ये पब्लिक को ना अपनी इस विचार को समझा सके। तो इन्होंने वही अपना जो पुराना ढर्रा था कि ये कह दो लोगों को डरा दो, लोग ईश्वर से डरते हैं, क्योंकि जीसस ने ईश्वर का एक कांसेप्ट दिया था, उस तरह की चीज़ें जो हैं उस पर इन्होंने भी वही रास्ता अख्तियार किया और अल्लाह का एक झुनझुना जो है पब्लिक को फैला दिया। अब पब्लिक जो है ये बात तो पकड़ ली कि भैया मूर्ति पूजा नहीं, तो उसके चक्कर में अब मूर्तियाँ ढहाई जा रही हैं और जो एक्चुअल मैसेज था, जो उनका विद्रोह था वो दब गया। जो दूसरी चीज़ें थी हत्या, अब हत्या हो रही है। अब अ, वहाँ के मूर्ति की जगह पे अब अल्लाह बैठ गया, अब अल्लाह को स्थापित किया जा रहा है, ये स- सारी चीज़ें शुरू हो गई। तो म- मेन जो मकसद था आपको एक परिवर्तन करने का कि चलिए हम लोगों का विचार परिवर्तन करना चाहते हैं कि प्रीवियस चीज़ें अगर गलत थीं तो हम कुछ नई चीज़ें लेकिन हुआ क्या उसके बाद से? पूरे इस्लाम हर देश में फैला और वो इस्लाम आज तो लोगों ने प्रचार ही कर दिया है कि भैया अ, कोई भी इस्लामिक व्यक्ति हो तो 100 में से 10 जो हैं उनके अ, किसी आतंकवादी संगठन से होने के अ, वो हो सकते हैं या फिर अ, उनके रिलेटिव या उनके आस-पास कोई भी जो है अ, इस तरह की चीज़ों में लिप्त पाया जा सकता है। इस तरह की अ, सर्वे रिपोर्ट आनी शुरू हो गई हैं। लोग उम, ऐसा प्रचार भी कर रहे हैं और देखा भी जा रहा है बहुत सारी जगहों पे। ज़्यादातर जो बम धड़ाके होते हैं उसमें और भी लोग इन्वॉल्व होते हैं, अन्य मज़हब के भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर इस्लाम का है। ज़्यादातर इस्लामिक देश इसकी गिरफ़्त में ज़्यादा हैं, ये चीज़ें देखी जा रही हैं। तो कुल मिला के जो ईश्वर की बात थी, जो गॉड की बात थी, वो ये धर्म जो हैं या धर्म के जो अ, ठेकेदार लोग थे, जो इसको प्रोपेगेट करना चाहते थे, मैसेज देना चाहते थे कि हम पुरानी चीज़ों को हम हटाकर नई चीज़ें परोसेंगे, वो बिना गॉड के अपनी बातों को लोगों से नहीं मनवा सके, सरेंडर कर दिया कि हम लोग इतने काबिल नहीं हैं कि सच बात को बिना किसी गॉड के, बिना किसी अल्लाह के लोगों को समझा पाएँ। तो वो लोग भी नाकामयाब रहे। तो इसीलिए ऐसे में बुद्ध की जो बातें हैं ना, ये बहुत ही प्रासंगिक हो जाती है कि बुद्ध आखिर कैसे अ, समझाने में सफल हो पाए थे। और आप देखिए तो मोहम्मद अ, जो हैं मोहम्मद साहब, उनका जो एरिया देखिए, जो लड़ाई हुई थी, जो दूसरी लड़ाई हुई थी, उसमें तो मुश्किल से 1100-1200 लोग शामिल थे, 1300 लोग शामिल थे। एक छोटी-सी लड़ाई थी और बुद्ध ने इतने बड़े स्केल पर विचार परिवर्तन किया कि पूरी दुनिया में फैल गया। आप देखिए कि बुद्ध के समय में ही जो 8 राजा थे, वो लड़ रहे थे कि भैया हम इनकी अस्थि ले जाएँगे, 8 अलग-अलग प्रांतों के राजा। भारत तो बहुत बड़ा देश है, इतनी बड़ी संख्या में इनका प्रभाव था, लड़ रहे थे। अब बा- ये तो सिर्फ लड़ रहे थे, बाकी प्रभाव तो बहुत ज़्यादा था।
तो इसलिए हमें ये चीज़ जानना ज़रूरी है कि बुद्ध ने बिना ईश्वर के जो बातें लोगों को सिखाई, क्या इसको हमें इसलिए भुला देना चाहिए कि आज उनके नाम पर बहुत सारे लोग जो हैं अपनी-अपनी अ, चीज़ें खोल के बैठ गए हैं। कोई अवतार बता रहा है, कोई भी बोल रहा है कि आत्मा मानते थे, कोई परमात्मा मानते थे, इसलिए हम भी उनको अ, उनकी बात करना छोड़ दें। हम उनका जो ऐतिहासिक पक्ष है, जो हिस्टोरिकल पक्ष है, जो भारत का एक इतिहास मिलता है, उसकी बातें करना छोड़ दें, क्योंकि कुछ लोग इस तरह से दुष्प्रचार किए हैं। अच्छा, अब अब हुआ क्या कि ये जो फिफ्थ सिक्स सेंचुरी था ना, तो जो ईश्वरवादियों का जो गढ़ उधर दौर आया, चाहे इस्लाम में हो, चाहे ईसाइयत में हो, ईसाइयत भी क्रूर हो गए फिफ्थ सिक्स सेंचुरी तक। इन दोनों ने तो आपस में इलेवेंथ ट्वेल्थ सेंचुरी में खूब लड़ाइयाँ की। आप देख लीजिए, इन लोगों ने ज़बरदस्त लड़ाइयाँ की, क्रूसेड कर लिया था कि ये मेरा अल्लाह बड़ा तो मेरा गॉड बड़ा, ईश्वर के नाम पे। तो ये चीज़ें जो है ना, भारत में भी दौर पकड़ी। भारत में भी fifth six seventh eighth ninth tenth century के बाद से इलेवेंथ टेंथ सेंचुरी में जो भारत में ईश्वर नहीं था, उसकी जगह पे कुछ यहाँ भी ऐसे धूर्त पैदा हो गए जो ईश्वर को स्थापित करने लगे। तो भारत में त- बौद्ध मार्ग जो है ईश्वर को मानता नहीं, जैन मार्ग मानता नहीं, श्रमण परंपरा तो नास्तिक परंपरा थी। कुछ लोग कहते हैं कि नास्तिक मत कहो, नास्तिक उस समय शब्द नहीं था, ठीक है, अनिश्वरवादी थी, ईश्वर का स्थान ही नहीं था, बिना ईश्वर के ये चीजें चल रही थी। तो ईश्वर नहीं था तो ईश्वर बाद में स्थापित किया गया। लेकिन जब बाद में स्थापित किया गया तो बहुत सारे ऐसे भी लोग थे बुद्ध के अनुयायी जो बाद में इनके पाले में कन्वर्ट हुए। कन्वर्ट हुए तो वो मान रहे, इसका मतलब ये नहीं कि बुद्ध मानते थे। तो इसीलिए आज ज़रूरी है कि हम लोग जो है ना ये चीज़ जानें डिटेल्स में कि बुद्ध धर्म जो है और जो ईश्वर है, इसके बारे में बुद्ध ने क्या कहा है, उनका विचार क्या था। अब लोग कहते हैं कि उनके विचार जो है तिपिटक से है, तिपिटक से ही दिखाइए, बिना तिपिटक, अगर तिपिटक से दिखाएंगे तो प्रमाणिक माना जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर लोगों का विश्वास है कि भैया तिपिटक में ही बुद्ध के विचार संकलित हैं। और अ, जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है वो तो लिमिट है, उसमें जो चीज़ें मिलती हैं, बुद्ध की जितनी भी चीज़ें मिलती हैं उसमें इस तरह की अवतार या भगवान मानने की कुछ चीज़ें नहीं मिलती। तो लोग कहते हैं कि एक बार ना आप तिपिटक भी खोल के दिखाइए, तिपिटक खुलेगा तो पता चलेगा कि मानते थे कि नहीं मानते थे। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो आज जो है हम जो अ, बुद्ध मार्ग के जो स्क्रिप्चर्स हैं, क्या वो अ, बुद्ध की अ, ईश्वर की बातें करते हैं या नहीं करते, उस पे थोड़ी सी चर्चा की जाए। तो उसको चर्चा करने के शुरू अ, उससे पहले, अच्छा कुछ सुपर स्टिकर आए हैं, इनको हम देख लेते हैं। ये आए हैं बंसीलाल अहाम्पा, इनका सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका। और इसके बाद ये आए हैं प्रयाग सिंह जी, इनका भी सुपर स्टिकर है, बहुत शुक्रिया आपका। इसके बाद से योगेंद्र मास्के जी लिख रहे हैं, dear Lord thank you, even though you can do anything that was quite impressive. <laughs> Dear Lord, तो लॉर्ड तो है कि नहीं है ये तो अभी मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि लॉर्ड तो आपके पास भी नहीं आता। और देखिए एक, एक बात आप जानिए, आज का जो सेशन है ना buddhadhamma और ईश्वर, इसको दो पार्ट में करूंगा। आज का पार्ट मैं सिर्फ buddh का पक्ष दिखाऊंगा, क्योंकि बहुत लोगों ने ऐसे सवाल भी दाग रखे हैं कि नहीं नहीं buddh ना ईश्वर के बारे में बोलते ही नहीं थे। अरे भाई साहब, buddh जो है अगर 29 साल की उम्र में घर से निकले, 35 साल की उम्र में 6 साल तक उन्होंने अपनी रिसर्च की, उस 6 साल के रिसर्च में उन्होंने ये पाया कि भाई ईश्वर और आत्मा आत्मा ये सब चीज़ें तो हैं ही नहीं, इनकी तो कुछ चीज़ ही नहीं है। ईश्वर तो खैर उस समय कोई नाम भी नहीं था, लोग कुछ नाम कहते होंगे उस तरह से मानते होंगे, लेकिन इस तरह की कुछ चीज़ें नहीं हैं। उन्होंने ये चीज़ पर वो किया, लोगों में बांटा भी, लोगों को समझ में भी आया, एक्सेप्ट भी किया। तो ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि पूरे 45 साल, 80 साल की उम्र में उनका देहांत हुआ, तो इस 45 साल के दौरान में कोई भी एक ऐसा व्यक्ति हो जो उनके पास गया हो और न पूछा हो कि भाई आप ये बताइए ईश्वर होता है कि नहीं होता है, कोई ना कोई तो जरूर गया होगा। उन्होंने अपने 45 साल के दौरान ईश्वर पे बात ही नहीं किया हो, आत्मा पे बात ही नहीं किया हो, ऐसा हो सकता है? आपको लगता है? नहीं हो सकता ना। तो जो लोग ये कहते हैं कि वो मौन थे, वो झूठ बोलते हैं, झूठे लोग हैं ये लोग। सत्य आज मैं आपको दिखाऊंगा कि सच्चाई क्या है। चलिए, तो यहाँ से जो है ये Disclaimer है, और Disclaimer के बाद से चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, जो मेन, मेन जो सवाल है, जो सवाल ये लोग खड़े करते हैं, क्या buddh गॉड पर विश्वास करते थे? ये मेन सवाल है, क्योंकि जो धार्मिक होगा वो तो आके यही गाना गाएगा, नहीं जी buddh जो है ना गॉड पे बिलीव करते थे, आप लोगों को पता नहीं है। अच्छा, दूसरा, क्या buddh ईश्वर के बारे में मौन थे? ये सबसे बड़ा एक सवाल है, क्योंकि बौद्ध धर्म को ही मानने वाले बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये बात प्रचारित करते हैं कि नहीं जी buddh तो ईश्वर के बारे में बोलते ही नहीं थे। ये बताइए, 45 साल buddh शांत रहे होंगे ईश्वर पर, कभी कोई पूछा ही नहीं होगा उनसे। ये बताइए कोई शक्ति उक्ति होती है कि नहीं होती है? कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कभी तो कुछ बोले ही होंगे। हम लोग भी इतने दिन से कर रहे हैं स्ट्रीम, इतने सारे लोग आते हैं, कॉलर्स आते हैं, सब कुछ ना कुछ जरूर पूछते हैं।
तो जब पूछते हैं तो उनसे भी किसी न किसी ने ज़रूर पूछा होगा, ठीक है ना? तो ये कोई कह देता है ना कि मौन थे मौन थे, ये सब बकवास बातें हैं। ये दरअसल वो लोग हैं जो अपने को कहते हैं कि वास्तविक हैं हम, नास्तिक हैं ना नास्तिक हैं, हम वास्तविक हैं। और धीरे से क्या करेंगे, यही वास्तविक कहते कहते किसी अंधविश्वास और पाखंड में भी घुस जाएंगे, उसको भी कर लेंगे इसी नाम पे। तो इसीलिए हमें इस बात को समझना होगा कि ये टर्मिनोलॉजी में हमें नहीं फंसना है कि हम अपने को नास्तिक कहें या वास्तविक कहें। मुद्दा है कि ईश्वर आत्मा पुनर्जन्म ही नहीं है तो नहीं है, खत्म बात। यही साइंटिफिक टेम्परामेंट है। तो चलिए इसके बाद से आगे ये भी क्वेश्चन आता है, क्या बुद्ध के अनुयायी गॉड पर मौन थे? अब देखिए ये भी बड़ा खूबसूरत प्रश्न है कि भैया अगर बुद्ध जो है अगर मौन रहे होंगे तो फिर इनके अनुयायी भी मौन होंगे, फिर तो इनकी जितनी किताबें हैं सब जो है सब मौन होंगी, फिर तो कोई भी नहीं बात की होगी। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि ये दो पार्ट में बत-, बनाऊंगा, एक पार्ट जो है आगे मैं दिखाऊंगा जब इसका सेकंड पार्ट, उसमें इनके अनुयायियों की सारी किताबें खोल खोल के दिखाऊंगा कि उन्होंने कैसे गॉड की लंका लगाई है, धर धर के इतनी बुरी तरह से लगाई है। जितने आजकल ये सवाल आपसे आके पूछते हैं ना, अरे क्रिएटर है, जैसे कुम्हार जो है घड़ा बनाता है, जैसे ये बनता है, तो ऐसे क्रिएशन का क्रिएटर है। इन सब सवालों का जवाब बौद्ध मार्गियों ने अपने फिलोसफिकल किताब में आज से हजार डेढ़ हजार साल पहले भर भर के छापा था। इतना भर भर के छापा है, इतने गुण, इतने अंदर तक घुस घुस के इसका उत्तर दिया है कि आप ये समझिए कि उतना लॉजिकल आज के जितने भी एथिस्ट लोग हैं जो प्रचार कर रहे हैं कि नहीं जी गॉड नहीं होता, क्रिएटर क्रिएशन का उत्तर दे रहे हैं, बिग बैंग एवोल्यूशन को ला रहे हैं, साइंटिफिक चीज़ें। मान लीजिए कोई अनपढ़ बंदा है, उसको नहीं आती है, एवोल्यूशन नहीं आती है, उसको जो है बिग बैंग नहीं आती है, नहीं पढ़ा हुआ है, वो नहीं समझ पाता है, उसको वो कैसे समझेगा? वो चला जाता है कि यार ये तो कुछ समझा नहीं। लेकिन बुद्ध के अनुयायी जो हैं फिलॉसफी के अंदर घुस के इन सवालों का इतना गहराई में उत्तर दिए हुए हैं, इनकी चर्चा मैं करूंगा। तो उससे पहले जो है हम लोग आज, आज तो सिर्फ बुद्ध वाला ही पोर्शन देखेंगे कि बुद्ध ने ईश्वर के बारे में क्या-क्या चीज़ें कही हैं। अच्छा, ये नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे। इसके बाद से क्या बुद्ध स्वयं गॉड थे? अब कुछ लोगों का तो ये भी प्रश्न रहता है कि अरे अरे बुद्ध को तुम लोग भगवान कहते हो, तो वो बच्चा तो जानता नहीं है कि भगवान जो है, भगवा जो शब्द है वो बुद्ध के लिए डेडिकेटेड है, उसका किसी ईश्वर से क्या मतलब है। अब उनको तुम भगवा कह दो या भगवान कह दो, उसका ईश्वर से क्या मतलब है? वो इंसान है तो है, खत्म बात। उसमें उनको कह देने से नहीं कह देने से वो कोई ईश्वर उनको थोड़े बनाया जा रहा है। अरे वो सर शब्द है, वो शब्दावली है। जैसे किसी को सर की उपाधि मिलती है, लोग कहते हैं ना sir Brian Lara, sir Tendulkar, sir ये, हालांकि तेंदुलकर को नहीं मिला हुआ है।
तो जो जो लोग अ, सर की उपाधि लिए हैं उनके लिए हो रहा है। तो अभी ये तो एक उपाधि है ना, ये चीज़ जो है उसको आप उसमें कुछ ये नहीं कह सकते हैं कि इसका मतलब है कि वो ये हो गए वो हो गए, ऐसा नहीं है। अच्छा, इसके बाद से जो है नेक्स्ट है कि क्या बुद्ध के अनुयायियों ने बुद्ध के नाम पर त्रिपिटक तथा अन्य सहायक संकलन किया, क्या उसमें किसी परमात्मा का जिक्र है? ये भी बहुत बड़ा अच्छा प्रश्न है कि चलो बुद्ध के अनुयायी जो है कहते हैं कि भाई त्रिपिटक जो है वही हमारा सोर्स है, हम लोगों ने बुद्ध के वचनों को संकलित किया हुआ है। तो सवाल तो उठता है कि अगर वो बुद्ध अगर मानते होंगे किसी ईश्वर उश्वर को तो उसमें किए होंगे, नहीं मानते होंगे तो भी चर्चा होगी, कुछ ना कुछ तो जरूर होगा ना। वही मैं आज दिखाने वाला हूँ। इसके बाद से नेक्स्ट पॉइंट है, क्या आधुनिक स्कॉलर्स ने बुद्ध संबंधित विचार क्या है? ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है कि भाई बुद्ध को इन लोगों ने तो खत्म कर दिया, क्यों खत्म किया? इसका यही कारण था। जब से बुद्ध के अनुयायियों ने, जैसे ये लोग गॉड का कंसेप्ट लाए फिफ्थ सिक्स सेंचुरी में, अब बुद्ध मार्ग पूरी दुनिया में फैला हुआ था। तो जब ईसाइयत भी क्रूर हुआ, इस्लाम भी क्रूर हुआ, तो उसका इफेक्ट पड़ा। अब की बार जो नास्तिकता की वो लोग जो बात कर रहे थे वो बौद्ध ही मार्ग था। वो लोग जो नाम कोई नहीं ले रहा था, ये ध्यान दीजिएगा, ये बहुत बड़ी फिलॉसफी है कि नाम ये कैसे एक दूसरे का लेंगे, नाम कोई नहीं ले रहा था। कह रहे हैं कि शैतान है, नास्तिक है, नास्तिक ऐसे सोचता है, वो एक कह रहे हैं एक दूसरे को। तो पूरी दुनिया में बौद्ध मार्ग उस समय फैला हुआ था। और पूरी दुनिया कहने का मतलब है जो कनेक्टेड पार्ट हैं, जो उस समय खोज नहीं हुए थे उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, कनेक्टेड पार्ट को जहाँ तक इंसान पहुँच सकता था, जा सकता था। तो वहाँ तक ये जो है इनमें टकराहट हो रही थी, और टकराहट हो रही थी तो वो टकराहट की आंच भारत में भी पहुंची। और बौद्ध मार्ग को इसीलिए ख़त्म किया गया क्योंकि इन लोगों को ईश्वर भारत में भी स्थापित करना था। ये बात आप समझिएगा। जिसने भी, जितने भी दर्शन भारत में उसके बाद उभरे, वो सब के सब जो हैं वही बच पाए या अस्तित्व में रहें जिन्होंने चाहे चुप होकर साइलेंटली, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली परमात्मा को सपोर्ट किया। ये ध्यान दीजिएगा, कोई भी हो, चाहे भक्ति काल के हों, चाहे उसके बाद से आप इनको देख लीजिए, कबीर को देख लीजिए या नानक जी को देख लीजिए, या फिर आप जो है रैदास जी को देख लीजिए, या फिर आप उनको देखिए, क्या नाम है, ये ब्राह्मण धर्म के जितने हैं, गीता है, वेद हैं, रामायण महाभारत है, जितने हैं, इन लोगों ने तो सांख्य दर्शन जिसको नास्तिक दर्शन कहा गया उसको भी इन लोगों ने संस्कृत में आस्तिक बना लिया। जब बौद्ध मार्ग खत्म हुआ उसके पहले सांख्य दर्शन जो था वो भी नास्तिक दर्शन माना जाता था, उसको भी ब्राह्मणों ने आस्तिक दर्शन बना के मॉडिफाइड कर लिया। ये सारे विद्वान ये बात कहते हैं। तो आपको क्या लगता है इससे यही पता चलता है कि भारत से उस दर्शन को ख़त्म कर दिया गया जो प्योर नास्तिक दर्शन था, जिसने आत्मा, परमात्मा और ये पुनर्जन्म तीनों की बैंड बजा ली थी। और सिर्फ वही बचे। जैन मार्ग क्यों बचा? क्योंकि इसने पुनर्जन्म मान लिया, क्योंकि इसने आत्मा को भी मान लिया। इसलिए ही ये सरवाइव कर पाया कि इसने आत्मा और ये सब चीज़ों पे समझौता कर लिया, इसीलिए बच पाया। या फिर वो दर्शन बच पाए जिन्होंने कह दिया कि हाँ हाँ ये परमात्मा होता होगा, निर्गुण रूप से होता होगा सर्वाइवल के लिए। तो ये मुख्य कारण था जिसको हमें समझना होगा कि भारत से इन लोगों ने कैसे गायब किया था बुद्ध मार्ग को। चलिए अब आगे हम बढ़ते हैं, देखते हैं कि आज के जो मॉडर्न स्कॉलर्स हैं उनके क्या विचार हैं इस पे। इसके लिए एक बड़ी अच्छी पुस्तक है बुद्ध धम्म और ईश्वर, जिसको ये संस्कृत के प्रकांड विद्वान हैं और स्कॉलर भी हैं। स्कॉलर, स्कॉलर क्या कहें, ये इन्होंने तो डबल डबल पीएचडी कर रखी है, इन्होंने तो इतनी डिग्रियां ले रखी हैं कि संस्कृत में कोई जो है इनके सामने टिक नहीं सकता है। तो डॉक्टर सुरेंद्र अज्ञात जी हैं, इनकी पुस्तक है, बहुत ही कम प्राइस है इसका, इसको आप लोग मंगा सकते हैं, कहीं से ही मंगा सकते हैं, ऑनलाइन भी अवेलेबल है। आप चाहें तो, अ, मूल निवासी मेगा मार्ट से भी आप लोग, अ, अ, कांटेक्ट करके वहाँ से भी मंगा सकते हैं। तो इसमें जो है अब हम बात करेंगे कि क्या-क्या जो है, कौन-कौन से जो आज के स्कॉलर्स हैं उन लोगों के क्या विचार हैं, कि वो क्या कहते हैं बुद्ध के बारे में। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि डॉक्टर हरदयाल जो हैं ये बहुत ही बौद्ध विद्वान हैं, तर्कशील लेखक हैं। इनकी एक पुस्तक है हिंट्स फॉर सेल्फ कल्चर। इसमें इन्होंने बड़ी एक अच्छी बात लिखी है। ये लिखते हैं, a deist has said if God didn't exist it would be necessary to invent him. मतलब ये जो कुछ लोग देव या ये लोग होते हैं जो ईश्वर वगैरह को मानते हैं, उन लोगों का कहना है कि अगर ईश्वर नहीं भी होता है तो भी उसको खोज लो, बना लो, ये ज़रूरी है। मतलब जो धार्मिक होता है या जिसको इस तरह की चीज़ें करनी होती है वो इस तरह की बातें प्रोपोगेट करते हैं। आगे ये लिखते हैं, but I believe that even if God exist it would be best for mankind to deny his existence and ignore him. अब इनका ये कहना है कि अब मेरा ऐसा विश्वास है कि अगर गॉड एग्जिस्ट भी करता होगा ना तो भी उसकी हम लोगों को कोई ज़रूरत नहीं है, उसको हमें नकार देना चाहिए। ये साफ-साफ कह रहे हैं कि हमें उसे भुला देना चाहिए, इग्नोर कर देना चाहिए, हमें उसकी ज़रूरत ही नहीं है। होता भी होगा ना तो भी हमें उसकी कतई ज़रूरत नहीं है। अरे सुबह से सारा काम हम कर रहे हैं, शाम को हम कर रहे हैं, स-, हर चीज़ हम कर रहे हैं, हैं? खाली बैठ के वहाँ पे हम घंटा हिलाने जाएं उसके नाम पे, उसके नाम पे जाकर नमाज पढ़ें, उसके नाम पे जाकर प्रेयर करें, इसलिए हम एक किरदार को इन्वेंट कर लें।
हम जो है बीमार पड़े इलाज ना कराएं तो बच नहीं सकते। हुँ? बॉर्डर पे सैनिक जो है सामने वाले दुश्मन को ना मारे तो वो उसको मार देगा। हुँ? अब ईश्वर का सामने वाला भी ईश्वरवादी है, दूसरा वाला भी ईश्वरवादी है, क्या घंटा बजा रहे हैं दोनों? हुँ? दोनों ईश्वरवादी हैं, लेकिन हैं तो बॉर्डर पे एक दूसरे के दुश्मन। तो उस ईश्वर का वहां पे क्या काम है? उस सैनिक के जज्बे को सलाम है जो सैनिक जो है वहां पे लड़ रहा है, वहां पे फिर क्या ईश्वर कर रहा है जब दोनों ही ईश्वर को अगर मानते हो तो। तो इसीलिए ऐसे ईश्वर की हमें जरूरत ही नहीं है। इसमें जो है अब आगे आप ये देख सकते हैं कि इसमें आगे ये भी बात ये लिखते हैं कि children's believe in ghost and adults with children mentality believe in God. देखिए बड़ी अच्छी खूबसूरत सी बात है कि बच्चे जो है ना भूत पे बिलीव करते हैं। आपने देखा होगा बच्चों को आप डर दो, भूत आ रहा है, भूत आ रहा है, भूत, बच्चे डर जाते हैं। और इंसान जो है वो बच्चे जैसी बात करता है या बच्चे जैसी सोच रखता है, मेंटालिटी रखता है, वो जो है बिलीव कर रहा है गॉड पे। मतलब म-, मतलब बच्चे जैसी जो है मेंटालिटी गॉड की है, है ना। उसको आपके, आपका वो चाहिए, गुणगान चाहिए, आप जो है प्रेयर करते हो, आप उसको खुश करने के लिए 2 किलो लड्डू चढ़ाते हो, पूजा पाठ कराते हो, आप उसे डरते हो। तो ये जो सोच है गॉड की, वो तो बच्चे चाइल्डिश जैसी ही है। आगे ये लिखते हैं, God is a meaningless and mischievous monosyllable and nothing more. तो यहाँ पे बात ही हो गई, साफ साफ ये बोल भी दिए कि ईश्वर एक निरर्थक और शरारतपूर्ण एकाक्षर है, इससे बढ़कर कुछ भी नहीं है। तो यहाँ से क्लियर क्लियर एक इंडिकेशन भी जा रहा है कि जो, आ, नए जो स्कॉलर्स थे, जो लोग ये चीज़ देखते हैं, वो साफ साफ वो भी गॉड को डिनाई कर रहे हैं, वो मना कर रहे हैं। ये सारा चीज़ जो है बुद्ध आज से 2600 साल पहले कर चुके थे। समझ सकते हैं आप कि यहाँ, आ, वो कितना आगे थे। भारत को कहा जाता है ना कि भारत बहुत आगे था प्राचीन काल में, भारत जो है विश्वगुरु था, ये था, इस कारण से था कि जो आज के स्कॉलर्स हैं, आज के जो साइंटिस्ट जिन चीज़ों को लेकर लीड कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें भारत कभी लीड करता था। कभी यहाँ के स्कॉलर्स जो हैं दुनिया को जाकर ये सिखाते थे कि भाई ये चीज़ें नहीं होती हैं, ये चीज़ें गलत हैं, ये चीज़ें सही हैं। अब पूरी दुनिया में इनका रिस्पेक्ट किया जाता था। आज विज्ञान का किया जाता है, विज्ञान ने भी तो डिनाई किया, उसने सबको डिनाई किया, ईश्वर अल्लाह गॉड सबको डिनाई मार दिया, ये कुछ नहीं होता, हमें ही करना पड़ेगा, खोजना पड़ेगा, हर चीज़ के पीछे कुछ कारण होता है, वो चीज़ खोजना पड़ेगा, खोज खोज के वो आगे बढ़ रहा है। यही चीज़ यहाँ पे भी आई थी। तो इसलिए भारत को विश्वगुरु कहा गया, या भारत की चमक इसलिए थी, इसलिए नहीं थी कि भाई आप जो है हमारे ऋषि मुनि कुछ हवा में बातें करते थे, ये सब कुछ नहीं था। वो आगे मैं दिखाता हूँ अभी ये सारी चीज़ें बातें। अभी तो मैं स्कॉलर्स की दिखा रहा हूँ। अब एक और ये दूसरे स्कॉलर हैं बलदेव उपाध्याय, इनकी भी बात सुन लीजिए, ये क्या कह रहे हैं। ये कहते हैं कि buddh जो हैं वो प्रथम कोटि के अनिश्वरवादी थे। समझ रहे हैं, प्रथम कोटि के अनिश्वरवादी। प्रथम कोटि मतलब जो एक कहते हैं ना कि नहीं नहीं ये प्योर एथिस्ट होता है, तो बोल रहे हैं कि ये प्रथम कोटि के अनिश्वरवादी थे, फर्स्ट कोटि के, सेकंड थर्ड नहीं कह रहे हैं। जो आजकल आके कुछ ढपोर लोग जो हैं जिनके अंदर गलतफहमी फैली हुई है कि अरे नहीं नहीं buddh जो है वो नास्तिक नहीं थे, buddh जो है ये नहीं थे। अब ये बात मैं सब नहीं कह रहा हूँ, ये बलदेव उपाध्याय कह रहे हैं। ये सारे स्कॉलर्स लोग हैं जो लोग इन किताबों पर रिसर्च करते हैं, जो पुरानी स्क्रिप्चर्स पे रिसर्च करते हैं, सारी चीज़ों को पढ़ते हैं, पढ़कर जो कंक्लूजन निकालते हैं और उसके आधार पर जो है अपना ये कंक्लूजन देते हैं, निष्कर्ष देते हैं। वो कह रहे हैं कि प्रथम कोटि के, सेकंड थर्ड नहीं कि ये थोड़ा बहुत मानते होंगे या ये करते हो, नहीं, प्रथम कोटि के, फर्स्ट क्वालिटी के बता रहे हैं ये कि ये उनके मत में ईश्वर की सत्ता मानने के लिए हमारे पास कोई भी उपयुक्त तर्क नहीं है, सीधे-सीधे बोल रहे हैं ये। तो इससे भी ये पता चलता है। अच्छा, इन्होंने लिखा है, मैं पूरा पढ़ देता हूँ इनका, बौद्ध दर्शन मीमांसा 1946 में जो बुक आई थी, चतुर्थ संस्करण इनका 1989 में आई है और पेज 76 में इन्होंने लिखा है कि प्रथम को buddh जो है प्रथम कोटि के अनिश्वरवादी थे, उनके मत में ईश्वर की सत्ता मानने के लिए हमारे पास कोई भी उपयुक्त तर्क नहीं है। अपने उपदेशों में उन्होंने अपनी अनिश्वरवादी भावना को स्पष्ट शब्दों में अभिव्यक्त किया है, जिसे पढ़कर प्रतीत होता है कि वे अनजाने और अनसुने ईश्वर के भरोसे अपने अनुयायियों को छोड़कर उन्हें अकर्मण्य तथा अनात्मविश्वासी बनाना नहीं चाहते थे। तो ये देखिए यहाँ पे साफ-साफ ये बोल रहे हैं कि उन्होंने अपने अनिश्वरवादी भावना में स्पष्ट शब्दों में अभि अभिव्यक्त किया है। ये इससे ये भी पता चल रहा है कि वो साफ-साफ उन्होंने इसको अभिव्यक्त भी किया है और अपने अनुयायियों को किसी चीज़ के जो काल्पनिक है उसके चीज़ की आलतू-फालतू बात करने की बजाय उन लोगों को सीधे-सीधे लोगों में क्या मैसेज देना है उस चीज़ पर वो संकल्प संकल्पित थे। ये हम लोगों को समझना होगा कि उनकी कितनी एडवांस सोच थी, वो कितना आगे सोचते थे। तो अब इसके लिए जो है ना एक यहाँ पे रेफरेंस भी दिया गया है, दिघ निकाय का दिया गया है, पथिक सुत्त का। उसमें क्या लिखते हैं वो भी देख लीजिए, क्योंकि बार-बार लोग कहते हैं कि तिपिटक में लिखा है, तिपिटक में लिखा है। तो देखिए अब ये लोग स्कॉलर्स हैं, ये क्या लिखते हैं। अब स्कॉलर्स लिखेगा तो उसका तो देखना पड़ेगा ना कि वो क्या कह रहा है। मानते होंगे तो बता देगा, नहीं मानते होंगे वो भी बता देगा। तो ये लिखते हैं दिघ निकाय के पथिक सूत्र का अध्ययन करें तो हम buddh को ब्रह्मा, अथवा ईश्वर द्वारा सृष्टि रचना के मुद्दे पर अपने विचार प्रस्तुत करते हुए पाते हैं। देखिए पथिक सूत्र में ये जो बुद्ध जो है ना, ब्रह्मा और ईश्वर द्वारा सृष्टि रचना। अब कोई ये कहेगा कि देखिए देखिए यहाँ पे ब्रह्मा की बात आ गई, इसका मतलब ब्राह्मण धर्म था, इसका मतलब ना वहाँ पे जो ब्रह्मा है, ब्राह्मणों के जिसके मुंह से ब्राह्मण पैदा हुआ है वो था। लोग ये सोचने लगेंगे, क्योंकि ये तो हिंदी अनुवाद है। हिंदी अनुवाद में तो ब्राह्मण भी शब्द आ जाएगा, ब्रह्मा भी शब्द आ जाएगा, हैं? कुछ भी ये डाल सकते हैं, जो आज की तरह जो शब्द ब्राह्मणों के हैं वैसे डाल देंगे। लेकिन सच्चाई ये है कि ब्रह्मा जो इसमें लिखा जा रहा है वो शब्द उस समय नहीं होता था, बमा होता था। बमा शब्द जो है उसका उस समय मतलब होता था बाबा या दादा या परदादा, परम ब्रह्मा, परम ब्रह्मा, परदादा, ब्रह्मा, दादा, मतलब जो उनके पूर्वज थे उनकी बातें चल रही हैं। यहाँ पे ये ब्रह्मा जो है, आजकल जो इन्होंने चार मुख वाला जो अवलोकितेश्वर बुद्ध को ब्रह्मा बना लिया है, वो वाला ब्रह्मा नहीं है। ये समझना पड़ेगा, पूरा खेल समझाऊंगा मैं आप लोगों को। जो ये लोग त्रिपिटक में वेद फेद घुसेड़ दिए हैं, वेद की बातें करते हैं, अरे हमारे वेदों की चर्चा है, उसके भी पूरा मैं पत्ती उतार दूंगा आज मैं, आप देखते जाइए। तो यहाँ पे जो ब्रह्मा है या जो ईश्वर है, यहाँ पे इसकी बात नहीं हो रही, ये ब्राह्मण धर्म वाले ब्रह्मा की नहीं बात हो रही है, बल्कि ये जो ब्रह्मा है एक वैसे पूर्वज की बात हो रही है जिसने इस दुनिया को रचा हुआ है। उसकी आगे भी अभी जिक्र आएगा, वहां से आपको और क्लियर हो जाएगा। अब देखिए क्या कहते हैं भार्गव, यहाँ कुछ श्रमण ब्राह्मण, देखिए क्या लिखा है इन्होंने, श्रमण ब्राह्मण। ये बमण समण जो एक साथ शब्द आता है ना, वही मतलब कुछ श्रमण विद्वान की बात हो रही है। देवनागरी लिपि है, ब्राह्मण लिख दिया है, हर जगह लिखा हुआ है, मिलेगा आपको, क्योंकि सारे अनुवादक लोग जो है ब्राह्मण ही हैं, हर जगह बमण को ब्राह्मण कर ही रखे हैं और श्रमण को जो है श्रमण कर रखे हैं, तो उसमें आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। इसीलिए यहाँ देखते जाएं आप। तो श्रमण ब्राह्मण ऐसे हैं जो इस मत को कि यह सृष्टि ईश्वर या ब्रह्मा द्वारा रची गई है ही श्रेष्ठ मानते हैं। जब मैं उनके पास जाकर पूछता हूँ कि क्या आप लोग यह मानते हैं कि यह सृष्टि ईश्वर या ब्रह्मा द्वारा रची गई है, तो वे हाँ में उत्तर देते हैं। जब मैं उनसे पूछता हूँ कि आप अपने इस मत की पुष्टि कैसे करते हैं, इसे सिद्ध कैसे करते हैं, तो वे कोई उत्तर नहीं दे पाते और मुझसे ही प्रश्न करने लगते हैं, तब मैं उन्हें बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है बुद्ध जो है ये पूरी तरह से जैसा कि मैंने बताया कि त्रिपिटक के लेखक बुद्ध नहीं थे, उनके अनुयायियों ने उनके जाने के बाद से लिखा और सबने अपना अलग-अलग लिखा है। सम्राट अशोक के समय में ही 18 स्कूल हो गए थे, उसमें से भी जो महायान है उसने अपना अलग त्रिपिटक बनाया, जो थेरवाद था उसने अपना अलग बनाया। कुछ-कुछ अंतर है, बहुत सारी सिमिलरिटीज भी हैं।
तो अब इनमें जो बात आ रही है, इसमें ये कह रहे हैं कि जब मैं पूछता हूँ कि भैया तुम्हारे अ, किसी पूर्वज ने बनाया, पूर्वज कहने का मतलब कि अब उसके मुंह से कोई जन्मेगा, कोई उस समय ऐसी कल्पना नहीं थी कि कोई ऊपर बैठा रहता है और कोई ये रहता है वो रहता है, इस तरह की बहुत सारी कल्पना नहीं थी। उस समय लोग मानते थे कि कोई ऐसा रहा होगा हमारा पूर्वज जो ये सब बनाया होगा, हम उनके वंशज हैं या इस तरह के, तो उस पर ये प्रश्न खड़े करते हैं। अब उसका उत्तर बताते हैं जो आगे मैं दिखाता हूं आपको क्या उसका उत्तर देते हैं। आयुष्मानो, बहुत समय बीतने पर जन्म मरण का लंबा रास्ता पार कर यह लोक प्रलीन मतलब लोक लुप्त होता है। आयुष्मानो, बहुत काल बीतने पर लंबा रास्ता पार कर यह लोक फिर से उत्पन्न होता है। इस लोक की उत्पत्ति के प्रारंभ में एक शून्य ब्रह्म विमान उत्पन्न होता है, तब कोई प्राणी उस शून्य ब्रह्म विमान में उत्पन्न होता है। ये समझिएगा इस बात को। अगर एक आप ये बात समझिए कि भारत में 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं सदी तो पाली चलती थी। पाली को बहुत लोग अच्छे से समझते थे। उसका तो इन लोगों ने पूरी तरह से बंटाधार कर दिया, खत्म कर दिया, शब्द भी चुरा लिए, अर्थ भी बदल दिया। और अब के लोग जो हैं, ये जब पाली के जो अनुवाद होता है उसको आज वाला जो अर्थ बदला हुआ है उसके नज़रिए से देखते हैं, इसीलिए समझ नहीं पाते हैं। यहाँ पे भी आपको देख के लग रहा होगा कि अरे जन्म मरण की बात आ रही है, इसका मतलब पुनर्जन्म की बात हो रही है। नहीं, यहाँ पे बात चल रही है कि बहुत समय बीतने पर, मान लीजिए कि जैसे धरती बनती है, दुनिया बनती है, तो बहुत समय बीतता जाता है, जन्म मरण का लंबा रास्ता पार कर यह लोक, यह लोक की बात आ रही है, इंसान के जन्म मरण की बात नहीं हो रही है। जन्म मरण का लंबा रास्ता मतलब जैसे बनता रहा, बिगड़ता रहा, बनता रहा, बिगड़ता रहा, कुछ कुछ होते रहा, परिवर्तन होते रहा, तो ये बहुत समय बीत गया। इसके बाद यह लोक, इस लोक की अब बात हो रही है, लुप्त होता है। मतलब ये जो लोक है ये बिगड़ता भी है। आयुष्मानो बहुत काल बीतने पर लंबा रास्ता पार कर यह लोक फिर से उत्पन्न होता है। अब ये कह रहे हैं कि बहुत समय बीतने के बाद से अब यह लोक जो है फिर से उत्पन्न भी हो रहा है, मतलब बन रहा है, बिगड़ रहा है, बन रहा है, बिन बिगड़ रहा है, बन रहा है। जब सुटेबल सिचुएशन होगी तभी इंसान का जन्म होता है। तो ये बात यहाँ पे चल रही है। इसको कुछ लोग जो है ना जोड़ लेंगे कि अरे नहीं, जन्म मरण लिखा है तो पुनर्जन्म, अरे पुनर्जन्म लिखना होगा तो इंसान के लिए लिखते हैं ना, लोक की बात थोड़े करते हैं। चलिए अब इसमें कहते हैं कि तब कोई प्राणी उस शून्य ब्रह्म विमान में उत्पन्न होता है। मतलब ये सारा चीज हो जाने के बाद से अब जब है पहली बार कोई प्राणी जो है वहां पे उत्पन्न होता है, जन्म लेता है, ये बात कह रहे हैं। ये नहीं कह रहे हैं कि कोई ईश्वर जो है उस प्राणी को बनाया। ध्यान दीजिएगा इस बात को। ये सोचिए आज से 2600 साल पहले जब साइंस नहीं था, उस समय भी बुद्ध ये बात कह रहे हैं कि हर चीज बनते बिगड़ने के बाद से कोई प्राणी उत्पन्न होता है। ये नहीं कह रहे हैं कि उस प्राणी को भी किसी अल्लाह ने, किसी ईश्वर ने या किसी गॉड ने क्रिएट किया। ये बहुत बड़ी बात है, ये समझने की जरूरत है। तो कोई विमान में उत्पन्न होता है, वहां समय, वहां बहुत समय तक एकाकी रहने के कारण उसके मन में उद्वेग एवं परितर्सना होने लगती है कि मैं अकेला हूँ। क्या अच्छा होता यदि मेरी ही तरह के कुछ अन्य प्राणी भी यहाँ होते, तब कुछ दूसरे प्राणी भी उनके सहव्य अर्थात मित्र की तरह वहाँ चिरकाल तक ठहरते हैं। अब यहाँ बात आ रही है कि कोई प्राणी मान लेते हैं कि वहाँ पे जन्म भी लिया, तो जन्म लेने के बाद से अब वो वहाँ पे अकेला है। अब वो सोच रहा है कि यार मेरे जैसे और भी लोग होते हैं, इस तरह की चीज़ें ये एक बता रहे हैं, कल्पना कर रहे हैं, क्योंकि ये डिबेट का हिस्सा है, ये भी इस चीज़ को समझिएगा। बुद्ध के जितने विचार हैं उनके भिक्षुओं ने लिखे, किस टर्म में लिखे तो लोगों को समझाने के नज़र में लिखे। तो यहाँ पे बहुत सारी अलंकारिक भाषा भी यूज हुई है। इसको कभी ये ना समझे कि बुद्ध जो है डायरेक्ट उपदेश दे रहे हैं कि ऐसे ऐसे होता होगा, ये अलंकारिक है लोगों को समझाने के लिए। आगे देखिए अभी और कैसे क्लियर होते जाएगा। तो इसमें अब ये आगे बताते हैं कि आयुष्मानों कुछ समय बाद वहां उस प्रथम उत्पन्न हुए प्राणी के मन में यह विचार आता है। अब ये बोल रहे हैं कि मान लीजिए कि सब चीज हो गया, वहां पे जो प्रथम इंसान है, जो पहला जो व्यक्ति है जिसको ये लोग ईश्वर कहते हैं कि भाई ये, ये वही ईश्वर होगा, ईश्वर होगा, तो उसके मन में अब क्या विचार आता है कि मैं ब्रह्मा, मैं महाब्रह्मा अभिभू, मैं मतलब मैं ही ब्रह्मा हूँ। जो पहला व्यक्ति है, आ गया ना क्लियर कि पूर्वज की बात हो रही थी, ब्रह्मा मतलब पूर्वज की बात हो रही थी जो मैं बताया था, ये किसी ईश्वर की नहीं बात हो रही है। तो वो जो पहला प्राणी है, देखिए ईश्वर नहीं कह रहे हैं, कह रहे हैं कोई प्राणी है, वो अगर ये सोचता है कि मैं ब्रह्मा हूँ, महाब्रह्मा हूँ, अभिभू हूँ, विजेता हूँ, अपराजित हूँ, सर्वज्ञ हूँ, मतलब सब कुछ जानता हूँ, और स्वयं वशवर्ती मतलब खुद ही मैं स्वामी हूँ, ईश्वर हूँ, कर्ता हूँ, निर्माता हूँ, श्रेष्ठ हूँ, सृष्टा हूँ, तथा भूत में हो चुके एवं भविष्य में उत्पन्न होने वाले प्राणियों का पिता हूँ, क्योंकि मैंने ही इन प्राणियों की सृष्टि की है। वह कैसे? यहाँ पे सवाल खड़े कर रहे हैं कि चलो मान लिया मैंने, ये दरअसल जितनी अभी तक बातें हो रही थी ये उन लोगों की जो उस समय कल्पना करते थे कि कोई हमारा ब्रह्मा या परम ब्रह्मा रहा होगा, उन पर ये बातें आ रही हैं। ये कह रहे हैं कि मान लो कि कोई पहला व्यक्ति रहा होगा, ईश्वर नहीं कह रहे हैं, कह रहे हैं कि वो जिसको तुम कह भी रहे हो वो भी कोई एक प्राणी रहा होगा, अब वो सोचता होगा कि मैं सर्वज्ञ हूँ, ईश्वर हूँ, सब चीज मैं ही बनाया हूँ, रचा हूँ, ये किया हूँ, वो किया हूँ, सब प्राणियों का पिता भी हूँ, ये भी कह रहे हैं। तो आगे अब देखिए पूछते हैं कि अगर वो सबका पिता है, वह वह ऐसे कि मेरे ही मन में पहले यह बात पैदा हुई कि हुई थी कि अरे कुछ दूसरे प्राणी भी यहाँ आए, अतः मेरे मन के संकल्प से उत्पन्न होने के कारण ये प्राणी यहाँ आए हैं। अब ये सवाल खड़ा कर रहे हैं कि अभी तक तो तुम जो है खुद ही अकेले हो वहां पे, खुद ही अकेले हो तो मन ही मन में सोच रहे हो कि तुम्हारे जैसा यहाँ पे और सारे लोग हों।
और उसके बाद से तुम जो है सारी चीज़ों को अगर रच भी देते हो तो उनके तुम माता-पिता भी हो गए, सब चीज़ हो गए, कैसे? कैसे हो गए? ये तुम्हारी इच्छा है कि तुम उन सारी चीज़ों को, मतलब ये प्रश्न खड़ा रहे हैं, डिबेट का ये पॉइंट है, ये समझना होगा हम लोगों को। ये एक प्रश्न खड़े कर रहे हैं कि अगर इस तरह की ये लोग जो कल्पना करते हैं, कोई प्रथम व्यक्ति रहा होगा, इस तरह की सोचता होगा और ये सारी चीज़ें क्रिएट भी वहां कर लेता है, तो करने के बाद से उसका बाप भी बन जाता है, प्राणियों का बाप भी बन जाता है। तो ये दूसरे प्राणी की रचना उसने कैसे की होगी, कैसे सृष्टि की है वह कैसे? आगे देखिए, और जो प्राणी वहां बाद में उत्पन्न हुए उनके मन में भी ये विचार उठता है कि यह ब्रह्मा, मतलब बाद में जैसे कि बुद्ध के समय में जितने अब प्राणी है वो अगर अब ये सोच रहे हैं कि सोच रहे हैं कि यह ब्रह्मा, मतलब जिस जो पहला व्यक्ति था वह ब्रह्मा, महाब्रह्मा, अविभू, अन, अनभिभूत, सर्वज्ञ, स्वामी, ईश्वर, कर्ता, निर्माता, श्रेष्ठ, सृष्टा, शक्तिशाली तथा भूत भविष्य के प्राणियों का पिता है, इसी ने हमें वहां उत्पन्न किया है, कैसे? तो अब ये दूसरा सवाल खड़ा कर रहे हैं कि फिर से अब वही सवाल आता है कि वो पहले व्यक्ति ने कैसे पैदा किया, और आज के समय में आप जो क्रेडिट दे रहे हो उस पहले व्यक्ति को कि उसी ने पैदा किया है, तो आपसे भी सवाल है कि कैसे, कैसे उसने ये सारी चीजें पैदा की? वह ऐसे कि जब हम उत्पन्न हुए तभी से देख रहे हैं, हम तो बाद में पैदा हुए, यह तो पहले से ही था। अब ये यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई साहब हम तो बाद में उत्पन्न हुए ना, हमने तो देखा नहीं उसको, हमने तो जो चीज देखा वो सब देख रहे हैं, हमने तो कभी देखा नहीं कैसे, इसलिए मान लें कि हमने नहीं देखा, इसलिए मान लें कि उसने पैदा किया होगा। तो ये सारे सवाल जो हैं त्रिपिटक में खड़े किए गए हैं ईश्वर के लिए, उस प्रथम व्यक्ति के लिए जिसको ये क्रेडिट देते हैं कि वही ब्रह्मा है, वही परम ब्रह्मा है और वही जो है पूरी दुनिया को इस रचना की है, या वो कोई ईश्वर है या काल्पनिक कोई चीज है जिसने रचना की है, उस पर ये सवाल खड़ा कर रहे हैं। और यहाँ पे जिन लोगों ने त्रिपिटक नहीं पढ़ा है वो लोग ज्ञान बांटते रहते हैं, अरे बुद्ध जो है ईश्वर को मानते थे, इसी चीज को उठाएगा कह देगा अरे देखो इसमें ना बुद्ध ये कह रहे हैं वो कह रहे हैं। अरे धूर्तो, जब पढ़ना होता है तो पूरी चीज पढ़ी जाती है, उसका निष्कर्ष निकाला जाता है, क्योंकि ये बात बुद्ध ने नहीं लिखी है, उनके अनुयायियों ने लिखी है, और उस समय के लोग जिस तरह से समझते होंगे उनको समझाने के लिए उस लैंग्वेज में लिखी है। अब फिर ये चीज़ नष्ट हो गई थी, नष्ट हो गई थी तो बाद में तुमने उसका अनुवाद किया है, अनुवाद किया है तो सारे अर्थ जो है उल्टा सुल्टा बने हुए हैं संस्कृत में, उसी के अनुसार इसका निकालोगे तो गलत ही समझोगे, ये चीज होती है। आगे देखिए, आयुष्मानो, वह प्राणी जो प्रथम उत्पन्न हुआ था वह बाद में बच्चे के रूप में जन्मे लोगों की अपेक्षा ज्यादा आयु वाला था, अधिक रूपवान तथा अधिक अनुभाव वाला था। बाद में जन्मे बच्चे आयु तथा रूप में अल्प प्रभाव वाले थे। ये सारी बातें जो हैं अभी इसमें चल रही है। आगे ये कहते हैं, वे बाद में जन्मे ऐसे कहते हैं। अब देखिए यहाँ पे बुद्ध जो है एक बड़ी अच्छी बात कह रहे हैं कि जो बाद में जन्म लिया है, जिसने देखा होगा कुछ नहीं है, वो क्या कहता है, यह जो ब्रह्मा है यानी बाबा, ब्रैकेट में आप देखिए बाबा, मैंने बताया था ना कि ब्रह्मा मतलब बाबा होता है, महाब्रह्मा मतलब परदादा होता है या उनके उनके पिता का पिता होता है, ये सारी चीजें होती हैं। इनका ईश्वर नहीं है, समझिएगा ध्यान से। तो यह जो ब्रह्मा यानी कि इनका बाबा, महाब्रह्मा यानी परदादा या उनके पिता का पिता, जिसने यह सबको उत्पन्न किया है, वह नित्य ध्रुव शाश्वत निर्विकार और अविनाशी है। ऐसा मतलब आजकल के लोग समझते हैं या उनके समकालीन जो लोग समझते होंगे। हम लोग जो इस ब्रह्मा द्वारा उत्पन्न किए गए हैं अनित्य अध्रुव अशाश्वत। देखिए आगे मैं भी दिखाऊंगा। कहने का मतलब ये है, एक दूसरा भी सवाल खड़े कर रहे हैं बुद्ध यहाँ पे कि भाई ये जिसको तुम बता रहे हो कि वो तुम्हारा पिता है या तुम्हारा परदादा है या उसका पूर्वज का पूर्वज है जिसने सारी चीजें बनाई हैं, तो वो नित्य कैसे है, वो ध्रुव शाश्वत कैसे है, निर्विकार और अविनाशी कैसे है? वो भी तुम्हारी तरह रहा होगा ना, वो कैसे अविनाशी है? सवाल भी खड़ा कर रहे हैं। इससे ये भी पता चल रहा है कि उस समय ये जिस ईश्वर को मानते होंगे वो उसको ये मानते होंगे कि वो हमारी तरह ही इंसान रहा होगा। ये भी यहाँ से आप समझ सकते हैं। अगर वो ये मानते हैं कि नहीं भाई साहब जो है वो जो है परमात्मा है, ये है, तो इस तरह के सवाल वो नहीं खड़े करते। चलिए आगे देखते हैं इसको, आगे ये क्या कहते हैं, अल्पायु तथा मरणशील है। आयुष्मानो, आप लोग ईश्वरवाद एवं ईश्वर द्वारा सृष्टि रचना की स्थापना इन्हीं युक्तियों से करते हैं ना, ये सवाल खड़े कर रहे हैं कि आप लोग तो ऐसा ही सोचते हैं उसके बारे में। यहाँ स्पष्ट बुद्ध ने किसी देवी लोकोत्तर अतिमानवीय ब्रह्मा या महाब्रह्मा का अस्तित्व नहीं माना है। समझ गए आप क्लियर? यहाँ पे पूरे इस सेशन में इन्होंने जो चीज़ें चर्चा की हैं वो कहीं पे नहीं माना है कि कोई ब्रह्मा होता है, महाब्रह्मा होता है। उन्होंने इवन पहले इंसान, पहला जो प्राणी है उसको भी इंसान के ही रूप में संबोधित किया है, ये भी नहीं कहा कि कोई ईश्वर होगा। जैसे छोटे बच्चे अपने पिता, दादा और परदादा को उत्तरोत्तर ज़्यादा पहले का, ज़्यादा शक्तिशाली, ज़्यादा दुनिया देखा हुआ, ज़्यादा पुराना समझते हैं, जैसे परदादा को सारे देवता का सबसे पहले का, सबको पैदा करने वाला, सबसे बड़ी उम्र का मानते हैं, उसी तरह मानव विकास के किन्हीं अज्ञात क्षणों में भी वर्षों की दृष्टि में व्यस्क, मतलब कुल मिला के कहने का मतलब है कि लोग जो हैं अपने पूर्वज को कुछ ज़्यादा ही बलशाली, शक्तिशाली स्थापित करके देवी देवता बना दिए। ये चीज़ें यहाँ पे चल रही है। यहाँ पे बुद्ध ने कभी किसी ईश्वर से वो चीज़ें नहीं की। ये देखिए पूरा पाली में लिखा हुआ है, दीघनिकाय पथिक सुत्त का।
अब इसके बाद से जो दूसरा क्लेम है कि भाई ईश्वर सर्वज्ञ है, ईश्वर सब कुछ जानता है, ये सब पे लागू होता है। इवन मुस्लिम भी कहेंगे कि भाई अल्लाह जो है सब चीज़ जानता है, जीसस गॉड वाले भी कहेंगे कि वो सब चीज़ जानता है। इस पर भी उन्होंने बहुत चर्चा हुई है त्रिपिटक में, जो बुद्ध के अनुयायी हैं उन्होंने लंबी चौड़ी बातें रखी हैं बुद्ध के नाम पे। ये देखते हैं क्या कहते हैं, ईश्वर सर्वज्ञ नहीं। ईश्वर को जो मानते हैं कि वे इसे सृष्टिकर्ता के साथ साथ सर्वज्ञ भी बताते हैं, परंतु बुद्ध इस कथित सर्वज्ञता का मजाक उड़ाते हैं। केवट सूत्र में बुद्ध कहते हैं कि केवट, एक बार एक भिक्षु के मन में यह प्रश्न उठा कि पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु ये चार महाभूत कहाँ जाकर सर्वथा निरुद्ध होते हैं। ये देखिए ध्यान से समझिएगा, आज से 2600 साल पहले, आज तो बहुत सारे तकरीबन 130 से भी ज़्यादा जो हैं तत्व एलिमेंट जो हैं खोजे जा चुके हैं, लेकिन आज से 2600 साल पहले सिर्फ चार तत्व थे, मुख्य चार तत्व माने जाते थे, पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु। बौद्ध मार्ग ने चार माना है। ब्राह्मणिकल सिस्टम ने पांच बना लिया, आकाश उसमें घुसेड़ लिया कि आकाश भी एक तत्व है, आकाश कुछ होता नहीं है। आकाश, उन लोगों की बुद्धि देखिए, आकाश को भी उन्होंने तत्व बना लिया, जबकि आकाश तत्व नहीं होता है। आकाश क्या होता है? अरे पृथ्वी के किधर से भी देखोगे सब आकाश ही आकाश है, आकाश कुछ वो थोड़े ये तत्व है, लेकिन ये सब तत्व हैं, इनके अंदर मल्टीपल तत्व हैं। अग्नि जो है, अग्नि जब आप लकड़ी जलाते हैं जो वो जल रही है, इसको माना, वायु को माना, वायु में हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, ये सारे तत्व हैं। पृथ्वी में बहुत सारे तत्व हैं, जल जो है वो एच टू ओ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन है, तो ये तत्व हो सकते हैं, लेकिन आकाश जो है वो तत्व नहीं होता। तो ये ब्राह्मणिकल सिस्टम को ये भी पता नहीं है, उसको भी वो तत्व पंचभूत पंचभूत करते रहते हैं। अच्छा, प्राचीन काल में भूत जो होता था ना, भूत का मतलब तत्व होता था, एलिमेंट को भूत कहते थे। उसका आज अर्थ बदल के इन लोगों ने भूत प्रेत बना लिया है। हर चीज का अर्थ ही बदल दिया है। उस समय भूत का मतलब तत्व, आज हमें बताना पड़ता है अलग से लिख के कि महाभूत मतलब तत्व, नहीं तो भूत का मतलब भूत प्रेत लोग समझ लेंगे, क्योंकि अर्थ आजकल बदल गया है। तो एक भिक्षु जो है उसको मन किया कि भैया जाकर हम पता लगाएं, जो उस समय के लोग जो हैं, बहुत सारे लोग होंगे उस समय भी ईश्वर को, परमात्मा किसी न किसी को कुछ तो मान ही लेते होंगे। ऐसा जरूरी थोड़े है कि आज का ब्राह्मण ही उस समय होगा, नहीं, उस समय भी लोग होंगे, डरते होंगे, पानी बरसता होगा उससे डरते होंगे, गरजता होगा उससे डरते होंगे, मन के अंदर कुछ डर बैठा होगा उससे डरते होंगे, सोचते होंगे कोई होगा। तो इसने यहाँ पे एक मजाक उड़ाते हुए ये बात आती है कि एक भिक्षु को मन किया कि चलो आज जो है, जो देवी वोवी हैं, जो देवता हैं, चलो इनकी मैं क्लास लगाता हूँ, इनकी पूछ के आता हूँ कि भाई ये बता कि ये जो चार तत्व हैं ये कहाँ पे खत्म होते हैं। भाई ये चार तत्व के अलावा और है क्या?
दुनिया में। चलो हम देखते हैं कि कहाँ ये खत्म होते हैं, वहीं से तो तुम्हारी सत्ता शुरू होती होगी ना जहाँ ये खत्म होते होंगे। तो ये पता लगाने के लिए जाता है। ये दिग्निकाय केवट सूट में है। तो वहां पे देखिए क्या बात आती है। वह भिक्षु जब उस ब्रह्मा के पास जाकर अपना प्रश्न पेश करता है, देखिए ये अलंकारिक भाषा है। अलंकारिक भाषा में कुछ जो है, जो निर्बुद्धि लोग होते हैं, कम बुद्धि वाले लोग हैं, वो सोचते हैं कि अरे अरे भिक्षु जो है ब्रह्मा के पास कैसे पहुंच गया। लेकिन पूरा प्रसंग आप समझिएगा, जैसा मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूं कि त्रिपिटक में बहुत बातों को इस अंदाज में भिक्षुओं ने लिखा कि लोग समझ सके। अब मान लीजिए कि लोग जो हैं मानते हैं कि कोई हमारे दादा परदादा, हमारे कोई पूर्वज रहा होगा जो हम लोगों को बनाया है, जिसको हम ब्रह्मा कहते हैं, परब्रह्मा कहते हैं। तो यहाँ पे एक अलंकारिक भाषा में यह दिखाया गया है कि भिक्षु उस ब्रह्मा के पास जाकर प्रश्न पेश कर रहा है कि भाई आप तो सबसे बड़े हेड हो ना, चलो मुझे बताओ आप। तो ब्रह्मा बड़े अभिमान से कहता है, मैं ब्रह्मा, मैं महाब्रह्मा आदि हूँ और भावी तथा भूत सब प्राणियों का पिता हूँ। ये बोल रहा है क्योंकि लोग ऐसा मानते हैं। अलंकारिक भाषा है, इसको समझिए। अब देखिए ये द्वंद्व में कैसे लोगों की सोच को मारा जा रहा है। लोगों की जो सोच थी कि उसने सब चीज बनाया है, वही ब्रह्मा है, परम ब्रह्मा है, भू वही पिता है प्राणियों का, इस सोच को कैसे खत्म किया जा रहा है। तो इसमें जो है अब ये लिखते हैं आगे, इस पर भिक्षु दूसरी बार बोला, आयुष्मान, मैं आपसे यह नहीं पूछ रहा कि आप ब्रह्म ब्रह्मा महाब्रह्मा आदि हैं या नहीं हैं। मैं तो आपसे चार महाभूतों के बारे में पूछ रहा हूं कि उनका विरोध कहाँ होता है। ये बहुत ही सुंदर प्रश्न है, ये हमको समझना पड़ेगा कि इसको अलंकारिक भाषा में खड़ा किया गया है कि उस समय जो लोगों का जो देवी देवता या जो तथाकथित ईश्वर होगा उसको चुनौती दे रहे हैं भिक्षु, भैया मैं तुमसे पूछ रहा हूं, तुम तो जवाब दो। सवाल खड़ा किया जा रहा है कि अगर तुम ईश्वर हो या तुम्हारा जो ईश्वर है तो तुम जवाब दो ना हमें कि ये जो चार भूत हैं जिससे पूरी दुनिया बनी है, चार जो तत्व हैं इनसे दुनिया बनी है, तो तुम बताओ हमें कि कहाँ पे खत्म होता है, विरोध कहाँ पे है, तुम कौन सा स्पेशल कहाँ कहाँ से क्या चीज पैदा कर दिए बिना इन चार तत्वों के। देखिए कितनी बड़ी फिलोसफिकल सोच है। आज हम जैसे कहते हैं ना कि भाई क्रिएट, अगर अल्लाह ईश्वर गॉड जो है क्रिएटर है तो मटेरियल का लाया कहाँ से, इतने सारे एलिमेंट्स कहाँ से लाया? भाई पृथ्वी पर तो इतने सारे एलिमेंट्स हैं, इतने सारे एलिमेंट्स, इसी तरह से जितने भी तारे ग्रह होंगे उस पर भी जितने एलिमेंट होंगे, ये सब लाया कहाँ से? यही सेम सवाल जो है त्रिपिटक में खड़ा किया गया है एक अलंकारिक भाषा में कि भाई हम ब्रह्मा से ही सवाल पूछ रहे हैं कि चलो ठीक है तू भाई सब चीज बनाया है, लेकिन बता तो सही कि उनके समय में जो चार तत्व थे इनके अलावा बाकी के मटेरियल तू कहाँ से ला रहा है, विरोध कहाँ से है, तू कैसे इनके अलावा तू कैसे चीजें बना दिया, या इनके बिना ही तू चीजें कैसे बना दिया। अब देखिए आगे क्या होता है।
तब भी ब्रह्मा ने पहले वाली ही डींग डींग ही मारी। इस पर भिक्षु ने तीसरी बार फिर अपना प्रश्न रखा और कहा कि मैं यह नहीं पूछता कि तुम ब्रह्मा, महाब्रह्मा आदि हो या नहीं हो। ठीक है ना? भिक्षु बार बार ये जो है कह रहा है अलंकारिक भाषा में कि मैं नहीं मान रहा हूं कि भैया तुम क्या करते हो क्या नहीं करते हो, तुम ये बताओ तो सही कि बिना इन तत्वों के दुनिया कैसे बना दिए। तो अब आगे देखिए इसमें क्या ये बात चलती है। तो इस पर जो है अब बुद्ध कहते हैं कि भिक्षु के तीसरे बार अपना प्रश्न प्रस्तुत करने पर उस महाब्रह्मा ने भिक्षु की बांह पकड़कर, अब महाब्रह्मा जो था ना वो भिक्षु की बांह पकड़कर उसे एकांत में ले गया। समझ गए? यहाँ ब्रह्मा का क्या मतलब है? यहाँ ब्रह्मा का मतलब ये है, ये बताया जा रहा है कि आपका जो सामने वाला कंपटीटर है, जो सबसे बड़ा धार्मिक है, जो ये बात को मानता है, उसकी हालत खराब हो रही है। उसको, उसी को ही ब्रह्मा बताया जा रहा है कि भैया अगर तू ही है, सब चीज बनाया है, ये किया है, उसकी हालत खराब हो रही है एक भिक्षु से। अब वो बांह पकड़ के एकांत में ले जा रहा है, क्या कह रहा है? और कहने लगा, हे भिक्षु, ब्रह्मलोक के ये महाकायिक देवता मेरे बारे में ऐसा समझते हैं कि मैं सब कुछ जानता हूँ। <laughs> सुन लीजिए, आपको भी हंसी आएगी। वो ब-, ब्रह्मा की हालत खराब हो रही है। ब्रह्मा मतलब जो ब्राह्मणों, ब्राह्मण कह रहे हैं, मतलब उस समय बुद्ध के अलावे जितने विद्वान थे उस समय के, जिनको ये लोग आजकल ब्राह्मण ब्राह्मण कह देते हैं, उन विद्वानों में जो सबसे बड़ा विद्वान था उसकी हालत खराब हो रही है एक भिक्षु से। वो कह रहा है कि देखिए ये सब सोचते हैं कि मैं सब कुछ जानता हूँ, कुछ भी ऐसा नहीं जो मुझे अज्ञात हो, कुछ भी ऐसा नहीं जो मेरी नजरों में ओझल हो और जिसने मेरा साक्षात्कार न हुआ हो। इसीलिए हे भिक्षु, मैंने उनके सामने तुझसे कुछ नहीं कहा। सुना आपने? यहाँ पे इस ब्रह्मा की जगह पे आप राम को फिट कर लीजिए, कृष्ण को फिट कर लीजिए, ब्रह्मा विष्णु महेश को फिट कर लीजिए, जिसको मन करे वहां फिट कर लीजिए। इनकी हालत खराब है। ये त्रिपिटक में अलंकारिक भाषा में देवताओं का ऐसा पोस्टमार्टम किया गया है कि भाई तू, तू भी होगा तो इंसान ही ना, तेरे सामने मेरा भिक्षु ये प्रश्न रख रहा है और तेरी हालत खराब हो रही है। इस अलंकारिक भाषा में लोगों को अनिश्वरवाद कि कोई भी आत्मा परमात्मा नहीं है, ये चीजें परोसी जा रही हैं। अच्छा, उस समय ब्रह्मा विष्णु महेश इस तरह का शब्द था नहीं, इसलिए यहाँ पे कहीं पे भी विष्णु राम कृष्ण इस सब का नाम नहीं आ रहा है। अगर ये होते ना तो जरूर नाम आया होता। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उसकी हालत खराब है, जो धार्मिकों का ईश्वर है तथाकथित, उसका हालत खराब है। अब वो कह रहा है कुछ भी ऐसा नहीं जो मुझे अज्ञात हो, कुछ भी ऐसा नहीं जो मेरी नज़रों से ओझल हो, जिससे मेरा साक्षात्कार आमना सामना न हुआ हो। इसीलिए हे भिक्षु, मैंने उनके सामने तुझसे कुछ नहीं कहा, परंतु हे भिक्षु यह है कि मैं नहीं जानता कि ये चारों पृथ्वी जल वायु या अग्नि महाभूत तत्व कहाँ जाकर पूरी तरह निरुद्ध होते हैं।
भिक्षु, यह तुम्हारा ही दोष है, तुम्हारा ही अपराध है कि तुम भगवान मतलब buddh को छोड़कर बाहर दूसरों से इस कठिन प्रश्न का उत्तर जानना चाह रहे हो। तुम उन्हीं भगवान के पास जाओ और उन्हीं से यह प्रश्न करो, वे जैसा बताएं वैसा ही धारण कर लो। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं साफ-साफ कि ये सारा का सारा जो है सरेंडर कर दिया पूरी तरह से इस त्रिपिटक में, इस सवाल से पूरी तरह से सरेंडर करवा दिया गया कि जो अगर उस समय कोई भगवान भगवान भी होता, कोई तथाकथित ईश्वर भी होता, वो भी पाँच मिनट नहीं ठहर सकता था किसी भिक्षु के सामने। इन्होंने ईश्वर या किसी भी तरह की उस समय की जो सोच थी उसकी ऐसी पोस्टमार्टम कर रखी थी जितना आज के तथाकथित नास्तिक भी नहीं कर सकते हैं। ये सोच के भी हैरानी होती है कि कितनी गहराइयों तक अंदर जाकर इन लोगों ने पोस्टमार्टम किया था कि भाई उससे ये चीज पूछ रहे हैं कि बता तू ये एलिमेंट लाया कहाँ से, सीधे उस परम ब्रह्म से बात करने की बात चल रही है। तो जो बेवकूफ व्यक्ति होगा, जिसको अकल नहीं होगी, ज्ञान नहीं होगा, वो क्या सोचता है, अरे इसमें ना ब्रह्मा में कहाँ भिक्षु ब्रह्मा ब्रह्मलोक में कहाँ पहुंच गया, ब्रह्मा से कैसे बात कर लिया। अरे भाई साहब, ये ब्रह्मा और ब्रह्मा से नहीं बात कर रहा है, ये अलंकारिक भाषा है, वो पोस्टमार्टम कर रहा है, लोगों की सोच को मार रहा है कि तुम्हारा जो सबसे बड़ा गुण उससे मैं सीधे-सीधे प्रश्न कर रहा हूँ। ये अलंकारिक भाषा है, यही चीज लोग नहीं समझ पाते हैं। अब बैठ जाते हैं झुंझुना बजाने के लिए। मेन मुद्दा होता है किसी भी फिलॉसफी का ईश्वर, आत्मा और पुनर्जन्म, ये मेन फिलॉसफी है। अगर तीनों चीज हैं कि नहीं है, इसकी पोस्टमार्टम की बात आती है। तो चलिए इसके बाद से जो है हम आगे बढ़ते हैं और इससे तो आपको एक चीज़ क्लियर हो गया होगा कि इतना देखकर कि भाई इन लोगों ने बहुत गहरे ढंग से इन लोगों का पोस्टमार्टम कर रखा है त्रिपिटक में। ये बात ये लोग नहीं दिखाते, पहुंच जाते हैं बताने के लिए, समझ तो पाते नहीं, पहुंच जाएंगे अरे आत्मा परमात्मा इस तरह की बातें। अब ये देखिए, ये केवट सूत्र में ये जो है पाली में लिखा हुआ है। इसके बाद से जो है यहाँ पे buddh, हम्म, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक मिनट, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। यहाँ buddh विभिन्न देवताओं और ईश्वर ब्रह्मा महाब्रह्मा के घुटने टिकवाते हैं। वे इतनी बुरी तरह मुंह की खाते हैं कि ब्रह्मा भिक्षु को एकांत में ले जाकर अपनी अज्ञानता स्वीकार करता है और यहाँ तक कहता है कि मैं तो सर्वज्ञ होने का कभी दावा नहीं करता, दूसरे देवताओं ने ऐसे ही यह अफवाह फैला रखी है कि मैं सर्वज्ञ हूँ। <laughs> देखा आपने, स्पष्ट है buddh ने किसी जगतकर्ता ईश्वर को मानते हैं, न किसी जगतकर्ता ईश्वर को मानते हैं और न किसी सर्वज्ञ ईश्वर को। इस विषय में तेविजसुत का अध्ययन भी लाभकारी सिद्ध हो सकता है। इसमें buddh ने अनेक बातें स्पष्ट की हैं। तो कुल मिला के दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अभी मैंने छोटा सा हिस्सा दिखाया है, आगे और भी बहुत सारी बातें अब मैं दिखाऊंगा। तब तक मैं लिंक प्रोवाइड करता हूँ और कुछ लोग आना चाहते हैं, अगर आते हैं तो आगे डिबेट होगी, ईश्वर के अस्तित्व पे डिबेट होगी। अगर किसी को लगता है कि गॉड है, वो साबित कर सकता है, तो वो आए, साबित करें और सभी दर्शक भी सुनेंगे, हम लोग भी सुनेंगे। जी।
लिंक मैंने शेयर कर दिया है। जो लोगों को भी लगता है कि ईश्वर है, आकर वो ईश्वर सिद्ध कर सकते हैं। चलिए, यहाँ पे आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, एपी डिवाइस कनेक्ट करें। क्या कहना चाहते हैं?
हेलो सर, जय भीम। हेलो।
जी जी, जय भीम।
अ, सर, आस्तिक लोग होते हैं वो हमेशा है ना, अ, जो बाबा बोलते हैं ना, उस जो भुआ बोलते हैं गुजराती में और हिंदी में मतलब सब लोग बाबा बोलते हैं, उनसे क्यों डरते हैं हमेशा?
डर ही तो मेन मकसद है ना, किसी भी चीज़ का जो है, पूरे धंधे का असल खेल तो डर ही है।
हाँ।
डर रहेगा तभी तो खेल चलेगा ना इनका।
अच्छा। नहीं नहीं, वो जैसे वो, वो, वो मंदिर जैसे बना देते हैं ना, मंदिर थान जो बना देते हैं, मंदिर जैसा छोटा सा ऐसा अ, वो बना देते, फिर हम बोलते हैं अगर इनकी पूजा ना करोगे तो आपको, तुम भगवान को नहीं मानते हो, तो इनकी पूजा भी नहीं करोगे तो तुमको परेशान करेंगे। जैसे पूजा कर रहे हैं, जैसे पूजा करते हैं ना, वो पूजा तुम छोड़ दोगे तो तुमको पूजा करना पड़ेगा बोले तो। Hello sir.
हम्म, आपकी ना बैकग्राउंड साउंड बहुत ज़्यादा आ रही है।
अ, मेरे बच्चे हैं ना बाद में, बाजू में से। सर मेरे को बाद में लेते हैं, ठीक है? मैं बाद में बात करता हूँ सर। हाँ?
ठीक है, ठीक है, ओके ओके ओके।
अभी यहाँ सब लोग बच्चे।
अच्छा, यहाँ पे अमित तिवारी जी लिख रहे हैं, जय भीम आप सबको साइंस जर्नी चैनल को सपोर्ट करने के लिए पेट्रियन बनाएं दोस्तों। मैं लाइव चैट में पेट्रियन लिंक दे रहा हूँ, अगर इस रैशनल मूवमेंट को मजबूत करना है तो पेट्रियन बनाएं। जी जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। पेट्रियन पे के समर्थन के लिए बहुत शुक्रिया आप सभी का। यहाँ पे कई लोगों के डिवाइस नॉट कनेक्टेड है। अजय कुमार आपका भी डिवाइस नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, और पल्लवी डन आपका भी डिवाइस नॉट कनेक्टेड है। माइक का और उसको ऑन करें तभी आप लोग कनेक्ट हो पाएंगे, उसको ऑन नहीं करेंगे तो नहीं दिखा पाएगा। यहाँ पे जयदेव आए हुए हैं, चलिए इनसे बात करते हैं। जी जयदेव बताएं। यहाँ पे जयदेव जी आपका कोई रिस्पॉन्स, ये सु, सुजन जोगेंदर आपका कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा। चलिए, ये जयदेव जी क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अपनी बात रखें।
हेलो। हाँ, can you hear me sir?
hmm hmm.
अ, जय भीम।
हाँ हाँ सुन सकते हैं, बताएं बताएं।
कैसे हैं सर?
हम्म, जय भीम, जय भीम। बढ़िया बढ़िया, बताएं।
अ, सर काफ़ी अच्छा थियरी बिल्ड करा आपने। अम, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। एक और चीज़ बताना चाहूँगा मैं आपको, कुछ दिन पहले आपने बताया था अम, कि कैसे buddh की मूर्ति को ब्राह्मणों ने कब्ज़ा कर लिया, तो मैंने एक्चुअली वेरीफाई करा जाके देवघर में और वहाँ पे जो वो काल भैरव की मूर्ति उन्होंने रखा है, विच इज़ रियली एब्सर्ड कि वो साफ-साफ देख के पता चलता है कि वो buddh की मूर्ति है जिसमें वो धरती को छू रहे हैं और तब भी कोई भी बंदा उस किसी से सवाल नहीं पूछ सकता है। हाँ सर। सर अम, मैं काफ़ी टाइम से बामसेफ के साथ काम कर रहा हूँ, बट जो फंडामेंटल प्रॉब्लम मैंने फेस करा है वो मतलब भगवान का ही है, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि आप जब किसी को अम, buddh के का दर्शन बताओगे तो ये काफ़ी इंटेलेक्चुअल थॉट हो जाता है और जो कॉन्सेप्ट भगवान है ये बहुत ही मतलब कोई भी बंदा इसको ले सकता है, है ना? अनपढ़ हो कुछ भी हो, तो आप वहाँ पे क्या प्रॉ- मतलब क्या वहाँ पे उस वैक्यूम को फिल करने के लिए आप प्रपोज करोगे कि वो कैसे फिल करा जाए?
नहीं, आप जो कह रहे हैं ना, एक बात जो कह रहे हैं आप कि अ अ, जो वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा, आपको क्यों लग रहा है कि कुछ वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा? पहले ये बताइए।
सर जिससे भी बात करो आप तो मतलब अगर आप उनको बताओ कि भगवान नहीं है या नहीं है, उनका पहले से काफ़ी भयंकर भी विश्वास है, अंधविश्वास के कारण। तो जब आप उस किसी को किसी से कोई ची चीज़ छीनते हो, तो एक स्पेस क्रिएट हो जाता है, जहाँ तक मुझे लगता है, जितना भी मैं इंसान को जानता हूँ, तो स्पेस के लिए आपको कुछ देना पड़ता है, लेकिन अल्टरनेटिव कुछ सजेस्ट करना पड़ता है। तो काफ़ी लॉजिकल चीज़ नास्तिकवाद मुझे लगता है कि सभी लोग तो सर नहीं ले पाते हैं। तो इसके मतलब कुछ तो होगा जिससे कि अगर जो कि हम दे सकते हैं लोगों को, जिससे कि लोग ब्राह्मणवाद से बाहर निकल सकें।
अच्छा ये बताइए कि अभी फ़िलहाल में या आज से हज़ार साल पहले कितने देश बुद्धिस्ट देश थे?
काफ़ी थे सर नोन मतलब भारत के पर्सपेक्टिव से देखें तो जितना भी नोन वर्ल्ड था सब तो बुद्धिस्ट ही थे।
अच्छा। अच्छा फ़िलहाल में कितने देश एथिस्ट देश हैं?
उम, सर कोई आइडिया नहीं है मुझे।
अच्छा, नहीं आइडिया है। तो जो लोग एथिस्ट बनते हैं हाँ, जितने लोग एथिस्ट हैं या जो बुद्धिस्ट हैं, वो क्या ऑप्शन दिए थे?
एथिज़्म ऑफ़िशियली तो नहीं पता। और सर अब तो बुद्धिस्टों ने भी तो जैसे कि मतलब ये भगवान वाला पुनर्जन्म का तो आपने खुद ही बोला सर कि उन्होंने कॉन्सेप्ट अम, इख्तियार कर लिया है कि हाँ, हाँ, उसमें भी बोला है, तो उनके लिए बड़ा ईज़ी हो जाता है ये चीज़।
मैंने कहाँ बोला है मैंने कहाँ बोला है मैंने कहाँ बोला है?
लेकिन जहाँ तक नहीं, नहीं आपका नहीं कह रहा हूँ मैं आपका नहीं कह रहा हूँ मैं सर मैं आपका नहीं कह रहा हूँ।
हुँ।
मैं कह रहा हूँ कि जितने भी लोग मतलब आज के डेट में जो नियो बुद्धिस्ट लोग हैं, तो वो भी एक कॉन्सेप्ट के तौर पे तो भगवान को रख ही ले।
हुँ। ये नियो बुद्धिस्ट क्या होता है? 1 मिनट 1 मिनट जयदेव ये नियो बुद्धिस्ट क्या होता है?
अ, सर मुझे लगता है जो अभी बुद्ध मतलब जो मतलब मिसगाइडेड है, जो भगवान पुनर्जन्म ये सब में भरोसा करते हैं, इनको एक सेकंड।
अच्छा अ, वो मिसगाइडेड हैं।
सर आप ही ने तो कहा कि अगर आप भगवान और पुनर्जन्म में भरो मतलब मुझे भी लगता है कि ये चीज़ है तो ये लॉजिक के परे है।
हाँ, तो भारत में पुनर्जन्म भारत में पुनर्जन्म जो बिलीव करने वाली बात है, वो तो सबसे ज़्यादा ब्राह्मण धर्म करता है। पूरा ब्राह्मण धर्म का कांसेप्ट ही इसी पे टिका हुआ है।
जी सर, बिल्कुल।
पूरा गीता जो है पुनर्जन्म की बात करता है। आपके जितने कर्म जो हैं, इस जन्म के जो कर्म हैं वो तो पुनर्जन्म पे डिपेंडेंट है।
जी सर, बिल्कुल।
पुनर्जन्म होगा, जो कर्म आपने पिछले जन्म में किया होगा, उस कर्म के आधार पर इस जन्म में जन्म होगा और पिछले जन्म में जो कर्म किया है, उसके अनुसार ये जो जन्म मिला है, वो काम आप करोगे। आप तो पूरी तरह से पुनर्जन्म पे डिपेंडेंट हो, तो ये पूरा ब्राह्मण धर्म है।
जी।
आप बार-बार इसमें नियो बुद्धिस्ट नियो बुद्धिस्ट घुसेड़ रहे हैं।
जी, जी।
ये बताइए कि आप आत्मा परमात्मा मानते हैं क्या?
सर मैं तो नहीं मानता हूँ।
अच्छा, नास्तिक हैं।
अ, सर एग्नोस्टिक कह सकते हैं कि मुझे पता नहीं है।
अच्छा, आपको पता नहीं है, क्या चीज़ आपको नहीं पता है?
कि होता है या नहीं होता है।
अच्छा, होता है कि नहीं होता है। अच्छा, वर्ल्ड ह्यूमैनिटी जी का सुपर स्टिकर था, thank you. हाँ, आपको ये नहीं पता है कि ईश्वर होता है कि नहीं होता है?
जी सर।
अच्छा। अच्छा, ये पता है कि आपको ये कहाँ से आपको पता चला ईश्वर के बारे में?
सर पर्सनल एक्सपीरियंस मतलब क्या ईश्वर के बारे में? समझा नहीं सवाल आपका।
हुँ, मैं पूछ रहा हूँ कि ईश्वर के बारे में आपको कैसे पता चला?
लोगों से सुना है सर, जो लोग बोलते हैं कि इन गॉड्स नेम या फिर भगवान भला करेगा ऐसे करके।
अच्छा, तो पढ़ाई तो आप किए होंगे, क्लास स्कूल कॉलेज तो गए होंगे कभी ना कभी?
जी सर। जी सर, मास्टर्स डिग्री है मेरे पास।
हुँ, इस इसको अच्छा मास्टर्स डिग्री है, ठीक है। तो अतुल गुप्ता जी ये बताइए मुझे कि आप जब स्कूल कॉलेज गए होंगे तो कहीं न कहीं तो आपको ये चीज़ समझ में आई ही होगी कि भई अ, जो एजुकेशन सिस्टम है वो आत्मा, परमात्मा, ईश्वर के बारे में क्या बोलता है? ये तो कहीं न कहीं आपको कुछ न कुछ इनपुट मिला होगा।
हाँ सर, मतलब स्कूल वगैरह में या फिर जो भी फॉर्मल एजुकेशन है उसमें तो सर और मा- मुझे जहाँ तक लगता है जो लॉजिकल माइंड मेरा भी है उसके हिसाब से अपना ही वेरीफाई कर सकते हैं इस चीज़ को कि एक्ज़िस्ट करता है कि नहीं करता है।
हुँ।
अभी तक जो फाइंडिंग है साइंटिफिक टेम्परामेंट से, उसमें भी सर पता चला है कि सर अ
अच्छा, नहीं वेरीफाई कर सकते हैं। अच्छा, अच्छा। अच्छा, नहीं कर सकते हैं। आपको ऐसा लगता है कि नहीं वेरीफाई कर सकते हैं?
अभी तक तो सर नहीं कर सकते।
अच्छा, अभी तक नहीं कर सकते। तो ये बताइए मुझे कि किसी चीज़ को वेरीफाई करने के लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए?
सर एक्सपीरियंस में होना चाहिए वो चीज़।
नहीं, एक्सपीरियंस मान लीजिए कि कहीं पे कोई पुलिस जो है किसी क्राइम की जाँच करने गई। तो अब बात है कि भई उसको जाँच करनी है। जाँच करनी है तो वो कैसे जाँच करेगी उस क्राइम की? उस क्राइम की रिपोर्ट कोई करेगा तभी तो जाँच करेगी ना? उसके लिए कुछ एविडेंस होगा तभी तो जाँच करेगी ना?
जी सर। जी।
अच्छा, मान लीजिए कि आपने एक ख़याली पुलाव पका दिया कि यहाँ पे कुछ क्राइम घटा है। पुलिस गई तो वहाँ पे उसको कुछ मिला ही नहीं वहाँ पे। जो-जो बातें आपने बताई थी वो कुछ वहाँ पे वैसा एक्ज़िस्ट ही नहीं किया। जो आपने उसको मॉडल दिए थे वो कुछ वहाँ पे उसको मिला ही नहीं। तो उसने मना कर दिया कि नहीं भाई ये चीज़ है तो झूठी है, ये तो ऐसा कुछ मिला ही नहीं। आप उसका क्या कन्क्लूज़न देंगे?
कि सर बिल्कुल मतलब गपोड़ कथित मतलब सॉरी मेरा हिंदी थोड़ा बुरा है, मतलब कि बिल्कुल फ़िक्शन है।
है, है ना? हुँ। फ़िक्शन है ना? तो बस वही चीज़ तो गॉड है, ईश्वर है।
हाँ।
जितने भी ईश्वर के मॉडल आपके दिए गए हैं, उसकी ही जाँच हो सकती है ना, जो मॉडल आप पेश करोगे। अगर मोहम्मद साहब ने ये चीज़ पेश की कि भई अ, गे- गैब्रियल आता था, उसका आज तक कोई एविडेंस नहीं दे पाया। आज तक जो है जीसस पानी पर चलते थे या फिर जीसस जो है अ, किसी को छूकर ठीक कर देते थे, इसका कोई एविडेंस नहीं दे पाया।
नहीं सर, बिल्कुल नहीं। <chuckles> शराब बना देते थे। <chuckles> बिल्कुल, शराब बना देते थे, ब्रेड बना देते थे, ये सारी चीज़ें।
उसी तरह से हाँ, हाँ, उसी तरह से ब्राह्मण धर्म में बंदर जो है, मंकी जो है उड़ के सूर्य को खा गया, ये तो स्क्रिप्चर्स में लिखा है।
हुँ, हुँ।
लेकिन वो तो नहीं खा प- अ, ऐसा तो आज तक कोई साबित नहीं कर पाया कि सूर्य को कोई खा सकता है।
सर सर लेकिन
रुक जाइए, रुक जाइए।
हाँ, तो सर ये तो स- अ, ओके सॉरी सॉरी।
अच्छा खा सकता है क्या? मंकी खा सकता है क्या?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं खा सकता है।
नहीं खा सकता है ना? हाँ, तो वही मैं बोल रहा हूँ कि जो चीज़ें स्क्रिप्चर्स में लिखी है अच्छा खीर खा के कोई व्यक्ति पैदा हो सकता है क्या?
अ, सर <chuckles> मुझे तो नहीं लगता है। <laughs> हाँ।
नहीं, नहीं हो सकता है ना, लेकिन रामायण में तो लिखा हुआ है कि खीर खा के जो है अ, राम जो है
हुँ। सर वो तो पूँछ से भी बच्चा पैदा कर दिया था उन्होंने।
हाँ, तो यही मैं बोल रहा हूँ ना कि जब स्क्रिप्चर्स में जो आपको ईश्वर बताया गया है, वही ईश्वर है ना? तो वही चीज़ तो जाँच होगी कि जब वो चीज़ें गलत निकल रही है तो खत्म हो गया वो ईश्वर, अब कोई ईश्वर बचा ही नहीं ना। जो चीज़ें आपके स्क्रिप्चर्स में लिखी हैं, उसी की तो जाँच होगी।
सर लेकिन नहीं, नहीं।
अब वो गपोड़ गाथा निकल गई तो खत्म बात हो गई ना, फिर आपको कहाँ पे डाउट है कि अब क्या चीज़ नहीं जाँच पची अ, नहीं हो पाई है, जिससे आप जो है एग्नोस्टिक बने घूम रहे हैं।
सर मेरा जो डाउट है हाँ सर, मेरा जो डाउट है वो मैं बता रहा हूँ।
हुँ।
जैसे कि देखिए अ, बुद्धा ने मेडिटेशन का पाथ बताया है, समाधि वर्ड यूज़ करा है और मुझे शायद मैंने नहीं सर बुद्ध
हुँ, बताइए। आप बुद्धिस्ट हैं। आप बुद्धिस्ट हैं।
सर मैं र- कोई नॉन रिलिजन फॉलो नहीं करता हूँ सर।
तो नहीं करते हैं तो आप जो है ईश्वर को आपका जो टॉपिक है यहाँ पे वो ईश्वर को सत्यापित करना है या या असत्यापित करना है। तो इसमें जो है आप या तो ये कहिए कि बुद्धा ईश्वर को मानते थे, तो या तो ये सत्यापित कर दीजिए या ये नहीं मानते थे ये सत्यापित कर दीजिए या फिर आप इन इस रिलिजन को छोड़ दीजिए क्योंकि आप बुद्धिस्ट भी नहीं हैं, तो उसका भी हवाला नहीं लूँगा मैं। आप जो है अ, ऐसा कीजिए कि सारे धर्म रिलिजन को छोड़िए, आप खुद से ही या तो उस- उसका अस्तित्व बताइए कि कैसे आपको लगता है कि अब अ, होगा। आपको नहीं पता है लेकिन होगा, एग्नोस्टिक का यही मतलब हुआ ना?
ठीक है सर। ठीक है सर। हाँ, हाँ सर, मतलब जो थ्योरेटिकली जो मुझे लगता है मतलब एक्सपीरियंस नहीं है इसलिए मैं नहीं बोलूँगा कि है भी कि नहीं है, बट आप एक अ, बोलचाल के के लिए एक थ्योरी बिल्ड कर सकते हैं, जो मेरा कांसेप्ट ऑफ भगवान है अ, या होगा।
हुँ, यही साबित कर दीजिए। हुँ, हुँ। हुँ।
वो ये हो सकता है जो बुद्धा जिस समाधि की बात करते हैं या योगा ट्रेडिशन में जो है, जहाँ पे शून्यता हो जाती है।
फिर आप जो है वहीं पे पहुँच गए। अच्छा ये <clears throat> जयदेव, देखिए एक चीज़ मैं बता दूँ, यहाँ पे मैंने कभी ये नहीं कहा है, मैंने एक टॉपिक रखा है कि बुद्ध धर्म और ईश्वर। अगर आपको ईश्वर प्रूफ करना है तो ईश्वर प्रूफ कीजिए, डिनाई करना है वो डिनाई कीजिए। यहाँ शील समाधि प्रज्ञा की आज बात नहीं ना हो रही है, जब उसकी बात होगी उस दिन हम आपसे बात कर लेंगे ना।
अच्छा, ठीक है।
हाँ, जिस दिन जिस जो टॉपिक हो ना उस पे आप बात कीजिएगा तो लोगों को भी कुछ समझ में आएगा।
सर अस-
ऐसे आप कुछ भी बोल के चले जाइएगा, कौन समझ रहा है, कौन सुन रहा है?
ठीक है सर।
तो जो टॉपिक है ना ईश्वर की बात नहीं, मैं डिबेट की बात ही नहीं कर रहा, मैं मैं डिबेट की बात ही नहीं कर रहा।
नहीं सर, मैं डिबेट नहीं कर रहा था सर। सर मैं आपसे सीखना च- कुछ जानना चाह रहा था।
मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि आपने कहा कि आप एग्नोस्टिक हैं, आपने कहा कि हमको नहीं पता है कि ईश्वर है कि नहीं है। मैं यही पूछना चाह रहा था कि आपको क्यों नहीं पता है कि वो नहीं वो है या नहीं है? ये आपको क्यों नहीं पता है आज तक? अच्छा ये बताइए भूत-प्रेत भूत-प्रेत होता है कि नहीं होता है?
क्योंकि सर मुझे लगता है जो शून्यता है अ, सर नहीं होता है सर, मेरे हिसाब से मेरे मैंने नहीं देखा है।
नहीं, ये आपको पत ये आपको कैसे पता चल गया ये आपको कैसे पता चल गया कि नहीं होता है?
क्योंकि सर पर्सनली एक्सपीरियंस नहीं हुआ मुझे और मैं काइंड ऑफ लाइक उसको कहते हैं ना मोनोथिस्ट हूँ सर मैं।
अच्छा, तो अच्छा, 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 अच्छा। तो जब आपको ये पता चल गया कि भूत-प्रेत नहीं होता है, इसमें आप कन्फर्म हो गए, तो ईश्वर में आप क्यों अनकन्फर्म हैं कि होता है कि नहीं होता है, इस पे आप क्यों अनकन्फर्म हैं? वो बताइए।
सर क्योंकि जो शून्यता वाला पार्ट है जिसको समाधि कहते हैं, मुझे लगता है कि वो शायद भगवान हो सकता है। लेकिन चूँकि मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है इसलिए
आप जो है आप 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 समाधि समाधि आप करते हैं क्या आप? समाधि में रहते हैं क्या?
हाँ सर, मेडिटेशन मैं कर नहीं मैं रहता नहीं हूँ, बट मैं मेडिटेशन करता हूँ।
हुँ।
तो वही मैं कह रहा हूँ कि थ्योरेटिकली एक बिल्डअप चीज़ है।
कौन से कौन से कौन से धर्म का मेडिटेशन आप करते हैं?
सर धर्म का तो मेडिटेशन नहीं पता सर, थोड़ा बहुत मैंने मतलब नेट से ही सीखा है और अब 2-3 साल विपश्यना करता हूँ मैं सर, बैठ के मतलब हाँ, बैठ के और पहले तो प- शुरू-शुरू में तो मैं साँस को ही देखता था।
मतलब किसके अंड- कौन क्या करते हैं? मेडिटेशन में आप क्या करते हैं? थोड़ा बताइए। हुँ। हुँ। हुँ।
उसके बाद अब चारों तरफ जो चीज़ें होती रहती हैं, माइंडफुल रहने का ट्राई करता हूँ।
हुँ। हुँ।
चीज़ों को सुनता हूँ जो हो रहा होता है, अवेयर रहने का ट्राई करता हूँ मैं।
हुँ। अच्छा। कहाँ पे करते हैं विपश्यना आप?
घर ही में बैठ के करता हूँ सर, मेरे पास कहीं कोई फॉर्मल टीचर नहीं है सर, नेट से ही कुछ जो सीखा है, सीखा है सर।
हुँ, हुँ। हुँ। तो उसमें आपको पता चल गया कि ईश्वर हो सकता है, नहीं हो सकता है।
सर डाउटफुल हूँ मैं सर, डिनाई नहीं कर रहा हूँ मैं ये चीज़। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुझे एकदम पता है।
नहीं, आप जब आप भूत प- यही देखिए आप अपने मुख्य जो प्रॉब्लम है वो नहीं बता रहे हैं। आपने एक बात कही अभी कि अ, भूत-प्रेत नहीं होता है, उस पे आप कन्फर्म हैं। उसका आपने कारण दिया कि पर्सनल एक्सपीरियंस तो मैं ये जानना चाहता हूँ आपका ऐसा कौन-सा पर्सनल एक्सपीरियंस हो गया कि आप ईश्वर पे जो है ये सोच रहे हैं कि होगा कि नहीं होगा?
सर थोड़ा-सा हम अब डेंजरस अ, टेरिटरी में जा रहे हैं। ये एक मतलब बोलचाल में तो नहीं कहना च-
नहीं, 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 नहीं। अरे ऐसा ऐसा बोलचाल नहीं, मैं सीधे पूछ रहा हूँ कि भई आप जो है भूत-प्रेत को जब नकार सकते हैं तो ईश्वर को कैसे स्वीकार कर सकते हैं?
ठीक है सर, मैं बताता हूँ मैं बताता हूँ।
उसका बताना पड़ेगा ना आपको।
मैं बताता हूँ सर। उ- हाँ, सर अनलर्निंग जब मैंने करा था लाइक जब मैंने मास्टर्स पहले करा था तो मैंने काफ़ी कुछ सीखा तो मतलब मेरा दिमाग मुझे लग रहा था कि मतलब ये चीज़ें मेरे को ज़िंदगी जीने में तो हेल्प नहीं कर रही हैं, मेबी जो मैंने ट्रेंड हुआ था वो अच्छा कर रहा था मैं।
हुँ, बताइए। हुँ।
पर मेरे को अपने आप को जानने में मदद नहीं मिल रहा था।
हुँ।
तो जब मैंने अनलर्- अनलर्निंग शुरू करी, तो मैंने कोशिश करा कि मैं उन सभी चीज़ों को डिनाई करूँ जो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में नहीं हो।
हुँ, हुँ।
तो एक समय ऐसा भी आया कि मैं यहाँ तक पहुँच गया कि अपने आप के अलावा जो कुछ भी है, शायद 1 सेकंड के लिए मतलब वो मिथ्य मतलब उसको क्या कहते हैं?
हुँ, हुँ।
हाँ, 1 सेकंड देखिए सर अब मेरे पास टर्मिनोलॉजी भी नहीं है कि मैं क्या ब्राह्मणवादी टर्मिनोलॉजी यूज़ करूँगा बट आप मिसअंडरस्टैंड मत कीजिएगा। जैसे कि होता है ना अद्वैत टाइप का जिसको कहते हैं कि आप अपने के बाहर जो भी है, है तो ठीक है, लेकिन आप उसको डिनाई भी कर सकते हैं 1 सेकंड के लिए क्योंकि प- जैसे कि फ्रॉइड भी बोलते हैं कि स- स्वप्न में जाते हैं तो आप एक अपने आप में एंटायर यूनिवर्स आप बिल्ड कर लेते हैं, लेकिन एट the end आप खुद ही हैं वहाँ पे।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ऐसे करके सर इसीलिए मुझे लगता है कि मेरे अलावा पॉसिबली बहुत कुछ हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो भूत भी नहीं हो सक नहीं होएगा ही।
अच्छा, अच्छा। तो ये अब ये बताइए चलिए अब आपको मैं नेक्स्ट लेवल पे लेके चलता हूँ।
I think कि
ये बताइए कि आप जिसका एक्सपीरियंस करते हैं कि हो सकता है कि नहीं हो सकता है ईश्वर, वो ईश्वर अगर होगा तो आप पर कितना फ़र्क पड़ेगा और नहीं होगा तो कितना फ़र्क पड़ेगा?
मुझे लगता है फ़र्क नहीं पड़ेगा सर। वो हो सकता है कि मेरे
मतलब वो होगा या नहीं होगा आप पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
सर मे- मतलब मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरा जो पर्सनल वो है मतलब वेल-बीइंग है, उसमें कुछ ऐड कर दे बट मुझे लगता है मेरे कैरेक्टर में कुछ ऐड नहीं कर पाएगा।
नहीं, किसमें किसमें ऐड कर पाएगा?
मतलब जो मेरा होल सेंस है कि हाँ, मैं कुछ नया चीज़ जान गया, वो इसके अलावा मुझे लगता है कोई कोई और डिफरेंस नहीं होगा, ईश्वर के जानने या ना जानने से। तब भी ज़िंदगी चल रही है और नहीं जानो तब।
अच्छा, किस रूप में किस रूप में होगा? ईश्वर किस रूप में होगा?
मुझे नहीं पता सर, ये भी नहीं पता मुझे।
अच्छा, नहीं अच्छा, मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपके मन में एक एक भ्रम बैठ गया है कि लोग मानते हैं कि ईश्वर होता होगा, तो वो भ्रम निकल नहीं पा रहा है। आप कुछ भी नहीं जानते उसके बारे में। लेकिन आपके मन में चूँकि लोगों को आपने देखा है, दूसरों को कि दूसरे लोग मानते हैं, इतने लोग मानते हैं, तो वो भ्रम आप भी पाल बैठे कि हाँ, होता होगा।
शायद।
किसी चीज़ को मानने के लिए किसी चीज़ को मानने के लिए वेल रिसर्च की ज़रूरत होती है।
हाँ सर।
आपको पता है एक जब दवा बनती है, वो दवा इंसान को देने से पहले कितनी टेस्टिंग होती है उस दवा की। अगर उस टेस्टिंग में अगर 100 बार टेस्टिंग हुई, 100 में से 1 बार भी अगर फ़ेल कर गया, तो भी वो दवा अलाउ नहीं किया जाता। वो दवा जो है तब भी अलाउ नहीं किया जाता। और जिन दवाओं को आपने देखा होगा जिनसे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, जिन दवाओं को खाने के बाद भी उन पर भी स्पेशल लिखा जाता है कि ये खाने के बाद से आपको अ, सर दर्द हो सकता है, ये हो सकता है, मिचली आ सकती है, ये हो सकती है, वो हो सकती है। वो जानता है कि नहीं हो सकता है, फिर भी मिनिमम से मिनिमम जो संभावना है वो भी उस पर लिखता है, ये-ये चीज़ें हो सकती हैं। इतनी अ, ज़बरदस्त उसकी अ, रिसर्च होती है। और यहाँ भगवान है, जिसको गॉड है, जिसको लोग ना देखे हैं, ना जानते हैं, ना सुनते हैं। बस एक भ्रम बैठा हुआ है, जैसे जब भूतहा फ़िल्म देख के जब लोग बाहर निकलते हैं, तो कुछ दिन तक रात-वात में हल्का-सा भी कहीं इधर-उधर होगा, वो दृश्य याद आएगा तो डर जाएँगे। वही चीज़ ईश्वर का है। जहाँ जिस चीज़ का कोई सबूत नहीं है, कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ़ एक मानसिक भ्रम है। उसको मानकर पूरा एक अस्तित्व खड़ा कर देना, ये तो फिर सोचने वाली बात है फिर। मतलब कुल मिला के आप आपको जो है ईश्वर का कुछ भी नहीं पता।
हाँ। नहीं सर।
आपको नहीं पता है तो फिर कैसे आप उसको अ, वो दे सकते हैं, दूसरों को स्वीकृति कैसे दे सकते हैं कि होता होगा?
<chuckles> सर मैं तो दे ही नहीं रहा हूँ सर, मैं तो खुद ही नहीं जानता तो कैसे कब बोलूँगा किसी को।
नहीं दे सकते ना। हाँ, बस खत्म बात। हुँ, चलिए चलिए
सर लेकिन सर एक सवाल है मेरा क्योंकि सवाल तक तो पहुँचे ही नहीं सर।
हुँ। अच्छा, पूछ लीजिए, पूछ हुँ।
सर सवाल ये है मेरा कि जो फ़ेथ वर्ड है या जो मतलब बिलीफ है, आपको क्या लगता है सर कि जो ह्यूमन साइकोलॉजी है ना ये जो ह्यू- मतलब इंसान को ज़िंदा रहने के लिए लाइक इसका कुछ मतलब वैल्यू है या या फिर इसको बिल्कुल डिस्कार्ड कर देना चाहिए, इसको अपनाना चाहिए इसको या फिर कोई बैलेंस तरीका है जिसके मतलब फ़ेथ या बिलीफ को आप क्या स- कैसे देखते हैं आप?
देखिए, फ़ेथ और बिलीफ जो है ना उसको आप इस तरह से देख सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो है आ, जैसे वो बिल्कुल कच्चा है, सोचने में कच्चा है, उसको जो है ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, वो किसी भी चीज़ को देखकर अ, दूसरों की सुनी-सुनी बातें ही उसके लिए रेफ़रेंस का काम करती हैं। वो जो है किसी चीज़ की जाँच में बिलीव नहीं करता है। देखिए, दुनिया में 3-4 तरह के लोग होते हैं। एक होता है जो हमेशा भीड़ के पीछे खड़े होते हैं, एक होता है जो भीड़ के आगे खड़ा होता है, एक होते हैं जो बीच में रहते हैं, वो खड़ा भी हो सकते हैं, अगर कोई कहे तो खड़ा भी हो सकते हैं, नहीं भी खड़ा हो सकते हैं, ऐसे भी लोग होते हैं। एक हो जो कभी भी खड़ा नहीं होंगे, हर तरह के लोग होते हैं। तो इस तरह की भी लोगों में होती है, बहुत सारे लोगों का इतना कच्चा होता है सोच कि उनको किसी ने थोड़ा-सा हल्ला भी कर दिया ना कि अफ़वाह भी फैला दिया, यार आज नमक जो है ना मार्केट में नमक अ अ, वो शॉर्टेज पड़ गया है, कल से नमक जो है ₹200 ₹500 किलो बिकेगा, तो बेचारा आज ही जाके नमक खरीद लाएगा। वो चेक भी नहीं करेगा सही है कि क्या है। ऐसी बहुत बार घटनाएँ हुई हैं। ऐसा 95 96 में देखा गया लोग गणेश को दूध पिला रहे हैं, पूरा भारत गणेश को दूध पिला रहा है।
जी, जी।
किसी ने चेक नहीं किया सही है, गलत है।
आलू को गणेश मान लेते हैं। <chuckles>
हाँ, तो फ़ेथ इसी तरह से चलता है। फ़ेथ जो है बहुत कमज़ोर होता है, कच्चा होता है और एक-दूसरे के उस पे चलता है, कच्चा नकल पे चलता है, वो कर रहा है ना बस ये भी कर रहते हैं। जब वो कर रहे होंगे तो अब दूसरा कोई पूछता है क्यों कर रहे हो? तो उनके पास जवाब नहीं होगा तो वो बहाने बनाएँगे। कहेंगे अरे सब लोग मान रहे हैं तो सब लोग बेवकूफ़ हैं क्या? सब लोग ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, बस मेरा मन किया मान लिया। फिर फिर वो तरह-तरह के बहाने बनाएँगे कि अरे नहीं-नहीं ये तो संस्कार है, ये तो हमारे पूर्वज करते हैं। वो 50 तरह की बातें करेगा लेकिन वो एग्ज़ैक्टली वो उत्तर नहीं दे पाएगा कि वो कर क्यों रहा है। वो समझ नहीं पाएगा कि वो एक भेड़-चाल के तंत्र के भीतर फँसा हुआ है, वो ये बात नहीं समझ पाता है। मेरे ख़्याल से आप जो हैं अ अ अ, गुप्ता आप समझ सकते हैं इन बातों को और थोड़ा-सा माइक्रो एनालिसिस करें, तो आप भी समझ जाएँगे कि फ़ेथ और बिलीव जो है इसी भेड़-चाल का एक हिस्सा है।
जी।
ओके। चलिए।
कि सर लेकिन मेरा नाम गुप्ता नहीं है। I am sorry आपने थोड़ा गलत नाम ले लिया। जय नाम है मेरा।
अच्छा, आपका ठीक है, ठीक है, जय चलिए। अच्छा जी, यहाँ पे पीएसआर यूनिक जी का सुपर स्टिकर था, thank you आपका। यहाँ पे अमित तिवारी कुछ लिख रहे हैं, सर अनलर्निंग कैसे होती है, पूछिए इनसे। अच्छा जी, ओके, तो चले गए, खैर। चलिए किसी और को लेते हैं। यहाँ पे आए हुए हैं सुजान जोगेंदर, इनसे बातें करते हैं। जी सुजान जी बताएँ।
सर नमो बुद्धाय, जय भीम।
जी, नमो बुद्धाय, जय भीम।
सर अ, मैं तो आपकी स्ट्रीम मतलब अ, मेरे भाई ने दरअसल मुझे बताया था कि साइंस जर्नी करके एक चैनल है, उसको अ, मतलब वो भाई ने भी देखना चालू किया था, उसने वैसे ज्वाइन भी किया था।
हुँ, हुँ।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मतलब अ, भाई का कुछ हुआ नहीं था आपसे बात। लेकिन सर मैं भी मतलब एक एक बात बताना चाहता हूँ कि जो अभी मंगेश जी और अ, अमित जी थे आपके स्ट्रीम में मतलब आए थे, तो उस समय मतलब एक अ, पूना का एक आदमी था जिसने मतलब बताया था कि पुणे में बहुत सारे केव्स हैं और अ, हमें देखना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ऐसा एक सर अ, मेरा ध्यान में है एक चैनल अ, बो- बोधिसत्व करके, वो मतलब जगह जगह जाके गांव में ऐसा छोटे छोटे प्लेसेस पे जाके भी ऐसा जो भी है बताते हैं वो ऐसा।
ओके।
तो सर हाँ सर, तो मतलब ऐसा छोटे छोटे सर लोगों ने मतलब नहीं छोड़ा, वहां पे भी अ, शिवलिंग ये सब बना दिया स्तूपास को।
हुँ, हुँ, हुँ।
हाँ।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल। ये तो कर रहे हैं ना, ये तो हर जगह कब्ज़ा करके हर चीज़ को जो है वो बनाए जा रहे हैं। अपना जो है उसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा है, हमारा है, कब्ज़ा करके क्योंकि अब पूरा भारत जो है इस तरह से इन्हों सोचिए <clears throat> आज ये हालात हैं जब लोग थोड़ा बहुत जान गए हैं कि भारत में बौद्ध मार्ग था कभी।
हम्म।
जब पिछले 100 साल पहले जब लोग भारत में ये तक नहीं जानते थे कि भारत का इतिहास जो है बौद्ध मार्ग का इतिहास है, तब तो ये सरेआम पिछले 1000 साल में कैसे कब्ज़ा किए होंगे? पूरा हर चीज़ को उठा के ये बैठ गए होंगे फिर तो। आज का आज जो है इतनी ज़्यादा मतलब लोग पूरे देश-विदेश के लोग जान गए हैं, रिसर्च कर रहे हैं, इतनी सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, तब जाके ये कब्ज़ा कर पा रहे हैं।
हाँ
तो उस समय तो कोई ना इनको बोलने वाला था, ना कोई रोकने-टोकने वाला था, ये तो पूरी की पूरी चीज़ ही उठा के बैठ गए थे ये।
हाँ वही तो ये लोग मतलब जितना हो सके उतना छोटी सी छोटी जगह मतलब लोगों को कुछ मतलब छोटे छोटे जगह भी भी कुछ पता नहीं चलना चाहिए, ज्ञान ना मिलना चाहिए, इसलिए वो लोग।
ये चीज़ समझ हुँ, हुँ।
और अभी भी मतलब वो आप अगर चैनल देखेंगे ना तो वो अच्छे से बताते हैं ऐसा कि ये ये है मतलब अ, वो बताते हैं। तो वैसा देखा है मैंने कि एक छोटा सा गांव है महाराष्ट्र में, वहां पे भी क्या किया है, शिवलिंग बना दिया।
हुँ, हुँ।
और वो मतलब वहाँ के ओबीसी समाज के लोग क्या करते हैं कि जो छोटे छोटे धर्म वाले हैं वहाँ पे कुछ कार्यक्रम अगर रखना चाहते हैं ना, मतलब वहाँ पे स्तूपा मिले थे, तो स्तूपा के अवशेष मिले थे, तो वहाँ पे मतलब कुछ भी कार्यक्रम करने का सोचा लोगों ने, तो वो प्रचारित करने लगे कि कि जिसकी जमीन है उसको तो पैसे मिलेंगे, लेकिन आ, आपको तो कुछ मिलने वाला नहीं है, तो आप ऐसा क्यों कर रहे हो।
हुँ, हुँ।
वो लोग के साथ जाओ मत, ये करके मतलब कुछ अ, स- कार्यक्रम भी नहीं होने दिया जिससे लोगों को कुछ परिवर्तन मिले।
हुँ, हुँ, हुँ। Okay, okay.
और सर बाकी तो आपका स्ट्रीम तो बहुत ही अच्छा था।
जी।
बाकी जो शुरुआत आपने किताब की शुरुआत में जो बात कही, ये लगता ही है कि हाँ सही बात है। अगर गॉड एग्जिस्ट भी करते हैं तो हम अपना भी तर्क लगा सकते हैं
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
कि हमको कुछ फायदा नहीं होने वाला या तो फिर कुछ होने होने नहीं वाला, जो करना है हमें ही करना है।
हाँ, हाँ। ओके, ओके। ठीक है, ठीक है अ, सज्जन जोगरा जी, ये ज़रूर करना है, सब लोगों को करना है। मुझे खुशी है कि आप लोग जो हैं अ, इस पर सोच रहे हैं, क्योंकि जब आप सोचना शुरू करेंगे ना तभी इस पर आप कुछ कर भी पाएँगे। बहुत शुक्रिया आपका।
हाँ।
ओके। हुँ, हुँ। ठीक है, ठीक। अच्छा जी, इसके बाद से जो था अ, हम लोग बात कर रहे थे कि अ, जो buddh की जो त्रिपिटक की बात आ रही थी कि उसमें उन्होंने जो बातें कही थी, तो चलिए इसमें थोड़ा-सा और बचा है, ईश्वर सर्वज्ञ नहीं है तो हमने देख लिया था। आइए इसमें कुछ जो है अंधों की कतार ये पॉइंट भी देख लेते हैं। इसमें अब क्या होता है कि ये समझना होगा आपको कि buddh जो हैं इस पर खुलकर बोले हैं। उस समय कोई स्पेशल ब्रह्मा विष्णु महेश तो था नहीं, दुर्गा काली तो थी नहीं कि buddh इनका नाम लेके इनको डिबंक करते हैं। तो कुछ लोग जो है कहते हैं, हल्ला करने लगते हैं कि नहीं मौन थे, मौन थे। अरे जो चीज़ उपलब्ध था उसको वो डिबंक करेंगे ना। उस समय ये डिब-, डिबंक वो था। कुछ लोगों ने जैसे तीन वेद की बात कहते हैं, त्रिविद्या नाम आया है त्रिपिटक में। अक्सर हाँ लोग कहते हैं कि अरे त्रिवेदों की चर्चा है, त्रिवेदों की। तो भाई साहब वहाँ पे buddh के समय में चार वेद अगर होते हैं तो चार वेद की बात आती ना, तीन वेद की थोड़े बात आती। यहाँ तीन वेद जो है या तीन वेद का जो मार्ग है उस वो तीन वेद या आपका वेद वाला वेद नहीं है। यहाँ वेद का मतलब है ज्ञान, उपासना। आ कुछ लोग कहते हैं तीसरा पॉइंट को कि वो भक्ति हो सकता है। कुछ लोगों को इस पर डाउट है कि भक्ति तो उस समय कोई चीज इस तरह की थी नहीं। तो वहाँ तीन वेद जो है ना, ती-, जो त्रिविधि, त्रिविध था, उसका मतलब ज्ञान, उपासना और भक्ति, इस तरह की चीजें थीं। ये आज वाला जो ब्राह्मण ने वेद तैयार कर लिया है जिंद अवेस्ता से कॉपी करके, उसकी बात नहीं होती है। ये बात आप लोगों को समझना होगा। अगली बार से कोई कहे ना कि त्रिपिटक में वेदों की चर्चा है, तो ये पॉइंट जो है आप खड़े कर दीजिएगा। चलिए अब यहाँ पे देखिए इसमें आगे क्या होता है, इसमें क्या कहते हैं ये कि पहली बात बुद्ध यह कहते हैं कि न तीन वेदों या वेदों के तीन मार्गों ज्ञान उपासना भक्ति के ज्ञाता त्रिविध ब्राह्मणों ने, न ब्राह्मण मतलब विद्वान, न उनके किसी आचार्य ने, न उनके किसी आचार्य के आचार्य प्राचार्य ने और न ब्राह्मणों के आचार्यों की सातवीं पीढ़ी तक के किसी व्यक्ति ने उस ब्रह्म या ब्रह्मा को देखा जिसके पास पहुंचाने की, जिसकी समीपता प्राप्त कराने की वे बात करते हैं। ये दिग्निकाय के तेविज सूत्र में आया हुआ है। यहाँ पे साफ-साफ आप समझ सकते हैं कि तीन विध जो है यहाँ पे ज्ञान, उपासना और भक्ति पे लोगों को डाउट है, लेकिन इस तरह के तीन शब्द आते थे, वो तीन वेदों की बात नहीं हो रही है, नहीं तो चार वेद की बात होती अगर वेद होते तो। अब इसमें जो है आगे वेसिठ वासिठ नाम का एक व्यक्ति है जो उस समय का रहा होगा, जो जिस जिसका हवाला देकर ये लिखते हैं, बौद्ध भिक्षु सब लोग लिख रहे हैं। क्या लिखते हैं कि बुद्ध वासिष्ठ को संबोधित कर कहते हैं, इसी वासिष्ठ को ना हिंदी में इन लोगों ने वशिष्ठ वशिष्ठ कहना शुरू कर दिया है। अब बताइए बुद्ध के समय में वशिष्ठ होता तो फिर तो राम भी होता वहीं पे, फिर तो वेद भी वहीं पे हो जाता है, क्योंकि वशिष्ठ जो है वेद में भी है, वहीं रामायण में भी है, हैं? फिर तो हो जाती कहानी दोनों एक ही समय में। अच्छा, वासिष्ठ जैसे अंधों पंक्ति परस्पर जुड़ी हुई हो स्ट्रिंग से, मतलब ये कह रहे हैं जो अंधभक्ति जो लोग करते हैं ना, जो अभी हम लोग बात कर रहे थे अभी कि भाई ये जो फैथ होती है, ये लोग जो है भेड़ चाल में फंसे रहते हैं, उसी की बात हो रही है कि ये स्ट्रिंग से जुड़ी होती है। इनमें ना पहला ही कुछ देख पाता है, ना बीच वाला, और ना पश्चिम को ही कुछ दिखाई देता है। इसमें साफ-साफ कह रहे हैं ये कि ये पूरे स्ट्रिंग में जो अंधभक्त होते हैं ना, इसमें फंसे रहते हैं। अब पहले वाले को भी नहीं समझ में आ रहा है कि उनके पहले वाला गलत बोला, उसको ये नहीं समझ, बीच वाले को भी नहीं समझ में आ रहा है कि यार अब आगे और पीछे दोनों गलत बोल रहे हैं। अंधभक्त है ना, भक्ति है ये, सोचना ही नहीं है, दिमाग ही नहीं लगाना है, बस आंख मूंद के स्ट्रिंग में फंसे रहना है इसमें, तो इनको कुछ नहीं दिखाई देता। उसी तरह हे वासिष्ठ या वासिष्ठ, तुम्हारे इस त्रैविध ब्राह्मणों में भी, मतलब त्रैविध वही ज्ञान उपासना वाले ब्राह्मणों ने भी, विद्वानों ने भी न पहला ही कुछ देख पाया, ना बीच वाला ही, ना अंतिम वाला ही, फिर भी ये विद्वान जो हैं अंधों की तरह बातें करते हैं। देखिए यहाँ पे साफ-साफ इन्होंने लताड़ा भी है कि अंधों की तरह बातें करते हैं। ऐसे में इनकी बातें हास्यप्रद व प्रलाप मात्र है, निरर्थक व तुच्छ है और बिल्कुल फोकी व प्रमाण रहित है। ये सारी बातें जो हैं ये देखिए इसमें आ रहा है त्रिपिटक में, नीचे आप पाली में भी इस चीज को देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज तो आपको कंफर्म हो गई होगी कि जो है अंधभक्ति को भी उन्होंने नकारा है। अंधभक्ति किसकी होती है? ईश्वर की ही होती है ना। अच्छा, ब्रह्म से मिलाप, जो ये लोग कहते हैं कि भाई अहम ब्रह्मास्मि, अब इन लोगों ने कंसेप्ट बनाया है, उस समय ये चीज़ नहीं था, लेकिन लोग कहते थे कि शरीर विलीन होगा, ब्रह्म में मिल जाएगा, इसमें मिल जाएगा, उसमें मिल जाएगा, कोई ईश्वर होगा उसमें मिल जाएगा। इसका भी इन्होंने खंडन किया है। दूसरी बात, बुद्ध यह कहते हैं कि ये त्रैविध ब्राह्मण और दूसरे सब लोग भी जिन चंद्र सूर्य को देखते हैं, पूजते हैं, प्रणाम करते हैं। देखिए यहाँ पे ब्रह्मा विष्णु महेश राम कृष्ण दुर्गा काली की बात नहीं आ रही, यहाँ पे किसी ऐसे देवी देवता की बात नहीं आ रही। किसकी बात आ रही है? यहाँ पे बात आ रही है कि जिन चंद्र सूर्य को देखते हैं, पूजते हैं, प्रणाम करते हैं, चंद्र सूर्य को, चांद और तारों सूर्य की बात आ रही है, इनकी बातें आ रही हैं। ये समझना होगा कि उस समय तक आज वाला ये सब नहीं था सिस्टम। क्या ये त्रैविध ब्राह्मण उन तक पहुंचने का सरलतम मार्ग बता सकते हैं? ब्राह्मण मतलब उस समय के विद्वान जिनसे इनकी टकराहट हुई थी बुद्ध की। स्पष्ट है कि ऐसा कोई मार्ग नहीं बता सकते हैं, फिर ये उस ब्रह्मा से मिलाप का रास्ता कैसे बता सकते हैं? ठीक है ना। देखिए उस समय ब्रह्मा से मतलब ब्रह्मा मतलब जो अपना पूर्वज मानते थे, जिसको भी ये ईश्वर वगैरह मानते होंगे, उससे मिलाप की बात करते थे। उस समय ये भी कंसेप्ट नहीं था स्वर्ग नरक का, ये भी ध्यान दीजिएगा कि ये मरने के बाद से स्वर्ग चला जाएगा, नरक चला जाएगा। अगर ये इस तरह की कुछ बात होती ना तो बुद्ध उसका खंडन करते। यहाँ पे ये बात नहीं आती कि मरने के बाद से या ब्रह्म से उससे जाकर मिलाप कर रहे हैं। अच्छा, न उनके आचार्यों ने न आचार्यों की सात पीढ़ियों ने ऐसी स्थिति में इन त्रैविध ब्राह्मणों के दावे क्या बिल्कुल निराधार और अप्रमाणिक नहीं है? सवाल भी खड़े कर रहे हैं कि इनके जितने दावे हैं ये बिल्कुल अप्रमाणिक हैं और इस तरह की चीज़ें इस पे खड़ा कर रहे हैं सवाल। इसके बाद से एक एग्जाम्पल भी देते हैं, सुंदरी का उदाहरण देके अंधभक्ति की ये बैंड बजाते हैं। देखिए क्या कहते हैं। तीसरी बात, बुद्ध यह कहते हैं, जैसे कोई कामी आदमी कहे कि मैं इस प्रदेश की सबसे सुंदर स्त्री जनपद कल्याणी की कामना करता हूँ, और लोगों द्वारा यह पूछने पर कि यह कैसी है, किस वर्ण की है, किस जगह रहती है, उसका नाम क्या है, उसका गोत्र क्या है, वह लंबी है, मझली है, नाटी है, काली है, श्यामा है, वह मछली के रंग वाली पीत वर्ण है। देखिए वर्ण का मतलब यहाँ क्या लिखा है, पीत वर्ण। वर्ण मतलब रंग, कलर की बात हो रही है, या गोरी है, वह किस गांव या नगर में रहती है आदि। वह कहे तो यह सब तो मैं नहीं जानता। तब लोग उससे कहेंगे जिसे तूने न कभी देखा है न कभी जाना है, तू उसकी कामना कर रहा है। कितना अच्छा उदाहरण देके इन्होंने ईश्वर की बैंड बजाई है। यहाँ पे साफ-साफ ये कह रहे हैं कि भाई बताओ कि आपने कामना कर लिया कि उस प्रदेश में एक सुंदर औरत रहती है, अब उसके बारे में आप कुछ जानते ही नहीं हो कि उसका क्या है क्या नहीं है, ये है वो है, कुछ भी नहीं जानते। अब बस हवा फैला रहे हो कि नहीं बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है, आप कुछ जानते हो नहीं, तो फिर लोग क्या कहेंगे आपको? ये ईश्वर भी उसी तरह से है जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते, बस आपके मन में एक भ्रम बैठ गया है, है तो है, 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 गाना गाए जा रहे हो, खुद ही सारा चीज बताए जा रहे हो, ईश्वर कुछ बोल ही नहीं रहा, ना उसका कोई वेरिफिकेशन हो रहा, ना वो खुद आके कुछ अपना क्लेम दे रहा है। ये देखिए सारी बातें तेविज सूत्र में ये लिखा हुआ है पाली में।
आगे ये कहते हैं यही हाल उन त्रैविद ब्राह्मणों का है जो कहते हैं कि वह उस ब्रह्मा के पास पहुंचने का सबसे सरल मार्ग जानते हैं, जिसे न हमने देखा है, न हमारे किसी आचार्य ने, न हमारे आचार्यों की सातवीं पीढ़ी तक किसी व्यक्ति ने। देखिए इसमें भी उन्होंने बजा दिया है कि जो दावा कर रहा है उसकी सात पीढ़ी तक भी किसी ने नहीं देखा है, न उसके किसी गुरु ने देखा है, किसी ने भी नहीं देखा है, बस ऐसे ही हवा फैला रहे हैं सब, हवा मारे जा रहे हैं। इन सारी बातों का निहितार्थ यही दर्शाता है कि ब्रह्मा, ईश्वर आदि ऐसे ही गढ़े हुए नाम है और इन नामों के लोगों में चक्कर में डालने उल्टे उस तरह से मूढ़ा जाता है। पुजारियों, पंडों और अध्यात्मवाद का मकड़जाल फैलाने वाले आदि की दुकानदारी इन्हीं नामों में उलझकर चलती है। इनके नाम पर धंधा करने वाले स्वयं इन नामों से किसी ईश्वर को न देखा है, न इनकी सात पीढ़ियों ने देखा है। ये जो भी दावे करते हैं बस फर्जी के दावे करते जाते हैं और दावा करने में आघाते भी नहीं है। और फिर ये क्लेम भी ठोक देंगे कि भाई सृष्टि भी उसी ने बनाई है। हर आदमी इन दावों के खोखलेपन को भली भांति समझ सकता है यदि वह जरा ध्यान से इन विषय पर गोल सोच विचार करे। बुद्ध ने किताब के पृष्ठ खोलकर रख दिए हैं, अब पढ़ना तो इन्हें हमें ही होगा। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि बुद्ध ने ये सारी बातें जो हैं, जो जिसको ये लोग कहते हैं ईश्वर की बात कहते हैं, उसको तो उसी समय 2600 साल पहले इतनी बुरी तरह से अंदर से काट के रखा था। अभी मैं इनके शिष्यों को दिखाऊंगा ना, बाद में जब दिखाऊंगा इनके शिष्यों का, उन लोगों ने तो और कटौती की है, धर धर के काटा है, क्योंकि बुद्ध तो बहुत सौम्यशील व्यक्ति थे। अनुयायी तो जब जब ईश्वरवाद आया ना 7वीं 8वीं सदी में, तब के जो इनके अनुयायी थे उन्होंने धर धर के काटा है, वो मैं दिखाऊंगा नेक्स्ट हिस्ट्री में। आगे चलिए यहाँ पे देखते हैं। बिना मकान के सीढ़ी। बुद्ध चौथी बात यह बताते हैं कि जैसे कोई आदमी चौराहे पर किसी महल पर चढ़ने के लिए कोई सीढ़ी लगाए और लोग उससे पूछे कि जिस महल पर तुमने चढ़ना है वह है कहाँ, क्या वह पूर्व में है या पश्चिम में, क्या वह उत्तर में है या दक्षिण में, क्या वह ऊंचा है या नीचा या मध्यम आकार का, और वह आदमी उत्तर दे यह तो मुझे पता नहीं। जैसे स्थिति उस आदमी की है जो किसी गैर मौजूद और अनजाने महल पर चढ़ने के लिए सीढ़ी लगा रहा है, वही स्थिति बुद्ध कहते हैं उस व्यक्ति की है जो अनुपस्थित और अज्ञात ईश्वर के नाम पर उठापटक कर रहा है। हे वासे वासेट, उसी प्रकार उन त्रैविद ब्राह्मणों द्वारा उस ब्रह्मा के पास पहुंचने के सरलतम मार्ग बताने के दावे हैं, जिसे न उन्होंने देखा, न उनके आचार्यों ने, न उनके आचार्यों ने, न उनकी सात पीढ़ियों ने। वे किसी भी महल के अभाव में उस पर चढ़ने के लिए सीढ़ी उठाए घूम रहे हैं। देखिए इन्होंने कितनी अच्छा उदाहरण देके बैंड बजाई है कि आपने एक हवा फैला दिया कि भैया हमारे पास एक सीढ़ी है, उस सीढ़ी जो है हम एक महल पर चढ़ के जाएंगे। अब जो है वो महल आपको दिख नहीं रहा है, सीढ़ी भी आपकी नहीं दिख रही है, बस ऐसे ही हवा फैला रहे हो कि बस इस पर जो हम चढ़ जाएंगे चढ़ जाएंगे, है कहाँ पे? तो ये इतने अच्छे अच्छे उदाहरण देकर उस समय 2600 साल पहले इन लोगों ने ईश्वर की इतनी बैंड बजाई है। कौन मूर्ख आके बोलता है कि नहीं ईश्वर जो है ना परमात्मा को मानते थे जी, आत्मा को मानते थे जी। अरे पढ़ा है कभी इन लोगों का दर्शन? कभी पढ़ते दर्शन तब पता चलता है कि इन लोगों की सोच जो है उस समय कितने हाई लेवल की थी। आगे कहते हैं बुद्ध वासेट से कहते हैं कि ऐसी स्थिति में ऐसे लोगों का कथन अच्छा जी, आ, अचिरवर्ती की उपमा, ये भी देख लेते हैं इसमें क्या कह रहे हैं। buddh ईश्वर से प्रार्थना, उसके पूजा पाठ, देवताओं के आह्वान आदि की निरर्थकता को प्रतिपादित करते हुए अचिरवर्ती नदी का उदाहरण देते हुए कहते हैं कि यदि यह नदी जल से परिपूर्ण संतृप्तिक हो और कोई आदमी इसके ना इसके उस पार जाने की इच्छा से इधर उधर के किनारों पर बैठकर उधर के किनारों का आह्वान करता रहे। मतलब देखिए, एक नदी है, नदी बह रही है। अब जो है buddh ये कह रहे हैं कि नदी जो है, कोई व्यक्ति जो है ये सोचे कि मैं इसी पार बैठा हुआ हूँ और बैठ के यहाँ पे मैं पूजा पाठ करूंगा, देवताओं का आह्वान करूंगा, प्रार्थना करूंगा, हैं, सारा जो है मंत्र फंत्र सब फूंक लूंगा, अब खुद ही नदी को पार ना करे, सब मतलब सोचे कि देवता आके कर देंगे, तो क्या वो नदी पार कर पाएगा? नहीं कर पाएगा ना। तो buddh बहुत अच्छा एग्जाम्पल देते हैं कि आपको खुद ही चल करके पार करना है। जब खुद ही चल करके पार करना है तो फिर यहाँ पे आपको मंत्र जाप या फिर आपका जो पूजा पाठ है, प्रार्थना या देवताओं का आह्वान, इनकी जरूरत कहाँ पड़ी जब आपको वही काम खुद करना था। तो जो लोग भी आज भी ये काम कर रहे हैं, सोचते हैं कि पंडित जी से कथा कहला देंगे, ये करवा देंगे, वो करवा देंगे, ये काम बन जाएगा, बना हुआ काम बिगड़ा हुआ काम बन जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। दरअसल उसकी खाल 2600 साल पहले ही buddh खींच चुके हैं। इतना अच्छा एग्जाम्पल आपको समझना चाहिए। इसीलिए तो आप, आपको रामायण महाभारत पता है, त्रिपिटक आपको नहीं पता है। त्रिपिटक छोड़ दीजिए, buddh के जो अच्छे विचार हैं वो आपको नहीं पता है। क्यों नहीं पता है? आपका अंधविश्वास खत्म हो जाएगा। अरे जब पब्लिक धार्मिक है, धार्मिक पब्लिक को आप धार्मिक किताबें पकड़ा सकते हैं, तो buddh के नाम पर भी आप किताब पकड़ा सकते थे, अंधविश्वास खत्म कर सकते थे। नहीं किया किसी ने। समाज सुधारकों तक को भी buddh से एलर्जी है। समाज सुधारक जितने बने घूम रहे हैं, वो भी चाहते कि भैया समाज से हमको पाखंड हटाना है, और पाखंड हटाने के लिए हम buddh का भी सहारा ले लिए होते हैं कि भाई उन्होंने इतने साल पहले इतना बेहतरीन काम किया, अंधविश्वास, पाखंड, ईश्वर, आत्मा, इन सबको पुनर्जन्म सबका गला काट के रख दिया, इनको ऐसे दौड़ा दौड़ा के ख़त्म किया पब्लिक के जनमानस में। ये सब छोटी छोटी कहानियाँ बना के प्रचार किए होते, बहुत आसानी से लोग इनको पढ़ते, क्योंकि buddh में लोगों की अभी भी श्रद्धा तो है ना कि हाँ भारत के हैं, ये हमारे पूर्वज रहे हैं, भारत का पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग, शोषित वंचित आदिवासी लोग, दलित वर्ग, सब लोग उनको अपना पूर्वज मानते हैं, उनमें श्रद्धा भाव है ना, आसानी से खत्म हो जाता। नहीं किया किसी ने, क्यों करेंगे ये लोग? तो समझने की हमें जरूरत है कि इनको अंधविश्वास पाखंड नहीं खत्म करने की जरूरत है, नहीं जरूरत है इन लोगों को तो बस अंधविश्वास बढ़ाना है ना। तो इसमें देखिए आगे ये कहते हैं कि अंत में ब्राह्मणों की उस त्रिविद्या, त्रिविद्या मतलब वही ज्ञान, उपासना और जो भक्ति वाली जो बात आ रही थी वो, ये, ये उन तीन वेदों, इसी की बात हो रही है। ये वेद वेद वो वेद मत समझ लेगा जो आज का वेद है। त्रिविद्या हमेशा लिखा रहता है। देखिए यहाँ पे भी पाली में आप देखिए वासेठ के बाद यहाँ त्रिविद्या लिखा हुआ है, त्रिविद्या, ठीक है ना, इससे आप समझ सकते हैं। तो हाँ, जिन्हें ईश्वर द्वारा रचित और ईश्वरीय ज्ञान कहा जाता है को निरस्त करते हुए बुद्ध कहते हैं ये त्रिविध ब्राह्मण, मतलब त्रिविध विद्वान गलत मार्ग में जा फंसे हैं। ये मानो पानी के अभाव में सूखे में तैर रहे हैं। इनकी इस त्रिविद्या ऊसर वीरान कही जा सकती है। देख लीजिए त्रिविद्या का बार बार आ रहा है, इसी त्रिविद्या को लोग जो है तीन वेद तीन वेद बनाए घूम रहे हैं। अरे उस समय जो ज्ञान उपासना ये सब थी उसको कहते थे कि ये तीन तरह की विद्याएं हैं। कुछ मूर्खों ने इन शब्दों को चुरा कर अब वहां पे ये जो बाद में जैन व्यवस्था जो है बारहवीं तेरहवीं चौदहवीं पंद्रहवीं सदी में जो वेद लिखे उसको उठा के घुसेड़ दिए वहां पे। अरे वो जो वेद की बात कहे थे ना, वो ज्ञान उपासना भक्ति वाली, वो बात नहीं थी, वहां हमारा ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, इन चीजों की बात हो रही थी। चार वेद है ना, ये तीन वेद वहां पे पहुंच जाएंगे। तो ये आप समझ सकते हैं कि किस तरह से इन लोगों ने घालमेल की है। तो उन्होंने कह दिया कि ये जो त्रिविद्या में जो उस समय के लोग फंसे हुए थे, कुछ लोग अपने को बड़े धार्मिक बने पड़े रहे थे, जंगलों में बैठ के ईश्वर को खोजते खोजते रहते थे, उन सब की इन्होंने यहाँ पे बैंड बजाई है कि ये सब तो वीरान है, पानी के अभाव में जो है कुछ भी किए जा रहे हैं, ये सब सूखे में तैर रहे हैं। <laughs> देखिए कितना अच्छा शब्द इस्तेमाल है, सूखे में तैर रहे हैं पानी के अभाव में। इसे कांतर या जंगल कह सकते हैं। इन ब्राह्मणों के लिए उनकी यह कथित ईश्वरीय त्रिविद्या व्यसन मुसीबत के समान है। इसमें जो है बलदेव उपाध्याय जो हैं, जो स्कॉलर हैं, वो क्या कहते हैं कि वेद रचयिता ऋषियों तथा ब्राह्मणों को अनभिज्ञ बताकर उनके द्वारा उद्भावित। अब देखिए आज के उपाध्याय जो है ब्राह्मण है, आज के हैं, ये भी उसी गलती में फंस गए। क्या कह रहे हैं, वेद रचयिता ऋषियों। अरे वेद रचयिता ऋषियों इन्होंने कभी यहाँ पे कहा है कि ये वेद के रचयिता वहाँ ऋषि, बात ही नहीं हुई है। त्रिविद्या की बात हो रही है, त्रिविद्या या तीन वेद जो हो वो उसकी बात हो रही है। क्या क्या नाम है इसका, ज्ञान उपासना और भक्ति वाला जो चीज है उसकी बात हो रही है, इसको त्रिविद्या कहा जा रहा है। आज का जो ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, उनकी थोड़ी बात हो रही है। खैर आगे देखिए तो क्या लिखते हैं, तथा ब्राह्मणों को अनभिज्ञ बताकर उनके द्वारा उद, उद्भावित मार्गों को भी अप्रमाणिक बतलाया है। ये लिख तो रहे हैं लेकिन वहां पे अपना वेद जरूर घुसेड़ देंगे। ब्राह्मण की हरकत होती है, सब काम नब्बे परसेंट निन्यानवे परसेंट काम भी सही कर देगा, एक परसेंट अपना वहां पे प्रोपेगेंडा घुसेड़ देगा, वेद वेद जरूर। तो ये देखिए आगे क्या कहते हैं, इसी कारण जो ईश्वर तत्व त्रैवेदिक ब्राह्मणों के द्वारा उपदिष्ट हुआ है, बुद्ध उसे मानने और प्रमाणिक मानने को कदापि तत्पर नहीं है। बुद्ध बुद्धिवादी व्यक्ति थे, जो कल्पना बुद्ध की कसौटी पर नहीं कसी जा सकती थी, उसे मानने को वो सर्वथा परामुख थे। देखिए बौद्ध मीमांसा, दर्शन मीमांसा, इसमें ये सारी बात। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह स्पष्ट है कि बुद्ध ईश्वर के बारे में मौन नहीं बल्कि मुखर हैं और उसके अस्तित्व को एकदम नकारते हैं। लास्ट पॉइंट देख लीजिए, साफ साफ यहाँ पे आ गया ये पॉइंट कि बुद्ध जो है ईश्वर के बारे में मौन नहीं थे, उन्होंने तो साफ साफ वो किया है, अस्तित्व को ही आकार दिया, नकार दिया है।
अरे जो चीज़ें उस समय अवेलेबल थी उसी को तो नकारते हैं। जब ब्रह्मा विष्णु महेश राम कृष्ण दुर्गा काली ये सब उस समय थे ही नहीं, तो इनको कैसे नकारते वो? बेवकूफ़ों की तरह चिल्लाते हैं, अरे बुद्ध ईश्वर के बारे में मौन थे, कुछ बोला ही नहीं उन्होंने। अरे जो था, जिस चीज़ को लोग मानते थे उसको तो नकारे हैं, धर धर के यहाँ पे बजाए हैं। आगे मैं दिखाऊंगा अभी आपको। अब इसके बाद से जो है लास्ट पॉइंट ले लेते हैं। लास्ट पॉइंट ये कहता है कि बुद्ध के ईश्वर मान्यताओं व दलीलों को प्रस्तुत करते हुए डॉक्टर बाबा साहब जो हैं अंबेडकर अपने प्रसिद्ध ग्रंथ the Buddha and his Dhamma में लिखते हैं कि बुद्ध ने कहा है कि जो धर्म ईश्वर को मानकर चलता है और जिसका सारा दारो, दारोमदार ईश्वर पर है, वह धर्म कल्पना पर आधारित है। दूसरे ईश्वर के अस्तित्व का सिद्धांत सत्य पर आधारित नहीं है। तीसरे, यदि ईश्वर सर्वशक्तिमान है और सृष्टि का निर्माता है तो उससे उत्पन्न हुए आदमी के मन में कोई इच्छा ही पैदा नहीं हो सकती थी, क्योंकि जब उसे बनाने वाले ईश्वर की कोई कामना नहीं है तो उसके बनाए इंसान की कोई कामना कैसे हो सकती है। परंतु इंसान में कामनाएं ही कामनाएं हैं, अतः सृष्टि किसी पूर्ण काम ईश्वर की रचना नहीं हो सकती। ये बिल्कुल सही बात कहा इन्होंने, बिल्कुल परफेक्ट बात कही है कि इंसान में तो कामना ही कामना होती है, बिना कामना वाला कोई ईश्वर जो है दुनिया को कैसे बना सकता है। जब जब अगर जो बनाने वाले में हमेशा कामना होती है, अगर उसमें कामना होती तो इस तरह से बना के थोड़े छोड़ देता है। इतना अभी जो है दिक्कत होती है, सुनामी आ जाती है, लोग मर जाते हैं, इतने सारे अपराध हो जाते हैं, क्राइम हो जाते हैं, लोग दिन रात घंटा बजा रहे हैं, दिन रात नम, वो नमाज पढ़ रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, फिर भी जो है ईश्वर बचाने नहीं आ रहा है, लोग मर रहे हैं, जी रहे हैं, कुछ भी हो रहे हैं, लोग भूखे मर जा रहे हैं, सुसाइड कर ले रहे हैं, कहाँ आता है? अपने भक्त तक इनके नहीं आता है बचाने के लिए जो इनकी दिन रात करते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो मैंने दिखाया है, और दिखाना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि कुछ लोग जो है बेफजूल में आकर यहाँ पे हो हल्ला करते थे कि नहीं जी उसमें जो है उनके ग्रंथों में लिखा हुआ है, पता नहीं कौन सी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ कर आते थे, पढ़ के तो आएंगे नहीं सही जगह से। चलिए यहाँ पे नवीन कुमार आए हैं, इनसे कुछ सुनते हैं ये क्या कहना चाहते हैं। जी नवीन जी बताएं क्या कहना चाहते हैं आप? नवीन जी आप हमें सुन पा रहे हैं? माइक अनम्यूट कीजिए अपनी। लीजिए ये तो है ही नहीं, चलिए कोई बात नहीं। जी के आए हुए हैं, चलिए इनसे बात करते हैं। माइक अनम्यूट करें जी के, बताएं।
हेलो सर, जय भीम सर।
हम्म हम्म, हेलो जी, जय भीम, जय भीम।
सर ये ये जो आपने अभी एक नाम दिया है कि कोई कोई आए तो भगवान को सिद्ध करे, सर यही है ना?
हाँ, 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 हाँ। जी, जी।
सर ये तो कोई भी इस दुनिया में कितना भी कोई समझदार या <clears throat> कैसा भी इंसान आ जाए वो कभी भी साबित नहीं कर सकता। ये मैं जो ये कह रहा हूँ ये परफेक्टली बात है, कोई इधर उधर की मांग के होंगे हमारे ये बताए वो बताए, ये सब बेकार की चीजें। और कोई इंसान इतना डिफरेंट है, ये इतना डिफरेंट है कि इसके अंदर इतनी विभिन्नता भरी हुई है शरीर के अंदर ही कि ये विज्ञान ही साबित कर सकता है कि आने वाले वक्त में वो भी कभी हुआ तो हुआ, ये भी एक खौफ है, इसके अलावा कभी कुछ नहीं हो सकता। तो सर प्लीज ऐसा ही है कि देखो इस पे मेन मेन जो पॉइंट होते हैं ना, आप जब भी कभी बात करें तो बहुत सारे लोग लाइन में लगे होते हैं। मेरे से मैंने बहुत सारे लोगों ने मुझसे कहा है कि यार नंबर ही नहीं आ पाता, कुछ नए नए लोग होते हैं, तो प्लीज उन्हीं बातों पे बात करें। और आपके तो जो पॉइंट हैं वो तो परफेक्ट है ही हैं, उनको तो कोई झुटला सकता ही नहीं। और अगर कोई फालतू के बहस करता है, टाइम खराब करता है, तो प्लीज ये जो भगवान शब्द है ना, ये इतनी आसानी से मनों से लोगों के जाने वाला नहीं है, क्योंकि ये चारों तरफ से बाइबल, गीता, कुरान और ये आपकी हदीसें वगैरह हैं जितने भी इसमें लिखे गए हैं, या गुरु गोविंद सिंह के भी एक ही भगवान में जो बिलीव है, इस टाइप की चीजें, तो ये नाम तो चारों तरफ फैल चुका है। कि आने वाले वक्त में विज्ञान ही ऐसी चीज है जो इसको धीरे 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 खत्म करता जाएगा। तो पर यह है कि इन लोगों के साथ थोड़ा सा समय प्लीज नष्ट ना हो, जिससे कि आने वाले लोग और जो नए नए जुड़ते हैं वो भी आप लोगों की आपसे जुड़ सके और दो बातें कर सके। तो मैं बाबा साहब के बारे में पूछ रहा था सर कि बाबा साहब ने जब वो चौदह बच्चे जब उनके पिता के थे और आखिरी ये थे, तो इनके बारे में ये है कि जो बच्चे बाकी के थे उनके बारे में आप कुछ कह सकते हैं कि वो एजुकेशन में आगे क्यों नहीं आ पाए?
जी, इसमें जो है ना बाबा साहब अ, की जो बात है तो उसमें मुझे देखना पड़ेगा क्योंकि बाबा साहब के बच्चों पे मेरा जो स्टडी है, वो मैं ये तो जानता हूँ कि उनके कुछ बच्चे जो हैं, एक बच्चा तो डेथ कर गया था और उसके बावजूद भी उनको जाना था बाहर, तो भी उन्होंने निर्णय लिया था कि मैं जा पाऊँगा। जो आपने एजुकेशन का क्लेम किया है कि एजुकेशन में क्यों नहीं आगे बढ़ पाए, तो वो बिना मैं पूरी फैक्ट चेकिंग किए हुए यहाँ पे नहीं बातें रखूँगा। क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि वो एजुकेशन नहीं लिए हैं, कुछ लोग कहेंगे कि लिए हैं, तो वो पूरा अ, उसका जो है ऑथेंटिक सोर्स देखकर ही मैं आपको बताऊँगा। जी।
तो सर एक और मैं बात करना चाहूंगा कि जो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें कुछ धाराएं होती हैं, जो ऐसी धाराएं होती है कि आम बेचारे गरीब आदमी तक जो है ना वो नहीं पहुंच पाती, जिनकी जिंदगी में बहुत जरूरत पड़ती है।
तो आप उनको एक ऐसा प्रोग्राम लेके आए जो एक लिस्ट टाइप इस टाइप की आप पेस्ट कर दिया करें, जिससे कि लोग जान सकें और उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान रख सकें, जो ज़िंदगी में छोटे से छोटे इंसान की ज़िंदगी में बहुत काम आती है। जिनको हर इंसान के पास सोर्स नहीं होता कि उनको वो समझ सके या कहीं से निकाल सके या मंगवा सके। तो प्लीज़ ये दो ही मेरी बातें हैं। बाकी आपको मैं बहुत बहुत आपका धन्यवाद देता हूँ कि आपने जो ये आप पहले इंसान है मेरी नज़र में जो आकर के आपने इस साइंटिफिक तरीके से जो हमारे हिंदुस्तान में जानकारी दे रहे हैं, इसके लिए तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। प्लीज़ वो जो संविधान की जो कुछ धाराएं होती हैं सर, उसके लिए आप जरूर ऐसा करें कोई तरीका जिससे कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पता लग सके कि ये जिंदगी में आपके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है।
जी, जी। जी, जी। Okay, okay. Thank you, thank you, thank you G K ji.
Okay sir, thank you.
हुँ। अच्छा जी, चलिए अब कुछ और लोगों को जोड़ते हैं, देखें और कौन आए हुए हैं। हरदाहा जी आए हुए हैं, इनको हम ले लेते हैं। अच्छा ये कौन? पहले श्याम कुमार जी को जोड़ लेते हैं। जी, श्याम कुमार जी बताएँ।
हाँ सर जी।
जी, जी, बताएँ, बताएँ।
हाँ साइंस जर्नी जी और अमित तिवारी जी, आप दोनों को सादर नमन मेरा। आपसे ये दूसरी बार संपर्क हो रहा है मेरा। आपकी इस टीम देख करके, सुन करके बहुत बहुत ही अच्छा लग रहा है सर। आपसे आपको मैंने एक अपनी भावना रख चुका रख भी चुका हूँ एक बार थोड़ी सी, पर अभी इस प्रसंग में और रखना चाहूंगा मैं, क्योंकि बहुत से नए व्यूअर देख भी रहे हैं मुझे, और मैं अपना परिचय भी देना चाहूंगा। मैं नागपुर से बोल रहा हूँ, नागपुर महाराष्ट्र से। एक्चुअली मैं मध्य प्रदेश से हूँ, पर यहाँ अठारह उन्नीस साल से यहाँ पे जॉब कर रहा हूँ अखबार में। तो सर मैं बताना चाहूंगा कि ये ईश्वर वाली जो धारणा है वाकई बहुत सर जटिल है, उसके कारण जो है समाज का बहुत नुकसान, और खासतौर से मुझे तो, मेरा तो बहुत नुकसान हुआ। मैं बता रहा हूँ, मैं ईश्वर में मानता मानता ही नहीं था, बल्कि मैं तो दर्शन भी कर चुका हूँ, हनुमान जी के दर्शन, राम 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 लक्ष्मण जी के मुझे दर्शन भी हो चुके। आने जब मैं बारहवीं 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 और फर्स्ट ईयर में था तब तक ये स्थिति थी, और मैं एकदम बिल्कुल परम भक्त था। लेकिन मेरी जिंदगी में ऐसे कुछ हालात हुए कि बाद में मुझे प्रश्न खड़ा शुरू हुआ। तो और कुछ अन्य जो अन्य दूसरे जो साथी, खासतौर से एक वामपंथी साथी थे, ग्राम ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी सुभाष शर्मा जी मंडला में, तो <clears throat> उनसे जब मैंने इतनी इस तरह की बात रखी, मैं तो इस तरह की बात कर रहे थे, मैंने कहा मुझे तो भगवान जी के दर्शन भी हो चुके हैं। तो फिर उन्होंने सवाल किया, नहीं बोले ये तुम्हारा ये दिमागी लोचा है, बोले ऐसा कुछ नहीं है। फिर उन्होंने काफी सारी बातें समझाई।
तब भी फिर मैं उनकी बातें समझ में नहीं बोल उनको एग्रेसिव हो गया था, <clears throat> एकदम आक्रामक हो गया था कि क्या बात करते हो, क्योंकि घर में तो इस प्रकार की प्रैक्टिसेस चलती थी। हम चार महीने चौमासे हमारे यहाँ रामचरितमानस का पाठ होता था, होता है अभी भी, हमारी माता जी वगैरह भी करते हैं, पर <clears throat> मेरे दिमाग से ये चीजें हट गई हैं। तो <clears throat> लोगों को जो है जब तक लोग जिज्ञासु वृत्ति नहीं रखेंगे, ये जैसे आप लोग जिस तरह का आप सवाल खड़ा कर रहे हैं, इस प्रकार सवाल खड़ा करने की प्रवृत्ति लोगों में नहीं आएगी जब तक इन चीजों को समझाना बड़ा मुश्किल हो। खुद से समझेंगे। मैं उन्नीस सौ अंठानबे से वैसे एथिस्ट जैसे एथिस्ट सा ही हो गया हूँ, एथिस्ट ही हो गया हूँ समझिए, मान के चलिए, कास्ट फीलिंग मेरे अंदर खत्म हो गई है। पर आप लोगों को सुनने से सब ये फायदा हो रहा है कि शब्द मिल रहे हैं और एक सहारा मिल रहा है कि बहुत सारे लोग भी सोचने लग गए हैं इस दिशा में, और आप जैसे लोग समझाने में भी लगे हुए हैं। तो आप लोगों से मैं शब्द, प्रसंग, रेफरेंस, ये दिमाग में जी ये चीजें आ रही हैं। तो खासतौर से मैं आपको साइंस जर्नी जी और अमित सर जी, आप लोग जिस तरह से ऐतिहासिक रेफरेंस संदर्भ को लेकर के आप जो बात रखते हैं और आपकी बातों में इतना नशा है, नशा भी चढ़ गया मुझे। कुछ दिन तो बहुत कुछ दिन तो सर मैं आपकी बातों को यूं ही कुछ आपकी जो वीडियो को जो है एक दो चार मिनट करता था, स्किप कर देता, अरे लंबा चौड़ा है ये कौन सुनेगा। अब तो स्थिति ये हो गई सर, अभी मैं अभी अखबार में भी काम कर रहा हूँ, ऊपर से अपनी बेंच कुर्सी से ऊपर उठ करके छत पे आया हूँ, छज्जे पे आया हूँ। अब नशा से हो गया, मैं कान में लगाए रहता हूँ, सुनते रहता हूँ, मेरे उससे काम भी डिस्टर्ब होते रहता है। लेकिन इतनी दीवानगी आ गई है कि <laughs> दीवानगी छा गई आपकी बातों का सुनने की। तो आपकी प्रस्तुति ऐतिहासिक रेफरेंस प्रमाण के साथ, पुरातात्विक साक्ष्य के साथ बात रखते हैं, और फिर आपको जो सहयोग करने वाले अमित तिवारी जी, वो साइंटिफिक और साइकोलॉजिकल एंगल से हम लोगों की समस्याओं को सॉल्व कर रहे हैं। ये बहुत महान काम कर रहे हैं। और सर एक बात, मैं ज्यादा लंबा समय नहीं लूंगा, वो दूसरे व्यूअर, वो दूसरे लोग भी होंगे मेरे जैसे जिज्ञासु, जो बड़ी मुश्किल से इंतजार, काफी देर से इंतजार कर रहा हूँ, मैं जुड़ जाता था, कट जाता था, ऐसे बहुत सारे साथी होंगे। तो एक चीज और बहुत बात करना चाहूंगा कि आप लोग दोनों जो जिस तरीके से अपनी बात रखते हैं, उसका बहुत जबरदस्त असर हो रहा है और काफी तेजी से आप लोगों की बात फैलेगी। और यहाँ बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जो आपको आलोचनात्मक दृष्टि से देख रहे होंगे सिवाय आलोचना के, और लोग लोगों, लोगों को लग रहा होगा एक अवैज्ञानिकता, अराजकतावाद या किसी जात विशेष के प्रति वर्ग द्वेष फैलाने में लगे हैं। तो मैं ऐसे साथियों से कहना, मैं निवेदन करना चाहूंगा, व्यूअर साथी जो यहाँ पर हैं, कि वो सब अगर ईमानदारी से, निष्ठा से और तर्क, तर्कशीलता के साथ अगर आप लोगों की बातों को सुनेंगे तो लगेगा कि आप जो है जातिवाद, वर्ग द्वेष पैदा करने में नहीं लगे, लोगों को खराब करने में नहीं लगे हैं, बल्कि लोगों को तर्कशील बनाने में लगे हैं और देश को एकजुट करने में लगे हैं। तो आ, इस प्रकार का जो आरोप है ये लोगों का बहुत गलत है। इसमें बहुत सारे लोग देखता हूं मैं, उनकी भावना समझ में आती है, वो जो चैट बॉक्स में लिख करके चले जाते हैं। तो अमित सर जी और साइंस जर्नी जी, आप दोनों बहुत ही अच्छे तरीके से, आप लोगों की जोड़ी जो है, आप लोगों की बातों का नशा भी हो गया। आप।
खासतौर से आपकी सर बहुत बातें तो और भी दूसरे चैनल अभी एक दो दिन से मैं परिचित हुआ था, रियलिस्ट स्टेट रियलिस्ट आजाद करके है, मैं दो दिन पहले से परिचित हुआ, नहीं तो अभी साइंस जर्नी और Rational World को ही जानता था। लेकिन आपकी जो प्रस्तुति, प्रवाह, आवाज और प्रेजेंटेशन और फिर अमित तिवारी जी का जो सपोर्ट, ये गजब का सर। आप ये दोनों की जोड़ी बनी रहनी चाहिए, आपस में तालमेल बना रहना चाहिए, तो हम जैसे लोगों का और भी अन्य लोगों का लाभ मिलेगा। मैं भी लाभान्वित हो रहा हूँ सर, भले रैशनलिस्ट हो गया हूँ, लेकिन मुझे बहुत सारी जिज्ञासा का सामान हो रहा है, बहुत सारे सवाल तो बगैर पूछे भी हल तो हल, हल होते जा रहे हैं। आज की स्ट्रीम बहुत शानदार रही सर। इसको आज ऐसा कुछ रहा कि पहली बात ही जो मैं आपकी स्ट्रीम को शुरू से लाइव सुना, नहीं तो स्ट्रीम हो जाने के बाद सुनता था मैं, साढ़े ग्यारह बजे मेरा काम खत्म हो जाता, मैं इधर अखबार में हूँ, इसके बाद फिर सुनता था। तो पहली वो ये दूसरी बार आपसे जुड़ना हुआ और आपने मुझे जोड़ा सर, बहुत बहुत धन्यवाद। और ये अभियान को बनाए रखिए सर। एक प्रॉब्लम और मुझे जा रही है, मैं ये सुपर स्टिकर सुपर चैट देने की कोशिश करता हूँ तो उसमें जो मैंने वो अपना कार्ड नंबर तो डाल देता हूँ, फिर वो वाई वाई एम एम आर का आता है, उसको मैं क्या डालना है सर, वाई वाई एम एम, ये मुझे आप बाद में बता दीजिएगा, ईमेल में, ईमेल में मेरे में लिख दीजिएगा। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, मैं तो हर, हर स्ट्रीम में मैं पैसे डालना चाहता हूँ। और वो मैं क्या बोलते हैं इसको, सब्सक्राइबर जो है सब्सक्रिप्शन, वो भी दिक्कत जा रही है, तो किसी टेक्निकल साथी से पूछूंगा, लेकिन वक्त ऐसा सर अभी दो बजे तक मेरी ड्यूटी रहती है, सुबह बारह साढ़े बारह बजे तक सो के उठता हूँ, इसके बाद फिर किसी से मिलना जुलना नहीं हो पाता, तो ये टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है, बहुत लोगों को आ रही होगी मुझे लगता है। आपको मैंने फाइनेंशियली मदद करने की बहुत लोगों की इच्छा होती है।
हुँ।
तो सर मैं अब ज़्यादा समय नहीं लेना चाहूँगा, आपने आपकी मजबूरी समझ रहा हूँ, अन्य साथियों को मुझे ले, आपको भी ले रहे होंगे, बहुत बड़ा देशव्यापी चूंकि काम आप कर रहे हैं, बहुत बहुत साधुवाद साइंस जर्नी जी और अमित तिवारी जी सर, और तमाम जो व्यूअर साथी वो भी विद्वान साथी जो आपको सुन रहे हैं इधर पे, उनको भी मेरा सादर नमन।
जी, जी।
धन्यवाद सर। ओके
जी, जी। बहुत बहुत शुक्रिया श्याम कुमार हरदाहा जी आपका। आपने काफ़ी बातें कही हैं, मैंने बहुत ध्यानपूर्वक आपकी बातों को सुना और मुझे खुशी है कि आप लोग आगे आ रहे हैं, आप लोग सुन रहे हैं इन चीज़ों को।
जी।
पहले तो लोग सुनते भी नहीं थे, लेकिन जैसे-जैसे लोग सुनते हैं, सुनेंगे तभी ये बातें आगे बढ़ेंगी और ये चीज़ें धीरे-धीरे प्रोपेगेट होंगी।
जी। जी।
तो बहुत शुक्रिया आप सभी का। और जो आपने ये बात कही कि जी, मैं आपके कमेंट देखता हूँ, आपने कमेंट में लिखा है।
जी, आज तो दस जी। हाँ जी जी अभी आज ही आज ही दस जी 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 तो वो साइंस वो मैंने वो सुपर स्टिकर वगैरह डाल डाल नहीं पा रहा मुझसे, ये बड़े अफसोस हो जाता, अफसोस हो रहा मुझे, माने गिल्टी हो गिल्टी हो रही है मुझे बहुत करने देने के कारण।
आप कमेंट में जी, जी, मैं बता देता हूँ मैं बता देता हूँ मैं बता देता हूँ।
जी
नहीं, नहीं, इसके लिए गिल्टी गिल्टी की इसमें नहीं ज़रूरत है, मैं एक बार सबको बता देता हूँ।
हाँ, कि आप लोग इतने श्रम का हम लोग फायदा आपकी आप लोगों के दोनों के दोनों शख्सियतों के श्रम का हम लाभ उठा रहे हैं, लेकिन आप लोगों को पे नहीं कर पा रहे इसका। जी ठीक,
नहीं, मैं अ, जो और भी बहुत सारे साथी ने ये प्रॉब्लम बताई है कि कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, मैं एक बार फिर से आप लोगों को बता देता हूँ।
ओके जी, समझ में नहीं आ रहा वो टेक्निकल फॉल्ट।
हुँ, मैं बता देता हूँ एक्चुअल में क्या है।
जी जी
देखिए, जब भी आप कार्ड पेमेंट करते हैं तो जो वाई-वाई और जो एमएम एमएम जो आ रहा है ना, वो बेसिकली आपके कार्ड पर लिखा होगा एक्सपायरी डेट एक्सपायरी डेट कि ये कार्ड कब आपका बना है और कब अ, कब ये है।
जी हाँ सर जी, हाँ हाँ हाँ, okay okay okay,
तो एमएम month है और वाई-वाई ईयर है।
yes yes, हाँ जी जी जी, हाँ
तो ये आप कर सकते हैं और इसके बाद से भी एक और प्रॉब्लम आती है, दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है कि वो ये कहेगा ना कि इंटर अ, इंटरनेशनल ट्रांज़ैक्शन अगर आपके कार्ड पे ऑन नहीं हुआ, तो फिर वो पेमेंट को डिक्लाइन कर देगा।
हाँ जी सर जी, हाँ जी। जी।
तो उसके लिए बैंक से इंटरनेशनल ट्रांज़ैक्शन को भी ऑन करवाना होता है या नेट बैंकिंग जो लोग यूज़ करते हैं, तो गूगल पर सर्च करेंगे कैसे हम खुद से इंटरनेशनल ट्रांज़ैक्शन ऑन कर सकते हैं, तो वो प्रोसीजर बता के कर सकते हैं या फिर बैंक से आप करवा सकते हैं इंटरनेशनल ट्रांज़ैक्शन, तभी आप जो है पेमेंट वो क्लियर हो पाएगा।
ओके, ओके, ओके। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ सर, ये नहीं हो पा रहा तो बहुत ही गिल्टी फ़ील करता हूँ मैं। कितना श्रम कर रहे हैं सर आप लोग।
नहीं, इसमें नहीं, इसकी अ, गिल्टी फ़ील करने की ज़रूरत नहीं है, तो अब आ आपका अ, बड़प्पन है कि आप लोग जो है अ, इस तरह से सपोर्ट की सोचते हैं।
जी, जी, जी। जी, अमिश जी।
बहुत शुक्रिया आपका, श्याम कुमार जी, बहुत शुक्रिया।
जी, जी, जी। जी, thank you sir, बहुत-बहुत धन्यवाद सर, अमित सर जी और आपको। जी।
जी, ओके। अच्छा जी, चलिए कुछ और लोगों से बात करते हैं और कौन आए हुए हैं? अच्छा, यहाँ पे मिस्टर सिंह आए हुए हैं, इनसे भी थोड़ी-सी बातें करते हैं। जी, मिस्टर सिंह। क्या आप हमें सुन पा रहे हैं?
हाँ जी सर, सत श्री अकाल।
सत श्री अकाल जी, बताएँ।
हाँ जी सर। अ, सर मैंने आपसे एक पूछना था, जैसे जब हम कहते हैं, जैसे बहुत सी लोग कहते हैं बुद्धा को जो ज्ञान हुआ था। Sir hello.
हाँ, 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 मैं सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ, आप बोलते जाएँ। हुँ, हुँ।
वो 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 क्या सर, जैसे अ, जैसे अ, हमारा ईश्वर तो हम जैसे बुद्ध ईश्वर को तो मानते नहीं थे, तो जो लोग ईश्वरवादी है वो तो कहते हैं भी चलो जो किसी ने तपस्या की और अ, भगवान भगवान के उनको आकर अ, ज्ञान दे दिया, ये तो बात अलग हो गई। जब बुद्ध तो ईश्वर को मानते नहीं है, तो उनको अ, कैसे जो ज्ञान, जो ऐसे जो चीजें पता, जो बुद्ध ने सब, सारी दुनिया को, सारे वर्ल्ड को बातें बताई, ये चीजें उनको कैसे पता चली? उनको उस उनको ने मेडिटेशन तो नहीं, मेडिटेशन किया या मेडिटेशन की वजह से पता चली, या फिर उनका दिमाग, जैसे हम लूसी फिल्म देखते हैं, उन्होंने अपना हन- दिमाग अच्छी तरह यूज करना सीख लिया था। हेलो।
जी, जी, ओके। अच्छा यहाँ सर्वजीत धमाका जी का ज लिख रहे हैं जय भीम सर आपको, जी जय भीम आपको। और यहाँ पे पंकज कुमार जी लिख रहे हैं S J sir I support you दिल से। जी thank you a, Pankaj Kumar, thank you आपको। और इसके बाद से जो है अमित जी भी यहाँ कुछ लिख रहे हैं, कॉलर सर आपके शब्दों के लिए आभार, साइंस जर्नी सर को हमेशा मेरा सहयोग रहेगा क्योंकि ये भारत की सबसे बड़ी बीमारी जातिवाद के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं। इस लड़ाई में हमेशा इनके साथ बना रहूंगा। श्याम कुमार जी आपको फिर से धन्यवाद और जय भीम। जी बहुत शुक्रिया अमित जी आपका। जी देखिए मिस्टर सिंह, आपका जो प्रश्न था ना कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कैसे हुई, तो दरअसल होता क्या है कि यहाँ पे अगर ज्ञान प्राप्ति का अगर ये तरीका होता कि कोई पेड़ के नीचे बैठे और उसको ज्ञान मिल जाए, तो पूरी दुनिया जो है पेड़ के नीचे बैठ जाती, उसको ज्ञान मिल जाता।
लोग जो है तपस्या करने पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं और मिल जाता है, ऐसा कुछ नहीं है। उनके बौद्ध भिक्षु तो जाकर वहाँ पे पेड़ के नीचे नहीं बैठे, नहीं तो पूरा पूरा देश जो है एक पेड़ के नीचे बैठ जाता। सभी को ज्ञान प्राप्त करना होता, अगर ये तरीका होता कि पेड़ के नीचे बैठो और ज्ञान मिल जाता है, तो पूरे जितना पूरा भारत है, पूरी दुनिया है, पेड़ के नीचे आज बैठी होती। तो इसका मतलब अ, जो तरीका था उन्होंने खोज निकाला था, वो एग्ज़ैक्ट वो तरीका नहीं था कि पेड़ के नीचे ज्ञान मिलेगी या कोई आकर आशीर्वाद देगा। ये तो ब्राह्मणिकल सिस्टम ने इसी चीज़ को लेकर अपने क पुराणों में, कथा कहानियों में इस तरह की फर्जी चीज़ें बना दी कि पेड़ के नीचे बैठोगे, ईश्वर प्र अ, प्रसन्न होगा या कहीं पे बैठ के तपस्या करोगे, ये करोगे तो ईश्वर प्रसन्न होगा, आकर तुम्हें वरदान दे देगा। वो इसलिए बना रहे थे ताकि लोग जो हैं, जो बुद्ध मार्ग की जो चीज़ें हैं उसको भूल जाएँ, परिश्रम को भूल जाएँ। वो ये सोचे ना कि कुछ आप बैठकर इस तरह करने से कुछ दूसरा कोई दे देगा। दरअसल बुद्ध मार्ग प्लस अंधविश्वास प्लस सु अ, सुपरस्टिशियस पाखंड, ये जितने भी चीज़ को जोड़ दिया जाता है तो ब्राह्मण धर्म बन जाता है। तो इन लोगों ने वही किया है, इसीलिए वो लोग इस तरह के प्रश्न खड़े करते हैं। इस पर मैं पहले भी बता चुका हूँ कि पेड़ के नीचे जी, मैं मैं हाँ, मैं बता देता हूँ।
नहीं नहीं जी सर, मैं एक बार और और बात पूछना।
पेड़ के नीचे तो न्यूटन भी बैठा था।
जी जी।
पेड़ के नीचे न्यूटन भी एक दिन बैठा था।
जी जी।
एक दिन बैठा तो ऊपर से सेब गिरा, सेब गिरा तो उसके नीचे कुछ विचार आए, उसका मन आया कि भई सेब जो है नीचे ही क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं चला गया? वो उसके मन में आया, उसके खोज रहा था उत्तर। तो ऐसा भी हो सकता है कि जब आप घर से बाहर चले गए हो अ, घर से बाहर आप चले गए हो, जहाँ पे आपको जिन गुरुओं के पास रहकर आपको कुछ सीखना है, उनसे भी सीख लिए हो, आपके पास तो अब घर है नहीं, जंगल-जंगल घूम रहो रहे हो, तो कहीं न कहीं तो बैठ के आपको अपना काम करना पड़ेगा ना, या तो आप गुफ़ा में बैठिए, कहीं केव्स लेनी खोज खोज लीजिए, वहाँ बैठ के कीजिए। बुद्ध ने पेड़ के नीचे बैठे थे, पेड़ के नीचे वहाँ पे उन्होंने देखा होगा, ठीक है, वहाँ बैठ के अपना दिन भर अपने प्रश्न का उत्तर खोजते होंगे। प्रश्न तो रास्ते में लेकर चले थे ना वो। ऐसा तो है नहीं कि वहीं पे पेड़ के नीचे बैठकर वो प्रश्न खोजे थे, प्रश्न तो उनके पास बहुत सारे थे।
नहीं सर, मैं वो
तो प्रश्नों का हाँ, जी, जी।
वही बात सर मैं कहना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ जैसे अ, अगर मान लीजिए हम मैं भी ये ऐसी बातों में बिलीव नहीं करता, मैं तो जो अब बा- जो बात चल रही वो मैंने मैंने कही। मैं मैं मेरा जो सोचना है, मैंने मेरा जो विचार है भी बुद्ध बुद्ध ने अपना दिमाग, जैसे हम इंसान हैं, हाँ हाँ, इंसानों से ज्यादा यूज किया होगा, जहाँ कैसे विज्ञान साइंस कहता है ना, इतने परसेंट यूज किया तो ऐसे लूसी फिल्म जैसा जैसे हम देखते हैं, तो जब लूसी हंड्रेड परसेंट अपना दिमाग यूज करती है तो सब वो धरती की जो घटनाएं होती है वो जान लेती है, सब कुछ जान लेती है। ऐसा कुछ मतलब अपना दिमाग को जागृत किया होगा सर बुद्धा ने।
न नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं है जो हम लोग स्पेशल इफ़ेक्ट बताते हैं कि बुद्ध ने कुछ ये जागृत किया, वो किया। दरअसल देखिए, हमें एक चीज़ समझना होगा, जब आप जो है जो विपश्यना की हम बात करते हैं, कि विपश्यना आप करते हो, तो विपश्यना करने के पश्चात जो है फीडबैक लोगों का क्या होता है? यही होता है ना कि यार मन जो है शांत हो गया था मेरा, मेरा मन शांत हो गया था। मैं अपने कुछ उन बातों को भी अ, जो मन में हलचल थी उसको शांत कर पाया, मैं अपने को समझ पाया, अपने अंदर की बातों को मैं समझ पाया। तो वो जो बैठ के जो विपश्यना करने का मतलब था, वो यही मतलब था कि आप जो है अपने जो सोच है, आपके जो थिंकिंग पावर है, उसको ज़्यादा डेप्थ तक, ज़्यादा गहराई तक सोच सके। देखिए, आपसे अगर कहा जाए कि आप जो है तुरंत अभी एक प्रोग्राम बनाकर दीजिए, तो आप हो सकता है आप प्रोग्रामर हो, आप प्रोग्राम बनाते हो, आपसे कहा जाए कि आप तुरंत एक प्रोग्राम बना के दीजिए, आपको कुछ चीज़ें बताई जाएँ कि ये, ये चीज़ है, इसके अनुसार बनाना है। तो आप उसका आप एक समय लोगे, समय के अनुसार बना के दे दोगे। लेकिन अगर आप जो है अपने माइंड का और भी बेहतर इस्तेमाल कर सको कि आप जो है अ, जो बेस्ट होता है, किसी भी चीज़ को बेस्ट देना कि इस काम में मैं एक्सपर्ट हूँ, मैं बेस्ट दूँगा, अब तक का सबसे बेस्ट दूँगा। तो उसको उस बेस्ट को इस्तेमाल करने के लिए हो सकता है कि अप आपको अपने दिमाग को शांत रखना हो। जैसे क्रिकेटर को अपना बेस्ट देने के लिए उनकी अ, फ़िटनेस, उनका जो है अ, जो अ, खेलने का उस दिन का दिन, मूड सब चीज़ सही होना चाहिए, तो फिर वो अच्छा उस दिन परफ़ॉर्मेंस कर ले जाते हैं। उसी तरह से कोई भी अपना बेस्ट देना चाहता हो, तो वो उ उस दिन उसकी सारी चीज़ें ठीक हों। बुद्ध ने 6 साल जो काम किया था, प्रश्न इकट्ठे किए हैं। प्रश्न इकट्ठे करके विपश्यना कर कर के अपने को शांत किया, उनके मन में जितनी हलचल थी दुनिया को लेकर, उसका वो उत्तर खोज रहे थे डेली। वो उत्तर खोजते-खोजते जिन जिस दिन उनको लगा कि अब मैं सारे प्रश्न जितने अ, प्रश्न थे उनका अब मैं उत्तर दे सकूँगा, उस दिन को कहा जाता है एनलाइटनमेंट डे। और इस ख प्रश्न को उत्तर खोजने में जो उनका मदद किया, जो उनको शांत किया, जो उनको प्रेरित किया गहराई से सोचने के लिए, वो था उनका विपश्यना। और विपश्यना ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ विपश्यना ने हेल्प किया, साथ में वो हर च घटना से, हर चीज़ से सीख ले रहे थे। जैसे एक दिन कोई औरत जो है, जिस दिन ये भूखे थे उस दिन वो खाना दे गई तो ताना भी मार गई कि भई जो है तार इतना मत खींचो कि वो टूट जाए या इतना भी ढीला मत छोड़ो कि आप धुन ना बना सको। तो उससे भी उन्होंने सीख ली।
जी।
घटनाएँ जो हैं, हर घटना से आपको सीख लेनी होती है, ये आपको चूज़ करना है कि आप कहाँ बैठ के अपने प्रश्नों का उत्तर खोज रहे हैं या क्या कर रहे हैं। लोगों ने अंधविश्वास में ये डालने का प्रयास किया ना, भारत में बुद्ध मार्ग को छोड़कर बाकी सब धर्म ने कहीं न कहीं चमत्कार माना है।
सबने जो है चमत्कार मान लिया, ईश्वर मान लिया, कुछ न कुछ आत्मा मान लिया, तो जब मान लेंगे तो फिर बुद्ध मार्ग में भी वही खोजेंगे ना।
जी।
जिनका जो जिनको सावन के अंधे जो हैं, उनको हर जगह हरा ही हरा दिखता है। तो ब्राह्मण धर्म ने तो हमेशा प्रयास किया कि बुद्ध को जो है साबित कर दें कि वो भी हमारे अवतार थे, वो भी चमत्कार मानते थे। यहीं से ये लोग प्रचारित कर दिए। पेड़ के नीचे थे, उनका पेड़ जो है शिव और विष्णु पेड़ बन के खड़े होकर उनको देखिए पुराण में लिखे हैं। पुराणों की सीरीज़ में मैंने दिखाया भी है कि लिख रहे हैं कि बुद्ध जो है, जो वो विपश्यना कर रहे थे तो जो पेड़ था ना पीपल का, वो और कोई नहीं था बल्कि लोग जो है विष्णु और जो शिव थे, वो पेड़ बन के खड़ा रहते थे।
<chuckles>
बताइए कितना मूर्खतापूर्ण बात है। ये पुराण वाला लिख रहा है ये बात इस तरह की।
<chuckles> हुँ, बी- ऐसे तो ऐसे तो मतलब वो अपने समय के साइंटिस्ट हो गए ना बुद्ध तो।
तो वो चीज़ें हैं।
उन्होंने अपना जैसे खोजें की अपनी तरफ से इतना प्रैक्टिस की जैसे अभी पीएचडी करते हैं लोग, तो किसी विषय पर अ, प्रैक्टिस करते हैं तो उसको खोज करते हैं तो खोज में अगर पहुँच जाते हैं तो उसको फिर मान्यता मिलती है। ऐसे फिर बुद्ध भी अपने समय के साइंटिस्ट ही हुए फिर।
हाँ, देखिए साइ- आज से अगर अभी देखिएगा ब्रांच पूछिएगा ना कि अभी साइंस की कितनी ब्रांचेज़ हैं, तो अभी साइंस की बहुत सारी ब्रांचेज़ आ गई हैं।
जी, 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 वही है।
लेकिन आज से आज से 200-300 साल पहले जब आप पूछेंगे कि भई साइंस की कितनी ब्रांचेज़ थी, तो जो मुख्य ब्रांच थी वो फिज़िक्स, केमिस्ट्री थी। फिज़िक्स, केमिस्ट्री थी।
जी, जी, जी।
जो ये आइंस्टीन वगैरह थे, ये लोग प्रोफ़ेसर हुआ करते थे, साइंटिस्ट की भी अपनी कोई वो स्पेशल पोस्ट नहीं थी।
जी, जी।
ये सभी लोग प्रोफ़ेसर होते थे।
जी।
प्रोफ़ेसर होकर ही अपनी रिसर्च करते थे, खोजते थे और ये लोग साइंटिस्ट उसके बाद कहलाने लगे। तो उसी तरह से उनसे भी जब आप पीछे जाएँगे, जब आप अ, न्यूटन से भी पीछे जाएँगे, गैलीलियो के समय में जाएँगे तो वो तो प्रोफ़ेसर भी नहीं थे गैलीलियो।
जी।
उनके समय में तो ऐसी भी कुछ व्यवस्था नहीं थी।
जी, जी।
उनसे भी पहले जाएँगे तो आप देखेंगे कि जो पादरी थे, वही थोड़ा बहुत पढ़ा-लिखा करते थे, जिसमें से जियोर्डानो ब्रूनो भी जो हैं पादरी थे। पादरी बन के गए थे लेकिन उनको लाइब्रेरी में किताब मिल गई उनकी अ अ, निको- अ, क्या नाम है कोपरनिकस की, जिसको जला दिया गया था।
जी।
तो वो किताब जो है उनको मिल गई, उससे पता चला कि यार उनके सवाल खड़े हो गए, ईश्वर पे ही सवाल खड़े हो गए कि यार ईश्वर तो है ही नहीं।
जी।
तो वो बंदा जो है वो एथिस्ट बन गया, उसको लोग भी कहते हैं जियोर्डानो ब्रूनो पहला साइंटिस्ट थे जिसको इन लोगों ने जला दिया। तो ये देखिए कि पूरी एक चैन खड़ी हो रही है। पूरी की पूरी जो है एक चैन खड़ी हो रही है। उससे भी आप पहले जाते हैं 26 तो इनको साइंटिस्ट तब कहा जा रहा है जबकि ये साइंटिस्ट नहीं है, जियोर्डानो ब्रूनो।
जी।
ये इवन पादरी थे, लेकिन ये गए इनके मन में ये हलचल जाग गई कि नहीं ईश्वर नहीं होता है, वो तो सही बात बोल गया है, तो भी इनको साइंटिस्ट कहा गया।
जी।
उससे भी अगर आप पहले जाते हैं, 2600 साल पहले चले जाते हैं, सोचिए 500 साल की बात हो रही है, जब 2600 साल पहले जाते हैं, तो उस समय ना साइंटिस्ट की पोस्ट होती थी, ना प्रोफ़ेसर की पोस्ट होती थी। उस समय अगर कोई व्यक्ति इतने गहराई में घुस के आत्मा, परमात्मा इन सारी चीज़ों को नकार रहा है, तो वो साइंटिस्ट अगर कोई कह रहा है कि दुनिया के पहले जो है साइंटिस्ट बुद्ध थे, तो उसमें क्या गलती है?
जी, जी। हाँ जी, वो वही मैं सोच रहा था भी उन्होंने जैसे आत्मा को नकार दिया भी बायोलॉजी जैसे होती है अ, बायोलॉजी की स्टडी होगी इस हिसाब से।
इसमें कोई गलती नहीं है। हाँ। हुँ।
हाँ, हाँ, कार्यकारिणी सिद्धांत। कार्यकारिणी इस चीज़ के पीछे ये कारण होता है, इस चीज़ के पीछे ये कारण होता है, ये कार्यकारिणी सिद्धांत उन्होंने दिया।
हाँ जी जी।
बाकी के जो उस समय के विद्वान लोग थे, वो तो सीधे कहते थे कि कोई ईश्वर है, परमात्मा है, कुछ होगा वही बनाया होगा।
जी जी जी।
वो तो जानते भी नहीं थे कि इस चीज़ के पीछे इस ये कारण हो सकता है, उसके पीछे ये कारण हो सकता है। प्रतीत्यसमुत्पाद में तो पूरा एक सीरीज़ चला दिए हैं 12 कारण कि इसके पीछे ये कारण, इसके पीछे ये कारण। तो कार्यकारिणी सिद्धांत से लेकर आत्मा परमात्मा को अ, इतनी डेप्थ अंदर माइक्रो लेवल में घुस के नकारना, हर चीज़ों का जवाब भी देना, हर चीज़ का जवाब दिया है इनने। दरअसल लोग न पढ़ते पढ़े नहीं हैं, मैं भी पहले नहीं पढ़ता था, लेकिन ये जो आते हैं ना यहाँ पे अ, जो डिबेट करने के लिए, रोज़ मुझे दिखा रहे थे कि भई इसमें आत्मा होता है, परमात्मा होता है, परमात्मा होता है। मैंने कहा कि लो भई अब तुम कह रहे हो तो हम खोल के दिखते देख लेते हैं। हमने खोला देखा तो हमें तो कहीं नहीं मिला इसमें परमात्मा, उल्टे हम देख रहे हैं कि ये तो धर-धर के उसमें लताड़े हुए हैं, नहीं तो मैं तो स्क्रिप्चर्स खोलता तक भी नहीं हूँ। मैं तो कभी स्क्रिप्चर्स नहीं खोलता।
जी।
इन लोगों ने खुद खुलवा लिया, खुलवा के अपने को और डिबंक करवा लिया अच्छी तरह से, कि जो ये रोज़ आके झूठ बोल के चले जाते थे कि नहीं उसमें लिखा है लिखा है। हमने तो खोल के देखा, कहीं नहीं लिखा है। तो इसलिए भी जो है ना हाँ, इस चीज़ को हमें समझना होगा कि ये लोग जो धूर्त लोग हैं, ये झूठा प्रचार कराते हैं।
तो
ना लोगों के जानने का, ना पढ़ने का।
तो ऐसे ही सर जैसे मतलब अ, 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 गुरु नानक जी देव जी अ, गुरु नानक जी ने अ, जे मतलब इतिहासकार लिखते हैं भी उन्होंने अ, तपस्या की, जैसे तीन दिन वो नदी में अलोप रहे। तो ये भी सर एक्चुअल में अ, अ, कहानी बना दी गई है या फिर ये सच है? हम जब इतिहास पढ़ते हैं तो हमारे पंजाब में तो ऐसे हमें पढ़ाया जाता है अभी तीन दिन वो नदी में लोप रहे और उनके बाद उनको ज्ञान हुआ और उनके बाद उन्होंने जपजी साहब लिखा।
नहीं, देखिए ये तो लोगों को जो महान लोग होते हैं ना, उसको चमत्कारिक में दिखाने का लोगों का नज़रिया बन गया है।
जी जी वही वही
हाँ, वो अ, सब लोग जानते हैं कि गुरु नानक जी भी हम लोगों की तरह इंसान थे।
जी।
वो अलग बात है कि उनको ज़्यादा एक्सपीरियंस था, वो चीज़ों को और गहराई में समझते थे। वो उस समय के हालात को
एक बार सर मैं टोकना मैं बात रख लूं सर एक। जी उन्होंने सर एक बात और अ, अपने समय में रखी थी, जैसे अभी हम हम हमें पता चलता है हमारे अंदर बहुत सारा अ, मतलब बैक्टीरिया और जीव, बहुत सारा जीव, छोटे छोटे बहुत सारा मतलब माइक्रोस्कोप जीव होते हैं जो उस समय उन्होंने एक पंक्ति लिखी थी, जिया अंदर जी, मतलब भी अ, जीव जी जो हमारे जीव हैं उनके अंदर भी जीव होते हैं।
जी, जी।
तो सर उनको ऐसा कैसे, मतलब उन्होंने खोज की होगी तो फिर ही उनको पता चला होगा ना। उस समय तो ऐसी साइंस कुछ ऐसी नहीं थी ना।
नहीं, हाँ, मैं जी। जी, देखिए, मैं जितने भी भारत के महापुरुष हैं, जिन्होंने ब्राह्मणिकल सिस्टम के खिलाफ विरोध किया है, ऑफ़ कोर्स वो उनके अंदर रैशनैलिटी थी तभी विरोध कर पाए। अगर नहीं रैशनैलिटी होती, अगर उनकी सोच जो है, जो ब्राह्मणिकल सिस्टम की तरह बिल्कुल ही अंधभक्ति की तरह होती, तो फिर वो जो है नहीं खोज कर पाते।
जी
उनके साथ जो है एक कहानी ये भी आती है कि एक बार जो है, एक ब्राह्मण जो है लेकर अ, ये शायद नदी में गए थे और पानी जा रहा था, तो किसी ने कहा कि भैया जो है अ, पानी अपवित्र हो रहा है। तो इन्होंने पानी उठा के जो है अ, पीछे फेंकना शुरू किया। तो बोल रहा है कि ये प- आप पानी कहाँ फेंक रहे हो आप?
जी जी।
ये तो बोल रहे हैं कि मैं अपने खेतों में पहुँचा रहा हूँ। तो बोल रहा है कि भई आप जो है यहाँ से कैसे खेत में पहुँच जाएगा? तो उन्होंने कहा कि तुम भी ये पानी जो चढ़ा रहे थे उस समय से सूरज को और किसको-किसको, वो कैसे वहाँ पहुँच जा रहा है?
हम्म,
तो ये जो सोच उन पे दिखाई गई है कि उस समय इस सोच को वो अ, टारगेट कर रहे थे, तो ऑफ़ कोर्स उनके अंदर अ, इन बातों का तो पुट अप था, अंधविश्वास पहचानने की तो चीज़ें थी वो लोग।
जी जी।
उसी को तो डिबंक कर रहे थे ना कि क्या अंधविश्वास है, चीज़ें हैं। हमें बाद में क्या होता है कि जब कोई चीज़ बीत जाती है तो लोग क्या करते हैं ना उनको चमत्कारिक दिखाना, उनके साथ कुछ-कुछ चीज़ों को जोड़ देना और ताकि लोग उनको वो समझ सकें अ, अलग स- हमसे अलग समझ सकें।
जी सर जी सर उन्होंने जी सर उन्होंने एक और बात मांस के जैसे हम मीट मांस पर बात करते हैं तो उन्होंने एक और बात यहाँ पर कही थी भी अ, मांस मांस कर मूर्ख झगड़े कौन साग कौन मा, मांस कहावे।
हुँ।
उन इसका मतलब है भी अ, सभी में जान होती है अ, जो अ, हमारे सब्जियां हैं उसमें भी जान है और मांस में भी जान है, ये सब एक ही है, आपका नजरिया अलग है। उन्होंने गुरु नानक जी ने ये बात कही थी। तो वही मैं सोचता हूँ कभी कभी भी ये बहुत डीपली इनकी सोच होगी भी, इतना उन्होंने खोज किया होगा तभी उनको ये पता चला होगा, तब तो इतनी साइंस जो इतनी खोजें नहीं की गई थी।
जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। ठीक है, ठीक है mister Singh ji, thank you.
ji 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 ji, thank you sir, thank you.
Thank you, thank you, okay. अच्छा, यहाँ पे जो है टाइम ट्रैवलर्स का भी सुपर स्टिकर आया था, बहुत शुक्रिया आपका। और इसके सर डिबेट टॉपिक से अलग जा रही है। ओके जी, ओके, कोई बात नहीं, चलिए डिबेट ले आते हैं भाई। कोई वैसा बंदा हो जिसको लग रहा हो कि वो ईश्वर सिद्ध कर सकता है या ईश्वर होता है, वो लोग थोड़ा आए ऐसे डिबेट करने के लिए। ऐसे ही लोगों की मुझे तलाश है जो आज थोड़ा लोगों को, सभी लोगों को ईश्वर की दिखाएं। जो लोग बिलीव करते हैं, जिनको लगता है कि भाई वो ईश्वर होता है, वो आके थोड़ा सा सबूत दिखाएं। अब उनके धार्मिक स्क्रिप्चर्स क्या कहते हैं, कैसे वो लोग मानते हैं, बिलीव करते हैं, क्या पॉइंट्स हैं, वो थोड़ा साबित करें ताकि हम लोगों को ही पता चले। चलिए इंडिया जी आए हैं, इनसे थोड़ी बातें करते हैं। जी बताएं इंडिया जी।
जी सर, नमो बुद्धाय, जय भीम।
जी नमो बुद्धाय, जय भीम।
सर हमारा एक सवाल ये है कि जैसे आज पे जो दलितों पे सर अत्याचार होता है, आदमी सोचता है कि अब्राहम रिलीजन ये है, मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, लेकिन सर हमारे हिसाब से सबसे बड़ा ब्राह्मण रिलीजन ये ब्राह्मण ही है, क्योंकि इन्होंने हर चीज़ चोरी की पारसियों से, यहूदियों से। इनफैक्ट जो आप अभी ब्राह्मणों को विद्वान बता रहे थे, लेकिन सर वो सब है नहीं विद्वान, क्योंकि अगर हम लोग पे कोई अत्याचार कर सकता है तो बाहरी ही कर सकता है। इनफैक्ट जो भी हमने अमित तिवारी जी की सीरीज देखी तो उसमें भी ये बताया गया है कि आर्यन बाहर से आए, मतलब उनका माइग्रेट हुआ और उसके बाद इन्होंने यहाँ पे आके बसे और तभी सर दलितों पे अत्याचार हुआ। इस पे सर क्या आपका सही कहना है कि अब्राहमिक रिलीजन ही ब्राह्मण धर्म का एक पार्टी है? कहिए सर।
जी, इंडिया जी इंडिया जी मैंने आपका प्रश्न ले लिया है। देखिए, आप जो कह रहे थे ना कि मैं ब्राह्मण को विद्वान कह रहा हूँ, नहीं, ये बिल्कुल गलत है, मैं किसी ब्राह्मण को विद्वान नहीं कहता हूँ। ब्राह्मण धर्म आज आया है, पिछले थाउज़ेंड ईयर्स में आया है। बुद्ध के समय में उनकी जिनसे टकराहट हुई थी, वो भारत के उनसे पहले के श्रमण परंपरा के ही जितने लोग थे, उनसे उनकी टकराहट हुई थी। उनको कहा जाता है कि अत अ, ये अ, धम्मचक्क पवतन, उन्होंने धम्मचक्र का पवतन किया था। उनकी टकराहट जो है उस समय के जितने भी विद्वान लोग थे उनसे हुई थी। ऐसा नहीं है कि बुद्ध की टकराहट किसी ब्राह्मण से हुई थी। अच्छा ब्राह्मण से कैसे हो जाएगी? मान लेते हैं कि आर्यन विदेशी है, आर्य जो है चलिए लोग कहते हैं कि 3500 साल पहले आया, मैंने मान लिया 3500 साल पहले आया ब्राह्मण। भारत में आ गया तो क्या लेकर आया? कोई भी बाहर से आएगा भारत में, जैसे मुगल आया था, मुगल आया तो क्या वो अ, हिंदुओं का या तथाकथित ब्राह्मण धर्म का उस समय क्या वो अ, उनका वो बन गया, प्राइस्ट बन गया? वो यज्ञ हवन कराने लगा या सबको नमाज़ पढ़ाने लगा? ऐसा तो नहीं किया ना। उसने अपने लोगों के लिए किया, दूसरों के लिए थोड़े किया। दूसरों से कहा कि तुम ये बन जाओ या फिर उन पर अत्याचार किया या जो भी किया, इस तरह का काम किया। लेकिन ए अ, जो है उसने तो कभी दूसरों का प्राइस्ट नहीं बना। अगर आर्यंस बाहर से आए थे, तो यहाँ के भारत के जो मूल लोग थे, उनके ये प्राइस्ट कैसे बन गए? वो थोड़े बन गए प्राइस्ट कि वहाँ पे अ, जो है ब्रह्म अ, ये न कि आते ही अ, यज्ञ हवन कराने लगे या लोग उनसे अपना यज्ञ हवन कराने लगे। यहाँ के राजा जो है भारत के जो राजा हैं वो उनके वो बना लिए, गुरु बना लिए। ये कैसे हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना। अंग्रेज भी आया तो अंग्रेज आया तो वो अपने धर्म की प्रचार-प्रसार कर रहा था, अपने लोगों के लिए कर रहा था, भारत के लोगों के लिए थोड़े कर रहा था कि भारत के लोगों को वो अच्छा उनको चर्च में सबको घुसा दिया, सबके लिए अ, प्रेयर करवाने लगा, ऐसा नहीं होता है कहीं भी। वो जो थियरी कहती है ना हाँ, वो जो ब्राह्मण वाली थियरी कहती है, जो सीधे-सीधे बुद्ध से जो टक्कर करवाते हैं कि ऐसा दिखाया जाता है कि पूरा ब्राह्मण ही भारत में फैला हुआ था।
ले, ले, लेकिन
अब बुद्ध जो है, बुद्ध की टकराहट अ, उससे हुई अ, ब्राह्मण से हुई। सवाल खड़ा होता है कि उस समय बताया जाता है कि जैन भी थे। जैनों के 24 तीर्थंकर थे, ये भी कहा जाता है। जैनों की टकराहट किससे हुई? सवाल तो ये भी खड़ा होगा ना कि जैनियों की टकराहट किससे खड़ी हुई? और जो सिंधु घाटी सभ्यता थी, वहाँ से जो लोग आए थे, उनकी टकराहट किससे हुई?
लेकिन
ये भी तो सवाल खड़ा होगा ना?
लेकिन सर हमारा जो सवाल ये है कि जो हम लोग के ऊपर जो आदमी आज अत्याचार हो रहा है जातिवाद का, ये कहीं बाहरी तो ही लिंक होगा, है?
हुँ, हुँ। बोलिए, बोलिए।
अपना तो कोई करेगा नहीं। मेन सवाल हमारा ये है, ये अपने नहीं हो सकते।
नहीं, आपका जो सवाल है, मैंने कई बार बताया भी है, मैंने बहुत बार बताया है कि भारत में तो हमेशा ही बाहर से लोग आते रहे हैं।
इस पे मेरा बात है।
भारत में तो सेलुकस भी आया था, मेगस्थनीज भी आया था, आके ये सब मिनांडर भी आया था, आके तो बुद्धिस्ट बन गया था वो। हेलोडोरियस भी आया, वो भी आके बुद्धिस्ट बना है। पूरा गरुड़ स्तंभ सब लगवा के गया है बेसनगर में, बौद्धों के गढ़ में आके। भारत में तो अ, हूण, शक, पहलव ये सब भी आए सब आके बुद्धिस्ट बन गए, पूरा का पूरा नॉर्थ इंडिया अ, पश्चिम भारत ये सब इन्हीं लोगों का तो इलाका था ये सब, सब बुद्धिस्ट तो थे। भारत में बुद्ध की मूर्ति जगह-जगह बिछा दिए।
तो, तो, तो इन्हीं इन्हीं लोगों में से निकल के इन्हीं लोगों में से निकल के आठवीं दसवीं शताब्दी में नया धर्म बना के अत्याचार इन्होंने ही तो किया होगा।
तो ये तो सवाल हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
अ, कुल मिला
ये ये जो है हम एजप्शन पे ये हम एजप्शन पे नहीं कह सकते हैं ना कि इन्हीं लोगों में से निकल के संस्कृत पढ़ना शुरू कर दिया या ये बन गया, वो बन गया। हम जब तक उसकी तह तक नहीं पहुँचते हैं, तब तक हम गलत आरोप किसी पे नहीं ना लगा सकते। आज जो वर्ग जो है, जो हम पर अत्याचार कर रहा है, उसका डीएनए आया हुआ है, बहुत लोग कह रहे हैं कि वो विदेशी है। हमको उसमें थोड़े हम कह रहे हैं कि वो देसी है, हम इसमें हमारा कोई आपत्ति नहीं है। हमारा आपत्ति ये है कि हम जो अभी आज दिखा रहे थे, उसमें जो इन लोगों ने ब्राह्मण घुसा दिया शब्द, कि ब्राह्मण, ब्रह्मा ये सब इन लोगों का शब्द थोड़े है, वो भारत का शब्द है।
बमड़
हाँ, वो वो भारतीय शब्द है, उसके खोल में ये घुस गए हैं ना। ये जो आपको विदेशी डीएनए आपको दिख रहा है, ये उसकी खोल में घुस गए हैं। बुद्ध को भी इन्होंने अपना अवतार बना लिया, जो चमत्कारी बना लिया, चमत्कारी पुरुष। तो ये इन लोगों ने तो हर चीज़ में घुसे हैं ना।
हम्म,
बुद्ध की मूर्तियाँ कमल पे बैठती थी, ये अपना कमल के ऊपर अपना सारा का सारा देवी-देवता बैठा रहा है, अपने ऋषि-मुनि को अब कमल पे बैठा रहा है। जो मूर्ति बोलता है कि हम मूर्ति कभी पूजा नहीं करते थे। तो आप ये देखिए कि इसने हर चीज़ की यहाँ की नकल करके उस खोल में बैठा है ना।
तो
इसका मतलब ये थोड़े है कि हम जो है अ, अपने ही लोगों को, अपने ही शब्दों को गाली देना शुरू कर देंगे। ऐसा नहीं होता ना।
अ,
जी।
अ, जी, ये हमारा बात था कि जैसे कुछ यहाँ पे आए, उनके बाद उन्होंने बुद्धिज्म स्वीकार किया। ये आपकी एक कम्युनिटी पोस्ट पर भी थी कि हाँ उन्होंने कोई नहीं आया, कोई भी हो जो अत्याचार करता हो, बुद्ध धर्म में घुसा और उसके बाद आठवीं दसवीं शताब्दी से इन्होंने अपना एक अलग मत बना के और परेशान किया। अगर ये मूल संस्कृति श्रमण संस्कृति होते तो ये ऐसा नहीं करते। और मैं अभी भी दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये जो आज अत्याचार जो कर रहे हैं वो हमारे मूल सभ्यता के पहले थे, लेकिन बहुत पहले वो ना पार्ट नहीं। जी कहिए।
जी, देखिए आपका जो सवाल है ना, इसका उत्तर तो मैं एक तरह से दे ही चुका हूँ, लेकिन मैं फिर बता देता हूँ आपको। देखिए, जो भी अत्याचार कर रहा है, वो अपने भी देश का हो सकता है, दूसरे भी देश का हो सकता है। इसमें हम इ- इस आधार पर नहीं कह सकते हैं कि वो बाहर का ही होगा। जैसे आप देख लीजिए, आप दूसरे देशों में भी देख लीजिए, आप फ्रांस को ले लीजिए या फिर आप ब्रिटेन को ले लीजिए या फिर आप रोमन्स को ले लीजिए। इनको जब आप देखेंगे तो इन लो ये लोग क्या करते थे, एक-दूसरे के देशों पे कब्ज़ा करते थे। ये हमेशा ही लड़ते रहे हैं, खून की नदियाँ बहाते रहे हैं। इस्लाम ने भी अ, यही काम किया है, ये लोग भी क्रूसेड करते रहे हैं, तो लड़ाई-झगड़ा हमेशा ये लोग करते रहे हैं। इससे हम लोग ये नहीं कह सकते हैं कि ये अगर दूसरे देश पर गए, तो वहीं के लोगों को ही शोषित किए, आपस में भी लड़े, ये शिया सुन्नी बन के भी लड़े। ये जो है वहाँ पे अ, कैथोलिक, प्रो- प्रोटेस्टेंट और एक और होता है ऑर्थोडॉक्स हाँ, और भी हैं, ये करके भी आपस में लड़े, एक-दूसरे का खून बहाए हैं।
नॉन
तो इस ये बढ़ाने का जो अधि- हाँ, जो खून बहाने का आधार है, एक-दूसरे का, ये शोषण करने का जो इनका आधार है, वो देसी-विदेशी पर नहीं है, विचारधारा पर है कि तू मेरी विचारधारा नहीं मान रहा है, इसलिए मैं तेरा ये करूँगा, वो करूँगा।
फाइट
भारत में भी यही है, इन्होंने शूद्र को क्या दिखाया? शूद्र को यही दिखाया ना कि तुझे वेद पढ़ने का अधिकार नहीं है, इसलिए मैं तेरा शोषण करूँगा। पढ़ने भी नहीं दिया, शोषण भी खूब किया। क्यों नहीं पढ़ने का अधिकार है ये इसने कभी नहीं बताया।
तो तो वही सर
देखिए, क्यों नहीं पढ़ने का अधिकार है, इसने कभी नहीं बताया आपको।
तो वही
कभी बताया इसने कि क्यों नहीं पढ़ने का अधिकार है?
वही
हाँ।
तो वही हम सर जिंद अवेस्ता वही चोरी करके वेद इन्होंने रचा, तो उनका लिंक वो कहीं ना कहीं से अपने प्रभावित हुए होंगे एसेस्टर से, अपने पूर्वज से, तभी तो उन्होंने वहां से प्रभावित किया और यहाँ पे आके चाल चली।
हुँ। हुँ, हुँ।
है किसी चीज से आप प्रभावित।
देखिए एक चीज़ एक चीज़ को इंड- इंडिया जी एक चीज़ को समझिए आप। त्रिपिटक में त्रिविद्या शब्द आया है। इस त्रिविद्या का मतलब निकाला गया है ज्ञान, उपासना और कुछ लोग उसको भक्ति कहते हैं तीसरे पॉइंट को।
भक्ति।
अब सवाल ये है कि इ- यहाँ पे ऋग्वेद या यजुर्वेद या सामवेद की बात नहीं लिखी है। लेकिन इसने इस धूर्त को देखिए इसने क्या किया है कि ये बार-बार कहेगा कि हमारे वेद का शब्द उसमें आया है। और फिर जो है वेद को उस अ, त्रिपिटक के आधार पर उससे पुराना साबित करने की कोशिश करेगा। हमारे विद्वान लोग भी उसी उसके जाल में फँस गए, उन्होंने भी उसको स्थापित कर दिया।
बिल्कुल बिल्कुल।
इनको ये समझना चाहिए था कि ये जो चीज़ है ये धूर्त है, हर शब्द वो खोजता है कि किस शब्द पर अपना हम क्या ले जाकर फिट कर दें, वहाँ कर देंगे। यहाँ पे टकराहट बुद्ध की जो हो रही है हाँ, बुद्ध की जो टकराहट हो रही है, टकराहट का पॉइंट समझिए, अ, इनका पॉइंट दोनों का समझिए, प- फिर कन्क्लूजन निकालिए। ये समझना होगा हम लोगों को। एक बात और है, ये क्या करता है ब्राह्मण धर्म का एक और चीज़ है कि बुद्ध मार्ग को इसने खत्म किया। इसने सांख्य दर्शन को भी ब्राह्मणीकरण करके किताब लिखी।
जी।
सांख्य दर्शन को पहले कहा जाता था कि ये नास्तिक दर्शन था, उसमें परमात्मा की बात नहीं थी।
अब लोग क्या
हाँ, उसको भी इसने जब संस्कृत में बचाना प्रिज़र्वेशन करना था, तो संस्कृत में ब्राह्मणीकरण करके लिख लिया। बुद्ध मार्ग का भी ब्राह्मणीकरण करने बैठा, पुराण बना लिया, पूरा पुराण जो है अ, बौद्धों का ही बौद्ध मार्ग का ही पुराणीकरण करके इसने यहाँ मंदिर-वंदिर बना के पूरे लोगों को पोट लिया।
हेलो। एक, एक सवाल है सर, बहुत जरूरी है।
लेकिन ठीक है, ठीक है।
एक मिनट।
बस ए बस 1 मिनट 1 मिनट, बस 1 मिनट दीजिए, कर लिया। लेकिन इसने जो है क्या किया कि जो त्रिपिटक थे, त्रिपिटक का चर्चा नहीं किया। त्रिपिटक की जगह पर इसने त्रिवेद स्थापित कर दिया कि ये पुराण की रचना वेद से हुई है। अब वेद ही उससे पहले था, त्रिपिटक पूरा गायब कर दिया। पूरा त्रिपिटक गायब कर दिया इसने भारत से। अब वेद वेद हमेशा करते रहा कि वेद है, वेद है, वेद है।
मैं
तो ये चीज़ समझिए पहले।
जी, ए, जैसे जी अ, जैसे काफी सब बौद्ध ग्रंथ हम पढ़ते हैं सर, आप ये विश्वास मानिए, हमने जितने भी सूत्र पढ़े, जो भी कुछ हमने पढ़ा, त्रिपिटक का, धम्मपद का, उसमें सर इतना हाई लेवल का सर उसमें इतना ब्राह्मणीकरण किया गया है, इतने नहीं नहीं इसमें इतना लेवल हाई लेवल का, इतने लेवल का हाई लेवल का ब्राह्मणीकरण किया कि जो सर मूल जो शब्द थे, आ, हम जैसे कोई भी सूत्र पढ़ने जाते हैं महायान का, तो उसमें सर नीचे पूरा प्रॉपर उसमें हिंदू देवी देवताओं का नाम दे देते हैं, क्लास का, कास्ट का, ये सब इधर पूरा जोड़ देते हैं।
हाँ, बोलिए, बोलिए। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
ये हम आपको नए त्रिपिटक, त्रिपिटक की बात बता रहे हैं, धम्मपद की बात बता रहे हैं, वो सीधा सीधा वैदिक गॉड्स को जोड़ देते हैं सर, उसमें क्यों? और ये मेन
नहीं, आप आप उल्टा सोच रहे हैं ना। आशीष अ, नहीं अच्छा ये आशीष गवंडे जी का सुपर स्टिकर है, thank you आपको। देखिए, एक चीज़ आप समझिए, आप उल्टा सोच रहे हैं कि उन लोगों ने जो है अ, ब्राह्मणीकरण कर दिया। आप ये भी सोचिए कि ये सारी चीज़ें जो हैं उत्तरवर्ती बुद्धिज़्म की थी और उत्तरवर्ती बुद्धिज़्म को कब्ज़ा करके इन लोगों ने ब्राह्मणिकल सिस्टम बनाया, उन्हीं शब्दों को इन्होंने अपना देवी-देवता बना लिया। उसके मतलब कुछ और थे। इन लोगों ने उसका मतलब जो है उसमें अंधविश्वास और पाखंड डाल के अपना ब्राह्मण धर्म बना लिया। उत्तरवर्ती बुद्धिज़्म में क्या है उत्तरवर्ती बुद्धिज़्म, उसमें देखिए आप जितने ये जो देवी-देवता आजकल बताए जाते हैं, इनकी शिल्प कला है, मूर्तियाँ हैं। गणेश जो है वो हाँ, जो गणेश जो है ये मूर्ति कला, शिल्प कला है बुद्ध मार्ग की, इसको इसने अपना गणेश बना लिया, पूजा करवा रहा है, पैसा लूट रहा है।
कॉम्प्लीट।
ये जितने भी अ, तारा देवी की थी, डाकिनी थी, जिसको ये दुर्गा काली बना लिया, तो ये तो इनकी शिल्प कला थी ना, ये थोड़े उसकी पूजा करवा रहे हैं। ये तो इन्हीं से चोरी करके या उसी की पूजा पाठ करवा के या पैसा लूट रहा है। आज की डेट में लोगों की उससे नफ़रत हो गई, क्यों नफ़रत हो गई? क्योंकि इसने सब चीज़ से वंचित कर दिया। तो लोगों ने उसको समझ अपना भूल गए सब चीज़ कि ये कभी हमारा पार्ट था लेकिन दूसरी तरह से था। इसको समझ लिए कि ये तो ब्राह्मण का परोसा हुआ है, अब उसको गाली दे रहे हैं। और उस गाली देते हुए जब पीछे इतिहास देखते हैं तो उनको लगता है कि उसका भी उसने ब्राह्मणीकरण कर दिया है। ब्राह्मणीकरण किया है, लेकिन शिल्प कला जो है ये बौद्धों की और बौद्ध मार्गियों की देन थी, जैन मार्गियों की देन थी।
शिल्प कला को कब्ज़ा करके इसने अपना देवी-देवता बनाया ना, ये भी तो देखना होगा आपको।
नहीं नहीं सर, शिल्प शिल्प कला तो ठीक है, लेकिन सर जो जैसे आप कह रहे थे ब्राह्मण को ब्राह्मण बना दिया, ब्रह्म को ब्रह्मा बना दिया, शाक को इंद्र बना दिया, मतलब सर आप इतना तो मानिए कि चाहे दस ही परसेंट मिलावट की हो, आप एक बार अपने बुद्ध धर्म कैसे गायब हुआ स्टीम में भी बताए थे कि जो धम्म पद में जो ब्राह्मण भगो भगो ऐसे शब्द डाले हैं इन्होंने मिलावट में ब्राह्मणीकरण किया है सर, मानिए आप इस बात को।
नहीं, मैं तो मैंने कभी इनकार नहीं किया है।
नालंदा जला
ए, देखिए इंडिया जी, मैंने कभी इनकार ही नहीं किया है कि इनने मैं क्या कह रहा हूँ कि जब प्रिज़र्वेशन की बात आई, मान लीजिए कि 9वीं 10वीं सदी के बाद से बौद्ध मार्ग के जो स्क्रिप्चर्स थे, पाली को जब इन्होंने ख़त्म किया, तो कुछ न कुछ चीज़ें संस्कृत में लिख कर रखनी थी।
नालंदा जला
तो संस्कृत में लिख के रखनी थी, तो इन लोगों ने जो-जो संस्कृत में लिखी गई वही बची, पाली को तो इनको पूरी तरह से ख़त्म करना था। क्योंकि धम्मकीर्ति वगैरह तो तूफ़ान मेल थे, उस समय के वो ऐसे नास्तिक थे कि अकेले ही एक अकेला जो है हज़ारों पे भारी था वो, लाखों पे भारी था, करोड़ों पे भारी था वो धम्मकीर्ति। साफ-साफ उस अपनी किताब में लिखता है कि जो ईश्वर मानता है वो महामूर्ख है, जो वेद मानता है वो उससे भी बड़ा मूर्ख है।
वेद को
हाँ, तो जो आत्मा मानता है वो सबसे बड़ा मूर्ख है, उसने तो पाँचों को 5 अ, चीज़ें गिनाई कि ये सबसे बड़े मूर्ख लोग हैं। तो ये प्रमाणवर्तिका जो किताब मिली है, उन चीज़ों को जब आप पढ़ेंगे तो देखेंगे कि बौद्ध के जो उस समय के लोग थे 8वीं 9वीं सदी के, ये तो तूफ़ान मेल थे। इन लोगों को बौद्ध मार्ग को इसीलिए तो ख़त्म करना पड़ा ना। इन्होंने नालंदा वगैरह जलवाने का, सारे यूनिवर्सिटियों को जलवाने का क्यों फ़ैसला किया था? विदेशियों की क्यों हेल्प ली? कैसे मुसलमान भारत में घुसे? इसका मेन कारण यही था कि अरे! तुम लोग भी आस्तिक, हम भी आस्तिक। अ, ये नास्तिक सब जो है ना हाँ, ये नास्तिक जो हैं यहाँ पे ये देखो ये क्या-क्या लिख रहे हैं कि ईश्वर नहीं होता है, चैलेंज दे रहे हैं, क्रिएटर नहीं होता, ये नहीं होता। इनके मैं नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊँगा ना, नेक्स्ट पार्ट में मैं दिखाऊँगा मैं।
और, और सर ये भी अल्लो अल्लो उपनिषद बना दिया, बता दिया हम भी तुम्हारे ही पूर्वज हैं और हमारा सब कुछ तुम्हारे जैसा सेम है, हम भी विदेशी, और तब नुकसान नहीं हुआ।
जी। हाँ, हाँ, हाँ। हुँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, तो वही यही चीज़ मैं बोल रहा हूँ।
वही मैं शुरू बात मैं शुरू बात करता हूँ कि
हाँ, नहीं मैं मैं यही कह रहा हूँ। हाँ, तो ये चीज़ जो हुआ ना, ये जब चीज़ हुआ तो अब इसके बाद से प्रिज़र्वेशन की ज़रूरत थी कि चलो इसने ख़त्म कर दिया, सारा पाली का साहित्य ख़त्म कर दिया।
मोस्टली मोस्टली मंदिर मुस्लिम समय बने, क्यों बने?
हुँ।
क्योंकि बताए कि हमारे एंसेस्टर तुम्हारे तरह थे, हम वहीं से आए हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। तो देखिए, ये ये चीज़ देखिए एक चीज़ ये भी ध्यान देना होगा आपको कि धम्मकीर्ति जो है 7-8th century में ये चीज़ें लिखता है।
मंदिर का इतिहास उठा
अगर ये हाँ, मग को 11वीं 12वीं सदी तक भी माना गया है।
बारहवीं शताब्दी
शांतिदेव तो 11वीं 12वीं सदी तक भी माने गए हैं, वो भी तो बहुत भयंकर लिखते हैं।
हम्म।
11वीं 12वीं सदी में वो नालंदा अ, तश्च विक्रमशिला विश्वविद्यालय जब जलाया गया था, उसके पहले के वो प्रोफ़ेसर बताए गए हैं वहाँ के।
तिब्बती
उनने भी धर-धर के लताड़ा है ईश्वर को पूरा। तो ये लोग ये जितने भी लोग थे, आप एक चीज़ समझिए कि ये विद्रोह 7वीं सदी से 12वीं सदी में बौद्धों ने विद्रोह किया है, लेखनी चलाई है इनको जब इनकी चीज़ें उभरनी शुरू हुई। उससे पहले ना मिलने का कारण ये है कि उससे पहले इन लोगों का अस्तित्व नहीं मिलता है।
आठवीं
या तो ये बौद्ध बन के रहते थे या उसी समय जब हूणों हूणों ने जब आक्रमण किया, तोड़-फोड़ की, उसके बाद से ये लोग पनपे, यही कारण हो सकता है ना?
बस
पनपने का इनका कारण जो है ये हमें स- तय करना पड़ेगा। अगर शुरू से होते तो स- ये जितने भी बाकी के जो बौद्ध हैं वो भी कलम चला दिए होते। वो भी तो उस समय इनका धर के उखाड़े होते कायदे से, वो नहीं मिलता है ना।
जी।
सारी जो चीज़ें हमें मिलती हैं 7वीं से लेकर 12वीं सदी के बीच में, बौद्धों ने इनकी धर-धर के वो लिखी है लेखनी, इसीलिए तो इनको खत्म करना पड़ा, इनकी लेखनियों को जलवाना पड़ा। अच्छा एक चीज़ और होती है यहाँ पे।
जी।
संरक्षित करने की जो मैं बात कर रहा हूँ कि संरक्षित करने की, तो उम, प्रमाणवर्तिका भी इसीलिए मिल पाई क्योंकि जो उनका भाष्यकार था, गुप्त जो था, वो संस्कृत में किया है, लिखा है, इसीलिए उसके आधार पर बच गई।
हम्म,
जिन-जिन चीज़ों को संस्कृत में इन्होंने लिखा जैसे अ, ये न क्या नाम है उसका बुद्ध चरितम, बुद्ध चरितम का 28 सर्ग है।
वो अच्छा वो
हाँ, उसमें से 14 सर्ग को इन्होंने संस्कृत में लिख लिया तो वो 14 स- बच गया। अब उसका कितना ब्राह्मणीकरण किया वो इट्स वो अलग बात है, लेकिन 14 बच गया, 14 का इन्होंने नहीं किया वो नष्ट हो गया।
सब बुद्ध चरित्र तो सर एकदम फेक मान, सर एकदम फेक मानिए सर जो संस्कृत
वो तिब्बत से लाना पड़ा। हाँ, तो वो नहीं, उस- उसमें भी ईश्वर का विद्रोह है उसमें भी ईश्वर का विद्रोह है।
उसमें सर गौतम
उसमें जो है
सर उसमें सरस्वती और व्यास व्यास का नाम आ जाता है, पता नहीं कि ये प्लीज।
नहीं, नहीं, तो यही त- मैं य- यही तो बोल रहा हूँ कि जब संस्कृत में उसको लिखा, तो इसका मतलब कि ब्राह्मणी कर कर करण करके ही बचाया उसको, यही तो मैं बोल रहा हूँ, कि जितना भी इनने पि- प्रिज़र्व किया उसी का ब्राह्मणीकरण किया। जितना प्रिज़र्व किया उसमें उसने अपना सब चीज़ घुसा दिया, वेद भी घुसा दिया हर जगह जहाँ-जहाँ बात आ रही थी, वेद को पुराना साबित करना, त्रिपिटक का नाम गायब हो जाए अ, हर जगह वेद आ जाए। यहाँ तक कि उसने मनुस्मृति में मनुस्मृति में 4 वेद की जगह 3 वेद लिखा, क्यों?
कहने का मतलब सब
क्योंकि त्रिपिटक में भी त्रिविद्या त्रिविद्या हर जगह त्रिविद्या के नाम आ रही थी इसलिए। ये पूरा षड्यंत्र जुड़ा हुआ है, एक लाइन से जुड़ा हुआ है।
जै, जैसे कहने का आप एक बहुत अच्छी बात आपने कही थी पहले, हम आपकी स्ट्रीम तो शुरू से बहुत शुरू से देख रहे हैं, आपने बहुत अच्छी कही कि धर्म भी खत्म हो जाए और उसकी किताब ही बच जाए, ये कैसे हो सकता है?
हुँ, हुँ। <chuckles> कैसे हो सकता है?
धर्म बच जाए और किताब ही बच जाए, तब जो किताब बच रही है, जो खत्म कर रहा है उसके अंडर में सब लेखनी लिखी जा रही है।
हुँ, हुँ।
जाने जैसे आने वाली आने वाली पीढ़ी जब पढ़े पढ़े बातों को देखें तो समझे कि अरे नहीं, ये तो हमसे जुड़े हुए हैं, इनको कैसे खत्म कर सकते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
और पहली बात और शुरू में सर अभी बात आ, हमारा यही कहने का मतलब जैसे बौद्ध धर्म में ये रहे होंगे एक परसेंट दो परसेंट I don't think कि ऐसे इतने रहे होंगे। इनका मुझे लगता है सर पांचवी छठवीं शताब्दी में कहीं ना कहीं से कहीं ना कहीं से आए होंगे या रूप बदले होंगे, मेरे ख्याल से आए ही होंगे। और इन्होंने पूरा कल्चर को बदला और अपने पूर्वज ही तरह। ये सब बहुत गलत धारणा है कि अब ब्राह्मण रिलीजन कुछ ही है, ये पूरा वहीं से कॉपी पेस्ट। आपकी एक वीडियो हमने देखी थी, क्या ब्राह्मण यहूदी हैं, मैं उस पर बारे में नहीं करना चाहूंगा किसी भी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो उन्होंने ही शुरुआत, उन्होंने शुरुआत किया।
ठीक है, ठीक।
और देखिए सर, पूर्वज हम उसी को मानते हैं जहां से हम कहीं ना कहीं से जुड़े हों। अगर हम बौद्ध से कहीं ना कहीं धम्मपद की बातें हम कहीं ना कहीं लिखेंगे।
हुँ, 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 हुँ।
तो अब जिन अवस्था में 500 की 240 की 250 वर्ड कॉपी है, तो वहां से कुछ होम ध्यान करना, ये सब अग्निहोत्र, ये सब पूरा वहाँ का कॉपी है, सब पूरा वहाँ कॉपी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और यहाँ पे फैलाए, यहाँ पे फैलाए। और अगर ये शुरू से बुद्ध तो इतने प्रभावी आदमी थे, अगर ये ब्राह्मण शुरू से यहाँ पे होते तो इतनी उनकी हिम्मत ही नहीं हो पाती कि यहाँ पे आके कुछ कर दे, इतनी ना।
नहीं हो पाती। हुँ, हुँ। जी, जी।
तो यहाँ पे आके बेटर की तरह घुसपैठिया मैं नहीं कहूंगा वहां पे, क्योंकि यहाँ पे भारत बहुत शांति में था, कोई भी आता अपना लिया जाता था। सर आप कह रहे हैं कि कोई आता हथियार लेके आता लड़ना, नहीं सर, पहले की स्थिति बहुत अलग थी, यहाँ पे बहुत प्रेम पूर्वक स्वीकार किया जाता था। और जैसे ये ब्राह्मण भी ऐसे चोर लुटेरे
वो तो बौद्ध मार्ग बौद्ध वो तो बौद्ध मार्ग की सभ्यता रही है कि इनने देसी-विदेशी सबको स्वीकार किया क्योंकि ये खुद बाहर गए ना, ये खुद भी तो बाहर गए हैं।
खुद
हाँ, खुद भी बाहर गए तो ये उस चीज़ को समझते थे।
आ, आ, खुद भी दस, दस दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में जब इन लोगों का तूफान बना, बंद भी करना ये चालू कर दिए विदेशों में, विदेशों से जाना, ये क्या किए बैन वैन, ऐसे हम शायद आपकी वीडियोस कहीं देखा था कि बैन वैन लगाना समुद्र में चालू कर दिए।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो
हाँ, समुद्र में बैन लगा दिए थे। ठीक है, ठीक है इंडियन ठीक है, ओके, ओके।
तो इन्होंने ये क्या किया जी।
चलिए।
तो सर जी जी धन्यवाद सर।
ओके, धन्यवाद, धन्यवाद। अच्छा यहाँ पे अ, प्रशांत नीला अ, नीलकाटर जी का सुपर स्टिकर था, बहुत शुक्रिया आपका। अमित उत्कर्ष जी का भी सुपर स्टिकर था, आपका भी बहुत शुक्रिया। और अ, देखिए साथियों, यहाँ पे जो स्क्रिप्चर्स है ना, जो इनका सवाल था कि मिलावट है, तो मैं मेरा इस पर स्टैंड बिल्कुल क्लियर है। मैं मानता हूँ कि जो है स्क्रिप्चर्स को हम हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक नहीं मानते हैं। किसी भी स्क्रिप्चर्स को हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक हम नहीं मानते हैं, ये मैंने पहले भी कहा है। यहाँ पे जो दिखाने का पर्सपेक्टिव था वो सिर्फ इतना था कि कुछ दिनों से मैं देख रहा था कई कॉलर्स आके बार-बार ये कह रहे थे कि जो है नहीं नहीं उसमें ये लिखा है वो लिखा है, इसलिए मैं दिखा दिया कि उनके स्क्रिप्चर्स में भी नहीं लिखा है, उनके स्क्रिप्चर्स में भी विरोध है।
और अगर आपको ये बात मिल गई ना कि अच्छा, ये मैंने धार्मिकों के लिए भी आज का सेशन नहीं बनाया है, ये मैंने उन तथाकथित रेशनलिस्ट के लिए बनाया है, उन तथाकथित एक्स मुस्लिम्स जो हैं, जो कहते हैं कि अरे नहीं बुद्ध भी धर्म है, वो आत्मा परमात्मा ये नहीं होता वो नहीं होता, वो जो सोचते हैं उनको मैंने एक झलक दिखाई है कि आप जो है अनजाने अनजाने में अगर आपको नहीं पता है तो इस तरह से टीका टिप्पणी नहीं कर सकते। एक बार आपको चीज़ें जानिए, आपको मानना है नहीं मानना है मत मानिए ना, हमने तो कभी कहा नहीं किसी को मानिए या ना मानिए, किसी भी रेशनल्स को भी नहीं कहा मैंने, जो अपने को तथाकथित नास्तिक कहते घूम रहे हैं उनको भी नहीं कहा हमने कि आप मानिए मत मानिए। हमारा यहाँ सीधा सा पर्सपेक्टिव है कि इस दर्शन जो है नास्तिक ही दर्शन है, और जो सवाल का जवाब आज आप दे रहे हैं, इन सवालों का जवाब ये लोग 2600 साल पहले भी दिए थे, 1000 साल पहले भी दिए और 1500 साल पहले भी दिए। ये मैं सिर्फ दिखाऊंगा, दिखाना चाहता था और आगे भी दिखाऊंगा मैं जी। अच्छा, यहाँ पे आशीष गावंडे जी जो हैं ये लिखते हैं Buddha super scientist of spirituality written in pagoda in Mumbai. नहीं, ये स्पिरिचुअलिटी ये शब्द जो है ना, थोड़ा सा इस पर हमें ध्यान देना होगा कि स्पिरिचुअलिटी का क्या मतलब है, किस टर्म में इसको लिया जा रहा है, क्योंकि आजकल जो ये सब शब्द है स्पिरिचुअलिटी, उसको देखकर ऐसा लगता है कि बाबा ढाबा वाली बातें चल रही हैं, तो थोड़ा सा शब्द का हमें ध्यान देना पड़ेगा। ओके, अच्छा, यहाँ पे जो है सिरहित पावैया, इनका जो है, इनका भी ये स्टिकर है, आपका भी बहुत शुक्रिया। और इसके बाद से जो है एक और सुपर स्टिकर था इनका जगदीश उमारे जी का, आपका भी बहुत शुक्रिया। चलिए कुछ लोगों को जोड़ते हैं, देखते हैं क्या है। यहाँ पर रेशनल हैकर आए हुए हैं, इनसे थोड़ी सी बातें करते हैं। जी रेशनल हैकर बताएं।
Good evening sir. Sir मैं विलो हैकर हूँ। लास्ट टाइम मैं अभी तक आपसे तीन बार ज्वाइन हुआ हूँ। सो I am very मतलब वेरी थैंक यू. सर मुझे कुछ बोलना है। प्राइवेट चैट में कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ गलत बोल रहे हैं। So I want to like in like suggest देना है, सजेशन करना है कि उनको बैन या किक कर सकते हो तो उनको हटा दो। स्पैम कर रहे हैं बहुत सारा गंदा। ठीक। Hello, am I audible sir?
जी, आप आप नाम बता सकते हैं कौन कौन लोग हैं ये?
अ, उसमें शायद भारत छोरा अ, आर्यवंत बनो ऐसा समथिंग कुछ तो नाम है। और एक था, उनका नाम था something, one second sir, let me check.
सूरज नहीं, हर्ष गजीब।
अच्छा मॉडरेटर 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 अगर आप सुन पा रहे हों तो इस बात को ध्यान दीजिएगा, कोई स्पैम कर रहा हो, गलत-सलत और गालियाँ वगैरह दे रहा हो, तो किसी को परेशानी ना हो, उससे पहले आप टाइम आउट कर सकते हैं उन्हें।
हाँ। हम्म हम्म,
और अगर तब भी नहीं मान रहे हों, तब भी गाली-गलौज कर रहे हों, तो आप उन्हें ब्लॉक भी कर सकते हैं।
ओके। ओके सर, मेरे कुछ क्वेश्चंस हैं, I hope आप मुझे आंसर दे दोगे। अ, मेरे जितने भी मैंने अभी तक आपको क्वेश्चंस किए थे सभी के आपने आंसर या मेरे जो इश्यूज थे उसको रिजॉल्व किया है। अ, अभी एक यह क्वेश्चन है कि मुस्लिम जो कंसेप्ट है गॉड का एंड हिंदू हिंदू का जो कंसेप्ट है गॉड का, मुस्लिम समझते हैं कि जो खुदा है, अल्लाह है, वो हमारे यूनिवर्स में नहीं आता है, मतलब उनका एक क्रिएशन और क्रिएटर, राइट। सो हम लोग जो है वो क्रिएशन है और गॉड है वो क्रिएटर है। Creator can not enter in its creation, मतलब हमारे यूनिवर्स में नहीं आता है। तो मैं एक्स मुस्लिम साहिल का एक चैनल है, पता नहीं uh, मुझे याद नहीं आ रहा है, तो उन्होंने वो- उस टाइम पे डिबेट किया था उसके ऊपर, तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बोली थी, तो उस टाइम पे मुझे थोड़ा सा क्लियर हुआ था। तो अभी मुस्लिम लोग का जो कंसेप्ट है कि गॉड हमारे क्रिएशन में नहीं आता, फिर हिंदू कंसेप्ट ये है कि कण कण में गॉड है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा गॉड है कि हिंदू हिंदू अ, धर्म में या हिंदू रिलीजन में गॉड हमारे अंदर है या हर एक के पास है, पत्थर में भी गॉड है, हर एक जगह पे गॉड है, और मुस्लिम बोलते हैं कि नहीं गॉड नहीं आता है। और अ, ये क्या है, मतलब ये ये इतना बड़ा डिफरेंस क्यों है? मतलब गॉड कंसेप्ट गलत होगी तो ये दोनों धर्म गलत है, Hindu as well as Muslim. तो फिर ये गलत है तो फिर उनको क्यों इतनी सारी मतलब बल्क में इतने सारे लोग फॉलो कर रहे हैं ब्लाइंडली, और फिर जो रैशनल और जो हम लोग बुद्धिस्ट बोल रहे हैं, जो जो गॉड और स्पिरिचुअलिटी में नहीं बिलीव करते हैं, तो ये लोगों को अंधेरे में क्यों रखा है दुनिया में? बस वो गॉड या बिलीव के जो ऊपर अ, दुनिया चल रही है, क्यों हो रहा है? मतलब रियलिटी क्या है? इतना अंधापन, इतने साइंस का दुनिया है अभी currently we are working in every day जो अ, है डिजिटली हम लोग यूज कर रहे हैं सब चीजें, बट स्टिल हम लोग इतना ब्लाइंड क्यों है? या ये कुछ इंजेक्शन ही है या कुछ ऐसा एक अ, नशा है कि जिसकी वजह से हम लोग अपनी आंखें खोल नहीं पा रहे हैं? क्यों, ये क्या है क्या?
जी, ओके, ओके रैशनल अ, हैकर। देखिए यहाँ पे आपका जो सीधा-सा प्रश्न था, उसका एक ही मतलब निकलता है कि जो भारत के जो दर्शन हैं और जो अब्राहमिक रिलीजन है, ये अलग-अलग क्षेत्र में विकसित हुए हैं, डेवलप हुए हैं। तो अलग-अलग क्षेत्र में डेवलप होने का इन पर प्रभाव पड़ा है। प्रभाव ये पड़ा है कि इनके उनसे पहले के जो दर्शन थे, उसकी झलक आती है। जो बाद वाला आता है वो विद्रोह करता है पहले वाले से और सोचता है कि हम उससे कुछ बेहतर दे रहे हैं। अच्छा, वो जो है पहले वाले में कुछ खोजता है कि पहले वाले में कुछ लूप होल है, कुछ गैप्स हैं या कोई पोस्ट है जिसका इस्तेमाल करके मैं यहाँ के लोगों को कन्विंस करके वहाँ पे बैठ सकता हूँ, तो फिर वो आगे प्रोसीड करता है। जैसे हम बात करें कि अ, जीसस की बात करें, तो जीसस अ, पे जो है लोग जो उनको जो है अ, मसीहा मानना शुरू कर दिए थे। तो मूसा के बाद से उधर की जो एक काबिलियत थी, एक जो अ, मतलब एक लोगों में सोच थी कि एक 10वाँ कोई आने वाला है, 10वाँ कोई आने वाला है, लोग उनको धीरे-धीरे बोलना शुरू कर दिए थे। कुछ लोगों को ये बात खटक गई तो उन्होंने उनको पकड़ कर चढ़ा दिया। तो सूली पे चढ़ा दिया, वो बेचारे मारे गए, इंसान ही थे, भगवान थोड़े थे, गॉड वॉड तो थे नहीं। तो मारे गए बुरी तरह से, जैसे इंसान कष्ट झेलता है वैसे वो कर किए। तो उसी तरह से मुहम्मद का भी हम देखते हैं, उन्होंने भी उस गैप को इस्तेमाल किया। जब आप कुरान पढ़ते हैं तो उसमें ये बात आती है कि अ, जो इन जीसस जब वहाँ पे बन गए, लेकिन ये बात अरब देशों में प्रचारित नहीं हो पाई थी। यहाँ के लोग अभी भी सोच रहे थे कि अभी कोई 10वाँ आने वाला है, 10वाँ कोई आने वाला है, कोई मसीहा आने वाला है। तो उस गैप का इस्तेमाल जो है मुहम्मद पे फिट हुआ। उस गैप का इस्तेमाल मुहम्मद पे फिट हुआ और इसलिए मुहम्मद चमके भी। मुहम्मद ने उसके लिए आ, अपने जो शांति की बातें थी जैसे जीसस ने की थी वैसे भी शुरुआत में की, बाद में हथियार भी उनको उठाना पड़ गया। हथियार भी उठाकर ये दिखाने का प्रयास किया कि अल्लाह जो है इंसान को कंट्रोल नहीं कर सकता, मार काट के ही खत्म किया जा सकता है। ये उन्होंने संदेश देने का प्रयास किया। तो वहाँ पे उनकी जो छवि आ रही थी या जो चीज़ें वो आगे कर रहे थे वो प्रीवियस बैकग्राउंड से आ रही थी। जैसे मोहम्मद जो है जीसस को, उनसे पहले मूसा को, अब्राहम को, इनको अपना पूर्वज मान रहे हैं। ये चीज़ें उनकी जो झलक है उन लोगों के पूर्वजों की जो सोच है उससे आ रही है, इसलिए ऐसा होता है। वो लोग क्या सोचते थे, अच्छा यहूदी क्या सोचता है कि चमत्कार नहीं होता है। यहूदी की देखिए, यहूदी कहता है चमत्कार नहीं होता है। वो कहता है कि चमत्कार तो नहीं होता है, लेकिन वो उस चीज़ को मानता है कि कोई जो है मूसा को किसी ईश्वर ने, ईश्वर का रूप वगैरह नहीं होता है, ये सब वो सोचता है। इस्लाम जो है उसी कदम पे आगे बढ़ता है कि हाँ ईश्वर ईश्वर जो है उसका रूप नहीं है, ये नहीं है, लेकिन वो पैगंबर ले आता है, वो एक पैगंबर ले आता है, कुछ उसमें गैप क्रिएट करता है, कुछ चीज़ें सेम है, हलाल करने वाली बात सेम है, थोड़ी थोड़ी डिफरेंस पे ये क्रिएट होते हैं। लेकिन ये सब ये मानते हैं कि इनका जो कोई बनाने वाला है ऊपर रहता है, सातवें आसमान पे रहता है या कहीं पे रहता है, ये इनकी सोच है। भारत में क्या हुआ कि बुद्ध मार्ग आने के बाद से इसने लोगों की सोच पे इतना गहरा आघात किया कि सारा जो किसी के मन में थोड़ा सा भी सोच भी बची थी ना कि कोई ईश्वर वगैरह होता होगा, उन हर प्रश्नों का उसने जवाब दिया फिलोसफिकल रूप से। जो सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट था, जैसे अभी मैंने आज जो सूत्र दिखाया जिसमें एक भिक्षु का उदाहरण देकर त्रिपिटक में दिखाया गया है कि मान लेते हैं कि कोई ईश्वर वगैरह जिसने रचना की गई हो, उससे हम डायरेक्ट टॉक कर रहे हैं, अलंकारिक भाषा में दिखाया जा रहा है। और हम उससे पूछ रहे हैं कि आज जिसको हम चार तत्व मानते हैं, उन चार तत्व के अलावा इनका विरोध है कहाँ पे, ये कहाँ पे नहीं है, जहाँ पे नहीं है तो फिर तुमने क्रिएशन कैसे किया? इस तरह की वो इतनी गहन बात कर रहे हैं जो आजकल आज के जो नास्तिक जो प्रश्न खड़े करते हैं कि बिना एलिमेंट्स के, बिना ये बिग बैंग कैसे शुरू हुआ, या फिर बिना एलिमेंट्स के कोई अल्लाह कैसे क्रिएट कर सकता है, कोई गॉड कैसे क्रिएट कर सकता है, इतनी डेप्थ लेवल पे जाकर बात कर रहे हैं। तो बुद्ध मार्ग से भी बहुत सारी शाखाएं बन गई, चार शाखाएं बन गई इनकी। चार शाखाएं जो है सौतांत्रिक, शून्यवाद या माध्यमिक और योगाचार, इस तरह की चीज़ें बनती चली गई। तो उसके बाद भी 9वीं 10वीं सदी में और भी बहुत सारी फिलॉसफी बनती हैं जिसमें अहम ब्रह्मास्मि, आत्मा परमात्मा सब एक मैं ही हूँ, इस तरह की बातें आने लगता है शंकराचार्य। उसके बाद से विशिष्ट अद्वैतवाद आता है, उसके बाद से जो है द्वैतवाद आता है। तो कॉन्शियसनेस की जो बात थी, कॉन्शियसनेस चित्त की बात थी, ये सब तो बुद्धिस्टों ने, बुद्धिस्टों की कई शाखाओं ने शुरू की थी। उस कॉन्शियसनेस का यूज करके ये जो है बाद में जो ब्राह्मणिकल जो सिस्टम है उसने उसको आत्मा बनाने का शुरू कर दिया। ये लोग कॉन्शियसनेस का इस्तेमाल किए थे अपने थियरी के लिए और उसको उसने आत्मा के रूप में प्रयोग किया। इसका भी खंडन धर्म कीर्ति कर रहा है, भीतर घुस के कह रहा है कि कॉन्शियसनेस आत्मा हो नहीं सकती है, उसके लिए वो घुस के भीतर डेप्थ लेवल में फिलोसफिकल प्रमाणवर्तिका में लिखता है उसने। तो ये यहाँ पे टकराव आप देखिए कि यहाँ पे कोई किसी को फॉलो नहीं कर रहा है, यहाँ पे डिबंक करने की बात आ रही है। लेकिन वहां पे जो है विदेशों में डिबंक करने की अब्राहमिक सिस्टम में कोई किसी को डिबंक नहीं कर रहा है, मान ले रहे हैं कि वो भी हमारे थे, वो भी हमारे थे, वो भी हमारे थे, और थोड़ा-थोड़ा मॉडिफिकेशन हो रहा है, ये चीजें हो रही हैं। इसीलिए ये डिफरेंस देखने को मिलता है। जहां तर्क होगा वहां पे बहुत ज्यादा डिफरेंस होगा। भारत में बुद्ध मार्ग ने तर्क क्रिएट किया था, एक आर्ग्यूमेंट लॉजिकली, तभी तो ये जिस कारण से बाकी के जो ईश्वरवादी लोग थे वो खंड-खंड हो गए। अगर ये भारत में बुद्ध मार्ग का जन्म नहीं होता, बुद्ध, जरा सोचिए, बुद्ध अगर भारत में नहीं आ, आए होते हैं तो आज भारत कैसा दिखता? आपको क्या लगता है कैसा दिखता भारत?
अ, भारत मतलब जैसे कि अभी हम लोग किसी गॉड के ऊपर बिलीव करते हैं तो आज भी वही करते हैं, किसी गॉड के ऊपर कोई तारणहार है, हमें बचाने वाला है, तो ऐ- ऐसा ही रहता है एक ब्लाइंड
हम्म।
तार तार्किक नहीं रहता।
आज भारत में जो अ, जो यूनिवर्सिटी, बौद्ध यूनिवर्सिटी मिलती हैं, 70 से ज़्यादा जो खुदाई से मिलती हैं, वो चीज़ें नहीं मिलती। आपको आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं मिलते हैं।
एग्जैक्टली।
ये जितने आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिलते हैं, सम्राट अशोक के लिखाए हुए जो अभिलेख मिलते हैं, ये सब नहीं मिलते आपको।
हम्म।
ये जितने भी आपके बड़ी-बड़ी जो स्तूप है, सांची स्तूप हो गया, या फिर ये जितने बड़े-बड़े जो शिल्पकला थी, ये सारी चीज़ें नहीं मिलती आपको भारत में।
क्योंकि कुषाणों ने भी जो शिल्पकला क्रिएट की, वो तो बौद्ध मार्ग में रह के ही तो क्रिएट की, इतनी कुछ भी देखने को नहीं मिलता। यहाँ भी एक खूसड़ जैसे ये लोग एक अपनी गाथा बना रखे हैं ना कि भैया आज से ना 3500 साल पहले आर्य आए थे और इतना यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता विकसित थी, ईंटें की बने-बने कई-कई मंजिला वो बनती थी, घरें बनती थी, तो उसका प्रयोग नहीं किए, झोपड़पट्टी में रहते थे इसलिए सबूत नहीं मिलता। वैसे ही तो फिर भारत हो जाता ना झोपड़पट्टी की तरह, कुछ नहीं होता फिर यहाँ पे, किसी चीज़ का सबूत नहीं मिलता। सबूत क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे भारत के मूल सभ्यता बौद्ध मार्गियों की, जैन मार्गियों की, समण कल्चर की बनाई हुई चीजें हैं, इसीलिए तो सबूत मिल रहे हैं। इनका क्यों नहीं मिल रहा? क्योंकि इनकी कभी कोई संस्कृति नहीं थी। अगर बौद्ध मार्ग या समण परंपरा नहीं होते तो कुछ भी सबूत नहीं मिलता। इनका वही हौवा ठर्रा वाला जो अ, जो कहानी है वही चीज चलती। भारत भारत आज भारत नहीं रहता। जो विश्वगुरु ये लोग खिताब देते हैं वो भी चीज नहीं बचती, नहीं रहती वो चीज।
अच्छा। अच्छा सर, ये नालंदा जब अ, जलाई गई थी, तब उस टाइम पे जो बुद्ध मार्गीय जो बुक्स थे, पुस्तक थे, राइट, तो वो सब जल गए थे।
हुँ, हुँ।
तो इसका मतलब उस टाइम पे जो हमारे पास नॉलेज था वो बहुत ज़्यादा नॉलेज था, राइट? और वो फिर जला गया तो चला गया तो अ, साथ में बहुत सारा नॉलेज भी चला गया। और दूसरा मुझे ये बोलना था कि जो ब्राह्मण हम बोलते हैं, उस टाइम पे बमन बोलते थे, क्या वो लोग भी बुद्धिस्ट थे? अ, बुद्धिस्ट हो गए, तो फिर उन्होंने जो संस्कृत लिखना स्टार्ट किया, मतलब ये भी हो सकता है ना कि बुद्धिस्ट लोगों में से ही कुछ लोग अ, मतलब बाहर निकले, जो लोग विरोध करने लगे बुद्धिस्ट मार्ग का और फिर वो गलत रास्ते पे चले गए। फिर उन्होंने सही बुक्स का यूज़ गलत जगह पे किया और खुद में उसमें मॉडिफिकेशन करके उनके बुक लिखना स्टार्ट किया। मतलब ये भी हो सकता है जो हम लोग वेद बोलते हैं, आपने बोला था कि त्रिवेद जो थे बुद्धिस्ट मार्ग के अ, थ्री समथिंग कुछ तो, तो उन्होंने ब- वेदों में उनको कन्वर्ट किया, मॉडिफिकेशन किया। इसका मतलब जो उसमें तर्क है वेदों में या जो अभी वो लोग यूज कर रहे हैं ब्राह्मण, उसके उनके बुक्स में भी कुछ चीजें हो सकती है जो बुद्धिस्ट लोगों की है, जो तार्किक है, राइट? तो ये आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है?
जी, देखिए पूरा ये चीज़ तो पूरी तरह से क्लियर है कि पूरा का पूरा ब्राह्मण धर्म जो है उसका अपना कुछ भी नहीं है। बुद्ध मार्ग में अगर आप अंधविश्वास घुसेड़ देंगे तो वही ब्राह्मण धर्म बन जाएगा।
ओके। अच्छा।
बुद्ध मार्ग में ब- अ, अंधविश्वास प्लस आत्मा और परमात्मा, पुनर्जन्म, ये तीन चीज चार चीज घुसेड़ देंगे तो वही जो है ब्राह्मण धर्म बन जाएगा, जो कि इन्होंने 9वीं सदी के बाद शुरू किया। ये तीन चार चीजें उसमें घुसेड़ी और वही आज का ब्राह्मण धर्म है। लोग सोचते हैं बुद्ध धर्म खत्म हो गया, खत्म खत्म थोड़े हुआ, उसमें ये चीजें पुटअप करके पब्लिक को धीरे-धीरे बनाया गया। मैंने पिछले स्ट्रीम में दिखाया था रामानुजाचार्य का, कैसे वो डिबेट करने गया, झाड़ फूक करता था, भूत प्रेत भगाता था, उसको देखते ही बौद्ध राजा बोल रहा है कि बौद्ध राजा था, उसकी बेटी को मैंने ठीक कर दिया, तो जो डिबेट में हँस रहे थे बौद्धिस्ट उनको निकलवा दिया, मुझे वहाँ का वो करवा दिया, बौद्ध वो से वो वो बन गया, वैष्णव बन गया, 12वीं सदी में। तो आप ये चीज़ देखिए कि ये लोग जो हैं 12वीं सदी, 9वीं सदी में अंधविश्वास, भूत-प्रेत, अ, झाड़ तंत्र ये सब चीज़ें लेकर आकर अ, लोगों में अपनी पैठ बना रहे थे।
हुँ।
ये इनकी हकीकत थी।
सर इसका मतलब ये भी हो सकता है कि ऐसे कुछ स- अ, ग्रंथ थे, मैंने ये भी सुना है कि अशोक सम्राट राजा जो थे उनके टाइम पे ना नौ बुक थे, नाइन बुक्स जो सीक्रेट बुक माना जाता है, जिस जिसके हाथ में वो जाएँगे वो दुनिया बदल सकते थे। तो इस अ, वैसे भी कुछ बुक्स हो सकते हैं उनको मैनिपुलेट किया होगा, राइट। अ, और ये लोग समझ नहीं सके होंगे, शायद ये भी हो सकता है। मैंने ये भी सुना है कि बुद्धिस्ट जो लोग थे वो मेडिटेशन करते थे, वो अ, सप्त चक्र जो रहते हैं, सात चक्र, वो जागृत करने के बाद अ, अ, मतलब हुमा अपने अंदर कुछ ऐसी शक्तियाँ भी आ जाती है कि हम लोग कुछ चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। अ, और इसी चीज़ को ये ब्राह्मण भी क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। और यही इसी चीज़ को मैंने चाइनीज़ जो पिक्चर रहते हैं, फिल्म रहती है, उसमें भी देखा था। बुद्धिस्ट लोगों को जो लोग फॉलो करते हैं वो लोग भी ये सब चीज़ें कर सकते थे, राइट। मे बी आप बहुत सारे लोगों ने ये भी देखा होगा, डॉक्टर स्ट्रेंज नाम का एक फिल्म है अ, जिसमें बुद्धिस्ट अ, मतलब उन, उन्हीं के बारे में सब चीज़ें बताई है। तो ये जो है ये सच में होगा तो उसको सही से इस्तेमाल करने से हम लोग अ, कुछ भी कर सकते हैं। बट इस ये गलत लोगों के हाथ में गया है तो उसके वजह से ये थोड़ा सा मलिन हुआ है, ऐसा लगता है आपको?
जी, देखिए अ, यहाँ पे एक चीज़ आप सीधे-सीधे ध्यान दीजिए कि ऐसा नहीं है कि बौद्ध मार्ग जो है अचानक से ख़त्म हुआ। बौद्ध मार्ग का पहले भाषा लिपि गायब किया गया, ये समझिए इस बात को। प्रिज़र्वेशन की जो बात आई ना कि भारत में जो ज्ञान था उसको प्रिज़र्व कैसे किया जाए। तो प्रिज़र्व करने के लिए या तो वो उसी रूप में प्रिज़र्व किया जाए या उसका रूप बदल के प्रिज़र्व किया जाए, 2 चीज़ें होती हैं। जब आप रूप बदल के करोगे, तो रूप बदलोगे तो फिर आप मिलावट कर सकते हो। रूप बदलोगे तो आप मिलावट कर सकते हो, अपनी तरह से उसको लिख सकते हो।
हम्म।
जैसे ये लोग चिल्लाते हैं ना कि मैक्स मूलर ने अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया तो उसने जो है उसमें मिलावट कर दी मिलावट कर दी, अंग्रेज़ों ने मिलावट कर दी, उसने गलत लिख दिया, ये कर दिया, इंग्लिश में लिख दिया तो, ये कहते हैं ना। तो ये जो संभावना आती है दूसरे भाषा में ट्रांसलेट हालाँकि मैक्स मूलर मिलावट नहीं कर रहा था क्योंकि वो उस समय में था, जिस समय में मिलावट की संभावना नहीं हो सकती थी। उस समय कोई भी इंटरनेशनल जो स्कॉलर होते वो तुरंत पहचान लेते। यहाँ पे बुद्ध मार्ग का जब भाषा लिपि खत्म किया गया, उनकी जिन किताबों का इन लोगों ने संस्कृत में लिखना शुरू किया, उसको ब्राह्मणिकल सिस्टम में अपनी तरह कोई वहाँ पे वेरिफिकेशन नहीं था, कोई इंटरनेशनल दबाव नहीं था, कोई चेक करने वाला नहीं था, कोई मीडिया नहीं थी जो ये बात उकेर सके कि भाई तू उनकी चीज़ों को गलत लिख रहा है।
ये तो जब आप जो है ग्रेगरी का पढ़ते हैं अ, रिसर्च पढ़ते हैं, तो वो बताता है कि बुद्ध मार्ग को 8वीं 9वीं सदी के बाद से जो है शैव मार्गी जो हैं, गलत तरह से बुद्ध मार्ग को प्रचार करने लगे। अपनी भाषा में गलत तरह से बना लिए और उसे गलत-गलत प्रचार करने लगे, वो समझ ही नहीं पाए बुद्ध मार्ग को। कुछ का कुछ कह के प्रचार कर रहे थे। ये मैंने उस दिन भी आपको बताया था। तो ये पूरा एक प्रोसीजर है जो हमें समझना होगा। एक्चुअल सिद्धांत को इन्होंने गायब ही कर दिया, संस्कृत में लिखा गलत-गलत, और गलत-गलत प्रचार किया, और गलत-गलत ढोए, और यही गलती आज भी लोगों को दिखा रहे हैं। ये इनका चक्कर है। एक्चुअल चीज़ को गायब करना।
ओके।
हुँ, हुँ।
हुँ, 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 हुँ। मतलब ये सब अ, उन्होंने बनाया हुआ है।
ये चीज़ है।
उनके पास है सब कुछ सब कुछ है बट वो सही से उनको यूज़ करने को नहीं आ रहा है, जो चोरी किया हुआ है।
बनाया हुआ है।
अ, राइट, राइट, राइट।
नहीं, वो खत्म भी कर दिए ना धीरे-धीरे।
हुँ।
देखिए, आप जो है अम, एक बोतल अ, जो दूध है उसमें एक बूँद भी साइनाइड मिला दीजिएगा तो खत्म हो गया ना।
हुँ, हुँ।
पूरी किताब भरी पड़ी है, अ, 3-4 शब्द आपने उसमें घुसेड़ दिया, जहाँ-जहाँ अ, बमा है वहाँ-वहाँ आपने ब्राह्मण लिख दिया, और जहाँ-जहाँ जो है अ, त्रिविद्या है वहाँ-वहाँ वेद लिख दीजिए, बस हो गया पूरा का किताब ब्राह्मणीकरण।
हुँ, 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 हुँ।
हो गया कि नहीं हो गया?
राइट। सर वो जो पिराम स- सर वो जो पिरा, पिरामिड बना है ला हज़ारों साल पहले या जो हम लोग का लेनिया लेनी बोलते हैं।
1-2 शब्द में ही पूरा ब्राह्मणीकरण खत्म। ठीक है, ओके ओके, रेशनल रेशनल हैकर, ठीक है, फिर नेक्स्ट टाइम आइएगा।
ओके, चलेगा सर, कोई बात नहीं। Thank you.
Okay. Hmm, Thank you.
हाँ, हाँ।
अच्छा, यहाँ पे आशीष गावड़े जी ने कुछ लिखते हैं, Buddha super scientist of spirituality, pagoda Mumbai. I would like to say philosophy instead of spirituality, pagoda might wanted to say that. जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही कहा है। फिलॉसफी आप कह सकते हैं, स्पिरिचुअलिटी का जो मतलब है ना वो काफ़ी वो चला जाता है, डिफरेंट हो जाता है। अच्छा जी, और देखें कौन आया है, कोई डिबेट के लिए नहीं आ रहे, ईश्वर सिद्ध करने कोई नहीं पहुंच रहा है भाई साहब। कोई आए थोड़ा सा ईश्वर उश्वर अ, सिद्ध करे, ईश्वर सिद्ध करेगा तभी तो लोगों को पता चलेगा ना। राहुल राय आए हुए हैं, चलिए इनसे बात करते हैं। जी राहुल राय, बताएं। राहुल रॉय, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? बोलें बोलें। इनके तो माइक, माइक अनम्यूट करें, माइक आपकी म्यूट है। चलिए, शायद ये आ तो गए हैं लेकिन रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं। अजय कुमार, आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड है। इस आए हुए हैं, चलिए इनसे बात करते हैं। बताएं इस क्या कहना चाहते हैं?
हेलो सर, जय शिवाजी सर।
हम्म हम्म। जी, जय शिवाजी।
अ, अ, सर अ, सर जैसे आप अभी बोल रहे थे कि जो स्पिरिचुअलिटी टर्म है, तो सर स्पिरिचुअलिटी टर्म आप बोल रहे थे कि बहुत डिस्टॉर्टेड है, तो सर आप स्पिरिचुअलिटी टर्म को कैसे डिफाइन करते हो?
नहीं, आप हमें बता दीजिए कि आप कैसे डिफ़ाइन करते हैं, तो हम अगर मुझे लगेगा कि आप सही बता रहे हैं तो मैं बता दूँगा ना मैं।
नहीं सर, मे, मेरे को इसके बारे में ज़्यादा कुछ जानकारी नहीं है, बट स्पिरिचुअलिटी टर्म तो मेरे को ऐसा लगता है कि डिसेंट सा टर्म है जो अपने माइंड माइंड को के भीतर जाने को बोलते हैं, ऐसा मेरे को लगता है। तो मैं आपसे पूछ रहा था सर, आप कैसे डिफाइन करते हैं?
अच्छा ये बताइए मुझे कि मान लीजिए कि कोई नमाज़ पढ़ता है और नमाज़ पढ़ने का मतलब वो बताता हो कि हम जाते हैं कुछ जो है कुरान के आयतें हम बोलते हैं और कुरान की आयतें बोलते हैं, अल्लाह की आराधना करते हैं, चले आते हैं।
जी। जी।
अब वो कहे कि जो है आप जो है ईश्वर की प्रार्थना करते हो, आप कहो कि हम नमाज़ पढ़ रहे हैं और नास्तिकों से कहे कि भैया आप जो है बैठे हुए हो, आप थिंकिंग कर रहे हो, कुछ सोच रहे हो, उसको कहो कि हम नमाज़ पढ़ रहे हैं। तो वो टर्म जो है ना, कहेगा कि काम तो हम सब एक ही कर रहे हैं, लेकिन क्या सबको नमाज़ कहना सही रहेगा?
जी सर। नहीं सर, वो तो अलग ही बात हो जाएगी।
हो जाएगा ना अलग, तो बस वही वही च- ये ट- यही शब्द का ही वो है, अंतर है यहाँ पे।
जी।
आप स्पिरिचुअलिटी जो है किसी चीज़ को कह के अब स्पिरिचुअलिटी जो है एक धार्मिक पाखंडी जो है, अंधविश्वासी है, वो भी शब्द इस्तेमाल कर रहा है।
अच्छा।
अब वही शब्द जो है एक नास्तिक व्यक्ति भी इस्तेमाल करे तो मैच नहीं ना करेगा।
जी सर।
सही है। अच्छा, आप आत्मा परमात्मा मानते हैं?
बिल्कुल।
ईश्वर मानते हैं?
आ, सर आत्मा वगैरह तो मैं नहीं मानता ना ईश्वर मानता हूँ, बट एक्चुअली मेरे को यही बात करनी थी कि सर मैं जो है रिबर्थ पे एक बार आपसे आपके साथ डिस्कशन हुआ था मेरा, तो सर उस टाइम पे जो है आपने
अच्छा, आप रीबर्थ मानते हैं? आप रीबर्थ मानते हैं?
आ, सर मैं सर मैं पर्सनली तो मानता नहीं हूँ, क्योंकि जो चीज़ मैं देखता नहीं उसको मैं मान नहीं सकता। बट सर बुद्धिज्म में रीबर्थ का कॉन्सेप्ट ऐसा दिया हुआ है, तो इस पे हमारी डिबेट हुई थी कि बुद्धिज्म में कॉन्सेप्ट है।
हुँ, हुँ।
तो सर उस टाइम जो है आपने जी सर।
अच्छा, अच्छा, बुद्धिज़्म में री हाँ, हाँ, अभी तक आ आपको क्या लगता है उसमें दिया हुआ है?
जी सर, उसमें तो दिया हुआ है, मैंने आपको उस टाइम प्रूफ भी दिखाए थे।
कहाँ दिया हुआ है? कहाँ प्रूफ़ दिखाया था आपने?
सर अ, मैं मैं अपनी बात कंप्लीट कर लेता हूँ सर। तो तो मैंने उ- उस टाइम जो है आप
हुँ, हुँ। ये मत कहिएगा कि उसमें लिखा है उसमें लिखा है, यहाँ पे खोल के दिखाना पड़ेगा आपको। खोल के आप लोग नहीं दिखाते हो ना और जो कह के चले जाते हो इधर-उधर वो झूठ निकलता है फिर।
हाँ सर बिल्कुल खोल अरे सर मैं <laughs> नहीं नहीं सर वै, वैसी बात नहीं है सर, मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ, एकदम प्रूफ के साथ ही बात करूंगा।
हाँ। हुँ। हाँ, तो जब प्रूफ़ के साथ आप अच्छा ये बताइए मुझे, एक चीज़ मुझे ये बताइए कि आपको ये बात कैसे पता चला कि बुद्ध मार्ग में पुनर्जन्म दिया हुआ है?
अ, सर मैं अपनी बात एक मिनट कंप्लीट कर लेता हूँ। जी। सर बुक बुक्स पढ़ा मैंने सर बुद्धिज्म से रिलेटेड।
कहाँ से पता चला? अच्छा अ, ये पता चला कि अ अ, बुद्धिज़्म में ईश्वर नहीं है, ये बात पता चली?
अ, सर इसके बारे में तो मैंने ऐसा पढ़ा है कि बुद्ध ने कहा कि इसका धम्म से रिलेशन नहीं है, तो इसका आंसर उन्होंने भी नहीं दिया।
इसका उत्तर ही नहीं दिया। आ, आज का स्ट्रीम देखा मैंने जो दिखाया आज मैंने।
नहीं। सर थोड़ी देर देखा था, बाकी फिर इंटरनेट इशू आ गया था।
हाँ, तो फिर यही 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 बात है ना कि आप झूठ बोल रहे हैं फिर। मैंने आज पूरा दिखाया है कि वो खुल के बोले हैं इस पर, इस पर बताए हैं कि ये सब जितना जो कपोल-कल्पित कहानियाँ बना रखी हैं इन लोगों ने, सब का सब झूठ है। ईश्वर को तो उन्होंने खंड-खंड करके अखंड तो तोड़ दिया है।
तो हो सकता ना सर
आप कह रहे हैं कि उस पे मौन रहे हैं, तो इसका मतलब आप गलत सोर्स से पढ़ते हैं।
नहीं तो सर ई
आप जो है गलत सोर्स से बुद्ध मार्ग को बुद्ध नहीं, मैं वही पूछ रहा हूँ ना कि आप इसीलिए तो मैंने पूछा कि आप जो है पूरी चीज़ जानते हैं कि नहीं जानते हैं।
नहीं नहीं सर, तो मैं ईश्वर पे कहाँ डिस्कशन कर रहा हूँ आपके साथ।
इसका मतलब पुनर्जन्म भी आप गलत सोर्स से पढ़े हैं। अच्छा, आत्मा के बारे में क्या पढ़े हैं?
नहीं सर, मैं
आत्मा के बारे में क्या पढ़े हैं?
सर आत्मा के बारे में तो मैंने ये पढ़ा कि आत्मा एग्जिस्ट नहीं करती है, बट रीबर्थ होता है ऐसा।
आप बुद्ध मार्ग में क्या पढ़े हैं? बुद्ध बुद्ध मार्ग में क्या पढ़े हैं?
जी। सर बुद्ध मार्ग में तो मेनली वो बुद्ध और उनका धम्म पड़ा है, और अपना जो है ये जो नागसेन और मिलिंद के बीच में वो हुआ था।
नहीं, बुद्ध मार्ग में आत्मा होती है कि नहीं होती है, इसके बारे में क्या पढ़ा है?
सर आत्मा तो नहीं होती बुद्ध मार्ग में।
नहीं होती ना, आत्मा भी नहीं होती, ईश्वर भी नहीं होता, हैं?
नहीं। नहीं।
उनके अनुयायियों ने भी खाल-खाल, खींच-खींच के आत्मा परमात्मा दोनों की बैंड बजाई है। आप जो है पुनर्जन्म उसमें स्थापित कर रहे हैं।
जी सर। तो सर बिना आत्मा के पुनर्जन्म होता है ऐसा खुद नागसेन ने बताया है मिलिंद को।
उम, अच्छा, नागसेन ने बताया, क्या बताया है उसमें? नागसेन कौन थे?
सर उन्होंने बताया।
बुद्ध थे क्या नागसेन? नागसेन कौन थे? कौन-सी सदी के थे?
तो सर बुद्ध के, सर बुद्ध धर्मी थे ना, बुद्ध के अनुयायी थे।
नहीं, बुद्ध धर्म मतलब आप ये कहना चाहते हो कि अ, बुद्ध का अगर कोई अनुयायी जो है, बुद्ध का जो अगर कोई अनुयायी है, उनके 500, 700, 800 साल बाद अगर कोई थियरी दे, जिसको आप नहीं समझ पाए हो अच्छी से, तो भी आप उस क्लेम को उठा के कह दोगे कि बुद्ध का ही ये बात है।
जी सर। सर
आप ये कहना चाहते हो?
तो सर एक ही जगह से नहीं पढ़ा है सर मैंने। अ, एक, एक सेकंड, आप आप ऐसा बोल रहे हैं ना, मैं आपको बुद्ध के बात बताता हूँ।
हुँ। अच्छा, ब्राह्मण धर्म में ब्राह्मण धर्म में पुनर्जन्म है कि नहीं है?
नहीं सर, बुद्ध ने कहा कहा ये मैं आपको बताता हूँ ना।
मैं पूछ रहा हूँ ब्राह्मण धर्म में पुनर्जन्म है कि नहीं है?
सर उनके इसमें तो होता है।
होता है ना? तो ये कहाँ से आप पढ़े हैं?
हम्म।
थोड़ा बताइए डिटेल से मुझे।
तो सर देखिए, एक तो सबसे पहला सोर्स मैं आपको दूंगा, ये जो बाबा साहब ने जो है महाबोधि सोसाइटी में डिस्कशन चल रहा था, तो वहां उन्होंने कहा था कि भाई रीबर्थ होता है, और उन्होंने ये कहा था कि रीबर्थ साइंटिफिक भी होता है, और उन्होंने कहा था कि मैं साइंटिस्ट को चैलेंज करता हूँ, क्या मेरे से डिस्कशन कर लीजिए, मैं प्रूफ कर दूंगा कि रीबर्थ होता है।
आप ये बताइए मुझे, उन्होंने एक किताब लिखी है बाबा साहब ने अपने अंतिम समय में, जो उनके मरने के बाद ही प्रकाशित हुई है।
जी सर।
वो सबसे लास्ट किताब है।
जी सर।
उस किताब का नाम है बुद्ध बुद्धा एंड his धम्मा, लिखा है ना?
जी। जी सर। जी जी।
तो उस पे उस दिन चर्चा हुई थी, उसमें उन्होंने कहीं लिखा है क्या कि पुनर्जन्म होता है? वो सबसे लास्ट रचना है, ये थोड़ा-सा क्लियर कीजिए मुझे, उसमें लिखा है क्या कहीं पे उन्होंने?
जी सर, मैंने उस दिन भी आपको यही बताया था कि उन्होंने जो पारमिताओं का डिस्कशन किया था, तो उसमें बताया था कि हर एक पारमिता जो है।
नहीं तो उसमें तो क्लियर हो गया था ना, उस दिन तो हमने खोल के आपको दिखाया था, उस दिन कहाँ आप साबित कर पाए थे?
नहीं नहीं सर, सर मैं वही बता रहा हूँ कि जो आपने प्रूफ।
हाँ, तो आप बताइए पेज नंबर बताइए, मैं अभी खोल के दिखाऊँगा ना, पेज नंबर बताइए कहाँ पे लिखा हुआ है उन्होंने, बताइए मैं फिर से दिखाता हूँ। बत
पेज नंबर सर एक सेकंड रुक जाइए, मैं खोल के दिखा देता हूँ। मेरे ख्याल से वन सेवेंटी पेज नंबर था वो।
और सर एक्चुअली बात मेरी यही थी कि उस दिन आपने जो है अपना प्रूफ दिखाया था, उस प्रूफ को मैंने तीन बुक से वेरीफाई किया, बट आपका आप, आपने जो बताया था एग्जैक्टली वो तो लिखा भी नहीं था उन तीनों बुक्स में। तो भी
ये आपकी गलती है ना कि आप जो है गलत जगह से तलाश करते हैं। हमने जो दिखाया था या आपने जो दिखाया था, वहाँ पे वही चीज़ लिखा था जो हमने दिखाया था, उसका अनुवाद दिखाया था। वो अनुवाद मैंने दिखाया था, उस व्यक्ति का दिखाया था जो बुद्ध मार्ग के सबसे बड़े जो हैं स्कॉलर हैं, उनका मैंने दिखाया था कि आलतू-फालतू का कोई अ, ऐरा-गैरा, नत्थू-गैरा जो है, जो आलोचक कुछ लिख दे गलत मीनिंग निकाल के, उससे बजाय जो ऑथेंटिक है, उसका मैंने दिखाया था, जहाँ पे आप पूरी तरह से डिबंक हो गए थे। कहीं पे पुनर्जन्म नहीं लिखा था।
हाँ सर, मैं मैं बोल लूँ क्या सर, मैं उसी बारे में बोलने आया हूँ कि
हाँ, हाँ, तो आप आप पेज नंबर दिख शेयर कीजिए यहाँ पे, कहाँ पे पुनर्जन्म लिखा है उन्होंने? शेयर कीजिए पेज, आज मैं सबके सामने दिखाऊँगा।
अ, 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 ठीक है सर, एक सेकंड रुक जाइए, मैं बुक खोल के बैठा हूँ। ये पार्ट फोर में लिखा था सर, ये पार्ट फाइव है, ये पार्ट फोर। हाँ सर, ये पार्ट फोर है, पेज नंबर सेवेंटी सिक्स है ये।
चलिए शेयर कीजिए। शेयर कीजिए।
शेयर कैसे करना है सर? ये शेयर का ऑप्शन कहाँ आता है मेरे को नहीं दिख रहा है।
कंप्यूटर पे बैठे हैं, मोबाइल पे बैठे हैं?
सर मोबाइल पे। <clears throat>
अच्छा मोबाइल पे हैं। एक काम कीजिए लिंक जो है प्राइवेट चैट में दे दीजिए।
जी सर। सर मेरे पास बुक का पीडीएफ रखा हुआ है, इसकी लिंक मैं कैसे दे पाऊंगा?
फिर तो शेयर करना पड़ेगा आपको, बिना देखे तो ऐसे नहीं होगा। उस दिन तो हमने आपको खोल के दिखाया था, आप साबित नहीं कर पाए थे।
तो सर बताइए ना कैसे करना है, मैं शेयर करके दिखा देता हूँ।
हुँ। उस दिन इस पर बहुत डिटेल में अ, हुआ था, लगता है आप वो चीज़ देखे नहीं थे।
नहीं नहीं सर, मैं देखा हूँ, मैं मैं अब आप
अच्छा, आप पुनर्जन्म मानते हैं क्या? आप पुनर्जन्म मानते हैं?
हम्म, हम्म, नहीं।
नहीं मानते ना?
हम्म,
आप पुनर्जन्म नहीं मानते। तो फिर आपको ऐसा क्यों लग रहा है आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि बुद्ध मार्ग में पुनर्जन्म होगा?
सर एक मिनट दस सेकंड देंगे सर, मैं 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 एक सर लिखा हुआ है ना इसीलिए।
कहाँ लिखा हुआ है भाई साहब? उस दिन इतनी डिटेल्स में पूरी हम लोगों ने पीडीएफ खोल-खोल के देखा था।
सर आपने जो पीडीएफ दिखाई थी ना सर।
उस दिन तो आप नहीं दिखा पाए थे। आज आप पीडीएफ नहीं शेयर कर रहे हैं।
नहीं नहीं सर, रुकिए रुकिए रुकिए।
हाँ, दिखाइए।
हाँ मैं मैं वही बता रहा हूँ, आपने आपने उस दिन जो दिखाया था ना, आपने बोला था कि जीवन दिख हाँ।
हुँ, दिखाइए, दिखाइए। नहीं, नहीं, ये मत कहिए क्या दिखाया था। आप आज दिखाएँगे तो ही मैं मानूँगा, नहीं दिखाएँगे तो उस दिन का जो दिखाया था ना वही काफ़ी है। उस दिन डिस्कशन में आप नहीं साबित कर पाए थे।
तो सर मैं पीडीएफ का लिंक भेज देता हूँ, आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। बोलिए तो वैसा कर देता हूँ।
वही तो बोल रहा हूँ, आप भेजिए, भेजिए, वही भेजिए, वही दिखा देते हैं।
ठीक है सर, एक सेकंड।
हम्म, <clears throat> ये लिंक ये सर मैंने डाल दिया लिंक।
अच्छा, आपने डाल दिया इसमें। चलिए देखता हूँ मैं इसमें क्या है जी भाई साहब।
जी सर।
हम्म, पेज नंबर बताएं कितने नंबर पेज पे है?
76।
Page number 76। ये तो आप वो दिखा रहे हैं ना, Baba Saheb writings and speeches.
तो सर उसी में तो वॉल्यूम 11 में बुद्धा एंड his धम्मा, वही है सर, वही है।
ये बुद्धा एंड his धम्मा थोड़े ही है। है जी?
आगे आगे खोलिए, वो वही है।
अच्छा वही है। चलिए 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 देखता हूँ मैं। Page number 76।
जी
हम्म।
सर, इसमें जो सिक्स्थ, ये जो है पेज नंबर 76 में जो सिक्स्थ वो लिखा हुआ है लाइन, वो पढ़िए सर।
एक मिनट रुक जाइए, रुक जाइए, खोलने दीजिए पहले। हाँ, इसको मैं शेयर कर रहा हूँ, एक मिनट।
जी
हम्म, बताइए क्या लिखा है इसमें। चलिए, कहाँ क्या लिखा है?
सर, इसमें जो अपना फोर्थ हेडिंग है ना, गौतम who was a Bodhisattva, तो सर उस वाले में सिक्स्थ, सिक्स्थ नंबर का लाइन पढ़िए सर, जो है इसमें लिखा है इन his first life.
हम्म हम्म। नहीं, इसमें तो बहुत, इसमें इसमें जो है बहुत सारे पॉइंट है।
हम्म, हम्म, जी सर।
पहला पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है, तीसरा क्वेश्चन मार्क उठाया जा रहा है। ठीक है ना?
सर सिक्स्थ पढ़िए, वहाँ कहाँ क्वेश्चन मार्क है?
फि-, फिफ्थ भी पॉइंट नहीं, सिक्स्थ भी पढ़ेंगे, सारा पॉइंट पढ़ना पड़ेगा।
हाँ
ऐसा नहीं है कि आप बताइए सिक्स पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, मुझे तो दिख रहा है, बताइए क्या लिखा हुआ है, कहाँ क्या आपको नहीं समझ में आ रहा है?
हाँ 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 सर लिखा है इन his, सर लिखा है in his first life he acquires mudita, यानी पहले जन्म में मुदिता प्राप्त होती है पारमिता में। फिर सेवेंथ में लिखा है in his second life he acquire vimala purity, तो लिखा है दूसरे जन्म में उसको प्योरिटी की प्राप्ति होती है।
hmm. हम्म, हम्म, हम्म।
फिर लिखा है ती, हाँ
नहीं, आप यहाँ सेकंड, सेकंड लाइफ और फर्स्ट लाइफ का मतलब आप क्या समझ रहे हैं?
सर लाइफ जीवन।
मतलब क्या जीवन?
सर जीवन यानी कि एक जीवन बीतता है, फिर उसके बाद उसका रिबर्थ होता है, फिर दूसरा जन्म आता है।
नहीं, फ- आप ये बताइए आप आपका ये कौन-सा लाइफ़ है?
सर मेरे को कैसे पता रहेगा मेरी कौन सी लाइफ है?
हाँ, बिल्कुल आप बेवकूफ़ी जैसी तो बात ही कर रहे हैं ना। आप आपकी ये कौन-सी लाइफ़ है? आप कह रहे हैं ना फर्स्ट लाइफ़, सेकंड लाइफ़, तो आपको बताना पड़ेगा ना कि आपकी कौन-सी लाइफ़ है?
हाँ तो सर वो,
आपको कैसे ये पता चलेगा कि फर्स्ट लाइफ़, सेकंड लाइफ़ क्या होती है?
हाँ रुकिए रुकिए, हाँ सर मैं, मैं बता रहा हूँ सर, बता रहा हूँ बिल्कुल।
हाँ, हाँ।
तो ऐसा होता है बुद्धिज्म में कि बुद्धिज्म में,
चिढ़ क्यों रहे हैं? इतना जल्दी आप चिढ़ क्यों रहे हैं?
अरे नहीं नहीं सर, मैं चिढ़ नहीं रहा हूँ सर। उस दिन जो है आपने मेरे को बोलने नहीं दिया था, मेरे जाने के बाद आप मेरे जाने के बाद आप कुछ कुछ बोल रहे थे।
हाँ, हाँ। हाँ। नहीं, नहीं, हम बोलने देंगे ना आपको आपको जो है हम तो स- आप ही को तो सुन रहे हैं।
हाँ।
हमने तो कभी कहा नहीं कि आपको नहीं सुनने देंगे।
हाँ तो <laughs> नहीं सर वैसा करिए, हाँ तो फिर कोई दिक्कत नहीं है सर, फिर कोई दिक्कत नहीं है।
बोलिए, बोलिए। बोलिए क्या क्या हाँ, बोलिए। हाँ, बताइए, बताइए तो इसमें क्या-क्या ल- कहाँ क्या लिखा हुआ है?
तो तो वो सर बुद्धिज्म में ये लिखा है कि बुद्ध ने पहले डिसाइड किया कि उनको बुद्ध बनना है। जो इनसे पूर्व जो बुद्ध आए थे उनके साथ उनकी वार्तालाप हुई थी, तो वहां उन्होंने कहा था कि मेरे को भी बुद्ध बनना है करके एक, एक टाइम पे। तो उसके बाद से जो उनका जन्म हुआ ना सर, वो पहला जन्म माना गया, जब उन्होंने बुद्ध बोधिसत्व बन गए।
अच्छा, ये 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 इसमें ये लिखा हुआ है इसमें ये लिखा हुआ है?
तो इसमें नहीं लिखा है सर, पर ये बुद्धिज्म में लिखा हुआ है।
अरे तो नहीं लिखा है तो आप दूसरी कहानी क- ये बताइए आप, जहाँ मन करे, जहाँ से मिट्टी कहीं का मिट्टी, कहीं का रोड़ा, कहीं से उठाया, कहीं से जोड़ा।
हम्म।
आप जो है 13वीं 14वीं सदी का जिन चरित्र उठा के कहेंगे कि बुद्धा जो है 7 कदम चल दिए हैं, उसको ऑथेंटिक माना जाएगा। जो 14वीं सदी में बुद्धिज़्म को डिस्टॉर्ट करने के लिए बुक लिखी गई तो। आप जो है यहाँ पे जो लिखा है सबूत इसका दे रहे हैं ना, यहाँ पे आप बताइए ना क- क्या लिखा हुआ है?
तो सर फिर
यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट लाइफ़, फर्स्ट लाइफ़ का मतलब आपने जोड़ लिया उनके पुनर्जन्म से।
सर
यहाँ पे तो लिखना चाहिए था ना रीइंकार्नेशन लिखना चाहिए था ना यहाँ पे। फर्स्ट लाइफ़ लिख रहा है, सेकंड लाइफ़ लिख रहा है।
सर रीइंकार्नेशन तो अवतारवाद होता है।
तो अवतारवाद होता है तो आप पुनर्जन्म का मतलब क्या होता है? फर्स्ट लाइफ़, सेकंड लाइफ़ पुनर्जन्म होता है क्या य- यहाँ पे?
तो सर पुनर्जन्म, तो सर वही वैसे ही तो लिखा हुआ है सर, अगर इसका कुछ और एक्सप्लेनेशन होगा तो आप बताइए।
नहीं, आप ये अच्छा, अच्छा ये अच्छा, अच्छा, अच्छा। ये बताइए कोई व्यक्ति जन्म लेगा और जन्म लेने के बाद से एक लाइफ़ में वो मुदिता प्राप्त करेगा फर्स्ट लाइफ़ में और सेकंड लाइफ़ में जो है अ, विमला अ, प्यूरिटी प्राप्त करेगा दूसरे जन्म में।
हम्म, हम्म, जी सर। जी सर। जी।
हाँ जी। हाँ, कौन से व्यक्ति कौन से व्यक्ति एक ज़िंदगी में मुदिता ही पाता है पूरे ज़िंदगी भर में और दूसरे में प्यूरिटी प्यूरिटी का मतलब क्या होता है?
जी सर, वैसे ही तो लिखा हुआ है इसमें।
मुदिता क्या होता है? थोड़ा-सा ये क्लियर कीजिए तो। और थर्ड लाइफ़ थर्ड लाइफ़ ही एक्वायर्स क्या लिखा है ये? प्रभाकरी, ब्राइटनेस और तीसरा लाइफ़ में वो ब्राइटनेस प्राप्त कर लिए।
ब्राइटनेस। जी।
मतलब अलग-अलग ज़िंदगी अ, रीबर्थ रीबर्थ ले रहे हैं।
जी सर। जी सर।
आप आप ये बताइए कि आपने किसी बुद्धिस्ट स्कॉलर से संपर्क किया है कि इसका मतलब क्या होता है?
सर बिल्कुल, मैंने आपको बताया था।
किसी एक्सपर्ट से आपने पूछा है?
जी सर बिल्कुल, मैंने जो है अ, अपना नागपुर में जो दीक्षा भूमि है सर, वहाँ पे मैंने कई सारे जो है भिक्खु लोग आते हैं, तो मैंने उनके साथ डिस्कशन किया है।
हाँ, किस किससे किससे? हाँ, हाँ।
और उसके अलावा सर मेरे जो कुछ हम्म।
नहीं, भी देखिए भी भिक्षु लोग से आपने डिस्कशन कर लिया, इनसे कर लिया, उनसे कर लिया, यहाँ पे आप सबूत नहीं दे पा रहे हैं एग्ज़ैक्टली।
जी।
आप जो है एग्ज़ैक्टली यहाँ पे सबूत नहीं दे पा रहे हैं।
तो सर मैं और भिक- भिक्खु का कहा हुआ स्टेटमेंट दिखाऊं क्या सर?
यहाँ पे यहाँ पे आपने कहा कि इसमें जो है रीबर्थ होता है, लेकिन आप एक सिंगल सबूत कहीं यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है कि बुद्ध जो है पिछले जन्म में अ, ऐसा अ, लिए जन्म लिए और उस जन्म पूरे ज़िंदगी भर में एक ही चीज़ प्राप्त की है।
जी।
अरे कोई व्यक्ति जन्म लेता है तो जन्म लेता है तो उसके माता-पिता होते हैं, उसके सगे-संबंधी होते हैं, उसकी पूरी ज़िंदगी होती है।
हम्म। हम्म।
पूरी ज़िंदगी में सिर्फ़ ब्राइटनेस ब्राइटनेस का मतलब क्या होता है? पूरा ज़िंदगी कोई जन्म लेगा, ब्राइटनेस प्राप्त कर लिया। पूरी ज़िंदगी एक कोई व्यक्ति जन्म लेगा और वो जन्म क्या है मुदिता अ, प्राप्त कर लेगा, ये थोड़े ही होता है जी। आप इस चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं। आप मुझे लगता है आपके अंदर बैठ गया है, किसी ने आपको जो है गलत पट्टी पढ़ा दी है कि इसमें रिबर्थ होता है।
तो सर बता दीजिए सर फिर। हम्म।
आप ज़बरदस्ती उसमें रिबर्थ घुसेड़ रहे हैं, ऐसा नहीं लग रहा है यहाँ पे?
नहीं तो सर आप कहिए तो मैं जो है।
जहाँ पे रिबर्थ होता है ना अच्छा ये बताइए मुझे, ये बताइए गीता जो है, गीता में कृष्ण जो है, वो तो साफ-साफ कह रहा है रुक जाइए थोड़ा-सा।
हाँ। हम्म। हम्म। तो सर आप गीता कहाँ जा रहे हैं सर, मैं बुद्धिज्म पे बात कर रहा हूँ। हाँ।
हाँ, मैं बुद्धिज़्म पे मैं आपसे आप बुद्धिस्ट नहीं हैं। आप एक चीज़ याद रखिए, आप बुद्धिस्ट नहीं हैं कि आप जो कह रहे हैं उसको मैं ऐज़ it is मान लूँगा।
तो सर आपको कौन बोला सर मैं बुद्धिस्ट नहीं हूँ, आप कैसे मान लिया?
नहीं हाँ, तो न न आप बुद्धिस्ट हैं?
हाँ।
हाँ, स दे सब यहाँ सबूत दिखा दीजिए, सब लोगों को बता दीजिए।
तो सर मैं पब्लिक में आपको सर्टिफिकेट थोड़ी ना दिखा पाऊंगा सर।
आप कैसे बुद्धिस्ट हैं? अ, तो नहीं सर्टिफ़िकेट दिखा पाएँगे तो हम थोड़े ऐसे मान लेंगे कि आप कह दिए कि आप बुद्धिस्ट हैं।
तो सर <laughs> आप
आप तो यहाँ पे आए थे तो मैंने पूछा आपसे तो आपने कहा कि भई आप तो बुद्धिस्ट भी नहीं हैं। आपने तो कभी आके कहा नहीं कि मैं बुद्धिस्ट हूँ।
सर ऐसा तो आपने नहीं पूछा सर।
नहीं, आपने कभी आके भी तो नहीं कहा ना कि हम बुद्धिस्ट हैं।
ना ना सर, ये सवाल तो आपने पूछा ही नहीं सर।
नहीं, मैं आपने तो मैंने तो पूछा था आपसे कि आप आत्मा परमात्मा मानते हैं, आप तो शुरू में बोल देना चाहिए था कि मैं बुद्धिस्ट हूँ। आप तो कहीं बोले नहीं। अब बीच में चल रही है तो आप यहाँ पे बोल रहे हैं।
सर मैं बोला तो मैं आत्मा परमात्मा नहीं मानता।
चलिए रुक जाइए, अब ऐसे रुकिए यहाँ पे।
हाँ।
ये बताइए यहाँ पे कहाँ पुनर्जन्म की बात आई है?
जी सर।
ये मुझे दिखाइए यहाँ पे। यहाँ फर्स्ट लाइफ़ से और यहाँ पे तो कहीं लिखा ही नहीं है कि पुनर्जन्म की तो बात ही मुझे नहीं दिख रही है।
सर ये तो हाँ।
आपको कहाँ से दिख गई?
तो सर ये
ये थोड़ा क्लियर कीजिए।
सर ये फर्स्ट लाइफ सेकंड लाइफ वही तो है।
कहाँ फ फर्स्ट यही तो मैं पूछ रहा हूँ, आपका कौन-सा लाइफ़ चल रहा है अभी?
सर मैं वही तो बोल रहा हूँ, इनफाइनाइट लाइफ होती है किसी इंसान की, ऐसा बुद्ध ने कहा है।
नहीं, तो यही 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 हाँ, होती है ना, बिल्कुल होती है।
हाँ।
आप जो है किसी को कह सकते हैं कि मेरा बचपन का लाइफ़, वो मेरा पह अ, फर्स्ट लाइफ़, मेरा किशोरावस्था का लाइफ़, सेकंड लाइफ़ कह सक ये आपके ऊपर है ना, एक ही जन्म की बात हो रही है।
हाँ।
आप ज़बरदस्ती उसको घुसेड़ रहे हैं पुनर्जन्म पुनर्जन्म का इंग्लिश क्या होता है, मुझे बताएँगे आप?
सर रीबर्थ होता है।
रिबर्थ तो यहाँ लिखा हुआ है क्या रिबर्थ?
सर रीबर्थ का भी डिस्कशन इसी बुक में हुआ है।
अरे तो मैं पूछ रहा हूँ रि हुआ है तो यहाँ पे आप दिखा रहे हैं रिबर्थ, रिबर्थ यहाँ लिखा हुआ नहीं है।
हाँ।
आप फिर कह रहे हैं कि इसी किताब में लिखा हुआ है, तो लिखा हुआ है तो वही दिखा दीजिए ना।
तो सर फर्स्ट लाइफ होगी फिर रीबर्थ होगा तभी तो सेकंड लाइफ होगी सर।
अरे जहाँ जहाँ पे आपको लग रहा है कि पुनर्जन्म दिया हुआ है वहीं पे दिखा दीजिए ना, जब यहाँ पे आप नहीं दिखा पा रहे हैं, खोल के ये दिखा रहे हैं, यहाँ पे कहीं रिबर्थ लिखा हुआ नहीं है।
जहाँ लिखा हुआ है वहीं पे दिखाइए ना।
तो सर फर्स्ट लाइफ खत्म होगी फिर रिबर्थ होगा तभी तो सेकंड लाइफ होगी सर, ये तो लॉजिकल सी बात है।
नहीं, आप जो है खुद ही कुछ भी समझ लेंगे, उसको हम लोग थोड़े समझ लेंगे।
अच्छा सर, सर एक, एक
आप जो है, आप ये कहना चाहते हैं कि जो लिखा ही हुआ नहीं है, वो लोग हम खुद से असम्पशन कर लें और इसलिए हम मान लें यहाँ पे पुनर्जन्म क्योंकि आपके मन में घुसा हुआ है कि पुनर्जन्म होता है, इसलिए हम मान लें।
हाँ सर, सर आप कहिए तो मैं किसी भिक्खु का कहा हुआ बुक नहीं, मैं तो पहले ही बताया सर, मैं नहीं मानता।
आप पुनर्- आप पुनर्जन्म मानते हैं? स- ये बताइए आप पुनर्जन्म मानते हैं?
नहीं।
नहीं मानते, तो क- आप बुद्धिस्ट कैसे हुए? अ, दूसरे की किताब में आप कैसे घुसेड़ रहे हैं कि वो पुनर्जन्म मानते हैं?
अरे सर उसमें लिखा हुआ है, मैं इसीलिए आपको बता रहा हूँ।
आप बुद्धिस्ट भी हैं, आप बोल रहे हैं कि पुनर्जन्म भी होता है, फिर कह रहे हैं कि मैं पुनर्जन्म भी नहीं मानता हूँ। ये कौन-सा पट्टी पढ़ा रहे हैं किसी को?
अरे सर बुद्धिज्म में पुनर्जन्म दिया हुआ है, मैं तो डिबेट का टॉपिक ही आपको पहले बताया।
अरे तो बुद्ध त जब बुद्धिज़्म में जब बुद्धिज़्म में दिया हुआ है तो साबित क्यों नहीं कर पा रहे हैं? मैं यही तो कह रहा हूँ कि साबित कीजिए ना कहाँ दिया हुआ है?
सर मैं ये तो आपको क्या दिखा रहा हूँ सर।
हाँ, दिखाइए ना मुझे कहाँ लिखा हुआ है बताइए?
सर एक तो ये बुक मैं दिखा चुका हूँ, पता नहीं आप एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हैं।
कहाँ कहाँ इसमें लिखा हुआ है?
अगर आप बोलिएगा
कहाँ इसमें पुनर्जन्म कहाँ यहाँ पे लिखा हुआ है?
सर पुनर्जन्म वाला चैप्टर दिखा देता हूँ मैं आपको, रुक जाइए।
मुझे बताइए यहाँ पे पुनर्जन्म कहाँ लिखा हुआ है? हुँ, दिखाइए, दिखाइए मुझे। तो इसीलिए बोला ना कि मैं खुल के आज दिखाऊँगा। आप जो पुनर्जन्म चले आते हो लो इसी तरह से ना पढ़ते हो, ना समझते हो और दूसरे का क्लेम लेके पहुँच जाओगे। आपको साबित भी करना होता है ना, केवल कह देने से कि होता है, होता है थोड़े मान लिया जाएगा।
सर एक सेकेंड,
बताइए कहाँ पे है?
सर्च कर रहा हूँ सर, एक सेकेंड। ये जो है पार्ट सेकंड में दिया हुआ है सर।
हुँ, कीजिए, सर्च कीजिए आज आज मैं पूरा समय दूँगा आपको।
पार्ट सेकंड करके दिया हुआ है, ये कहाँ का है सर? ये बुक फोर है, रिलीजन एंड धम्मा। अ, एक सेकंड में पेज नंबर भी आपको बता रहा हूँ।
हुँ, उसका कौन-सा देखना है, कौन-सा भाग देखना है?
हम्म, सर ये पेज नंबर थ्री ट्वेंटी नाइन है, इसमें रिवर्थ के बारे में दिया हुआ
नहीं, उसका च- अ, 4th खंड का आप वो बताइए ना अ पेज नंबर कितना बताया आपने?
है। थ्री ट्वेंटी नाइन।
329 रुक जाइए। 329 हाँ, इसमें बताइए कहाँ पे लिखा हुआ है? ये कौ- कौन से
एक सेकंड। जी सर।
329, 329 इसमें है भी कि नहीं? अच्छा। 328 हुँ, 329 आ गया, बताइए इसमें कहाँ लिखा है?
हम्म, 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 एक सेकंड सर, ये जो है रीबर्थ ऑफ what में लिखा हुआ है। हम्म, हम्म, एक सेकंड सर, मैं भी ढूंढ रहा हूँ, मेरे को एग्जैक्टली वो लाइन भी याद नहीं है।
हम- मैं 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 शेयर कर देता हूँ ना, मैं शेयर कर देता हूँ, लोगों को भी दिखेगा, आज पूरा क्लियर ही हो जाए आपसे।
हम्म हम्म हम्म
आज जो है पुनर्जन्म जो है ना, आज क्लियर ही हो जाएगा। एक मिनट। हम्म, ये मैंने शेयर कर दिया। बताइए इसमें कहाँ आपको जो है दिख रहा है पुनर्जन्म?
हम्म, सर इसमें जो है, जो सेकंड वाला टॉपिक है रीबर्थ ऑफ what, तो सर रीबर्थ ऑफ what में लिखा हुआ है जो बारहवां पॉइंट है, वो इसमें जो है अ, सबसे पह, पहले पॉइंट में तो उन्होंने कहा कि did Buddha believe in rebirth, तो इसका आंसर भी उन्होंने दिया था। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ सर, ये टेंथ में, when the four element from this floating mass join together a new birth take place.
हाँ, तो इसमें इसमें क्या लिखा हुआ है, कहाँ पे क्या लिखा हुआ है बताइए तो मुझे।
सर यहाँ जो है अ, लिखा हुआ है कि when the four element from this floating mass join together they,
hmm hmm, कितना, कौन से कौन से point पे, कौन से पॉइंट पे? एट्थ पे?
सर टेंथ है, टेंथ ये, हाँ।
टेंथ है ना? हाँ, क्या टेंथ में क्या लिखा हुआ है बताइए तो।
अरे नहीं सर, एक सेकेंड, आपने आपने कोई गलत पेज खोल लिया सर। ऐसा मेरे को
नहीं, आपने जो कहा था वही तो मैंने खोला है। आपने कहा था ये थ्री ट्वेंटी नाइन कहा था।
थ्री थर्टी, सर थ्री थर्टी में जाइए अगले पेज में, अ- अगले पेज में थ्री थर्टी।
थ्री थर्टी में।
जी।
अच्छा, रिवर्थ ऑफ what. हम्म, बताइए।
हम्म हम्म। सर इसमें पहले पॉइंट में तो उन्होंने कहा कि did the Buddha believe in rebirth, और इसका आंसर जो है टेंथ
कहाँ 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 कहा है? हाँ, पर ये क्वेश्चन खड़े कर रहे हैं, did the Buddha believe in rebirth, question है ना?
फर्स्ट पॉइंट में question उठाया है। हाँ सर, इसका सर इसका आंसर उन्होंने टेंथ पॉइंट में दिया है।
हाँ हाँ, बोलिए। टेंथ पॉइंट में क्या लिखा है?
सर लिखा है when the four element from this floating mass join together a new birth take place. और फिर इलेवेंथ में लिखा है this is what.
हम्म, तो ये फोर Element क्या होते हैं? हाँ, अब ये बताइए मुझे, फोर एलिमेंट्स ये क्या होते हैं?
फिर ये वो फोर्थ एलिमेंट अपने यहीं लिखे हुए हैं, पृथ्वी, आप, अपा, तेज और वायु।
हम्म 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 हम्म। फ्लोटिंग मास है ना, this floating mass join together a new birth take place.
ji.
ये चार जो जो भूत हैं, ये जो चार तत्व हैं, पृथ्वी, अग्नि और क्या,
हम्म, पृथ्वी, अग्नि, अ, वायु और अपना ये जल होगा सर, जल।
वायु। हाँ। हम्म, जल होगा। ये जब चारों चीजें मिलती हैं तो ये बर्थ टेक प्लेस, ये तो बात लिखी हुई है, लेकिन इसमें ये कहाँ लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति मरता है उसी का पुनर्जन्म होता है?
हम्म,
ये तो वो चीज बता रहे हैं कि किसी चीज का जन्म जो होता है वो इन चारों चीजों से, क्योंकि उस समय चार ही एलिमेंट ही लोगों को पता थे, उसके हिसाब से उन्होंने बताया है।
हम्म।
ये थोड़े कह रहे हैं कि कोई व्यक्ति मरता है उसी का ही अ, वो हो जाता है, अ, उ- उसी से ही उसका रिबर्थ हो जाता है।
तो सर यही तो,
ये कहाँ यहाँ लिखा हुआ है?
अब सर एग्जैक्टली ये स्टेटमेंट यहाँ नहीं लिखा है, बट बाबा साहब का स्टेटमेंट है कि भाई बंदा सेम रहता है, एलिमेंट्स चेंज होते हैं।
देखिए, एक चीज़ फिर मैंने वही कहा ना आपसे कि कहीं का मिट्टी, कहीं का रोड़ा, कहीं उठा के कहीं पे जोड़ा, भानुमति का कुनबा कहाँ से बना के फेंका।
हाँ। हाँ।
ऐसे नहीं होता है रिबर्थ प्रूफ। बाबा साहब की ये आखिरी किताब है। बाबा साहब ने इसी किताब को ऑथेंटिक माना है।
हम्म।
इस किताब में उन्होंने जब रीबर्थ का, उन्होंने पुनर्जन्म का कि लोग क्या सोचते हैं, क्या सच्चाई है, वो सारी चीज़ें जब यहाँ पे ऑलरेडी बता रखी है।
हम्म।
इसमें उन्होंने कहीं पूरी तरह से क्लियर कर दिया किसी को कन्फ्यूजन हो तो। आपको फिर भी कन्फ्यू आप क्यों ज़बरदस्ती इसमें पुन अच्छा ये बताइए आपकी ऐसी क्या दिक्कत है, आप पुनर्जन्म खुद नहीं मानते, इस किताब में भी कहीं साफ पता चल रहा है कि कहीं पुनर्जन्म को सपोर्ट नहीं है, फिर आप ज़बरदस्ती इसमें क्यों साबित करना चाहते हैं कि पुनर्जन्म है?
हम्म। हम्म।
ये बताइए पहले मुझे।
सर एक जगह नहीं दिया है, बहुत सारी जगह दिया है। और और दिखा दूं क्या सर, और प्रूफ दिखा दूं?
तो कहाँ इसमें लिखा हुआ है? कहाँ लिखा हुआ है इसमें? मैं यही तो पूछ रहा हूँ, कहाँ इसमें लिखा हुआ है पुनर्जन्म? साबित तो नहीं कर पा रहे हैं।
सर ये पूरा टॉपिक ही रीबर्थ के ऊपर है।
एक एक व्यक्ति जो है, एक अ, एस मिस्टर एस, इस आज जो आप जो बात कर रहे हैं, इसमें आपने एक अ, क्लेम खड़ा किया कि पुनर्जन्म दिया हुआ है।
जी सर, बोलिए। हाँ।
पहले आपने जो पेज खुलवाया वहाँ नहीं साबित कर पाए, यहाँ पेज खुलवाया यहाँ भी कहीं नहीं दिया हुआ है।
हम्म। सर वहां भी मैंने साबित कर दिया, अब आप उसका इंटरप्रिटेशन सही नहीं कर रहे हो तो।
पुनर्जन्म का मतलब होता है कि एक व्यक्ति, पहले सुने मेरी बात को, पहले पहले मेरी बात सुने ध्यान से, आपके ज़बरदस्ती बोलने से पुनर्जन्म नहीं हो जाएगा ना।
हाँ बोलिए सर।
एक व्यक्ति मरता है, ब्राह्मण धर्म कहता है कि जब व्यक्ति मरता है तो उसके शरीर से आत्मा निकलती है, फिर नया रूप धारण करती है और फिर इंसान का पुनर्जन्म होता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो अगर आपको लगता है कि इसमें कहीं पे पुनर्जन्म है, तो एक व्यक्ति इसमें लिखा होना चाहिए था कि जब कोई बुद्धिस्ट मरता है तो उसके शरीर के सारे चीज़ें जो हैं फिर से पुनर्जन्म लेती हैं। ये चीज़ कहीं लिखी हुई हमको नहीं मिल रही है। यहाँ पे ये ज़रूर चीज़ मिल रहा है कि इंसान मर जाता है, उसकी चीज़ें प्रकृति में विलीन हो जाती है। रीबर्थ का यहाँ पे जो बत, मतलब बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि जो तत्व अवेलेबल हैं, जैसे हम लोगों का शरीर तत्वों से ही बना है। उस समय लोग नहीं जानते थे कि 130 से ज़्यादा एलिमेंट हो सकते हैं, चार ही तत्व जानते थे।
जी।
तो इसमें लिखा हुआ है कि चार तत्वों से फिर चीज़ें बनकर एक नया जन्म होता है, ये चीज़ें लिखी हुई है। यहाँ पुनर्जन्म की तो कहीं बात ही नहीं है। आप ज़बरदस्ती इसमें पुनर्जन्म घुसेड़ रहे हैं। ये ये बताइए आपको कुछ अ, वो प्रॉब्लम है क्या, मतलब अ, ज़बरदस्ती कोई चीज़ थियरी लादने से?
<laughs>
म- इसमें कोई इंटरेस्ट है क्या?
नहीं सर, मेरे को कोई प्रॉब्लम
स्पेशल इंटरेस्ट है क्या इसमें?
नहीं सर, ये कोर है बुद्धिज्म का।
हाँ, तो कोर है तो आप कहाँ साबित कर पा रहे हैं इसमें पुनर्जन्म, ये बताइए।
सर एक ही बुक से कैसे बताऊं मैं, और बुक भी है, और बुक दिखा सकता हूँ मैं।
हाँ, तो एक ही ये कहाँ एक बुक है? बाबा साहब ने साफ-साफ अपनी एक किताब लिख गए हैं कि अगर बच्चों तुम लोगों को कोई दिक्कत हो तो इस किताब से हेल्प ले लेना, ये कह के गए हैं।
हम्म।
इस किताब में आप नहीं दिखा पाए। बुद्ध मार्गी जितने हैं वो भी कोई पुनर्जन्म पुनर्जन्म मैंने तो आज तक नहीं देखा किसी स्कॉलर्स को जो गहन रिसर्च करते हो और वो कहते हो कि भाई इसमें जो है पुनर्जन्म की बात है।
इसमें जो है इन लोगों ने माना है कि जो शरीर है वो कभी भी अस्थाई अ, ये इसी चीज़ का तो खंडन किया है इसने।
तो
नेक्स्ट अ, अगला अ, स्ट्रीम देखिएगा, उसमें मैं और डिटेल से दिखाऊँगा। आप लोग आज शुरू की जो स्ट्रीम दिखाया था उसको भी देख लीजिए देख लीजिएगा आप। आप लोग स्ट्रीम देखते नहीं हो और जो है किसी ने कहीं कुछ गलत चीज़ प्रचार कर दिया, ज़बरदस्ती थोप दिया, उसको लेकर आप बैठ जाते हो। अरे आप खुद नहीं मानते हो, मैं भी नहीं मानता हूँ, इस किताब में भी कहीं नहीं लिखा है, फिर भी ज़बरदस्ती घुसे पड़े हो कि पुनर्जन्म है, पुनर्जन्म है।
तो सर मैं दूसरे स्कॉलर भी दिखा दूँ क्या?
मुझे तो लग रहा है कि आप जो है ना, आप जो है आप में कोई स्पेशल इंटरेस्ट है जो ज़बरदस्ती इसमें साबित करने की कोशिश कर रहे हो, बता नहीं पा रहे हो एक्चुअल बात। अच्छा ये बताइए वेद वेद कुचड़ अ, कचड़ा होता है ना? वेद जो है, वेद, गीता वगैरह ये सब तो बिल्कुल अ, कचड़ा है फिर।
हाँ। जी सर। जी, वो तो है।
क्योंकि है ना?
हाँ।
हाँ, बोलिए ना, पूरा बोलिए, क्लियर बोलिए, सबको सुनाई पड़े। कहिए कि जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं ब्राह्मणिकल सिस्टम के हैं।
हाँ सर, विश सर
हाँ, बोलिए, वेद है, गीता है, बोलिए, क्लियर बोलिए।
हाँ सर, ब्राह्मणिकल ब्राह्मणिकल सिस्टम के जो धर्म ग्रंथ है वो कचरा ही है सर। तो मैंने खुद पढ़ा है उन्हें, कचरा है सर सब।
हुँ, अ अच्छा, खुद ठीक है। अच्छा जो अ, ये अ, बाइबल है, जो कुरान है, इनके बारे में आपका क्या वो है, सोच है?
सर बाइबल कुरान में भी वही सर बहुत सारी मिक्सचर है, मतलब ऐसी चीजें कि बिलीव नहीं कर सकते उसको एकदम से।
हाँ, वो भी बेकार हैं, यही कहोगे ना?
वो भी बेकार ही है सर।
हाँ, बेकार है। अच्छा, पुनर्जन्म किसमें किसमें है?
सर पुनर्जन्म तो ब्राह्मणिकल सिस्टम में तो है, और मेरे को बाकी किसी सिस्टम का कुछ खास पता नहीं है।
नहीं पता है, बस खत्म बात। जहाँ पे होगा ना जो चीज, वो चीख चीख के कहेगा, चिल्ला चिल्ला के कहेगा, वो छुपाएगा दबाएगा नहीं। कृष्ण तो चीख चीख के कह रहा है, मनुस्मृति चीख चीख के कह रहा है, पूरा ब्राह्मणिकल सिस्टम चीख चीख के कह रहा है कि भाई इस तुम्हारा ये जो कर्म है पिछले जन्म के कर्म को ही भुगतने के लिए नया जन्म हो रहा है। अगला जो 84 लाख योनि में जन्म लोगे वो चीख चीख के कह रहा है क्योंकि उसमें पुनर्जन्म है। अब कुरान में जाओगे पुनर्जन्म खोजने, ईसाइयत में जाओगे पुनर्जन्म खोजने, तो वो खुद ही इस पर नहीं बिलीव करते हैं, तो जबरदस्ती कोई छोटा सा पॉइंट खोजने की कोशिश करोगे कि किसी तरह मैं साबित कर दूं, फिर जो है आप इसमें घुसोगे। अरे मैं ये कहता हूं कि जो धर्म ग्रंथों में गलतियां हैं वो तो हैं, लेकिन जबरदस्ती जो चीज जिसमें नहीं है ना उसमें वो मत घुसाओ, ठीक है ना?
हम्म, तो सर मैं प्रूफ करके आपको दिखा रहा हूँ ना सर, और रेफरेंस दे सकता हूँ मैं, और रेफरेंस भी।
इसलिए ये बात ध्यान रखो। चलो, कहाँ प्रूफ किया आपने? अच्छा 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 अच्छा, रेफरेंस।
जी सर।
मैं तो कब से इंतजार करके बैठा हूँ भाई साहब, आज तो मैं देख के ही रहूंगा कि बुद्ध धर्म में कहाँ पे आप जो है इस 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 किताब को फिर से मैं दिखाऊं क्या मैं?
सर दूसरी बुक भी है, दूसरी बुक में दिखा देता हूँ सर।
चलो मैं फिर से करता हूँ। अब बताओ, अब बताओ कहाँ पे दिखा हुआ है, अब बताओ कहाँ पे पुनर्जन्म दिख रहा है, चलो बताओ।
सर इसमें कहाँ क्लियर लिखा हुआ है, मैं तो उसको जो है मैं आपको दूसरी बुक भी दिखा सकता हूँ।
नहीं नहीं, ये क्या लिखा हुआ है, ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है किताब?
सर इसमें मैंने आपको पारमिता का सेक्शन दिखाया था, आप उसको नहीं माने तो मैं दूसरा रेफरेंस दिखा देता हूँ।
कहाँ? अच्छा, पा, पार फिर फिर से फिर से खोल दूं क्या पारमिता का सेशन?
हाँ खोल लीजिए सर।
बताओ बताओ, कौन सा कौन सा पेज नंबर वो है, बताओ सेक्शन, बताओ सेक्शन।
वो सेवेंटी सिक्स था पारमिता वाला।
कौन से कौन से उसका चैप्टर खंड कौन सा था?
हम्म, हम्म, एक second sir.
वो बता दो, वो भी खोल के मैं अभी दिखा देता हूँ, फिर से दिखा देता हूँ, आज जो है पूरा क्लियर ही कर दूंगा मैं।
Sir page number seventy six खोलिएगा, मैंने लिखा है।
पेज नंबर 76 वो बताओ ना आप, खंड बताओ।
हम्म, हम्म, खंड सर एक second.
chapter chapter Number chapter number बताओ।
ये है अपना पहली बुक का ही है सर, पार्ट फोर है।
आ, पहले बुक का पार्ट फोर, इनलाइटमेंट वाला।
हम्म, हाँ सर। जी सर, उसमें जो चौथा वाला पॉइंट है, Gautama who was a Bodhisattva.
अच्छा जी, हम्म, खोल देता हूँ खोल देता हूँ। पेज नंबर कितना बताए, सेवेंटी नाइन है ना?
Seventy six है सर इंग्लिश में।
सेवेंटी सिक्स है। हाँ, कौन सा पॉइंट नंबर? फोर्थ, सिक्स्थ दिखाओ।
सिक्स्थ। नहीं नहीं सर, ये अ- अगले पेज में जाइएगा, उसमें सिक्स्थ पॉइंट जो है।
अ, Gautama who was Bodhisattva after Sambodhi.
hmm, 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 ji sir.
हाँ, इसका कौन सा?
सर इसी का सिक्स्थ, सेवेंथ, एट्थ, उसमें पूरी लाइफ के बारे में दिया हुआ है।
अच्छा अच्छा, चलो चलो खोल देता हूँ मैं जी। ये तो खुल गया है, खुल गया है ना?
हम्म, जी जी।
हम्म, अब बताइए इसमें क्या है, मुझे समझाइए, मैं समझूंगा आज।
सर इसमें इसी में तो लिखा है सर सिक्स्थ पॉइंट में कि जो पहला जन्म होता है बोधिसत्व बनने के बाद, तो बोधिसत्व बनने के बाद जो है पहला जन्म होता है, वो उसमें जो है बोधिसत्व मुदिता जो है प्राप्त करते हैं।
हम्म,
फिर उसके बाद जो दूसरा जन्म होता है उसमें वो विमला प्राप्त करते हैं। तीसरे जन्म में जो है और बाकी सारे दस जन्म तक क्या क्या प्राप्त करते हैं वो दिया हुआ है सर इसमें।
कहाँ कहाँ लिखा हुआ है ये, कहाँ लिखा हुआ है?
सर सिक्स्थ पॉइंट, सिक्स्थ पॉइंट में सर।
सिक्स्थ पॉइंट क्या लिखा हुआ है? In his first life he acquires mudita.
हाँ सर, मुदिता।
हाँ, तो ये फर्स्ट लाइफ लिखा हुआ है ना, फर्स्ट लाइफ, सेकंड लाइफ, पुनर्जन्म कहाँ लिखा हुआ है भाई साहब यहाँ पे?
जी। तो सर फर्स्ट लाइफ से सेकंड लाइफ के बीच में रीबर्थ ही तो होगा ना सर।
अरे तो ये ये रिबर्थ होता तो इस किताब में लिखा नहीं होता कि ये रिबर्थ है। वो वो अपने रिबर्थ में ये चीज पाए थे। अगर वो चीज होता तो यहाँ पे लिखा हुआ नहीं होता। आप जो चीज नहीं लिखा हुआ है उसको जबरदस्ती क्यों उसमें घुसेड़ रहे हो आप, ये बताओ पहले मुझे, प्रॉब्लम क्या है?
सर
पहले अपने आप प्रॉब्लम बताओ आपकी।
सर मे,
हम्म आप अच्छा ये बताओ, ये इस ये जो अ, बौद्ध जो ग्रंथ हैं वो मूल किस भाषा में लिखे हुए हैं?
सर मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। जी। हम्म।
मूलतः किस भाषा में होते हैं?
पाली में लिखे हैं सर।
पाली में लिखे हैं ना?
पाली में। जी।
पाली भाषा जो है भारत में कब लुप्त हुई थी?
सर लुप्त का तो मेरे को एग्जैक्टली आइडिया नहीं है, बट ये शायद टेंथ सेंचुरी के आसपास तक कोई यूज नहीं करता था उसको।
लगभग खत्म हो गई थी टेंथ इलेवेंथ सेंचुरी तक।
अच्छा, अच्छा। खत्म हो गई थी ना? उसके बाद से कौन-सी भाषा जन्म ली थी?
हाँ। सर उसके बाद तो संस्कृत प्रचलन में थी इंडिया में, संस्कृत। और <clears throat> उससे जो रिलेटेड और
संस्कृत थी। अच्छा, पाली में और संस्कृत के शब्दावलियों में क्या अंतर है? एक ही शब्द के दोनों में सेम मीनिंग निकलते हैं कि अलग भी मीनिंग निकलते हैं?
अलग भी निकल सकते हैं सर।
निकल सकते हैं ना?
जी।
निकल सकते हैं कि निकलते हैं?
सर अब आप एग्जाम्पल पूछिएगा तो मेरे को एग्जैक्टली एग्जाम्पल याद नहीं है, इसीलिए सकते हैं कह रहा हूँ।
अच्छा, चलिए देवानप्रिय का मतलब पाली में क्या होता है और संस्कृत में क्या होता है बताइए तो?
हाँ। सर देवों का प्रिय होता है।
किसमें होता है?
सर अगर आप देव को देखेंगे तो पाली में देव का या, मतलब जो होता है ये भिक्खु लोगों को कहा गया है, और बाकी जो संस्कृत में देव यानी जो अपना ईश्वर है उनको कहा गया है।
हुँ, हुँ। अच्छा, तो फिर उसको जो है महामूर्ख क्यों लिखा गया है संस्कृत में? देवानप्रिय का मतलब?
सर उसका आइडिया नहीं है सर मेरे को।
नहीं आइडिया है ना?
नहीं।
अच्छा, अब मान लीजिए कि स- सम्राट अशोक के समय में देवानप्रिय उन्होंने लिखवाया है खुद को।
जी। जी।
समुद्रगुप्त ने भी अपने को लिखवाया है, गुप्ता वंश ने भी अपने को देवानप्रिय लिखवाया है।
जी जी। हम्म,
श्रीलंका वालों ने भी अपने को लिखवाया है देवानप्रिय। अब सवाल ये है कि अगर संस्कृत उस समय था, इसका मतलब अगर होता था महामूर्ख, तो ये लोग अपने को महामूर्ख क्यों लिखवाएँगे?
जी सर। <laughs> सर मैं कहाँ कह रहा हूँ, वो तो मैं आपको बताया ना सर, पाली में उसका मतलब अलग है।
हाँ, अब अब मतलब आप ये आप यही कह रहे हो ना कि जैसे ही बुद्ध मार्ग 9वीं 10वीं सदी के बाद खत्म हुआ, पाली की जो शब्दावली थी उसके बाद से जब संस्कृत शुरू हुआ तो इन लोगों ने उसका मतलब उसमें उल्टा-उल्टा लिखा।
जी। जी।
आप ये बात मान रहे हो?
वो तो है सर। हाँ सर बिल्कुल।
तो बुद्ध मार्ग में अगर पुनर्जन्म नहीं था, उसके बाद से ब्राह्मण धर्म में पुनर्जन्म आ गया, ये बात आप क्यों नहीं कनेक्ट कर पा रहे हो?
हम्म। हाँ।
हर चीज़ जब उल्टा हुआ तो यहाँ पे आपको समानता क्यों दिख रही है?
सर ये बात।
उसमें आत्मा परमात्मा नहीं है ब- बौद्ध मार्ग में, अब ब्राह्मण धर्म में आत्मा परमात्मा है, तो पुनर्जन्म उसमें या इसमें दोनों में कैसे हो जाएगा फिर?
जी। जी बिल्कुल।
ये बताओ ना आप मुझे।
सर पुनर्जन्म, सर वो आपका कॉन्सेप्ट अलग है ना सर, आप मान रहे हो कि आत्मा रहेगी तभी पुनर्जन्म होगा।
हाँ। नहीं, मेरा कांसेप्ट अलग नहीं है मेरा कांसेप्ट अलग नहीं है। मैं तो आपको उस भाषा में समझा रहा हूँ जो आप जिस भाषा में आप समझना चाह रहे हो।
हाँ।
जब हर चीज़ का जब पाली का अर्थ जो है संस्कृत में बदल दिया, जब उसने जो है आत्मा परमात्मा नहीं था लेकिन इसने अपने धर्म में आत्मा परमात्मा लाया, तो बुद्ध मार्ग में पुनर्जन्म अगर होता तो ये पुनर्जन्म नहीं मानना चाहिए था ना इसको।
हम्म। हम्म।
ये क्यों फिर मानेगा? ये मान रहा है इसका मतलब कि उसमें पुनर्जन्म नहीं था, इसने पुनर्जन्म लगाया अपने में। आप जो है ना, आप उस समय से समय ही मेरा बर्बाद कर रहे हो।
हाँ।
चलो, चलो इस जी, बहुत आपसे डिस्कशन हो गया और जितना समय देना था मैंने आपको दिया।
सर और रेफरेंस दे सकता हूँ सर मैं, बोलिएगा।
नहीं, अब मैं आपको आपको इतना समय दे दिया मैं, रेफ़रेंस रेफ़रेंस तो खेलते रह जाओगे आप, सबूत तो कुछ नहीं दे पा रहे हो। एक भी सबूत आपने अभी तक नहीं दिया है। सबूत दिया है आपने? बताइए एस जी, आपने अभी तक एक भी सबूत दिखाया? जो-जो आपने सबूत कहा मैंने सब खोल के दिखाया, कहीं पे भी आपकी बात की पुष्टि नहीं हुई।
सर आप
हुई थी कहीं पे?
सर आप एक एक ही बुक में है सर, मैं तो एक बुक में मैं चार पांच बुक लाया हूँ सर।
बताइए। कौन से कौन से बुक से दिखाओगे? कौन से बुक से बताओ? कौन से बुक से दिखाओ?
सर ये जो है एक बुक तो मैं आपको दिखाऊंगा सर, ये जो अपना अ, ये महासती पठान सूत्र है उसमें भी इसका रेफरेंस दिया हुआ है। और दूसरा सर मिलिंद पन्ना में दिया हुआ है।
अच्छा जी, किसने ट्रांसलेट किया है उसका? किसने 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 ट्रांसलेट किया है उसका?
सर ये बर्मा के कोई भिक्खु है, उन्होंने ट्रांसलेट किया है महासती पठान सूत्र को।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा। तो पाली में पाली का ट्रांसलेट उन्होंने किया है वो चीज़ आप समझ गए हो, कि उसका मतलब आपका वही है जो आप समझ रहे हो।
जी। सर उन्होंने पाली से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है।
पाली से उन्होंने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है। इंग्लिश में जो है हाँ, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है तो वो आप दिखाओ, चलो वो भी मैं देखूँगा, चलो दिखाओ आप मुझे।
जी।
दिखाओ, आज सारे मैं सबूत देखूँगा, कहाँ-कहाँ आप जो है अ, पुनर्जन्म जो है लेकर आ रहे हो।
जी सर एक सेकंड रुक जाइए।
चलो।
एक सेकंड सर मैं खोल लेता हूँ।
हुँ। अच्छा, यहाँ पे जो है सुपर स्टिकर देखते हैं, कुछ लोगों ने लिखा है, मैं देख ध्यान नहीं दे पाया था। यहाँ पे नेचुरल न्यूट्रल वर्ल्ड लिख रहे हैं, बुद्ध हर चीज़ को प्रैक्टिकल कर सच्चाई लोगों को बताते थे, पर ब्राह्मण नकल करते थे, नकल के लिए भी अकल चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, यहाँ पे जो है एक मिनट, यहाँ अमित जी का भी सुपर स्टिकर है। सर इन पैकेज, अच्छा ओके ओके, एक मिनट। चलिए चलिए, आपके एक पसंदीदा, अ, भी आ गए, अमित जी भी आ गए।
हाँ सर नमस्ते, जय भीम सर। सर इन्होंने जो शुरुआत करी है ना, वो उसी में ही सारे लोगों को कंफ्यूज करने की कोशिश करी है इन्होंने।
हम्म, जय भीम, जय भीम, जय भीम। हम्म, हम्म।
ये बाद में बाकी चीजें दिखाएंगे सर, लेकिन वो जो पहला पीडीएफ इन्होंने दिखाया है यहाँ पे बुद्धा एंड his धम्मा मैं भी खोल लिया हूँ।
हम्म, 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 हम्म। हम्म, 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 हम्म।
एक बार एक मिनट रुकिए
सर ये मैंने लिंक डाल दिया है।
हाँ, इन, इनको, इनकी, इनकी हर पॉइंट को हम चेक
सर।
जी सर।
करेंगे ना, इनकी पूरी जो है ना, इस पर मैं मिलेगी अभी।
हम्म, नहीं क्यों, हाँ मैं काफी देर से था सर एक्चुअल में नीचे। ये अ, शुरुआत से ही इन्होंने ना अ, जो दर्शक हैं और सभी को कंफ्यूज करने की कोशिश करी है।
अच्छा, ओके। हम्म, हम्म।
सर ये जो अ, पहला जो इन्होंने दिखाया था एक बार वो वाला पीडीएफ को लाइए ना।
हम्म, हम्म, खोलता हूँ एक मिनट। हम्म, हम्म।
ये इधर से मैंने भी खोल लिया है सर, बुक वन में।
हाँ। ओके।
ये पेज कौन सा है सर जो आपने खोला?
ये ये पेज है हंड्रेड पेज है, हंड्रेड पेज। ये हंड्रेड पेज है, एक मिनट इसका मैं दिखा देता हूँ। ये गौतमा हुआ बोधिसत्वा आफ्टर संबोधि,
हम्म।
यानी कि ये हो जाएगा दूसरा, एक मिनट इसमें जो है।
एनलाइटनमेंट वाले के बाद है ना सर ये?
हाँ, ये पेज, ये कुछ गड़बड़ पेज है एक्चुअल में, जो बुक वाली है ना उसमें और इसमें थोड़ा सा अंतर है। ये जो दिखा रहे हैं आप।
हाँ हाँ, आ गया सर, मेरे पास आ गया। Who and what is
अच्छा, ओके।
Bodhisatta. मैं आपके पास शेयर करूं कि <clears throat> अच्छा ये तो आपके पास दिख ही रही है सर। ये एस सर है ना इनका नाम?
हम्म हम्म, मुझे दिख रही है।
हाँ सर, ये बताओ
जी
हम्म हम्म।
सबसे पहले, देखिए मैं भी बुद्धिस्ट नहीं हूँ, ठीक है, यहीं से क्लियर करता हूं मैं।
हम्म, जी सर।
मैं आपको रोकने सिर्फ इसलिए आया हूं क्योंकि आप ना ट्रांसलेशन भी गलत कर रहे हो और आप एक मतलब आप जानबूझ के चीजों को आप डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे हो, सिर्फ इसलिए आया हूं मैं आपको।
जी। हम्म। नहीं नहीं सर, अगर मैं गलत बोल रहा हूँ तो मैं सीख लूंगा ना सर।
हाँ मैं नहीं, आप सीखे हैं, आप सीखे हैं आप।
नहीं, एस जी, एस जी ध्यान से सुनो, अभी ध्यान से सुनो, मैं आपका हिंदी अनुवाद भी अभी दिखाऊंगा पूरे
जी।
हाँ हाँ, नहीं ये सीखे हुए हैं, जानबूझ के किए हैं ये।
पब्लिक को, आप चिंता मत करो। अभी मैं अभी मैं आपसे सिर्फ बात कर रहा था तो शेयर नहीं कर पाया था। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा सर ये बताओ, इसमें जो पहली चीज लिखी है who and what is Bodhisatta, यहाँ क्या लिखा है सर नीचे बताइए।
जी sir.
ये जो पॉइंट थ्री इसको पढ़िए, क्या लिखा है?
A Bodhisattva is a person who is seeking to be a Buddha.
इसका मतलब अ, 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 बोधिसत्व वो व्यक्ति है जो कि जो कि बुद्ध बनने की बुद्ध बनने का प्रयास कर रहा है, है ना?
जी सर। बुद्ध बनना चाहते हैं। <clears throat> राह पर है। जी। जी सर।
<clears throat> आपने लोगों को ये बताया कि इसमें रीबर्थ की बात लिखी है। सर ये पेज को थोड़ा
जी सर।
<laughs>
और नीचे कीजिए, नीचे कीजिए सर।
हाँ, एक मिनट।
हम्म।
हम्म, ये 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 जो अवस्था वाली बात है, हाँ, जो अवस्था वाली बात है उसको ये लाइफ बार बार बोल रहे थे ये।
अब हाँ बस सर, बस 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 सर बस, नहीं नहीं, हाँ ये, हाँ अच्छा, अब ये जो पांचवा पॉइंट है इसमें लिखा है a bodhisatta must be a bodhisatta for ten lives in succession. What must a bodhisatta do in order to qualify himself to become a Buddha?
ji sir.
ये कह रहे हैं कि यहाँ पे जो अगर buddh बनना है तो बोधिसत्व को क्या करना पड़ेगा?
जी सर। हम्म।
दस अलग अलग जो जीवन है लिखा है, चलो लाइव आपके लिए मैंने मान लिया जीवन, ठीक है, आपके लिए मैं मान रहा हूं ना जीवन।
जी। जी सर। जी।
आज सर वो
जी सर।
1 मिनट 1 मिनट रुक अच्छा हट गया हट गया, रुक जाइए रुक जाइए।
स्क्रीन गायब हो गई।
रुक जाइए 1 मिनट शेयर कर देता हूँ मैं। हुँ, ये मैंने ना हिंदी हिंदी बुक जो है, हिंदी बुक से ताकि पब्लिक को भी पूरा क्लियर हो जाए, उठा लिया है। अब इनको जो है इसको जो है ना ये ये मैंने पूरा इनको दिखा दिया।
हाँ उसको भी पढ़ लेंगे सर हम लोग। हम्म।
नहीं पब्लिक को दिखाना बहुत ज़रूरी है ना, ये तो उस समय से बहुत देर से कर रहे थे। सेकंड पॉइंट ये ये बोल रहे थे 4th, 5th, 6th ये अवस्था-अवस्था जो बात लिखी थी
हम्म। हाँ।
हम्म।
उसको ये बार-बार लाइफ लाइफ बता रहे थे, पहली लाइफ, ये
हाँ।
तो सर बुक में लाइफ ही लिखा हुआ है ना सर।
पहली अवस्था। अरे तो लिखा वही तो मैं बोल रहा था आपको ना कि आपको नहीं समझ में आता है तो क्यों झूठ-मूठ का आप उसमें पुनर्जन्म घुसेड़ते हो?
हाँ।
जहाँ पे जो चीज़ लिखी हुई नहीं है, आप जो है मैं ये जिस किताब से हिंदी में ट्रांसलेशन लिया हूँ, इसका अनुवादक है डॉक्टर भदंत आनंद कौशल्यायन।
जी।
ये बौद्ध मार्ग के जो 4 सिपाही हैं उसमें से एक हैं ये, ये अनुवाद किए हुए हैं।
हम्म। हम्म।
इनका अनुवाद ये खुद ही एक अरे तो खु इनका अनुवाद है तो यही तो मैं बोल रहा हूँ कि ये जो जो स्पेशलिस्ट हैं जिनके कंधों पर बौद्ध मार्ग की चीज़ें नींव खड़ी हुई थी, ये लोग जब उसका आपको इंग्लिश नहीं समझ में आ रहा है तो हिंदी में जो लिख रहे हैं वो तो कम से कम समझिए क्या कह रहे हैं।
सर इन्हीं का अनुवाद मेरे पास भी है सर। हम्म। जी।
आप लाइफ को रीबर्थ लिखा नहीं था।
सर हिंदी में भी जीवन लिखा हुआ है सर।
सुनिए लाइफ हाँ, लाइफ रीबर्थ नहीं लिखा था।
दूसरी बात सर, इसमें एक चीज उसमें ना जो जो ये पढ़ रहे थे ना सर, उसमें सीधा सीधा लिखा हुआ है कि ऐसा करना पड़ेगा, तो क्या कोई जानबूझ के रिबर्थ लेता है क्या कभी?
हुँ। हुँ, हुँ।
हाँ,
<chuckles> हुँ।
सर रीबर्थ तो अटैचमेंट्स की वजह से होता है सर।
जानबूझ के कोई रिबर्थ लेता है क्या? बात वो चल रही है। देखिए, मैं आप जो गलत ट्रांसलेशन कर रहे थे उसको ही रोकने के लिए मैं आया हूं।
हाँ।
आपने ट्रांसलेशन ही गलत किया।
जी सर बोलिए।
उसमें लिखा हुआ है सीधा, देखिए, चलिए ये ये जो मेरी किंडल है इसमें भी खुला हुआ है।
हम्म।
आ, in his first life he acquires joy.
Hmm. Ji sir.
Acquires joy क्या मतलब होता है इसका? In his first life he acquires joy, इसका इसका आप हिंदी अनुवाद बताइए सीधा सरल।
सर पहले जीवन में उनको जो है इस जॉय की प्राप्ति होती है।
प्राप्त करता है, ही एक्वायर्स जॉय।
हम्म, जी सर। तो वही तो।
तो ये देखिए, आप ना समझ गए थे, हाँ ये समझ गए थे, ये जानबूझ के उसको ऐसा करते।
कहाँ वही तो कहाँ वही तो। <laughs> ये सब चीज़ जान रहे थे।
हाँ।
ये जो है उस समय से केवल जो है टाइम पास कर रहे थे, वो तो मैं समझ ही
अरे नहीं नहीं सर।
हाँ,
रहा था इनको।
सर
ये समझ गए
नहीं न नहीं,
मैं क्या गलत बोला बताइए।
थे भाई।
नहीं, ये इस महोदय पिछले बार इस चीज़
यार आप एक बात बताओ, आपको
जी।
पर डिस्कशन हुआ था ऑलरेडी।
दस जीवन अगर लेना है तो कोई जानबूझ के
हुँ।
जी।
लेगा क्या? दस अवस्थाओं में से गुजर रहा है कोई, तब वो जानबूझ के गुजरेगा ना उसमें से।
सर।
सर ये जो आप ट्रांसलेशन दिखा रहे हो ना जिसमें अवस्था लिखा है, ये सेम ट्रांसलेशन मेरे पास है, पर उसमें अवस्था नहीं जीवन लिखा हुआ है।
हाँ। अच्छा ठीक है, अ- अच्छा अ,
हाँ
अरे तो ए
अ, अ, अ,
बोलिएगा तो वो भी दिखा दूंगा सर मैं।
जी।
नहीं नहीं, एक मिनट सर, सर मैं इनसे एक, एक, एक
अच्छा 1 मिनट 1 मिनट, एक
हाँ
सर एक क्वेश्चन मैं इनसे यहाँ पे पूछना चाहता हूँ जी।
हाँ, अ, नहीं अमित जी अमि अमित जी बस बस 1 मिनट 1 मिनट। अच्छा जीवन ही लिखा हुआ है, वहाँ पे पुनर्जन्म
हाँ जी।
जी।
लिखा हुआ है? जीवन लिखा हुआ है ना, पुनर्जन्म तो नहीं लिखा हुआ है ना?
नहीं तो सर जी, तो सर आप तो अवस्था ही क्लेम कर रहे हैं ना, आप तो अलग ही।
हाँ, क्या जीवन का मतलब पुनर्जन्म होता है? मैं कह रहा हूँ कि मैंने अपने जीवन में अनेकों जीवन जिए हैं, मैंने बोल दिया कि मैं अपने एक जीवन में अनेकों जीवन जिए हैं, इसका मतलब क्या हुआ? अपने एक जन्म में मैंने बार-बार पुनर्जन्म ले लिया है। क्या कहने का मतलब है इसका?
सर वो तो आप लॉजिकली गलत स्टेटमेंट बोल रहे हैं, एक जीवन में अनेक जीवन जिए हैं।
तो लॉजिकली लॉजिकली गलत स्टेटमेंट था, वही तो मैं आपको कह रहा हूँ ना कि आपको जब नहीं पहचान है बौद्ध मार्ग की कि उसमें किस तरह की बातें ल- चल रही हैं, क्या वो चीज़ें कह रहे हैं, उनके ट्रांसलेटर लोग कह रहे हैं, उसके एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं, जब आपको नहीं जानकारी है तो झूठ-मूठ के आपने क्यों पेंदी उसमें घुसेड़ रहे हैं और टाइम खराब कर रहे हैं।
हाँ। अरे तो सर जिसका ट्रांसलेशन जीवन।
चलिए इस जी, इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं समय दे पाऊँगा। नहीं, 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 इससे ज़्यादा मैं समय नहीं दे पाऊँगा।
अच्छा सर एक और बात न, उनको रखना था ना सर, एक मिनट के लिए।
हुँ, हुँ।
अभी अगर ये बोल रहे हैं ना तो देखिए ट्रांसलेशन में कैसे होता है खेल, मैं इनको यहीं पे अभी साबित कर सकता हूँ।
सर ये बता दीजिए, बोल दीजिए, आप बोल दीजिए हैं बैकग्राउंड में, बोल दीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं।
हाँ हाँ अच्छा एस सर, अगर मैं आपसे भी पूछता ना कि रिलीजन को आ, आ, क्या कहेंगे हम, अगर आ, मेरे को आ, आ, किसी और लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, यहाँ की लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना है, पाली में चलो ट्रांसलेट करना है, आप बोल देते धम्मा, ये जवाब देते धम्मा, जबकि इसी किताब में लिखा है रिलीजन अलग है धम्मा अलग है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो जब कभी ऐसा ट्रांसलेशन किया जाता है तो उसको हम लोग इसके लिए एक वर्ड यूज करते हैं, लॉस्ट इन ट्रांसलेशन। ये जानबूझ के खेल खेल पड़े थे सर यहाँ पे।
ये मैं बोल तो रहा हूँ, पिछला बार जो डिस्कशन हुआ था, जिस बंदे को समझना होता वो पिछले बार समझ गया होता। यहाँ एक जगह भी कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ था, ना रिबर्थ लिखा हुआ था, ना रीइंकार्नेशन लिखा हुआ था, फिर भी ये बंदा जो है ज़बरदस्ती उसमें दिखा रहा है, दिख रहा नहीं है उसमें, फिर भी कह रहा है इसमें लिखा है, फिर पेज बदलवा के दूसरी जगह पहुँच रहा है, वहाँ से वहाँ पहुँच रहा है, फिर भी नहीं साबित कर पा रहा है। तो ये एक्चुअल में मैं बता रहा हूँ कि भारत में ऐसी कुछ प्रजातियाँ पैदा हो गई हैं जो अपने को कहती हैं, नहीं जी मैं आत्मा नहीं मानता, मैं परमात्मा नहीं मानता, मैं नास्तिक हूँ, मैं ये हूँ, लेकिन बुद्ध मार्ग में ये है, बुद्ध मार्ग में वो है। अबे है तो साबित भी तो नहीं कर पा रहे हो। नहीं है फिर भी ज़बरदस्ती क्यों घुस रहे हो? ये तो टुन्नियों के बड़े टुन्नी दिख रहे हैं ये मुझे। मुझे लग रहा है कि ये टुन्नियों की एक दूसरी अ, प्रजाति जो है अ, उसको म्यूटेंट प्रजाति एक पैदा हो जा रही है, जो बिना सबूत के ज़बरदस्ती उसमें घुसेड़ रही है। अरे मैं कह रहा हूँ कि जिसमें होता है, मैं मेरा सीधा-सा स्टेटमेंट है कि जिसमें होता है वो चीख-चीख के कहेगा। अगर इनमें अ, क्या नाम है अ, ब्राह्मण धर्म में पुनर्जन्म है तो वो चीख-चीख के कह रहा है, उसकी सारी किताबें कह रही हैं। इसमें होता तो ये भी चीख-चीख के कह रहे होते हैं। जो चीज़ है नहीं, दिख नहीं रही, कोई लिख नहीं रहा, ज़बरदस्ती घुसेड़े पड़े हैं, ना मतलब जानते हैं, ना पाली जानते हैं, ना कुछ जानते हैं, ज़बरदस्ती का पुनर्जन्म बताए पड़े हैं। Okay, okay.
अच्छा, यहाँ पे इनके लिए जो है कमेंट भी कुछ लोगों ने किया था। आनंद सोनकांबले लिखते हैं, मुझे लगता है इस भाई पहले जन्म में बच्चे थे, दूसरे जन्म में बड़े हो गए और अब तीसरे जन्म में फिर से बच्चे बन गए। <laughs> आपकी जो आनंद सोनकांबले जी है, मुझे लगता है कि वो समझ गए होंगे। अच्छा जी, चलिए अब एक जो है कितना टाइम हो गया? ग्यारह, अच्छा ह्यूमन को ले लेते हैं। जी ह्यूमन जी बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
नमस, नमस्कार सर जी।
हाँ जी, नमस्कार, नमस्कार।
अ, मुझे ऐसा अ, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे ना शायद जीवन की स्टेजेस की बात हो रही है।
हम्म, हम्म।
अ, क्या ऐसा है क्या? मतलब एक एक बंदे की जो है ना लाइफ की स्टेज होती है कि पहले मतलब वो कोमल स्वभाव का था, फिर वो क्रोधी बन गया। ऐसी स्टेजेस की बात हो रही है शायद यहाँ पे, ऐसा कुछ होगा मेरे हिसाब से। पर यहाँ पे रीइंकार्नेशन या रीबर्थ की बात नहीं आ रही है। यहाँ लाइफ की अ, एक ही जीवन में जो है ना उसकी अलग अलग स्टेजेस की बात चल रही है, जिसको एसजी जो है रीबर्थ के साथ जो है ना कंफ्यूज हो गए हो शायद। ऐसा हो सकता है, या तो वो जानबूझ के मतलब ऐसा कर रहे थे या फिर हाँ,
नहीं, वो कन्फ्यूज़ नहीं है, वो कन्फ्यूज़ नहीं है। उन्होंने एक उन्होंने एक बात कही कि मैं पुनर्जन्म नहीं मानता हूँ। उन्होंने अपना क्लियर कर दिया कि वो नहीं मानते हैं, लेकिन वो ये चाह रहे थे कि किसी तरह बुद्धि अ, buddh को या बुद्धिज़्म में ये चीज़ दिखा के इसको हम एक वो साबित कर दें कि इसमें कुछ गलती है।
एक
ये साबित करने का प्रयास कर रहे थे बेसिकली। ठीक है ना?
एक
वो काम कर रहे थे वो। हुँ।
ए- एक मैं buddh वगैरह को तो मतलब मानता नहीं, नास्तिक हूँ मैं। और बाबा साहेब के प्रति मेरा मतलब अ, सम्मान ऐसा है कि मेरे लिए तो ईश्वर टाइप है वो। ईश्वर होता नहीं है लेकिन मेरे लिए ईश्वर वो अ, बाबा साहेब भीमराव राव जी अंबेडकर ही हैं। और उनको भी मैं अ, मतलब भगवान है मेरे लिए, लेकिन उनकी भी बात मैं ना एक बार तो कोशिश करता हूँ कि मैं देख लूँ, एक बार परख लूँ, क्योंकि मेरे जैसा आदमी के बस की तो है नहीं कि मैं उनको समझ सकूँ। बहुत ज्यादा मतलब ज्ञानी आदमी थे वो। और buddh को तो मैं एक ग्रेट पर्सन मानता हूँ, इससे ज्यादा मेरी उनमें मान्यता है नहीं। और मेरी नास्तिकता मतलब अ, buddh से पहले, buddh को जानने से पहले से थी। मैं तो यही है कि ईश्वर अगर कोई दिखाता है, मैं देखता हूँ तो मैं मान लूंगा, वरना ईश्वर का क्या मानना, कोई कुछ भी कहता रहे। हर धर्म है अपने अपना नया ईश्वर लेकर बैठा है। कौन सा। और धर्मों में भी जो है ईश्वर की एक ईश्वर की दूसरे वाले ईश्वर से जो है बिल्कुल मान्यता अलग है। अगर कोई कहता है कि ईश्वर है तो उसको ये भी तो साबित करना होगा ना कि वो उसके धर्म का ईश्वर है।
मतलब अ, इस्लाम का ईश्वर तो अलग है।
ओके, ओके।
हाँ, और हिंदुओं का अलग है।
ठीक है।
ये भी साबित करना पड़ेगा कि उनके धर्म का ही ईश्वर है, उनके रिलीजन के हिसाब से, इस हिसाब से बना ईश्वर है। ठीक है sir, thank you.
Okay, okay, ठीक है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे जो है राहुल मेश्राम जी का सुपर स्टिकर था, शुक्रिया आपका। और रणदीप कुमार जी का भी सुपर स्टिकर है, आपका भी शुक्रिया। ठीक है जी।
एक।
चलिए। देखिए, इसमें कोई वो नहीं है कि कोई बुद्ध को माने या किसी महापुरुष को कोई माने या ना माने, यहाँ पे तो वो टॉपिक ही नहीं है कि किसी को मानना ही मानना है। यहाँ पे सवाल ये है कि हम उस रिसर्च की खोज कर रहे हैं जो भारत में ऑलरेडी हो चुका है, जो हमारे यहाँ हुआ था, जिसको खो दिया गया या किसी मुठ किसी षड्यंत्र के तहत छुपा दिया गया और आज भी ये प्रयास किया जा रहा है कि वो खोज या वो जो चीज़ें हमारी चीज़ें जो थीं, लोग जो है ऐतिहासिक चीज़ों को स वो सजाया जाता है, संग्रहालय में सजाया जाता है, उसको उपलब्धि दिखाई जाती है, हिस्ट्री में चीज़ें आती हैं, हमारे लोगों को पता चलती है हमारा इतिहास कैसा था। वो जो सच्चाई है ना, वो कम से कम सामने आनी चाहिए। आप माने ना माने इसका तो कोई फ़ोर्स है ही नहीं किसी पे। हमें हमारा काम है कि जो इतिहास था उसको सामने लेकर रख देना।
हम्म, हम्म, सही बोल।
लोगों को समझना है, ये ऐतिहासिक तौर पे रखें ना, देखें लोग समझे कि हमारा इतिहास ऐसा था। ये थोड़े था कि मंकी जो है उड़ के स सन को खा गया, पांडव जो है वो वनवास चला गया, राम वनवास चला गया, गर्भवती बीवी को छोड़ गया, कथा कहानी ये सब थोड़े था हमारा इतिहास।
हम्म।
अच्छा जी।
एक हजार साल तक वेद याद कर, कर लिए थे ये लोग, रट के बैठ गए थे।
पेड़ 1000 भी नहीं अ, आप समझिए अल-बरूनी के समय से पहले 1000 वो हो गया, 1000 वो ढाई 2500 साल पहले, 2500 साल तक।
ढाई हजार साल।
हाँ, 2500 साल तक ये वेद याद करके आ रहे थे पीढ़ी दर पीढ़ी। और बीच में न जाने कितने राजा लिखे पढ़े हैं और क्या-क्या चीज़ दे के चले गए, लेकिन इन लोग तभी नहीं लिख पाए।
हम्म,
अच्छा, भारत आए हुए हैं, इनसे थोड़ी-सी बातें ले लेते हैं। जी, भारत जी बताएँ।
हेलो हेलो सर, काफ़ी दिनों बाद आवाज़ आ रही है सर आपको?
हुँ, हुँ।
जी नमस्ते अमित सर को और आपको भी।
आ रही है, आ रही है।
जी जी जी।
हुँ, हुँ।
हाँ सर नमस्ते।
तो वही वही अमित सर ने तो बता ही दिया कि द- और अ, अगर बताइए अगर रिबर्थ की बात होती तो ये किताब जो बुद्धा इज़ धम्मा है ये इंग्लिश में लिखी गई है, तो लाइफ लाइफ क्यों लिखते, बर्थ बर्थ लिखते वो वहाँ पे। और और फिर एक जो दूसरा पॉइंट उन्होंने दिखाया था कि अ, उसमें लिखा हुआ था न्यू न्यू बर्थ लिखा हुआ था, वहाँ पे रीबर्थ लिखा होना चाहिए। रीबर्थ मतलब ये लोग कहने आते हैं कि रीबर्थ तो बुद्धा का अलग जन्म होना चाहिए ना, बुद्धा की आत्मा अगर होती तो वो कहीं और जाके किसी और तरह फिर वो फिर वो उसको वो भी कहता कि मैं भी पहले बुद्ध था। तो जैसे का होता है, जैसे किताबों में लिखा हुआ ये सब, तो ऐसा होना चाहिए था। तो ये सब जो समझ समझ आ- आपने पकड़ लिया कि वो समझते भी हैं और अ, ना समझ है। मुझे लगता है ये ये वही लोग हैं कि अ, क्या कह सकते हैं, वो एक विचारधारा है लेफ्ट वाली है, ऐसे प्रभावित होते हैं कि एथिस्ट जो हमारे यहाँ कुछ इस तरह के भी हैं कि समझना नहीं चाहते हैं वो लोग, तो भ्रमित करते हैं। और वही है कि और फिर उसके बाद धम धम और धर्मा जो है, तो इसमें भी किताब में अ, शुरू में डॉक्टर ये अंबेडकर ने लिखा भी है कि जो धम्म है जो वो तभी काम कर, उसका तभी काम है जब दो एक से ज़्यादा लोग मतलब साथ में रहें तो धम्म का इस्तेमाल होगा। अगर कोई अ- अकेला इंसान है तो उसके लिए धम्म का कोई मतलब नहीं है। तो ये सब ये लिखा हुआ है उसमें किताब में, पढ़ा था मैंने। तो यानी कि ये जो धर्म की बात है ना कि धर्म और धम्म ये सब अलग अलग रिलीजन, इसीलिए उन्होंने धम्म और रिलीजन को अलग लिखा, क्योंकि रिलीजन में जब आप सोसाइटी में जब रहते हैं तब धम्म काम करता है कि हम आपको किसी दूसरे के साथ कैसा व्यवहार करना है और कैसे कैसे रहना है ताकि दुख ना हो। तो इसी कारण तो ये सब है। तो इन लोग को तो कुछ पल्ले पड़ता नहीं, क्या कहें जी। और एक बात और कहूँगा कि अ, आवाज़ आ रही है सर?
आ रही है, आ रही है, बोलिए बोलिए बोलिए।
हेलो। जी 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 जी। तो कॉन्शियसनेस की भी अ, एक मैं बात बता दूं कि लोग समझते हैं कि कॉन्शियसनेस कोई बड़ी चीज़ है, तो उनको मैं कहूँ कि कॉन्शियसनेस हमारे शरीर में पांच फाइव सेंसेस होते हैं और उन फाइव सेंसेस के अलावा दुनिया में और कोई सेंस हो ही होता ही नहीं है, अगर इंसान की बात करें तो। तो पांच सेंस के अलावा अगर किसी और तरह की अनुभव की बात होती है इन पांच सेंसों के अलावा, तो वो पूर्णतः गलत है। और कॉन्शियसनेस जो है, अगर जो है भी, तो जो इन पांचों सेंस से हम कुछ भी जान सकते हैं तो उसका है। अगर उसके अलावा कोई कहे कि हम, वो बोले कि अगर हमारे अंदर कॉन्शियसनेस है और फिर उससे ये सवाल किया जाए कि वो कॉन्शियसनेस है तो उसको नहीं डिफाइन कर पाएगा कि हम देख सकते हैं या सुन सकते हैं या छू सकते हैं या उसका स्वाद ले सकते हैं, तो वो कॉन्शियसनेस हो ही नहीं सकती। और तीसरी बात अ, जो आत्मा की बात है, तो उसमें मैं ये कहूँगा कि आत्मा तो है नहीं, ठीक है, लेकिन स्पिरिचुअलिटी इतनी पॉपुलर इसलिए हो गई क्योंकि जो स्पिरिट जो एक शब्द है, ये ये कई जैसे हम अ, देखते हैं इंग्लिश इंग्लिश में कि इस्तेमाल होता है कि playing players spirit in working in good spirit, तो वो इमोशन भावनाएं होती हैं कि अच्छी भावना से काम किया, बुरी भावना से काम किया। तो जो आत्मा आत्मा की जो गलत भावना जो लोगों ने दिमाग में बैठा ली है, तो उस गलत गलत भावना को ये लोग आत्मा का नाम देते हैं और गलत भावना का कोई भी मतलब अ, सबूत नहीं मिलता है। जैसे अगर आप आपके मन में किसी व्यक्ति के प्रति गलत भावना हो कि वो बहुत बुरा इंसान है, कत कातिल है, लेकिन आपको कभी उसका कोई।
नहीं मिलेगा।
आपका ना साउंड कट हो रहा है। भारत जी, आपका साउंड जो है ना कट हो रहा है।
क्यों कातिल
अच्छा, रु- रुक जाइए।
है क्योंकि।
<clears throat> भरत जी, एक मिनट, एक मिनट। भरत जी, आपका जो है ना सा- साउंड बहुत गड़बड़ हो रहा है, बहुत साउंड गड़बड़ है भरत जी। नेटवर्किंग प्रॉब्लम मुझे लग रहा है। अच्छा, यहाँ पे इस जेडम जो है वो लिख रहे हैं, जय Bhim Amit sir and Sai Charni sir, please like share and subscribe. Ji thank you, thank you इस अ, गेडम जी।
हाँ सर, जय भीम सर।
तो भारत जी, अ, कुछ ना उसमें मुझे लगता है कि आपके टेक्निकल प्रॉब्लम थी, साउंड बहुत गड़बड़ आ रही थी। अच्छा, और कोई बचा है क्या इसमें? अच्छा, एक ये आए हुए हैं, इनसे थोड़ी सी बातें ले लेते हैं। मनीष कुमार जी आए हुए हैं। जी मनीष जी बताएं। जी मनीष जी, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो अपनी बात रख सकते हैं। तो शायद नहीं सुन पा रहे हैं। अच्छा जी, अब कौन यहाँ पे आया? अनिल तिवारी आए हुए हैं, इनको मैं ले लेता हूँ। जी अनिल जी बताएं।
अ, नमस्कार।
जी नमस्कार।
अमित भाई को भी नमस्कार और आपको भी सर बहुत बहुत नमस्कार।
हाँ सर नमस्ते। जी नमस्कार सर।
जी जी नमस्कार।
आज सर काफी अच्छा टॉपिक है आपका कि बुद्ध भ- भगवान के विषय में और और गॉड करके ऐसा जो टॉपिक है, तो उन्होंने जिंदगी भर जिस चीज के लिए संघर्ष किया, उन्होंने जीवन भर ये चाहा कि लोग समझें कि मूर्ति पूजा क्यों नहीं होनी चाहिए, और भगवान का जो उन्होंने कॉन्सेप्ट लोगों में बताना चाहा कि भगवान आप जो जानते हो, जो उन्होंने चार आर्य सत्य बताए थे, और बाद में वो चाहते थे कि उनकी मूर्ति पूजा नहीं होनी चाहिए। और आज दुनिया में सबसे ज्यादा मूर्तियां अगर आप देखेंगे तो भगवान बुद्ध की हैं। तो अगर, अगर आप किसी को चाहते हैं कि उनके विचारों को, अ, फैलाया जाए तो हम विचारों को देखें, लेकिन लोग जब मूर्ति पूजा करने लगते हैं तो विचार गौण हो जाते हैं। तो मैं यही कहना चाहता हूं कि उनके विचारों को लोग जाने, विचारों को समझें, ना कि उनकी मूर्ति पूजा करते रहें। थोड़ा सा इस बात को मैं रखना चाहता था। धन्यवाद।
अच्छा अनिल तिवारी जी, आप आत्मा परमात्मा मानते हैं?
बिल्कुल नहीं, आत्मा परमात्मा नहीं, मैं रैशनली हूँ।
अच्छा, आप एथिस्ट हैं, आप एथिस्ट हैं, रेशनल हैं।
जी जी हम्म।
अच्छा, ओके ओके।
और आपका हमेशा मैं वीडियो, वीडियो, वीडियो स्ट्रीम करते रहता हूँ, देखते रहता हूँ, और आपके जैसा आपके जैसा मैं इतना ज़्यादा मैं बहुत स्टडी नहीं किया हूँ, लेकिन मैं अपना सर्विस के साथ साथ थोड़ा बहुत आप लोगों को सुनते रहता हूँ और थोड़ा यहाँ वहाँ से जैसे सामग्री मिल जाए तो पढ़ते रहता हूँ और अपना ज्ञान अर्जन करते रहता हूँ।
नहीं देखिए, अच्छा। हम्म हम्म।
और मैं चाहता हूँ कि लोगों में अंधविश्वास थोड़ा जो फैला हुआ है वो दूर हो जाए।
कितना ज्ञान अर्जन किया
और जो मुझे लगता था कि मैं ऐसे बताऊं कि buddh के विषय में जो लोगों को जो विचार में आज भी मैं देखता हूं सर कि buddh की हम चर्चा करते हैं, लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो उनके विचारों को जानते हैं कि उन्होंने किस पंचशील, मतलब कई लोगों को पता भी नहीं पंचशील किसको बोलते हैं, सम्यक ज्ञान किसको बोलते हैं, सम्यक विचार किसको बोलते हैं, सम्यक आचार किसको बोलते हैं। तो मैं चाहता हूं कि लोग उनके विचारों को जानें। सिर्फ हम इसी एक बात तक सीमित रहते हैं कि भगवान या आत्मा परमात्मा, लेकिन उनके भगवान buddh ने जो मध्यम मार्ग बताया था, कभी भी हम जीवन में एक ही चीज को देखते हैं कि हम कभी भी हम अतिवाद को अति अतिवाद को देखते हैं कि कभी भी जैसे आ, किसी भी चीज को हो गया तो हम जैसे अभी भगवान की पूजा कर रहे हैं तो बहुत ज्यादा ही भगवान की पूजा में लग जाते हैं, वो अतिवाद हो गया।
धीरे से चिल्लाइए मत, एक कान में डालिए। कितना ऊंचा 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 रहता है।
या एकदम से व्रत करने लगे तो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा व्रत कर रहे हैं, तो फिर उसके बाद
एक कान में डालिए, आप सुन नहीं पाते आप कितना ऊंचा बोल रहे हैं।
हेलो हेलो, मेरी आवाज आ रही है सर?
एक कान में डालिए तो आपको समझ में आएगा आप कितना
आपकी आवाज़ आ रही है, हम लोग सुन पा रहे
हाँ सर,
ऊंचा बोल रहे हैं।
हैं।
हाँ मैं ये चाहता मैं चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि आ, आ, लोग जैसे कि मध्यम मार्ग के विषय में जाने, आप थोड़ा सा उस बारे में लोगों को और समझाएं कि मध्यम मार्ग जो भगवान buddh ने बताया हुआ है, मध्यम मार्ग कितना जरूरी है और सम, सम्यक ज्ञान सम्यक मार्ग लोगों को बताएं।
एक कान से निकालते कि नहीं? buddh कहाँ से भगवान हो गए?
और सर आप कुछ पूछना चाहते हो तो पूछ सकते हैं सर।
हाँ, मैं ज्ञान का भंडार हूँ,
जी, जी, ओके, ओके, बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपने बातें रखी हैं।
चमरौली में घूमा हूँ।
हाँ हाँ
और जो मूर्ति पूजा की बात है तो भारत में buddh मार्गी जो हैं,
ऊंचा मत बोलिएगा, दो कान में डाले तो ऊंचा नहीं बोला।
हाँ हाँ।
एक मिनट, भारत में जो buddh मार्गी हैं वो काफ़ी कम हैं और उम, इसलिए मूर्ति पूजा की जो बात है, जो आपने एक सजेशन दिया है, मेरे ख्याल से वो उतना नहीं है भारत में कि लोग buddh की मूर्ति पूजा कर रहे हैं। दरअसल भारत में जो पूजा पाठ अभी हो रहा है वो काल्पनिक देवी देवताओं की हो रही है, ये एक बहुत बड़ा इशू है। और buddh की जो मूर्ति पूजा की जो बात आपने कही है उम, तो कहीं पे कुछ लोग करते होंगे, it's okay, लेकिन वो बहुत ही कम है। और जो आपने सजेशन दिया है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि खराब है, लेकिन वो बहुत कम लोग हैं। जो मेन अभी मुद्दा है मूर्ति पूजा का जो देखने को मिलता है, वो मिलता है ब्राह्मणिकल सिस्टम में। ब्राह्मणिकल सिस्टम में सब करते हैं। buddh मार्ग में जो आपने माध्यमिक मार्ग की बात की है, वो सिर्फ एक मार्ग है। उसी तरह से और माध्यमिक मार्ग जो है, उसी का जो मेन रूप है महायान, उसी ने तो मूर्ति पूजा को सपोर्ट किया है। उसी ने मूर्ति पूजा को सपोर्ट किया है या मूर्तियां बनाने की प्रथा जो है उसने सपोर्ट किया है, माध्यमिक हो गया और ये हो गया, हम्म, जिसको शून्यवाद भी कहते हैं।
तो ख़ैर अ, लोग समझ रहे होंगे, जो दर्शक होंगे उनको आपका अ, विचार अ, समझ में आया होगा कि मूर्ति पूजा तो ख़ैर नहीं करनी चाहिए, चाहे आप जिसकी भी बनाएँ। ठीक है, ओके। ठीक है Anil ji.
Sir, thank you sir, नमस्कार सर।
हुँ, thank you. अच्छा जी, और कोई बचा है क्या? रियल इंडियन आए हैं इनको हाँ, ये स ये रियल इंडियन से बात करते हैं, ये शायद हैं।
सर कोई टुन्नी।
जी, रियल इंडियन।
हाँ, रियल इंडियन जी।
हाँ हाय सब। अम, आप बार बार ये
अरे ये तो अपने रोहन सक्सेना जी हैं, ये तो रोहन सक्सेना जी हैं अपने।
हाँ, ये रोज़ ये रोज़ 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 नाम बदल के आ रहे हैं भाई साहब, क्या चक्कर क्या फँस गया है आपका?
हाँ। सर इनका ना थोड़ा सा वॉल्यूम कम कीजिए आप, ये बहुत तेज आवाज है इनकी, आप अपने एंड से शायद कम कर सकते हैं इनका वॉल्यूम।
नहीं, मैं अपने एंड से इनका वॉल्यूम कम नहीं कर सकता। ये क्या करते हैं कि मुँह पे ले जाकर बोलते हैं, कान में झिनझिनाहट पैदा होती है।
हाँ। हम्म, हम्म।
ये थोड़ा-सा दूर रह के बोला कीजिए, रियल इंडियन उर्फ़ रोहित सक्सेना, इतना वो करने की क्या ज़रूरत है?
हाँ, थोड़ा सा धीरे है ना, हाँ।
थोड़ा ऐसा आप कीजिए कि सबको कर्णप्रिय हो, सबको बराबर लगे। हुँ, बोलिए। बोलिए माइक हाँ, बोलिए। माइक
आप दूर रखा हूँ सर। सर एक बात बोलता हूँ, आप बार
नहीं, नहीं। आपका फिर से वही चीज़ है।
सर माइक थोड़ा दूर रख के बोलिए ना प्लीज।
आपका इतना तेज़ वो आ रहा है, उसमें सब चीज़ गड़बड़ हो जाएगा, फिर हम लोग नहीं बात कर पाएँगे।
दूर बैठा हूँ सर, मैं दूर बैठा हूँ।
नहीं, नहीं, दूर आप नहीं बैठे हैं ना, आपने पूरा हाई कर दिया है और इतना हाई कर दिया है कि वो समझ में नहीं आ रहा है, आप क्या बोल रहे हैं। थोड़ा-सा
अच्छा, आप वो कैम
अब
मुँह दूर कीजिए ना माइक से।
माइक को, हाँ ये जो कैम माइक है इसको दबाइए आप एक बार बटन को, इसमें ऑडियो आएगा, ऑडियो से अपने माइक वॉल्यूम को कम कीजिए आप।
ठीक है, अब सब ठीक हो गया अब।
आप अरे बहुत तेज है सर अभी भी आपकी आवाज।
न और कम कीजिए और कम कीजिए, आपकी बहुत ज़्यादा तेज़ है।
आप खुद बाद में सुनेंगे आपका कान फट जाएगा खुद अपनी आवाज से।
हाँ, उतना हम लोग कर देंगे ना अ, उतना अगर वो सेटिंग हम लोग कर देंगे तो फिर आप हम लोगों का नहीं सुन पाएँगे, आपकी कान फट जाएगी। वही सेटिंग जो आप लगाए हैं।
अरे सर सुन पा रहा है?
नहीं, अभी भी आपका बहुत हाई है। बहुत ज़्यादा हाई है।
कैम माइक में जाइए, ऑडियो में जाइए और माइक वॉल्यूम कम कीजिए वहां से, हाफ कर दीजिए उसको, उसको फुल किया है आपने।
अब और कम किया सर, हो गया।
हुँ, थोड़ा-सा बढ़ाइए, थोड़ा-सा।
ज्यादा ही।
चिढ़ गए।
अब हो गया सर।
हाँ, अब अब ठीक।
थोड़ा-सा और कम, थोड़ा-सा और कम, थोड़ा-सा। हुँ, अब बोलिए।
हाँ सर, ये आप बार बार बोलते हैं। हाँ, क्या है, उपनिषदों बुद्ध के बाद में आ गया है ऐसा बोलते हैं सर।
हम्म।
एक
हम्म हम्म।
अच्छा।
ही उदाहरण है, आप अ, क्या है, बाबा साहब का रिडल्स ऑफ हिंदुइज्म बुक देखिए, रिडल नंबर 22 देखिए सर आप, उसमें खुद बाबा साहब ने बोल रहा है, foundation for democracy was first led by the philosophy of Upanishads बोल रहा है सर।
हुँ। अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ। hmm, hmm.
वहां तो बुद्धिज्म
अच्छा, मैं आपसे यही यही पॉइंट पे रियल रियलिस्ट आजाद के चैनल पे यही पॉइंट को आपकी डिबंक किया था, मैं फिर आ गई वहां पे ना सर।
अच्छा, अच्छा। मैं इनको हाँ, चलिए बोलिए, बोलिए।
अ, एक टॉन्ट है,
हुँ, हुँ, हुँ।
तो वो ना उस टॉन्ट को पकड़ लिए एक्चुअल में, और मैंने पूरा डिबंक किया है और उन्होंने उस वीडियो को काट के अलग से सेक्शन लगाया भी है वहां पे, रियलिस्ट आजाद ने।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और ये फिर आ गए वही वाली बात को लेके।
हुँ, हुँ। नहीं तो अब इनसे हम सबूत लेंगे ना, यहाँ पे तो हम सबूत लेंगे ना इनसे।
हाँ हाँ, यहाँ सबूत लेते हैं इनसे, हाँ।
ये क्लेम किए हैं ना अभी। अभी तक तो इनका सिर्फ़ क्लेम है, हम तो सबूत चाहिए ना हमें, हम तो किसी की उस बात भी नहीं मानते हैं।
सर जब तक मेरी स्क्रीन बस आप शेयर करते रहिएगा, बदलती रहेगी।
हाँ। <laughs> ठीक है, अच्छा यहाँ वर्ल्ड फेमस लवर जो है इनका सुपर स्टिकर है, thank you आपको। चलिए अ, रियल इंडियन आप जो है आप सबूत दीजिए कि मान लीजिए कि किसी ने कह दिया, किसी ने कह भी दिया कि हाँ, बहुत पुराना है, बुद्ध से पहले का है, बुद्ध ने उनसे ज्ञान लिया होगा, ये भी किसी ने क्लेम कर दिया। अब चलिए सबूत दीजिए मुझे, संस्कृत का सबूत दीजिए, संस्कृत कितना पुराना है? संस्कृत के सबूत जो है, लिखित सबूत कहाँ से मिलते हैं और कब के मिलते हैं, ये ज ज़रा जो है इसको थोड़ा-सा दिखाइए हमें।
सर सन, सर मैं स्कॉलर नहीं हूँ, लेकिन एक मैं
बताइए थोड़ा-सा। अरे तो आप आप रियल इंडियन आप स्कॉलर नहीं है, कोई बात नहीं है, केवल क्लेम कर देंगे तो उससे थोड़े सही हो जाएगी बात। अब मेरे चैनल पे तो मैं तो सीधे-सीधे कहता हूँ कि क्लेम जो लोग करते हैं, उस दिन भी आप आके क्या-क्या गा गए थे कि भई अ, प- वो क्या नाम है उसमें अ, जो है बुद्ध ने ये कहा है हनुमान उड़ने-उड़ने, वो चेक किया तो मैंने वैसा कोई था ही नहीं उसका। आपने जो उदाहरण दिया था वो भी फर्जी उदाहरण दिया था, ऐसे ही कुछ गा के चले गए थे उस दिन। हम लोगों ने चुपचाप सुन लिया क्योंकि आपने सुना दिया। लेकिन ऐसा थोड़े चलेगा, रोज़ थोड़े चलेगा।
आज पकड़ गया ना सर।
नहीं, आज जब तक आप सबूत नहीं दिखाएँगे हम लोग मानेंगे नहीं। आप पहले हमें ना जब उपनिषद दिखाने की बात आएगी तो आपको संस्कृत का सबूत देना पड़ेगा, क्योंकि उपनिषद तो संस्कृत में ही लिखा गया होगा, संस्कृत में ही रचा गया होगा। तो आपको जो है इस बात का सबूत देना पड़ेगा कि बुद्ध से पहले जो 12 खड़ी थे, 12 स्वर थे, वो प्रेजेंट थे, इसका सबूत देना होगा, क्योंकि बिना 12 स्वर के तो आपका उपनिषद नहीं लिखा जा सकता।
सम्राट अशोक के समय तो 8 स्वर पाए हैं, ये तो पूरे सब जगह साबित हो चुका है, सबने एक साथ कह दिया है। आपका संस्कृत जो है 12 स्वर, स्वर समझते होंगे ना वॉवेल्स, उसके बिना तो लिखा ही नहीं जा सकता।
हाँ सर।
तो सम्राट अशोक के पहले 12 वॉवेल्स क्या पहले आप साबित कीजिए कि उसके सबूत कहाँ मिले हैं। तब जाके ये साबित हो तब ये साबित होगा कि 12 स्वर थे। उसके बाद से अब आप तब साबित कर पाएँगे कि अब संस्कृत है कि नहीं है। तब, पहले तो वॉवेल्स साबित कीजिए या फिर संस्कृत ही डायरेक्ट साबित कर दीजिए। दोनों में से कोई काम कीजिए, तब हम च बात करेंगे ना कि अब उस संस्कृत में क्या उपनिषद अवेलेबल होंगे कि नहीं होंगे। जी, बताइए रियल इंडियन।
हाँ, thank you sir.
सबसे पुराना संस्कृत का इंस्क्रिप्शन सबसे पुराना संस्कृत का इंस्क्रिप्शन कितना पुराना है?
इसलिए सर मैं पूछ रहा हूँ एक प्रश्न, जब बाबा साहब ने बोल रहा था।
देखिए, प्रश्न प्रश्न का उत्तर देखिए, प्रश्न का उत्तर जो है ना प्रश्न से मत दीजिए। प्रश्न का उत्तर जो है प्रश्न से हमें थोड़े चाहिए।
नहीं सर, प्रश्न से नहीं दे रहा हूँ ये।
मैं पूछ रहा हूँ, रुक जाइए, रियल इंडियन क्रॉस मत कीजिए। मैं कह रहा हूँ सबसे पुराना संस्कृत का इंस्क्रिप्शन कितना पुराना है? ये पहले बताइए। चलिए।
सर मैं आर्की मैं
सबसे पुराना इंस्क्रिप्शन कितना पुराना है?
मैं आर्कियोलॉजी या हिस्ट्री का स्टूडेंट नहीं हूँ सर, मैं इसलिए।
नहीं है, नहीं है। तो आप जो है कहीं से कुछ भी सुन के आ जाएँगे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से, फेसबुक यूनिवर्सिटी से और आप आके यहाँ क्लेम कर देंगे, अ, बाकी पब्लिक मान लेगी। फिर तो ये आप कहना चाह रहे हैं। आप बताइए मुझे। आप जो है आपके पास अगर नहीं सोर्स है, आपके पास सबूत नहीं है, तो यहाँ क्लेम खेलने के लिए हम लोग थोड़े बैठे हुए हैं। आपको सबूत देना पड़ेगा ना। आपने ये क्लेम कर दिया, उसने लिखा, उसने लिखा, उसने लिखा। अरे सबूत भी तो दीजिए, हम लोग तो कब से कह रहे हैं कि भैया सबूत दीजिए। चलिए दीजिए सबूत आप मुझे।
वही सर, तो तो थोड़ा ये दस सेकंड सुन।
अच्छा संस्कृत कितना पुराना हो सकता है? संस्कृत कितना पुराना हो सकता है? बताइए।
सर दस सेकंड सुन लीजिए ना सर, दस सेकंड।
नहीं, हम लोग अ, आप बहुत गलत बोलते हैं ना, 10 सेकंड कहेंगे, 30 सेकंड कहेंगे, दूसरा दूसरा नहीं, दूसरी बात बोलने लगते हैं।
नहीं सर, मैं मैं फैक्ट बोलता हूँ।
नहीं, नहीं, आप दूसरी बात करने लगते हैं। उस दिन भी हमने आपको 30 सेकंड दिया, बात हो रही थी हनुमान की खाने की और आप चले गए उस पे बात करने के लिए बुद्धिज़्म, बुद्धिज़्म करने लगे। हर चीज़ हम लोग थोड़े आपकी बकवास सुनेंगे। जो टॉपिक जो चीज़ बात चल रही है उसी से सुनेंगे ना। आपसे अभी टॉपिक पे बात चल रही है, आपने उपनिषद का क्लेम कर दिया, तो जब उपनिषद का क्लेम किया, तो फिर आपको जो है ये सबूत देना पड़ेगा संस्कृत कितना पुराना है।
सर
संस्कृत होगा तभी तो उपनिषद होगा ना, बताइए कितना पुराना है संस्कृत?
सर ये बाबा साहब ने क्यों लिख लिख रहा है?
अरे फिर आप फिर फिर आप जो है पहुँच गए उसने लिखा, उसने लिखा, उसने लिखा। अरे किसने क्या लिखा वो बाद की मैटर है, वो हम देख लेंगे, वो हम जानते हैं कि वहाँ पे भी जब खोलेंगे तो वहाँ पे भी आप गलती आपकी पकड़ी जाएगी। जैसे इसके पहले वाले आपके आए थे, बोल रहे थे बाबा साहब ने लिखा है, जब खोल के दिखाया गया तो सब फर्जी निकल गया। तो इसलिए जो है मैं अब ये नहीं सुनूँगा, कौन क्या कहा है, क्या नहीं कहा है। आप हमें सीधे सबूत दीजिए ना। आप टर्शियरी और सेकेंडरी सोर्स पे क्यों बिलीव कर रहे हैं?
सर
आप प्राइमरी पे आइए ना, सीधे सबूत दीजिए संस्कृत का, कितना पुराना है बताइए।
हाँ सर, इसलिए मैं बता रहा हूँ, खुद बाबा साहब ने कह रहा है सर.
हुँ, हाँ, कितना पुराना है? फिर फिर म फिर आप वहीं पहुँच गए। अरे भाई साहब मैं पूछ रहा हूँ संस्कृत कितना पुराना है? इसका सबूत दीजिए ना। तब तो हम बात मानेंगे ना।
Sir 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 the starting point.
नहीं, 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 नहीं रियल इंडियन, आप सबूत नहीं दे रहे हैं, भाग रहे हैं आप। आप भाग रहे हैं मुझे लग रहा है कि मुझे लग रहा है कि मुझे लग रहा है कि आप जो है अच्छा ये बताइए बाबा साहब ने तो कहा है कि सारे धर्म ग्रंथों को बारूद में लगा के उड़ा देना चाहिए।
नहीं सर, सुन ली।
हैं जी?
हाँ जी, जो
बाबा साहब ने कहा है बाबा साहब ने कहा है कि नहीं कहा है?
कहा है तो सही कहा है सर।
उन्होंने एनिहिलेशन एनिहिलेशन उन्होंने अपने एनिहिलेशन ऑफ कास्ट में तो ये बात कहा है। देखिए ये बकरा जो है <laughs> बैकग्राउंड साउंड भी आ रहा है। <laughs> तो चलिए ट्रू रियल इंडियन आप बताइए मुझे, ये बकरे की तरह आप बोल रहे हैं ना, उससे बेहतर है कि आप जो है ये सबूत दीजिए कितना पुराना है संस्कृत। अरे संस्कृत पुराना होगा संस्कृत पुराना होगा तभी तो उपनिषद भी पुराना होगा ना।
कितना कितना इस, इसलिए मैं तो
चलिए बता दीजिए तो। अच्छा एक काम कीजिए गूगल में सर्च कीजिए, रियल इंडियन गूगल में सर्च करके देखिए तो कितना पुराना है।
नहीं सर, ये, ये गूगल क्या है सर, ये गूगल सर, ये
अरे सर्च कीजिए सर। अच्छा तो आप ऑथेंटिक सोर्स लेके आइए, ऑथेंटिक सोर्स आपने विशेषज्ञ अपने लेकर आइए।
सर ऑथेंटिक बाबा साहब के और ऑथेंटिक कौन है?
अच्छा अच्छा, अच्छा बाबा साहब अच्छा बाबा साहब ऑथेंटिक है ना, तो चलिए हम मुझे ये बताइए कि बाबा साहब ने कहा है कि सारे धर्म ग्रंथ जो हैं उनको तो लगा के उड़ा देना चाहिए था। आप ये बताइए कि आप आत्मा परमात्मा मानते हैं?
हरे कृष्णा, मैं तो मैं तो
हरे कृष्णा? क्या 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 बोला आपने? हले कृष्णा? <laughs> ये तो इस्कॉन वाला है क्या ये?
हरे हरे कृष्णा, हरे कृष्णा।
अच्छा, इस्कॉन वाले हैं क्या आप?
हाँ सर, हम इस्कॉन वाले भी है, अ, सब वाले हैं हम,
हैं जी। अच्छा। कौन से वाले हैं? कौन से वाले?
सब वाले हैं सर हम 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 हिंदू है
कौन से सब वाले हैं? आप आप ये बताइए कि आप आप ईश्वर गॉड को मानते हैं क्या?
सर। एक सेकंड सर, आप काटने से पहले
मैं पूछ रहा हूँ आप ईश्वर गॉड को मानते हैं क्या?
डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट मानता हूँ सर,
अच्छा आप मानते हैं ना? तो जब मानते हैं तो इतने डर क्यों रहे हैं?
हंड्रेड परसेंट
आपका ईश्वर गॉड जो है वो तो संस्कृत में बोलता है। आपका ईश्वर गॉड तो सारी की सारी बातें ही जो है संस्कृत में बोलता है। फिर आपको संस्कृत का सबूत देने में इतना डर क्यों लग रहा है? अच्छा राम जो है रा अ अ, अच्छा राम कृष्ण कितना साल पहले हुए थे?
दे रहा हूँ ना सर। कौन सा कृष्ण सर?
अच्छा सर, मैं एक सवाल इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या ये मानते हैं कि इनके किसी भगवान ने सूरज खाया था, हनुमान जी ने सूरज खाया था, आप ये मानते हैं ना?
कोई-सा भी कृष्ण कोई-सा भी कृष्ण। हुँ।
मतलब
<chuckles>
हरे कृष्णा सब
अरे! क्या क्या बात कर रहे हैं?
मानते हाँ या ना बोलिए ना सर, बाकी की बात आप साइंस जर्नी सर से कीजिए। मैं डिबेट करने ही आ, मैं करूँगा ही नहीं आपसे आप, आज डिबेट। आप सिर्फ साइंस जर्नी सर से बात कीजिए, मुझे हाँ या ना बस बोल दीजिए।
मैं उस दिन ही हाँ बोलना है, बोल दिया ना सर।
ठीक है, ठीक है, thank you sir बस।
अच्छा खाता है।
आप बात कीजिए साइंस जर्नी सर।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, ये कह रहे हैं कि इनका हनुमान जो है बंदर खाता है। दर्शकों आप सुन पा रहे होंगे, इनका जो बंदर है वो वो सूर्य को खाता है। अच्छा यहाँ संदीप गोड गोडाम जो है, जय भीम SJ sir, Amit sir जी, जय भीम आपको। और राम मोहन जी यहाँ पे लिख रहे हैं, अमित जी और साइंस जर्नी जी को नमस्कार। जो व्यक्ति पुनर्जन्म को मानते हैं उनसे पूछिए कि वह पिछले जन्म में कुत्ते, सुअर या गधे में से कौन थे। <laughs> ये भी पुनर्जन्म को मानते होंगे। चलिए रियल इंडियन, आप पुनर्जन्म मानते हैं क्या?
सर ये मानने का चीज कब से बन गया हमको पता नहीं सर।
आप पुनर्जन्म होता है आपके धर्म में?
हाँ, मेरे धर्म में तो, मेरे धर्म में इंडियन फिलोसफी में तो है सर।
मैं पूछ रहा हो, है ना, तो आप, आपका भी पुनर्जन्म हुआ होगा।
हाँ, मुझे तो पता नहीं सर।
आपका भी अच्छा, तो आप पुनर्जन्म नहीं मानते?
ऐसे I do not know, हो, होता या नहीं होता मुझे पता नहीं है, बस ये मैं कहता हूँ मैं।
अच्छा, आप, अच्छा, ये परमात्मा ईश्वर गॉड होता है क्या? आत्मा परमात्मा होता है क्या?
हाँ, हाँ, परमात्मा को तो मानते हो सर मैं।
ये अच्छा, आत्मा नहीं मानते?
आत्मा बोले तो the inner core, उसको ही आत्मा बोलते हैं। आत्मा का इंग्लिश वर्ड क्या है? कोर। कोर तो है, मेरा कोर है, जरूर है।
कोर है, आत्मा का मतलब कोर है।
आत्मा बोले तो कोर ही है ना, अ, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन।
क्या बात कर रहे हैं आप? कौन से, कौन से आप वेदांती हैं?
मैं सर
वेदांती के कौन से क्लास से हैं? विशिष्ट अद्वैती हैं, अद्वैती हैं या द्वैती हैं? कौन से क्लास से हैं आप?
ये अद्वैत, विशिष्ट अद्वैत, ये सब इंटरप्रिटेशन ऑफ वेदांत है सर। कोर वेदांत में अद्वैत, विशिष्ट अद्वैत, द्वैत कुछ भी नहीं है, सिर्फ कोर वेदांत है। लेकिन हमारा बृहदारण्य का उपनिषद वो कोर वेदांत है सर, उस पर अद्वैत अद्वैत कुछ भी नहीं है।
अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आप जवाब दीजिए। आपका राम जो है वो कितने साल पहले हुआ था, कृष्ण कितने साल पहले हुआ था?
आ, उसका तो मुझे जानकारी नहीं है सर। कुछ लोग बोलते हैं पाँच, पाँच हजार साल पहले बोलते हैं कुछ लोग।
अच्छा। अच्छा, वेद कब लिखे गए थे? वेद कब लिखे गए थे?
हाँ सर,
वेद कब लिखे गए थे?
वेद तो बाबा साहब के अनुसार at least three four thousand years old.
अच्छा, अ- अच्छा, बाबा साहब का सारा रेफरेंस जो है आप मानते हैं कि बाबा साहब जो लिखे हैं वो सारी बातें सही है?
बाबा साहब एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्कॉलर है, मैं उसको बहुत मानता हूँ।
मैं पूछ रहा हूँ कि आप जो है बाबा साहब ने जो बातें लिखी है उसको आँख मूंद के आप सही मानते हैं कि वो बातें सारी सही हैं, ये आप मानते हैं? बोलिए।
माइक अनम्यूट करें। हाँ, बोलिए।
हाँ सर, बाबा साहब इस-
बाबा साहब ने जितनी बातें लिखी हैं, उसको आप ऐज़ ए रेफ़रेंस मानते हैं कि वो बातें सही हैं?
हाँ सर जरूर।
अच्छा, तो बाबा साहब ने कहा है कि सारे धर्म ग्रंथों को बारूद से उड़ा देना चाहिए, ये बात भी आप सही मानते हैं?
बहुत बहुत सही मानते हैं सर, मैं उसको उस बात को इतना
अच्छा, ठीक है। अच्छा, तो मनुस्मृति फिर कूड़ा है, बाबा साहब ने जलाया था, वो काम उन्होंने सही किया था?
हाँ सही किया था सर, सही किया था।
अच्छा। अच्छा, अच्छा। चलिए, चलिए। बहुत <chuckles> चलिए, चलिए बहुत अच्छी बात है।
हाँ
अच्छा ये जो आपका ईश्वर जो है, जिसको आप बोल रहे थे कि आप ईश्वर को मानते हैं, ये ईश्वर आपका करता क्या है?
हाँ हाँ।
इसका रोल क्या है?
ये एग्जिस्ट
इस धरती पर रोल क्या है?
रोल कुछ भी नहीं है सर, जो एग्जिस्टेंस जो है आप बात कर रहा है, आपकी बात की ये एनर्जी जो है ना,
अच्छा। हुँ। हुँ। हुँ।
वो एनर्जी ही भगवान है और कुछ भी नहीं है सर।
क्या बात कर रहे हैं? एनर्जी की थोड़ा डेफिनिशन बताइए तो सबको, थोड़ा एनर्जी की डेफिनिशन बताइए तो।
हाँ। <laughs> एनर्जी को,
बताइए तो कैसे एनर्जी जो है वही परमात्मा है? थोड़ा बताइए तो हमें।
हाँ हाँ सही है।
हाँ, बताइए।
Energy is the activating factor ऐसा बोल सकता है मैं, जो क्रिय क्रिया करने के लिए जो the force behind the action, उसको एनर्जी कहते हैं या फोर्स कहते हैं।
अ, अच्छा, अच्छा। तो ये बताइए मुझे कि एनर्जी जो है वो खुद से फ़ोर्स करता है या कोई दूसरा फ़ोर्स करवाता है?
एनर्जी वो मैनिफेस्ट होता है सर, लाइक फॉर एग्जांपल हमारे ओशन है, ओशन में वेव्स आते रहते हैं ना, इसी तरफ अ, हम आप इस,
मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप सुन पाए हैं? मैं जो पूछा हूँ वो आप सुन पाए हैं कि नहीं सुन पाए हैं?
हाँ हाँ,
क्या मैंने पूछा है आपसे?
ये एनर्जी को किसी ने फोर्स करते या नहीं करते हैं, है ना।
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ मैं पूछ रहा हूँ कि आपने कहा कि जो एक्टिवेट करता है, क्या एक्टिवेट करता है? आपके शरीर में कौन क्या एक्टिवेट कर दिया है? आपका जन्म कैसे हुआ है? इसमें कौन क्या एक्टिवेट कर दिया है?
हाँ देखिए सर, फॉर एग्जांपल अगर आप बिग बैंग के लिए बिग बैंग देखेंगे तो कैसे हुआ,
नहीं, हम उसकी नहीं बात कर रहे हैं ना अभी। अच्छा ये बताइए आपका परमात्मा आप आपका परमात्मा बिग बैंग से पहले था कि बाद में आया?
वही तो है। सी ये, ये परमात्मा <laughs> बिग बैंग के बाद नहीं आता है, big bang is a part of परमात्मा, दैट्स ऑल।
hmm. अच्छा, अच्छा, उसका पार्ट है बिग बैंग का?
हाँ जरूर सर, इसलिए मैं आपको एक रेफरेंस देता हूँ।
क्या बात क्या क्या बात कर दी।
एक रे-
अच्छा परमात्मा ये होता कैसा है?
हाँ इसलिए
कितना बड़ा साइज़ है? कितना किलो का है? केजी इसका बताइए तो साइ वेट वेट बताइए, इसका नाम बताइए परमात्मा का, इसका हाइट, वेट, लेंथ बताइए थोड़ा-सा हम लोगों को जानकारी दीजिए।
हाँ शुक्रिया सर, गुड क्वेश्चन।
हुँ। हुँ।
स्वामी सर्वप्रियानंदा बोल के एक पूरा लेक्चर दे दिया आईआईटी, आईआईटी का
कौन से सदी के थे? कौन से सदी के थे कौन से सदी के? कौन से
हमारे ही है, अभी
अभी वाला है वो नहीं
सदी के थे?
अभी अभी जिंदा है।
हाँ जी।
अब जिंदा है।
क्या बात कर रहे हैं भाई साहब ये?
अभी जिंदा है।
हाँ ना सर, हाँ।
अच्छा। <chuckles> अच्छा तो बताइए जी कितना कितना हाइट वेट ल- लेंथ है?
बहुत
थोड़ा-सा जानकारी दीजिए हम लोगों को।
आ, अगर हम, हम, हम अगर हम उपनिषद देखेंगे तो उपनिषदों
हाँ, दीजिए, बताइए।
आर्य समाजी
में
अरे वो छोड़िए अच्छ- अच्छा, अच्छा।
ही ना सर वो भी, आर्य समाजी है।
नहीं तो रियल इंडियन अब मैं जो पूछ रहा हूँ उस उस क्वेश्चन का सीधा-सीधा जवाब दीजिए।
हाँ,
मैं पूछ रहा हूँ सबसे पहले स्टार्ट कीजिए, एक काम कीजिए, परमात्मा का नाम बताइए, उसका नाम क्या है?
उपनिषदों के अनुसार ब्राह्मण बोलते हैं उसको।
अरे तो ब्रह्म उपनिषद कब लिखा गया ये बताइए पहले?
हाँ, उपनिषद बुद्ध के पहले लिखा हुआ था।
अच्छा, बुद्ध के पहले कितना पहले लिखा हुआ था? कितना साल पहले?
आ, डेट तो मालूम नहीं है, लेकिन बुद्ध के पहले तो लिखा हुआ था।
अच्छा, हुँ। कितना कितना पहले? अरे इतना आप आप जो है बिग बैंग के में उसका पार्ट बता रहे हैं, परमात्मा आपको सदी तक नहीं पता है। बुद्ध को 2600 साल पहले ये सारी चीज़ें सबको पता है, आपको अपने उपनिषद का टाइम पीरियड नहीं पता है। अच्छा बिग बैंग कितने साल पहले हुआ था?
Big bang like 400 crore years ago.
अच्छा, कितना कितना बताया आपने? 400?
Four 400 crore years और 4 billion years ago.
4 billion years ago जो है आपका बिग बैंग हुआ था।
4 बिलियन ईयर अगो।
Billion billion.
4 Billion years 4 billion year अगो।
sir मेरी स्क्रीन शेयर कर दीजिए ना प्लीज।
Yes.
कमाल है भाई साहब ये। क्या-क्या ये बोले जा रहे हैं। <laughs> और <laughs> अच्छा 1 मिनट यहाँ पे निखिल दीवांश जी का अ, स- वो सुपर चैट था, ये लिखते हैं, सर आपके काम को अ, नमन करते हैं। जी, बहुत शुक्रिया निखिल दीवांश आपका। चलिए, अब ये बताइए मुझे अ, रियल इंडियन कि आपने ये कह दिया कि परमात्मा जो है वो उसका साइज़ वेट जो है उपनिषद से निकाला गया उसके अनुसार। उपनिषद को आप बता रहे हो कि 2600 साल पहले लिखा गया और बिग बैंग बता रहे हो 4 बिलियन ईयर्स बत- पहले बताया गया। अब मैं कोई भी डेटा अपने तरफ से नहीं ले रहा हूँ, सारा आप ही का डेटा ले रहा हूँ। अब मुझे ये बताओ कि 4 अरब अ, ज- ये 4 बिलियन ईयर्स से जब बिग बैंग हो गया तब से लेके आज तक मतलब 2600 साल पहले तक परमात्मा कर क्या रहा था? ये थोड़ा-सा मुझे जानकारी दीजिए।
अच्छा, यही मैनिफेस्टेशन जो हो रहा है वही परमात्मा है। परमात्मा हमारा हिंदू सिस्टम में ये नहीं है कि जो कुरान और बाइबल में बोलते हैं ऊपर था,
देखिए, हिंदू नाम मत लीजिए, फिर फँस जाइएगा, बहुत बुरी तरह फँस जाइएगा। हिंदू नाम मत लीजिए। हिंदू आपकी आइडेंटिटी नहीं है, आपके उपनिषद में कहीं हिंदू नहीं लिखा हुआ है। कहीं लिखा है क्या आपके उपनिषद में?
वही हमारे ये नहीं लिखा हुआ है, वही नहीं,
आपके उपनिषद में कहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूँ उपनिषद में कहीं लिखा हुआ है क्या आपके?
नहीं लिखा हुआ है, यही हमारा गर्व है, नहीं लिखा हुआ है।
अच्छा, क्या बात है! ये गर्व है आपका। आपके धर्म का नाम क्या है?
जरूर।
आपके धर्म का नाम क्या है?
सनातन धर्म।
अच्छा, सनातन धर्म नाम है आपका।
हाँ जी।
ये लिखा हुआ है क्या उपनिषद में कि आपके धर्म का नाम सनातन धर्म है?
नहीं लिखा हुआ है सर।
नहीं लिखा हुआ है, खुद से बोल रहे हैं ना आप?
हाँ सर, जरूर जरूर।
अच्छा।
ये ये बताइए मुझे आप कि हिंदू भी खुद से बोल रहे हैं। और जब मैंने कहा तो फिर सनातन धर्म पे पहुँच गया, दोनों बोल रहे हैं कि दोनों चीज़ें उसमें लिखी भी हुई नहीं है। तो आपका जो ईश्वर परम परमात्मा जो है वो इतने साल से 2600 साल पहले अच्छा सिंधु घाटी सभ्यता में आपका परमात्मा क्या कर रहा था? ये थोड़ा बताइए हमें।
नहीं सर, मैं वही बोल रहा हूँ, आप थोड़ा परमात्मा का डेफिनेशन पहले
आप कहाँ वही बोल रहे हैं? हाँ, तो मैंने आपसे क्या पूछा था कि परमात्मा का नाम क्या है?
पर,
मैंने पूछा था ना, आपने नहीं बताया। मैंने तो पूछा ही
Sir
ब्रह्मन बताया ना सर,
था।
science journey sir,
क्या नाम है बताइए तो?
ब्रह्मन,
हाँ, हाँ।
ब्रह्मन उपनिषद
science journey sir, मैं मैं इनसे ये पूछना चाहता हूँ कि जो वेद हैं उनको मानते हैं क्या आप?
जरूर मानते हैं सर, क्यों नहीं मानेंगे।
हाँ, अ- अरे thank you sir, मैं आप ही जैसे किसी को खोज रहा था सर। वो वाला पन्ना इनको दिखा दूं क्या?
इनको इनको <laughs> इन आपको नहीं कौन से पहले इनसे पूछ लेता ना कौन से वेद को मानते हैं? कौन से आप वेद को मानते हैं?
हाँ, कौन से वाले को? हाँ।
किसका अनुवाद मानते हैं आप सही?
आ, मैं वही है, मैक्स म्यूलर ट्रांसलेट किया हुआ है। आ,
मैं पूछ रहा हूँ कौन से अनुवाद को आप सही मानते हैं, वेद के?
मैक्स म्यूलर का बहुत फेमस है सर, वो वही वो इंग्लिश में तो वही।
उम, अच्छा मैक्स मुलर वाला आप सही मानते हैं? इंग्लिश वाला आप सही मानते हैं? अच्छा आपको हिं हिंदी नहीं आती है क्या आपको?
आ, मैं वही
हिंदी संस्कृत नहीं आती है क्या आपको?
आती है सर, हिंदी में ही, हिंदी में ही
आती आती इनको आती है सर, आती आती।
अच्छा आती है ना?
बात कर रहा है ना सर,
अच्छा
हम्म हम्म, हिंदी
बात
कर रहे हैं कर रहे हैं।
पढ़ना भी आता है इनको, बल्कि
कर रहा हूँ।
हाँ।
ये जो अ, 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 संस्कृत है वो भी जानते हैं बहुत अच्छा।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो रियल इंडियन एक चीज़ ये बताइए मुझे कि वेद आपका कब लिखा गया? उपनिषद का तो आपने बता दिया, वेद कब लिखा गया ये बताइए थोड़ा-सा?
हाँ हाँ, वेद तो उपनिषद के,
हुँ। इनको एक-एक पॉइंट क्लियर कर लेते हैं ना सारा इनका पॉइंट क्लियर कर लेते हैं। हाँ, बताइए।
वेद तो उपनिषदों की पहले लिखा हुआ था सर।
हुँ। कितना कितना साल पहले? समय कालखंड थोड़ा बताइए।
आ, ये आ, समय काल तो नहीं है ना हमारे, क्योंकि वो लिखने वाला वहां पर रुजुआत नहीं किया है।
अच्छा, अच्छा।
देखिए इतने आ, हाँ
अच्छा कैलेंडर नहीं जानता था। कैलेंडर आपके ऋषि-मुनि नहीं जानते थे? आपके ऋषि-मुनि कैलेंडर नहीं जानते थे?
नहीं, कैलेंडर जानते या नहीं जानते मुझे जानकारी नहीं है, लेकिन वो वो डेटा नहीं दिया है हमको।
नहीं, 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 1 मिनट 1 मिनट, रियल इंडियन 1 मिनट 1 मिनट। आज पूरी दुनिया जो है कैलेंडर से चल रही है। हर देश का अपना कैलेंडर है, बुद्धिस्टों का भी कैलेंडर है, भारत का भी अपना नेशनल कैलेंडर है जो बुद्धिस्ट कैलेंडर है।
हाँ हाँ।
आपका अपना कोई कैलेंडर है है क्या रियल इंडियन?
हम्म एक्चुअली वो क्या है, अ, सूर्य सिद्धांत के अनुसार कुछ कैलेंडर मानते हैं।
अच्छा, अच्छा।
सूर्य सिद्धांत
सूर्य सिद्धा सूर्य सिद्धांत सूर्य सिद्धांत कब लिखा गया था?
सर, यही मैं बोल रहा हूँ, ये डेट मुझे पता नहीं है, अ, कब लिखा, कौन लिखा।
हुँ। हुँ। कौन राइटर कौन है? कौन राइटर है सूर्य सिद्धांत का?
सर वही, मैं वही बोल रहा हूँ, मैं अगर बृहदारण्य का उपनिषद बोलेंगे तो उसका राइटर कौन है किसी को भी पता नहीं है।
अरे, आपका सारा का सारा वेदांत ही शंकराचार्य के समय में आया है, उससे पहले तो उसका नामो-निशान तक नहीं है।
ए,
ये सबको पता है।
अरे बाबा साहब ने
आपको नहीं पता है, पूरी दुनिया को पता है। अरे ब फिर बाबा साहब पे पहुँच गए। अभी था तो मैक्स मूलर पे पहुँच रहे थे जब वेद की बात आई तो, अब बाबा साहब पर पहुँच गए कि बाबा साहब लिखे हैं। आप जो है अपना रेफरेंस पहले एक जगह कॉन्सन्ट्रेट करके रहिए ना, कहाँ पे आपको फिट रहना है।
सर ये आर्य समाज का भाष्य मानते हैं ये।
नहीं नहीं, मैं
आप आर्य समाज का भाष्य मानते हैं?
मैं आर्य समाजी
हाँ।
दयानंद सरस्वती का भाष्य?
नहीं हूँ, मैं आर्य
आप क्या हैं?
नहीं नहीं, आर्य
समाजी नहीं।
कौन से कौन से पंथ से हैं?
समाजी नहीं है।
कौन से पंथ से हैं? रियल इंडियन कौन से पंथ से है? उसी का दिखाएँगे हम लोग, बताओ।
नहीं सर, मैं किसी पंथ का नहीं हूँ, मैक्स मुलर का चलता है सर।
नहीं, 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 आपने कहा है नहीं, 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 मैक्स मूलर को तो सब गाली देते हैं सब, मैक्स मूलर और ग्रिफ़िथ को तो पूरा का पूरा ये सब गाली देते हैं कि मिलावट कर दिया, मिलावट कर दिया। आपको बताना पड़ेगा। बताना पड़ेगा कि आप अच्छा ये बताओ आपका मूल कोर क्या है?
हम्म।
आपने एक चीज़ तो बोल दिया कि भैया आप जो है अच्छा ये वेदांत का मतलब क्या होता है? थोड़ा ये बताइए तो मुझे। वेदांत का क्या मतलब होता है?
वेदांत वही मैं बता रहा हूँ, जो पहले वेद था,
संधि विच्छेद कीजिए तो, थोड़ा संधि विच्छेद कीजिए तो।
संधि विच्छेद, वेद और अंत है ना।
हाँ, हाँ। हाँ, क्या मतलब हुआ? इसका क्या मतलब हुआ?
आ, जो वेद व्यास जो जीत तो जो आया था वो वेद को कंपार्टमेंटलाइज किया।
हुँ।
माने
कब कब आया था वेद व्यास कब आया था?
पता नहीं सर ये कब आया, probably some two five two thousand five hundred years ago शायद हो सकता है।
1 मिनट 1 मिनट फिर से बताइए 2500 इयर्स अगो।
फाइव हाँ
2500 साल पहले।
हाँ, पच्चीस सौ साल पहले।
बुद्ध मतलब बुद्ध के बाद आया वेद व्यास।
तो वो समय उसका कॉन्टेम्पररी समझ सकते हैं।
मतलब आप ये कह रहे हो कि बुद्ध के समय में या उसके बाद में संस्कृत प्रॉपर डेवलप थी, आप ये कहना चाह रहे हो?
उस समय ऑलरेडी डेवलप हुआ था बुद्ध के समय तक।
अच्छा, बुद्ध के समय में संस्कृत डेवलप हुआ था। तो ये वेद अच्छा चलो अ अ, अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हाँ,
तो वेद व्यास जो है वो का किया किया क्या था? लिखा था कि बोला था, किया क्या था उसने, वेद व्यास ने?
तो वो कंपार्टमेंटलाइज क्या है, विंगड़न, ब्रेकअप, ब्रेकअप, एडिटिंग,
हुँ। नहीं, नहीं। आप आप मुझे मुझे नहीं, नहीं, वेद व्यास आपका जो वेद व्यास ने क्या किया था, ये बताओ मुझे?
एडिटिंग वर्क किया sir. He is the editor of the whole Vedanta.
अच्छा, एडिटर था। तो उस कैसे एडिट कैसे किया था?
हाँ
मतलब उसके पास चीज़ें आई कहाँ से थीं?
हाँ, जो हाँ वही है जो वेद था, वे उपनिषदों था, ये सब पूरा सिस्टम था।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। कहाँ से आई थी?
ये हाँ,
उसके पास कहाँ से आई थी? कहाँ से आई थी?
अम, वही है, उस समय का कल्चरल हेरिटेज जो था वो कल्चरल हाँ
कल्चरल हेरिटेज, आप बोल रहे हैं कि कल्चरल हेरिटेज मतलब सिंधु घाटी सभ्यता से वो चीज़ें आई थी।
हाँ क्यों वही सिंधु घाटी, why should we limit ourselves to that? वो पूरा,
हाँ, तो कहाँ से? तो बताइए ना मुझे, वही तो पूछ रहा हूँ उस समय से कि कहाँ से फिर? बताइए ना हमें जगह तो बता नहीं रहे हैं, कालखंड समय बता नहीं रहे हैं आप।
हाँ हाँ, लाइक एग्जैक्टली पिन पॉइंट।
बोल रहे हैं कि लिमिट लिमिट अरे लिमिट ही तो आप कर रखे हैं अभी तक। आप जो है बोल रहे हैं कि 2500 साल पहले संस्कृत में वेद व्यास लिखा, आप यही कह रहे हैं ना?
हाँ हाँ, एडिट किया, एडिट माने हाँ,
एल किस चीज़ पे लिखा था? कि मतलब किस चीज़ पे एडिट किया था? क्या प्रयोग किया था लिखने के लिए?
ऑलरेडी उपनिषद और वेद था, जो था उसको
अरे था, ठीक था, लेकिन मैं पूछ रहा हूँ एडिट करने के लिए कौन-सा कंप्यूटर इस्तेमाल किया था? एक्सेल शीट इस्तेमाल किया था या वो क्या नाम है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इस्तेमाल किया था?
नहीं सर, पाम लीव्स,
क्या कि क्या चीज़?
पाम लीव्स।
पाम लीव्स इस्तेमाल किया था, ओके बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। पाम लीव्स गुड गुड।
हाँ,
अब ये बताइए लिपि कौन-सी इस्तेमाल किया था?
संस्कृत लिपि।
संस्कृत लिपि?
हाँ।
कमाल कर दिया आपने तो भाई साहब, आपने तो पूरा वर्ल्ड कप यहीं पे जीत गए आप। संस्कृत की कौन-सी लिपि है?
<laughs>
संस्कृत की कौन-सी लिपि है भाई साहब? थोड़ा ये क्लियर कीजिए, हमारे दर्शकों को भी आज जानने का मौका मिलेगा।
ओ,
संस्कृत की कौन-सी लिपि थी आज से 2500 साल पहले?
ओ, ओ, अम, शायद मैं ये, ये गलत बोल दिया। पहले तो अ, वो क्या, हाँ थोड़ा गलत हो गया।
अच्छा।
अ, पहले तो क्या है, through through word of mouth कोई एक इंसान ने पूरा उसको मेमोराइज करता था, उसको जो मेमोराइज किया।
अच्छा। हुँ। अच्छा, तो आप ये आप ये कह रहे हैं 1 मिनट रुक जाइए, अब रुक जाइए, आप बहुत सही जगह पर फँसे हैं।
हाँ,
आप ये कह रहे हैं कि वेद व्यास जो है वो अकेले बैठ के अ, जितना अ, उपनिषद था, उपनिषद आज की डेट में तो 200 से ज़्यादा हैं। उस समय चलो मान लेते हैं कि उस समय थे भी नहीं, लेकिन आपके अनुसार कितने होंगे? उतना मैं ले लेता हूँ, बताइए। कितना होंगे?
दस था सर, दस।
10 था, चलो मैं मान लेता हूँ 10 उपनिषद था। उसने 10 उपनिषद जो है उन लोगों को बुला के 10 उपनिषद सुन लिया, ठीक है। वेद जो है, वेद कितने थे उस समय?
चार वेद थे सर।
अच्छा 4 वेद थे, बहुत अच्छे जी। चलो 4 वेद भी उसने 20,000 श्लोक वो उठा लिया। अच्छा रामायण महाभारत उस समय थे कि नहीं थे?
उस समय अ, रामायण महाभारत अ, शायद हो सकता है, हाँ था।
अ, रामायण महाभारत भी था बुद्ध से पहले। अच्छा बहुत अच्छा जी। चलो र तो उसके भी श्लोक ले लिए, 24,000 रामायण के श्लोक ले लिए, 1 लाख जो है महाभारत के ले लिए, इतने सारे श्लोक। इतने सारे श्लोक जो हैं कैसे इकट्ठा किया वो? अच्छा ये तो अभी छोटे हैं, गीत अ, गीत भी चलो उसी का पार्ट हो गई हटा देते हैं। धर्मशास्त्र भी होंगे, स्मृतियाँ भी होंगी बहुत सारी। तो ये ये खुद व्यास की ही स्मृति है अपनी और ब पता नहीं याज्ञवल्क्य स्मृति और ये नारद स्मृति और स्मृति का भंडार पड़ा हुआ है, खैर सब छोड़ते हैं। इतनी सारी चीज़ों को ये कहाँ से कंपाइल किया और इन सारी चीज़ों को कितने उसने पाम लीफ इस्तेमाल किए होंगे लिखने के लिए?
हाँ हाँ, मैं मैं वही थोड़ा गलत बोल दिया, बताया ना सर।
हुँ, हुँ।
वो पाम लीव्स थोड़ा लेट पीरियड में आ गया शायद। उस समय में तो माउथ
अच्छा, अच्छा। अच्छा, ओरली ओरली मतलब उसने मेमोरी में इतना सारा चीज़ स्टोर किया।
नहीं, वही है, सिर्फ एक का मेमोरी में नहीं होता था। क्या करता था, डिवीजन।
अच्छा।
फॉर एग्जांपल आज भी हम देख सकते हैं किसी ब्राह्मण ने क्लेम करते हैं वो ऋग्वेदी ब्राह्मण है, बोले तो अगर उसको आप, आप पूछेंगे तो ऋग्वेदा को वो रिसाइट कर सकते हैं।
हुँ।
कोई सामवेद ब्राह्मण मिलता है, वो सामवेद को वो पठन करने का है, उसका ट्रेडिशन ही है। अगर उसका बच्चा पैदा होगा तो उसको भी वो सामवेद सिखा सकते।
सामवेद को तो सबसे खराब बोला गया है। 1 मिनट थोड़ा रुक जाना, थोड़ा आप रुक जाना रुक जाना।
हाँ
यहाँ पे राम मोहम्मद सिंह आज़ाद बोल रहे हैं, बुद्ध नास्तिक रिलीजन है क्या? कन्फ्यूजन क्लियर करें। जी अ, राम मोहम्मद सिंह आज़ाद जी, आप इसको ना शुरू के देख लीजिएगा, शुरू के डेढ़ घंटे आप देखिएगा अ, स्ट्रीम को रिमाइंड करके आपको उत्तर मिल जाएगा। और यहाँ पे जो है चलो बुद्धा की ओर, हाइब्रिड है या बकरा है अ, कितना ये हल्ला। अच्छा ओके। हुँ। तो आप मुझे मेमोरी अच्छा महाभारत आपने पढ़ा है? रियल इंडियन?
हाँ, थोड़ा हाँ, थोड़ा तो पढ़ा है सर।
पढ़ा है ना? अच्छा, अच्छा।
हाँ,
उसमें जो है गणेश का क्या रोल है महाभारत लिखने में?
वो क्या है, वो ही is the scribe बोलते, लिखने वाला है बोलते हैं।
हाँ, बोलते हैं ना, उसमें क्या करता क्या है, गणेश क्या करता है?
हाँ हाँ,
गणेश जो है लिख रहा था ना, व्यास बोल रहा था, गणेश लिख रहा था ना?
वो हाँ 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 सर।
हाँ, तो ये हाँ, ये तो खुद महाभारत लिख रहा है। तो अब मुझे इस बात का जवाब दीजिए कौन-सी लिपि में लिख रहा था गणेश?
हाँ
गणेश इसका मतलब कि गणेश भी 2500 साल पहले होगा, व्यास है तो गणेश भी होगा फिर। हैं जी?
हाँ हाँ, सही बात है।
हाँ, हाँ, तो बताइए फिर सही बात है, बड़ी अच्छी बात है, बुद्ध के बाद तो गणेश भी पैदा हो गया जी। फिर तो शिव भी होगा उस समय, क्योंकि गणेश है तो शंकर भी उसी समय गला काटा होगा बुद्ध के बाद ही, बुद्ध के समय ही।
हाँ वो सही बात है, सही बात है सर।
उम, कमाल की बात है, आपने तो आज इतनी जानकारी दे दी कि हम लोग तो अ अ, मौज कर दी आपने तो दर्शकों की, बहुत अच्छी बात है। चलिए, आगे बढ़ते हैं अब थोड़ा-सा। ये मुझे बताइए कि उसकी प्लास्टिक सर्जरी किसने की थी, गणेश की?
हाँ
जब उसने गर्दन काट दिया 2500 साल पहले शिव ने, तो प्लास्टिक सर्जरी किसने की?
हाँ हाँ हाँ, इसकी जानकारी मेरे पास नहीं है ना सर, कौन किया।
अच्छा, नहीं।
हाँ, लेकिन वो पुराणों में पुराणों में तो लिख।
1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट इंडोमिनस रेक्स लिखते हैं अ, आइडोटाइपोलस ब्राह्मिनस कुटिल सांप। अच्छा, ओके। अच्छा, यहाँ पे तृप्ति जी का भी एक सुपर स्टिकर आया है, S Jain Amit ji, you both are amazing. बहुत शुक्रिया अ, तृप्ति जी आपका।
जी, thank you very much ji.
अच्छा जी। हुँ।
हाँ, तो बताइए आप जो है कहाँ गए ये रियल इंडियन? आप आप वो जवाब नहीं दे रहे हैं, आपने 3 बार यहाँ पल पलटी मारी है इस पॉइंट पे आप ध्यान दीजिएगा, सबको पता चल गया होगा।
हाँ।
पहले कहा आपने उसने लिखा, फिर आपको लगा कि नहीं कुछ गलत बोल दिया, आपने कहा कि नहीं, नहीं लिखा नहीं सुना, सुना बोला। फिर जब महाभारत का मैंने रेफरेंस दिया फिर आपने एक्सेप्ट किया कि हाँ, गणेश ने लिखा। अब सवाल मेन मुद्दे पे आते हैं कि अगर 2500 साल पहले गणेश जो है बुद्ध के बाद लिख रहा था, तो कौन-सी लिपि में लिख रहा था?
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
कौन-सी लिपि में और कौन-सी जगह इस्तेमाल किया था? जगह कौन-सी थी और लिपि कौन-सी थी? ये बताइए, इसका उत्तर दीजिए।
हाँ लिपि हाँ, लिपि के बारे में मुझे पता नहीं सर, लेकिन पहले बार महाभारत,
अच्छा, आज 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 महाभारत जो है कौन-सी लिपि में अवेलेबल है?
अब तो संस्कृत में है ना सर, संस्कृत में है।
अच्छा, लिपि और भाषा में क्या अंतर होता है?
सर भाषा इज फोनेटिक, जो वोकल कॉर्ड से उठते हैं उसको हम ये बोलते हैं, भाषा बोलते हैं। जो उसको फिर फिगरेटिव लैंग्वेज सिंबॉलिज्म में ट्रांसफर करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं, उसको लिपि बोलते हैं ना।
अब बोली क्या होता है?
जो वोकल कॉर्ड में आप जो साउंड प्रोड्यूस करते हैं उसको एक पहले मीनिंग हो जाता है, वो फिर उस वो मीनिंग को कैसे एक पुस्तक में या लीफ में कैसे ट्रांसक्राइब करने का है, उसको लिपि चाहिए। तो
<laughs> तो तो रियल इंडियन
हाँ हाँ
रियल इंडियन ये बताइए मुझे।
हाँ सर। हाँ हाँ।
<laughs> 1 मिनट, रियल इंडियन ये बताइए कि बोली और भाषा एक ही है कि अलग-अलग है?
हाँ सर। भाषा कैसे डेवलप होता है सर?
मैं मैं पूछ रहा हूँ कि लि- बोली और भाषा एक ही है कि अलग-अलग है?
भाषा माने जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज पहले इन्वेंट होता है, उसके बाद उसको कैसे ये भाषा को स्क्राइब करने का है वो अलग चीज है। फॉर एग्जांपल इंडियन लैंग्वेजेस में बहुत सारे।
अच्छा, संस्कृत 1 मिनट 1 मिनट। आप ये कह रहे हैं कि अ, 2500 साल से पहले संस्कृत जो है वो बोली के रूप में थी।
हम्म,
आप यही कहना चाह रहे हैं ना?
हाँ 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 हाँ।
वोकल फ़ॉर्म में थी, लिखित रूप में नहीं थी। आप ये मुझे बताइए कि 2500 साल पहले लोग अ, मुँह से संस्कृत बोलते थे?
शायद बोलते थे, शायद हो सकता है।
शायद बोलते थे, मतलब नहीं पता है आपको?
हाँ कैसे कैसे पता, जो मैं बाबा साहब को मानता है, बाबा साहब तो बोल रहा है, बोलता था सर।
कन्फर्म नहीं है? अरे बाबा फिर आप वहीं पे पहुँच गए। उस दिन आप हर चीज़ में बुद्ध-बुद्ध पहुँच रहे थे, आज बाबा साहब में आप रोज़ टाइम वो देख के आते हैं क्या, व्रत रख के आते हैं क्या, कि आज मैं इन यही नाम जपूँगा मैं? आप जो है आपने अभी एक क्लेम किया, सुनिए मेरी बात को, आपने एक क्लेम किया कि भाई साहब जो है हम लोग संस्कृत पहले बोल-बोल के लाते थे।
नहीं सर।
संस्कृत जो है आज तक कोई बोला नहीं, आज भी कोई ब्राह्मण नहीं बोलता है।
हाँ।
आपका सारा जो है लिखित अ, अच्छा ये बताइए आप बोल-बोल के लाते थे, आप लोगों ने बोलना संस्कृत क्यों छोड़ दिया? 2500 साल ब पहले आपने संस्कृत बोलना क्यों छोड़ दिया? और लिखने का आपको क्यों मन हो गया? ये इसका थोड़ा जवाब दीजिए तो।
नहीं सर, क्यों कोई ने किसी ने लिखने के लिए क्यों जाता है? जब लिखने का टेक्नोलॉजी इन्वेंट हो गया, वो लिखने लिखने they wanted to transfer it from their memory into more longer form of storage, right? Storage करने के लिए, स्टोरेज के लिए।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं 1 मिनट, नहीं लिखना तब चाहता है ना जब आपके पास अ, लिपि अवेलेबल हो। आपकी लिपि कौन-सी है?
हाँ हाँ।
आपको पता भी है संस्कृत की लिपि कौन-सी है? आपके धार्मिक ग्रंथ आर आज कौन-सी लिपि में लिखे गए हैं?
संस्कृत वो देवनागरी बोलते हैं ना सर, उसको पता नहीं मुझे, पता
देवनागरी अ, देवनागरी लिपि कितनी पुरानी है?
मुझे तो पता नहीं सर, कब हुआ क्या हुआ पता नहीं मुझे।
आप आपको नहीं पता है आपको नहीं पता है। तो जब नहीं पता है तो क्यों उस समय से इतनी इतनी गप्पे हाँके जा रहे हैं गप्पे हाँके जा रहे हैं, जो मन करे वहीं पे वो चीज़ फिट किए जा रहे हैं, हैं?
नहीं सर।
आपको ये तक नहीं पता है कि अ, आपकी लिपि जो है संस्कृत जो है हाँ, अच्छा <laughs> आपकी लिपि कितनी पुरानी है, आपकी भाषा कितनी पुरानी है, ये तक नहीं पता है।
सर मेरी स्क्रीन।
संस्कृत कभी बोली नहीं गई और आप जो है बोल रहे हैं कि 2500 साल पहले हम लोग बोलते थे। फिर जो है आप बोल रहे हैं कि अब जो है हम लोग जो है छोड़ दिए, बोलना छोड़ दिए अ, लिखना शुरू कर दिए अ, लिखित आपका प्रमाण कहीं मिलता नहीं है।
हाँ हाँ।
लिखित जो है आपका कहीं प्रमाण ही नहीं मिलता है। अब बोलने का कोई सबूत नहीं है।
हाँ
थे कब आप लोग? अब बुद्ध से पहले बुद्ध से पहले।
हाँ हाँ।
क्या चक्कर क्या है आपका?
हाँ सर।
अच्छा ये ये बताइए ये अच्छा चलिए अब एक चीज़ और बता दीजिए।
नहीं वही बाबा।
जब गणेश भी था बुद्ध से बाद 2500 साल पहले अ, व्यास भी था, तो व्यास था तो इसका मतलब कि पांडव भी होंगे 2500 साल पहले।
हाँ हाँ सही बात है।
हाँ, तो फिर कृष्ण भी होगा 2500 साल पहले।
हाँ हाँ सही बात है सर।
फिर इसका मतलब कि 2500 साल पहले बुद्ध के समय में कुरुक्षेत्र युद्ध भी हुआ होगा।
उसके पहले हाँ हो सकता है सर, हाँ हाँ।
तो उसके पहले कैसे? जब व्यास वहाँ पे है, कृष्ण वहाँ पे है, पांडव वहीं पे है, तो वहीं पे फिर युद्ध भी हुआ होगा बुद्ध के समय में। हाँ जी।
ये देखिए सर, वो इतना पुरानी है, जब कॉन्टेम्पररी।
हाँ, हाँ। नहीं, नहीं, आपने सब चीज़ कहा है। देखिए, हमने कुछ नहीं कहा है, सारा डेटा मैं आप ही से लिया हूँ मैं।
हाँ हाँ।
आपने अब मुकरिए मत, यू टर्न मारिएगा तो सब लोग हँसेंगे आप पर कि आप बार-बार यू टर्न मार रहे हैं।
हाँ हाँ।
अच्छा एक काम की एक काम कीजिए आप, एक बार थोड़ा-सा गूगल कीजिए, आप पता लगाइए कि सबसे पुराना जो है संस्कृत का इंस्क्रिप्शन कितना पुराना मिला है, जो प्योर संस्कृत में लिखा हुआ है।
सही बात है सर, सही बात।
थोड़ा पता लगाइए तो।
नहीं सर, मैं एक बात बोलता हूँ, इंस्क्रिप्शन जब राजाश्रय मिलता है तब इंस्क्रिप्शन होता है।
हुँ। हुँ।
और एक बात,
अच्छा, तो इसको किसका अच्छा रुकिए, रुकिए 1 मिनट रुक जाइए। ये बताइए मुझे कि दुनिया में जितनी भी पुरानी फ़िलॉसफ़ी पाई गई, उनको किसका-किसका संरक्षण मिला?
हम्म
किसी का संरक्षण मिला होगा उसी की तो फ़िलॉसफ़ी पाई गई ना?
वही, हाँ हाँ सही बात है सर।
आपके ब्राह्मणिकल सिस्टम की तो पूरी की पूरी फ़िलॉसफ़ी पाई गई है। बौद्ध मार्ग को संरक्षण नहीं मिला 10वीं सदी के बाद, तो वो खत्म हो गई। आपका तो संरक्षण शुरू से आ, लेकर आज तक रहा है, आपको किस बात की चिंता है? आपका संरक्षण तो आज से जो है पता नहीं कितना। अच्छा, राम कितना साल पहले हुआ था? कृष्ण का तो आपने बता दिया कि बुद्ध के बाद जन्मे थे। राम कितना साल पहले जन्म लिया था?
सर मैं उस समय से बोल रहा हूँ, I do not know their birth date, कब हुआ मुझे तो पता नहीं।
hmm. मतलब आप ये एक्सेप्ट आप ये एक्सेप्ट करते हो कि आपके यहाँ जो है अ, वो कैलेंडर नहीं था। आप लोग कैलेंडर नहीं जानते थे।
मैं ऑलरेडी बोला ना सर, वो क्या है, अ, सूर्य सिद्धांत के अनुसार देखिए, अगर आजकल
हुँ। अरे सूर्य सिद्धांत आपका सूर्य आपको पता है सूर्य सिद्धांत किसने लिखा है?
नहीं पता है सर, नहीं पता है।
आपको नहीं पता है ना, तो गूगल कर लीजिए ना सूर्य सिद्धांत किदा है। वो ईसा के पहले का नहीं है भाई साहब। अभी 19वीं 20वीं सदी में लिखा गया है, किसी ने रिकम्पाइल किया हुआ है, पूरी किताब पड़ी हुई है। वो इतनी गप हाँक रहा है कि सुन के हंसी आ जाएगी। वो कहता है कि कितने अरबों खरबों खरबों साल पहले जो है इस चीज़ को लिखा गया है। और उसमें जो उसको लिख रहा है वो कह रहा है कि ये बात ना काल्पनिक प्रतीत होती है, पता नहीं किसने लिख दिया है। आपको तो ये भी नहीं पता है। कुछ लोग बोलते हैं कि वराहमिहिर और आर्यभट्ट ने है उसने सूर्य सिद्धांत खोजा था। आपको ये पता है कि वो भी 5वीं 6ठी सदी तक की बात चल रही है, लेकिन वो भी मिलना है, मिला नहीं है सबूत।
हाँ हाँ।
इन लोगों ने 20वीं सदी में खुद से लिख के बोला है कि आर्यभट्ट का है। आप जो है बोल रहे हैं सूर्य सिद्धांत में लिखा है, सूर्य सिद्धांत में लिखा है। अरे आप एक भी अभी तक ऐसा सिंगल सबूत नहीं दे पाए जिससे हम लोग ये कह सकें कि 5वीं 6ठी 10वीं सदी से पहले आपका कोई संस्कृत भी अस्तित्व में था। उपनिषद उपनिषद तो भूल जाइए। राम ओम कृष्ण वृष्ण का जो पता नहीं आप क्या क्या प्रमाण दे रहे हैं कि बुद्ध के बाद गणेश पैदा हो गया, उसी समय उ- उसका गर्दन काट दिया, प्लास्टिक सर्जरी कर दिया, सब जो है बुद्ध के बाद ही आपके देवी देवता हैं।
हम्म हम्म हम्म,
आप जो है आप उस दिन बताए थे कि आप कंप्यूटर साइंस से पढ़े हुए हैं, मुझे तो नहीं लग रहा है कि आप कंप्यूटर साइंस से पढ़े हैं।
हाँ अच्छा अच्छा, ठीक है सर, हो सकता है।
अच्छा, यहाँ पे इंडोमिनियस रेक्स लिख रहे हैं, अमित जी निकालिए I do follows Brahmins. Okay okay. हाँ, तो रियल इंडियन जो है आपका बहुत समय हो गया, अब लास्ट में जो कहना चाहते हैं वो कह दीजिए।
बहुत हम लोगों ने सुना आपको आपको हुँ।
बाबा साहब
नहीं, एक एक काम कीजिए एक काम कीजिए, आप ये सब गेम खेलना बंद कर दीजिए, बाबा साहब, बुद्ध।
बाबा साहब
आप आते हैं, बाबा साहब तो कभी नहीं बोले हैं कि कृष्ण जो है बुद्ध के बाद जन्म लिया है। वो तो कभी नहीं बोले हैं कि संस्कृत जो है वो आज से वेद जो है इतना साल पहले हो गया था, ये हो गया था, वो हो गया था। इस तरह की चीज़ें तो वो कभी नहीं बोलते हैं। संस्कृत का भी वो नहीं बोलते हैं कि वो इतनी पुरानी है, उतनी पुरानी है। उनकी थियरी अलग है। बाबा साहब की जाइएगा तो वो बारूद से उड़ाने की बात कर रहे हैं। आप जो है उस दिन उस दिन आप आए थे 5 रामायण के 5 उ बेनिफिट बताने के लिए, एक बनाया आप पिनपिना के भाग गए थे आप। 5 भी नहीं बता पाए थे। यहाँ पे सिर्फ़ कंक्लूज़न दीजिए जो आप कहना चाहते हैं, एक समराइज़ हम आपसे सुनना चाहते हैं, बिना बुद्ध के, बिना बाबा साहब के।
क्यों बाबा साहब को क्यों छोड़ रहा है सर?
चलिए। नहीं, यहाँ पे नहीं बात हुई है ना, अभी तक हमने जितनी बात की है आपसे, हमने संस्कृत पे बात की, उपनिषद और वेदों पे बात की, हमने उन पे बात ही नहीं की, तो नहीं की तो हम उनको ज़बरदस्ती क्यों किसी चीज़ में घुसेड़ लेंगे? उनकी जब बात हो रही होगी, उनका जब कोई रेफ़रेंस लिया जाएगा तब हम उन पे बात करेंगे। चलिए बताइए यहाँ पे।
सो आप सो आप ये कहना चाह रहा है जो रेफरेंस
नहीं, हम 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 आपसे नहीं कुछ सुनेंगे इस तरह का कि हम क्या कहना चाह रहे हैं।
सर एक काम करते हैं, इनको तीस सेकंड के लिए जो बोलना है बोलने देते हैं सर, बाद में नहीं तो फिर बोलते हैं ये।
हुँ। अच्छा ठीक।
हाँ बोलिए सर, आपको जो बोलना है बोलो।
हुँ, हुँ। चलो, चलो, यही छोड़ देते हैं।
शुक्रिया शुक्रिया अमित जी, मैं ये बोलना चाहता हूँ, जब बाबा साहब ने खुद बोल रहा है Upanishads were the first, Upanishads were the first.
हुँ। ये क्या बोलने लगे रियल इंडियन? रियल इंडियन ये क्या बोल रहे हैं? आपसे बोलने के लिए कहा गया था। रियल इंडियन आपसे बोलने के लिए कहा गया था, ये क्या कर रहे हैं आप?
हो गया।
बहुत अच्छा बोले सर, बहुत अच्छा बोले, बस हो गया, काफी हो गया सर, बहुत क्या ज्ञान का बात की है ये, आज सुन के मन भर गया। Thank you sir, real Indian ji.
भाइयों इतना इतना पकाया है इस बंदे ने। <laughs> बताइए मतलब जहाँ जो मन करे वहीं <laughs> <laughs> चलिए, अच्छा समय काफ़ी हो गया है।
आखिरी का तीस सेकंड बहुत अच्छा बोल के गए सर।
तो आज का जो है सो यहीं पे हम लोग कैंसल अ, कैंसल क्या ख़त्म करते हैं। और कोई रह तो नहीं गया है। बाकियों से तो बात हो गई है, 1-2 लोग आए हुए हैं, चलिए विपुल यादव जी से आए हुए हैं, इनसे थोड़ी-सी बात ले लेते हैं। जी, विपुल जी बताएँ।
जी, नमस्कार सर।
जी, नमस्कार।
हाँ, जी, जी। अभी <laughs> मैं बात सुन रहा था इनका अ, जी काफ़ी फ़नी फ़नी बात बोल रहे थे ये।
हुँ, हुँ।
अ, जी।
<chuckles>
<chuckles> अच्छा सर एक बात पूछनी थी आपसे। अ, ये सर ये जो हम लोग के सोसाइटी में अभी जो कास्ट सिस्टम का स- सारा कुछ जो फैला हुआ है अ, आपको ऐसा नहीं लगता है सर कि ये जो सरनेम है वो हम लोगों को हटा देना चाहिए?
हुँ, हुँ। हाँ, ये सरनेम हटन- हटाने की जो बात है ना, वो दरअसल एक विस्फोट है। पहले लोगों को तैयार होना पड़ेगा, सभी लोग तैयार हो जाएँ, बस एक झटके से हट जाएगा।
जी।
अभी लोग तैयार नहीं है ना, अभी आप सोचोगे कि 2-4 लोगों को हटवा दें, 2-4 लोग हटा लेंगे, फिर उनको लोग जो है गुमनाम कर देंगे।
जी।
ब- भा- उम, आप चले जाओ बिहार में बहुत लोगों ने हटा दिया है, कन्हैया कुमार जो है कुमार लिखता है।
उम, जी, जी।
उसको लोग जो है कुमार समझ के कुछ समझ लेते हैं, लेकिन हैं तो वो भी अपर कास्ट में ही आते हैं।
जी।
तो कुमार वहाँ पे पूरी एक अ, सीरीज़ चली है, उधर बंगाल में तो पता नहीं उधर अभी भी घूस-फूस क्या-क्या लगाते रहते हैं।
जी। जी, जी।
लेकिन बिहार में चला था ये चीज़ें, लेकिन अभी क्या है ना कि अ, एक कुछ लोगों के तैयार होने से नहीं काम बनेगा।
जी।
आपको सभी लोगों को ही तैयार करना पड़ेगा, सब लोग तैयार हो जाएँ, एक झटके में छोड़ दें, खत्म बात हो जाएगी।
जी, जी, सर।
ये चक्कर है। हुँ।
जी, जी, thank you sir.
Okay, okay. अच्छा, इसके बाद से और कोई था क्या? स- बाकी अच्छा ये एक आए हुए हैं यशवंत कुमावत। जी, यशवंत जी बताएँ।
सर नमस्ते।
हुँ, हुँ। नमस्ते, नमस्ते।
सर मेरी बात थोड़ी लंबी है बट बहुत लेट हो चुका है।
हाँ, समय कम है, संक्षिप्त में, बहुत शॉर्ट में रखिएगा।
तो सर नेक्स्ट टाइम बात कर पाएंगे संडे को वापस?
हाँ, थर्सडे को थर्सडे को हम लोग आएँगे फिर से।
नहीं, संडे को भी तो आपका डिबेट होता है सर।
आपको डिबेट करनी है?
नहीं, मैं आपसे कोई जानकारी शेयर करना चाहता था, थोड़ी लंबी बात है तो मैं संडे को वापस शाम को आपसे बात करना चाहूंगा।
हुँ, हुँ।
मैंने बहुत ट्राई किया था और अ, आज मौका मिला बट ना बहुत लेट हो गया सर।
बोल दीजिए ना, आपको कुछ बोलना हो तो कोई ज़रूरी थोड़े है कि एक दिन में ही बोलिएगा, आप शिफ्टों में भी बोल सकते हैं, आज भी कुछ अपनी बातें रख सकते हैं, थर्सडे को मैं फिर आऊँगा, वहाँ पे भी रख सकते हैं। जी।
जी जी जी। अ, मेरी मैं मैं सर थोड़ा अ, मैंने आपकी वीडियोस बहुत देखी है सर। अ, मेरे खुद के तो सारा बिल्डिंग गिर चुका है सर। अ, मैं मैं भी बहुत मानता था इन सब चीजों को, सब भूल चुका हूँ मैं। सर मेरे पास एक स्टोरी है सर।
हुँ, हुँ। ओके।
तो सर स्टोरी में ये है कि सर पुराने समय में अ, जब ये यीशु आए थे सर,
अच्छा।
तो सर उनके टाइम का कोई टाइम पीरियड गायब है,
हुँ, हुँ।
तो शायद उनमें मेंशन नहीं किया हुआ है। तो मैंने सुना है सर कि उस समय वो भारत आए थे और वो यहूदी थे। इस कारण से क्या है कि जब वो यहूदी जैसे अपने ब्राह्मण अपने क- प्रजा- म, लोगों को डराते हैं ना, वैसे अ, शायद यहूदी भी ऐसे ही करते होंगे।
हुँ, हुँ।
तो उनको वो चीज़ अच्छी नहीं लगी, तो उसके कारण से सर वो यहाँ आए और वो बौद्ध धर्म से ज्यादा प्रभावित हुए। तो वो वहां पे जाके सर इसका प्रचार करने लगे, तो उनको बुरा लगा और इस कारण से शायद उनको सूली पे चढ़ाया गया।
अच्छा।
और सूली पे चढ़ाने से सर ये ये हुआ कि सर उनके सेकंड डे कोई छुट्टी थी, तो अ, उनको तीसरे दिन तीसरे दिन वापस सूली पे चढ़ाना था।
अच्छा जी। अच्छा।
तो छह घंटे में उनको उतार दिया गया, जबकि डेथ सूली पे चढ़ाने के 48 घंटे बाद या ऐसा कुछ मेंशन किया गया है कि इतने देर में डेथ होती है। तो उस उसकी वजह से सर उनको उतार दिया गया और जिनके पास में इनको रखवाली करने के लिए रखा गया था उन्होंने उनको वहां से गायब कर दिया गया। और ये बाकी सारी स्टोरीज मनगढ़ंत बता दी गई कि वो वापस आएंगे ये वो सब कुछ, जबकि है ना वो अ, बहुत लंबे टाइम तक जिए, एक सौ तीन साल लगभग किसी ने बताया है। तो अ, ये बात कहाँ तक सही है अ, मैं आपसे जानना चाह रहा था।
ओके।
और एक मेरा क्वेश्चन भी था सर कि मेरे सारे क्वेश्चन तो क्लियर हो गए, आपकी सारे वीडियोस मैंने बहुत सारी देखी है मैंने। अ, एक कृष्ण भक्त मीरा थी सर।
हुँ, हुँ।
अ, तो सर है ना वो अ, भक्ति बहुत करते थे, तो उसकी वजह से लास्ट टाइम जब उनका था तो अ, लोगों का ऐसा मानना है कि वो सशरीर क- अ, वो मूर्ति में समा गए थे। तो इस बारे में भी आप थोड़ा प्रकाश डालें सर।
नहीं, वो मीराबाई वाली तो उसमें बहुत सी कहानियाँ हैं, उसमें तो ये कहा गया है कि अ, ज़हर का प्याला भी दिया गया था उनको, ज़हर का प्याला पीकर मर गई थीं।
हाँ बिल्कुल सर।
तो अब कहानी तो बहुत सारी है उसमें, कहानियों का तो कोई और छोर नहीं होता है, जो चीज़ पुरानी हो जाती है जीसस का भी यही है, उनकी अपनी बाइबल है, उनकी अपनी 3-4 अलग-अलग बाइबल है, उनको पढ़िए तो उन्हीं में कंट्राडिक्शन है बहुत सारा, वही अलग-अलग चीज़ बताते हैं।
हम्म। सर मेरे को लगता मेरे को लगता है बाइबल गलत है सर वो।
सर ये जो बात बोल रहे हैं ना, मैंने स्क्रीन शेयर
और
हुँ।
किया है, ये दरअसल जीसस से इसको जोड़ा जाता है इस बात को, लेकिन देखिए ये बार्ट एरमैन की किताब है।
हुँ, हुँ।
आ, वो एथिएस्ट एक्स क्रिश्चियन है और आ, उनकी इस पे बहुत अच्छी स्टडी है। ये बहुत अच्छी किताब है अगर किसी को पढ़ना है तो, how Jesus became God. तो आ, एक और बंदा था सर, उसका नाम था एपोलियो एक मिनट रुकिए, अपोलोनियस ऑफ टाइना। अब इसकी जो कहानी है ना, ये जीसस की कहानी से बहुत मिलती जुलती है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये भी अपने आप को ये बोलता था कि मैं सन ऑफ गॉड हूँ, और अ, इसको भी ये बात हो रही थी कि भाई इसको भी सूली पे चढ़ाया जाएगा, और ये वहां से भागा।
ओके। हुँ, हुँ, हुँ।
और फिर इसके बारे में ये कहा जाता है सर कि ये इंडिया आया, और ये आता है फिलोस्ट्रेटस की किताब में, जो कि अ, अगर कोई इसको पढ़े तो उसमें ये कहानी आती है इसकी। तो ये अपोलोनियस ऑफ टाइना है सर, जिसके साथ में अ, इस बात को जोड़ा जाता है कि वो फिर इंडिया आया था।
हुँ, हुँ, हुँ। Okay, okay. ठीक है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यशवंत अ, कुमावत जी आपको मिल गया होगा। देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, ये बिल्कुल सही बात है कि अ, जिस जिस समय थे, जो एरा था, उस समय तक सम्राट अशोक के इवन इंस्क्रिप्शन में ये बात मेंशन है कि उन्होंने खुद ही जो सीरिया है, सीरिया जो जगह है, जो ग्रीक है, वहाँ पे उन मॉन्क्स को अपने धर्म प्रचार के लिए भेज चुके थे।
जी। जी।
ये वो लिख के भी गए हैं। उनका जूनागढ़ का अभिलेख जो है उस पर ये बात मेंशन है।
हम्म।
तो ये बात बिल्कुल सही है कि पहुँच तो ईसा से 250-300 साल पहले ही बौद्ध भिक्षु बहुत तेज़ी से जितना जो कनेक्टेड एरिया था वहाँ पे वो लोग जा चुके थे।
बिल्कुल सर।
तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि इनका प्रभाव नहीं रहा होगा और कोई ज्ञान की खोज में आए जाए इसका भी है।
जी।
लेकिन सवाल यहाँ पे ये है ना कि हमें ना अ, प्रॉपर पुख्ता जो सबूत होता है, हम सिर्फ गेस के आधार पे हल्की-फुल्की बातें नहीं कर सकते, हमें अ, सबूतों की ज़रूरत होती है। तो इन सब चीज़ों को हम हाँ, इन सब चीज़ों को देखकर और और भी कई सारे सबूत हैं, उनको कलेक्ट करते हैं, तो हम लोग इस पर स्ट्रीम भी करेंगे।
नहीं ये अच्छा। हम्म।
जैसे-जैसे हमारे पास जो एविडेंस मिलते हैं, जाते हैं। इतिहास ये चैनल हमेशा ही डेडिकेटेड रहा है कि इतिहास की जो भी घटना है, जो आज तक आपसे नहीं बताई गई है, अगर कहीं पे भी कोई सच्चाई है, कुछ चीज़ें मिलती हैं, तो उसको हम लोग ज़रूर उसको दिखाएँगे। ओके।
नहीं सर, आप मेरे यहाँ बहुत सारे वो जो म, जो क्या कहते हैं अंधविश्वास वगैरह, जैसे मतलब विश्वास जिस जिसके ऊपर था सारा ढह गया।
हुँ।
<laughs> दो दिन के लिए तो मैं खुद शॉक में था, पर धीरे धीरे मैं वापस मैंने हिस्ट्री मैंने भी जैसे आपने जितना जितना बताया ना, मैंने भी खुद कोशिश की थी मैं भी हिस्ट्री पढ़ूं, तो फिर मैंने भी हिस्ट्री पढ़ी, तो मेरे को भी लगा आप मतलब लोगों को अच्छा जागरूक कर रहे हैं और लोगों को, और मैं भी इस बात को तो शुरू से ही स्वीकार करता था कि सर जाति पाति धर्म लोगों में ज्यादा नहीं होना चाहिए और होना ही नहीं चाहिए।
जी। हुँ, हुँ।
और कितने ही सवाल मेरे अंदर भी थे, जैसे ना जैसे लोग जैसे बुद्ध धर्म में इन्होंने छह साल में ज्ञान प्राप्त किया था। और जैसे हमारे पौराणिक अपने पौराणिक कथा होती है, जैसे रावण है, इन्होंने लाखों साल की तपस्या करी, हजारों साल की तपस्या करी, तब उनको ये मिला। तो मेरे को यूं लगा कि सर इतने सालों तक तपस्या करने के बाद भी उनको सत्य का ज्ञान नहीं हुआ, ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो सब कुछ कहीं ना कहीं झूठ था। तो सवाल माइंड में क्लिक करता था सर। तो आपने बहुत अच्छा किया कि मेरे को बहुत क्लियर किया सर, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर।
हुँ, हुँ।
और आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं sir, thank you sir.
जी, जी। Ji, okay, thank you, thank you Yashwant ji, thank you. अच्छा जी, चलिए तो काफ़ी लेट भी हो गया है, तो आज हम लोग क्लोज़ करते हैं। बहुत-बहुत आभार आप सभी लोगों का।
हाँ सर, और मैं भी एक लास्ट में ये बात मैं बोलना चाहता हूँ, ये जो रियल इंडियन जी आए थे, ये पिछली बार भी अ, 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 रियलिस्ट आजाद के चैनल पे मिले थे। अ, बाबा साहब अंबेडकर को मिसकोट कर रहे थे, वहां भी मैंने इनको पकड़ा था। ये नितांत मूर्ख इंसान है, तो इसलिए ये जब यहाँ पे आखिरी में मैंने इसीलिए बोलने को कहा कि भाई आप 30 सेकंड इनको दो, तो इनके मुंह से दरअसल जो आवाज बहुत देर से निकल रही थी ना, वो आवाज मैंने इनके मुंह से जो रियल इनकी आवाज है वो निकाल के दिखा दिया। बाकी अगर कोई गधे बकरे यहाँ पे बैठ के अगर किसी को किसी को तकलीफ हो तो वो अपना जाने, वो अपनी आवाज को खुद ही चेक करें। वो मूर्ख इंसान थे, वो, वो जिस तरह के आर्गुमेंट दे रहे थे, यानी मैं म्यूट करके हंस रहा था बस। जी सर।
<chuckles> ओके, ओके, ठीक है, ठीक है। तो शुक्रिया आप सभी लोगों को, शुक्रिया।
ठीक है सर, जय भीम सभी को।
हुँ, जय भीम जय भीम सभी।
जी सर।